नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे किरन सामान ग्यान के बारे में तो याद रखिए अगर इस बुक्स को आप लोग पढ़ लेते हैं इसे कवर कर लेते हैं अच्छी तरह से तो आपके वंडे एक्जाम पर चाहिए एससी हो रेलवे हो बैंक हो इस तरह के objective questions जितने भी आते हैं उन्हें भी cover कर सकते हैं आप लोग और यहां तक बोल सकता हूं है कि state PCS जैसे आपका MPPSC है UPPCS है इसे भी कापियत तक इससे cover कर सकते हैं आप लोग prelims को ठीक है तो इस books को आप लोग खरीद लें अगर आपके पास कहीं से सुविधा है आसपास दुक हैं भालती इतियास पूरा उसके बाद दूसरा टॉपिक था आपका विश्य का इतियास इसे भी हम लोग complete कर चुके हैं तीसरा टॉपिक था आपका भालतीय कला एवं संस्किती इसे भी देख चुके हम लोग चौतरा टॉपिक था आपका भालतीय राजविवस्ता और समिधान इसे भी हम लोग complete कर चुके हैं आज बात करेंगे हम लोग 5 वे टॉपिक के बारे में हमारा 5 वे टॉपिक है भूगोल तो याद रखिए आपकी इससे संबंदी जितनी भी क्लास हैं होंगी सभी किरन सामा ग्यान के नाम से जो आपकी पिलेलेष्ट सूची है उसी मेडली रही है मैं फिर से बोला हूँ कि इसे आप लोग पढ़ लीजे वंडे एकजाम आपका जो भी होगा कबर हो जाएगा कोई भी कुश्चन्स नहीं चूटेगा बस इसे एक से दो बार आप लोग पढ़ लीज फिर उसके बाद हम लोग चलेंगे आँगे चलेंगे आपकी पिथवी के पिरमुक परीमंडल देखेंगे फिर आपके भूकम्प देखेंगे फिर आपका ज्वाला मुखी देखेंगे परवत देखेंगे इसी में हम लोग बिस्त के पिरमुक परवसाडियां देखेंगे प विट्टियां देखेंगे एक बात और आपको बता दूए जो हम लोगों ने मैप्स की क्लास ली हुई है आपकी मैप्स के नाम से मांचित के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची में एक सूची बनी हुए उसी में सब ही कुछ आपके मैप्स से संबंदी क्लास हैं डली हुई है उसे देख लें किरप्या करके, मतलब जरूरी है, अगर उसे आप देख लेते हैं, तो आपका भूगोल काफी अगक तक कबर हो जाएगा, क्योंकि उसमें मैप का सहारा लेकर बताये गया है, उसे देख लें जरूरी है, अगर आप सिविल सर्विस की तैयारी करें, या देख लिए उसके बाद अच्छा लगए तो देख लिए ना वरना छोड़ देना उसे लेकर अगर देख लें तो कुश्चे इस कोई भी गलत नहीं होगा उसके बाद बात करेंगे हम लोग अख्चय और अपर्दन के बारे में फिर बात करेंगे नदी हम नदी द्वारा उत् करेंगे हम लोग पवन के बारे में बात करेंगे आधिता की बारे में बात करेंगे फिर बात करेंगे हम लोग बरसा एवं बरसा दुथा वायू रासियों के बारे में बात करेंगे फिर आपके चकवाद देखेंगे पिती चकवाद देखेंगे जो आप लोग अभी सुनते यह धाराइन देखेंगे जवारभाटा एवं प्रबाल वीतियां देखेंगे महासागरी यह निच्चेव देखेंगे जीवमांडल देखेंगे विष्य के बन छेटे देखेंगे ने याद रखिए वहां मैपस के सहारा लीकर बताए पूरा विस्त कि यह मंडल हों यहां यहां लोग नाम बता देंगे आपको और इस नदी किनारी नगर है उनके नाम बता देंगे लेकिन उसमें क्या बताया इया है की आपका मैप्स में बताया गया है कि गंगा के किनारी या फिर बिस का कोई भी सहर है उसके किनारी कौन से सहर पच्छे हुए है पूरा मैप्स में मैप्स में इस्तिती के साथ बताया गया है ठीक बिस की पिरमुक जलसन लिया है यहां हम लोग नॉर्मल बता देंगे वहां आपकी मैप maps को साथ में लेकर बताएगे तो आपको याद भी बनी रहेंगी और आपको मालूभी रहेगा अगर आपसे कुछता है कि किस देश में है बिस्त की पिरमुक नदिया हो गए पिरमुक इस्थानों के उपनाम हो गए बिस्त को पिरमुक खने जोतपादक देश इनके बारे में आपके maps का सहरा लेकर बताएगा विस्त की ज貞जातियों के बारे में भी बदाएगा कि यह जानजाती किस छित में हैं कहाँ है पर उसके बारे में जितने मेंet तत्थ हैं उनके बारे में भी जाना है और इन देशों की कहां इस्तिती है मैपस में उनके बारे में भी बात की है तो वहां जाकर हम देख जरूर लें इसलिए बार-बार मैं पॉकस डाला हूं क्योंकि अगर उसे भूगोल में आपका एक सबसे वड़ा चित पार्ट रहता है मैपस का अगर उसे आप कवर कर लेते हैं तो मुझे लगता है साट से सतर परसेंट आपका भूगोल कवर हो जाता है अगर मैपस को अच्छी तरह से कवर कर लेते हैं आप लो फिर बात करेंगे भासाये देखेंगे उस्तांसद देखेंगे विस्त के परिवान देखेंगे तो यहां एक पारट में हम लोग खत्म कर देंगे ठीक है आप का बिस्तव का पूरा बगउल तीक है यह हमारा पारट होगा पर आungkin दूसरा बाट में abbiamo दो बात करेंगे भारत के वारे में है है यह चलिए सबसे पहले हमारा पहला इसमें चेप्टर क्या रहेगा उसे देखते हैं जो आपका जीओ ग्राफ की सब्द नए यह आपका अंगरेजी भासा का सब्द है और आपका जियो और ग्रफो सब्द से बनाए तो जिसमें जियो का अर्थ होता है पित्वी और ग्रफो का अर्थ होता है बर्डन इस पेकार आपका जियोग्राफी का अर्थ होता है पित्वी का बर्डन करना यानि कि जियोग्राफी में हम लोग पित्वी के बारे में जानते इस्टेवो एक भूगोल बेता है इस्टेवो के इसार भूगोल एक ऐसा बिसा है जिसका लक्ष लोगों को विश्व आकासी है पिंडों, इस्थल, महासागर, वनस्पतियों, जीवजन्तुओं, फलों, भूध, धरातल के छित्प्रों मैं देखे जाने वाले पिदेख अन्नबस्तू का ज्यान प्राप्त होता है मैं किस से? भूगोल से आप भूगोल से संबंदी थी, आपके कुछ मत उन पे ज्याने के और उन से संबंदी तत तो जैसे आपकी हिक्की टी एस हैं, इन्हें आप लोग भूगोल का जनक कहते हैं या आपका वन डे एक्जाम में पूछ लेता है अक्सर तो हिक्की टी एस को क्या कहते हैं? भूगोल का जनक इरेटो इस्थिनीज को क्या कहते हैं? विवस्थित भूगोल का जनक जियोग्राफी का सब्द का प्रयोग इन्हों पिस्तावित किया था पिथमबार इरेटो इस्थिनीज ने, ठीक है? तर्यापके पॉली डोनियस इन्हें आप लोग भूतिक भूगोल का जनक मानते हैं फिरे आपके कार्ल ओ सावर इन्हें आप लोग सास्कितिक भूगोल का जनक मानते हैं इन नामों को आप याद रख लीजे क्योंकि इनसे भी आपके कुश्चन्स बनते रहते हैं बोलाओ थेल्स एबं इन्यक्जी में मेंडर इन्हें आप लोग गड़ती है भूगोल का संस्थापत मानते हैं इन्यक्जी मेंडर इन्हें आप लोग 20 मानचित के निर्माड करता मानते हैं जो आपका मेंजिस्व का मानचित है इसके निर्माड करता किसे मानते हैं इन्यक्जी मेंडर को पर आपके मार्टिन हैमर बेहम, इन्हें आप लोग 20 गिलोब निर्माता मानते हैं, इस्टेभू, इन्हें भोगोली 20 कोस किवारी में उन्हें से संबंदी थे, ठीक है, फैडरिक रेट जेल, इन्हें मांगननाव भूगोल का पिता कहते हैं, अलेकजेंडर, बॉन, हमबोल्ट, इन्हें आप लोग बर्तमान भूगोल का जनक मानते हैं, अलेकजेंडर, बॉन, हमबोल्ट को आप लोग बर्तमान भूगोल का पिता या पिर जनक मानते हैं, ठीक है, अब कुछ आपकी भूगोल की कुछ मत्पूंट परिभासा हैं हैं, ज जिन बिग्यानिकों ने दिये उनकी नाम है उनने जो परिवासाइं दिये उनके बारे में जैसे आपके कांट हैं इन्होंने क्या कहा भूगोल भूतल का चित विवेचनात्मक अध्यन करने वाला बेसा है भूगोल रीटर ने क्या कहा भूगोल बिग्यान की वैसा कहा है जो गुबंडल के विभेन लच्छनों गटनाओं और उनके संबंदों का अध्यन करती है यह आपका रीटर साहब ने कहा रीटर ने भूगोल में प्रादेशिक उपागम पर बल दिया था फिर आपके हमबोल्ट साहब है इन्होंने क्या कहा भूगोल प्रक्रति के अध्यन से संबंदों का अध्यन करना है हमबोल्ट ने भूगोल को एक बिवेचनात्मत विज्ञान वाना किसने हमबोल्ट साहब ने तरह आपके रैटर जयल। इन्होंने क्या कहा है? भूगोल मानव तथा उर्ष की पर्यावण के बीच सहत्त संबंदों का अध्यन का विशे है. रटजल ने भूगोल में मानव केंद्रिये बिचाधरा पर बल दिया. फिर आपके हार्ट शौन भूगोल छेत्रिये विविन्यता का अध्यन तथाओं उनका विशलेशन करता है किसने का हार्ट शौन ने फिर आपके कलाडिये स्टॉल में भूगोल पितिभी की जलक को स्वरग में देखने वाला अभा मैं बिग्यान है आपका भूगोल अब आपको बता दें भूगोल की दो मुक्ष साख है कौन गोसी पहली आपकी भूगोल दूसरी आपकी मानो भूगोल भूगोल के इंतरगत मनोस से संबंदित भूतिक बस्तुमें आती है इसमें भूतिक बस्तुमें आपके क्या क्या है समुद्ध हो गया, बित्वी हो गया, बाईवदल हो गया, आधी के तत्तों और इनमें परिवर्तन लाने वाले कारकों का अधिन किया जाता है आपके, बहुत10 बूगोल में, तो याद रखना, टीक है, बहुत एक Google में आपके समुद्ध हो गया अगर हम लोग मानो Google की बात करें तो इसके इंत्रगत मनुस्त की जनम से लेकर वर्तमा समय तक उसके विकास क्रिया कलापों परीवर्तनों इबं इस्थानांत्रों आधी का धिन किया जाता है किस में मानो Google में ठीक है अब बात करते हैं कुछ 20 की पिरमों भोगो लिख खोजें इनसे भी आपके कुश्चेंस बनते रहते हैं अक्सर जैसे आपके किष्टो पर कॉलम्बस इन्हें आप लोग पश्चमी दूइफ समुव यानि कि पश्चमी दूइफ समुव जिसे आप लोग उत्री अमेरिका कहत कि इन्होंने 1492 में खोज की पश्चमी दूइफ समुव होगी और दच्छडी अमेरिका कि इन्होंने 1498 में खोज की फिर आपके जॉन केविट न्यू फांड लेंड 1497 में किष्टो वर कॉलम्बस को तो आप लोग ने कही वास सुना आपकी इन्होंने अमेरिका की खोज की एक्चुली क्या था कि अमेरिका की खोज के लिए नहीं निकले थे भारत की खोज के लिए निकले थे तो भारत की खोज के चक्कर में पहुँच गए अमेरिका एक नई दुनिया में तो तब भी ये मानने के लिए राजी नहीं थे कि ये अमेरिका है तोनों ने उसे अमेरिका नाम है उसका मतलब एक नई दुनिया की खोज की और फिर आपने देखा होगा कि आपके बास्को डीगामा पुर्दगाली यात्री थे ये 1498 में भारत पहुंचते हैं तब भारत की जाकर खोज होती है जॉन केविट न्यूपाउंट लेंड 1497 बास्को डीगामा पुर्दगाली यात्री थे कैप और गुड़ होप होकर भारत आगमन किया 1498 में मैगलेन पुर्दगाल थे विस्व का भेमर्ड एवं अटलांटिक के दच्चन पिसांत महासागर की खोज इन्होंने 1519 में किये ये आपका कई बार पूंच लिया है विस्व का भेमर्ड सबसे पहले किस ने किया थे मैगलेन ने ये पुर्दगाली यात्री थे कॉपर निकस ये आपके पॉलेंड के थे सौर मंडल की कुछ इन्होंने की थे 1240 में कैपलर जर्मन के यात्री थे ग्रहों का गतिनियम 1600 में इन्होंने ही दिया था कैप्टन कुक ये हवाई दू इस्तमों की कुछ की थी 1770 में फार्दी नंद दा लिपेप्स सोईज नहर का निर्माण इन्होंने ही किया थे 1889 में फ्रेड जॉप नांसें ग्रिन लेंड एबं उत्तरी धुर्ब का पहाड़ी वाग 1888 में इन्होंने ही खोज की थी रोबर्ट पेरी अमेरिका के थे उत्तिरी धुरुप की खोज 1909 में इन्होंने की थी आर एमंडसन नार्वे दच्छिडी धुरुप पर पहुँचने वाला पिथम बैखती था ये 1911 में लेंडबर्ग पिथम सो लोडान पेरिस से निववार्ट 1927 में देखिए उन्हें आपको याद ही रखना पड़ेगा इनके लिए कोई आपकी ट्रग भी ये उजनी करते हैं और मेरा मतलब है यार कि आपको कभी इस तरह की ट्रगें याद रखने की वज़े थोड़ा विस्तार में उन्हें पढ़ लेना चाहिए क्योंकि समझ में आ जाता है और कुश्चन्स आजकल घुमा घुमा के भी पूच लेता है तो उन्हें भी सॉल्व करने की स्तिति में आप लोग होते हैं अब आपने रट लिया वान लाइनर में तो क्या मुझे तो नहीं लगता है कि कुश्चन्स ड मुझे अपर और कि रुख बाते होंगे आपसे चल्दे हम लोग कि दरब ब्रह्मंड की रक्रिति और उत्पति से संबंदे बिज्ञान को क्या कहते ये कॉस्मोलोची कि सबसे पहले तो आपसे यहीं पूँंछ सकता कि कोस्म Championship कि से सम्मादी थे तो आप बता सकते हैं ब्रह्मन्ठ की प्रकिती और Key से समंदित या फिर पूछे कि आगर कि ब्रह्मन्ठी की प्रकिती उत्पत् advance कॉन सा सब्दे यूज किया जाता है to die personality कि कि को्スमिल जी पित्विश ब्रह्मन्ठ का एक नगर न भाग है छोटा सा भाग है पारम में ऐसा माना जाता था कि पित्वी ब्रह्मंड की केंद में इस्तित है इस द्धान का पित्वी ब्रह्मंड की केंद में इस्तित है इस द्धान का पित्वी ब्रह्मंड की केंद में इस्तित है लेकिन आपके 1543 में एक नए विज् कहनद है इनने क्या कहा था टॉलीमी ने इपित भी ब्रह्मंड के कहनद में वेचते थे लेकिन कौपर निकस ने कहा कि सूर जो सूर है आपका ब्रह्मंड का कहनद है ठीक है परंदु केपलर ने बताया कि सूर सूर मंडल का कहनद है क्या है सूर सूर मंडल का कहनद है 1835 भी में हाल सेल ने कहा कि सूर मंडल आकास गंगा का यक भाग है किसने कहा हाल सेल ने पुर 1925 में आपकी हबल सहाबenhay इन्होंने क्या पाया? कि ब्रह्मन्ड में लाकों की संख्या में आकस गंगाएं पाई जाती हैं एडविन पी हवल ने यह जानकारी दी हमें कि दृस्ट पत्में आने वाले ब्रह्मन्ड का ब्यास 250 यानि 1200 करोड प्रिकास परस है समयकुम आपने माली विकास परस समयकुम आपता है विकास परस थीक है उत्पत्ति इसकी बात करें ब्रह्मन्ड की तो ब्रह्मन्ड की उत्पत्ति से संबंदी सिद्धान्तों में डॉपलर प्रिभाव एवं रेड़ सिप्ट प्रिमुक थे फिर आपकी बिंग बैंग सबसे सबसे मान सिद्धान कौन सा है तो यह आपका बिग बैंक सिद्धान इसे किस ने दिया था यह आपके बेल्जियम के निवाजी थे ठीकर महाविस्पूटक सिद्धान इसे कहते हैं विग बैंक थिवरी ब्रह्मन्डी की उत्वत्ति की ब्याक्या करने बाला यह नवीनतम सिद्धान इसे फायर वर्क्स थिवरी के नाम से भी आप लो जाते हैं इस सिद्धान के अमसाल लगवक 15 अरब बर्सपूर कॉस्मिक पदार थेक अत्यथिक संपीटत पिंड की रूम में मौजीद था इस संपीटन संपीड़ित पिंड का तामान और दबाव का भी आदेख था इस संपीड़ित पिंड में तीव बिस्पोर्ट हुआ और इसके टुकड़े आगासी पिंड में परिवर्तित हो गए यह बिखंड टुकड़े अभी भी हजानों किलो मीटर पिती सेकंड की गती से गती सील कर रहे हैं जैसे कि सभी विसपोर्ट को में होता है तक सर्वादीक दूर के टुकड़े सरवादित्ती विगती से चलते हैं और पास के नहीं में एक बात आप लोग भी जानते हैं कि जब किसी बस्तु को एक आप लोग बैघन ले लिए चलिए मानिये ठीक नॉर्मल सी अपन जानदा विज्ञानिक तरीके से बात नहीं करते हैं नॉर्मल साधारण सब्सक्रावस आप को आप लोग जब गरम करते हैं गरम करते जाते हैं करते जाते तो आप नहीं देखा वह उसoben अधागाई कि यही आपके सम्पिंडित्म की कहा मैं शेया हुआ पी डिक्ष की मापा किकाहियां प्रिकास बर्स निर्वाद में 3 to 10 की 5 x 5 km पी 30 Seknd की गती से प्रिकास द्वारा एक बर्स में तैकी की गई दूरी को हम लोग प्रिकास बर्स कहते हैं प्रिकास द्वारा एक बर्स में तैकी की दूरी को क्या कहते हैं प्रिकास बर्स बराबर होता है 5.88 इंटू दसकी पावर 6.00 अंतरिक चेकाई ए यू शूर एवं पित्वी के बीच की ओसल दूरी को आप लोग अंतरिक चेकाई कहते हैं आई ए ओ एक बराबर कितना होता है एक दसम लोग 49 इंटू दसकी पावर 8 किलूमेटर एक आपने नाम सुना होगा पार्सेख यह दूरी का एक मात रखे दूरी मातने का मात रखे पार्सेख एक पार्सेख बराबर होता है आपका कितना 3 इंटू 26 पिकास बर्स यानि की 3 दसम लोग 26 पिकास बर्स फिर आपने कॉस्मिक बर्स भी सुना होगा इस सब्द को भी देखते रहते हैं आप लोग सूर के परिक्मर की अवधी को कॉस्मिक बर्स कहते हैं आप लोग एक कॉस्मिक बर्स होता है बराबर होता है आपका 250 मिलियन बर्स और जैसा कि आपको पता होगा कि एक मिलियन में 10 लाग होते हैं आपके समझ रहे हैं आप लोग एक 10 लाग बराबर एक मिलियन सूर की पित्वी से दूरी कितनी है 14.98 करोण मी किलोमीटर माल लीजे यह है आपका सूर और यह है आपकी पित्वी तो इसके बीच की दूरी की बात की जा रही है सूर से पित्वी के बीच की दूरी कितनी है 14.98 करोण किलोमीटर सूर के पित्वी तक पहुँचने में आपके 8 मिनिट 20 सेकंड अर्था तब के 500 सेकंड का समय लगता है यहां से सूर से पिथवी तक पहुचने में कितना समय लगता है प्रेकास को लगबग 500 सेकंड आठ मिनेट 20 सेकंड है ठीक है चंदमा की पिथवी से दूरी क्या है चंदमा से पिथवी की दूरी क्या है 3,84,365 किलोमेटर कितनी 3,84,365 किलोमेटर फुरोक सीमा सेंचुरी की दूरी से पिथवी से कितनी है चार दस हम लो 3,85 परस अब बात करते हैं हम लोग आकास आकासिय पेंड़ों के बारे में आकासिय पेंड़ आकास गंगा या फिर मंदाकनी जिसे आप लोग गलेक्सी भी कहते हैं यह तारों का एक विसाल पुण्ज होता है जिसमें आपके लगबग कितने एक लाख मिलियन यानि कि दस की पाबर ग्यारे तारे पाए जाते हैं समयते रहें आप लोग कितने आकास गंगा में आपके एक लाख मिलियन तारे पाए जाते हैं लगबग ब्रह्मन में आकास गंगाओं की कुल संख्या लगबग दस हजार मिलियन है कितनी दस हजार मिलियन है और दस हजार मिलियन यानि कि पितेग में कितने तारी पाए जाते हैं आपके एक लाख मिलियन के करीब तारों के तरिक्त आकास गंगा को तीन पेकारों में हम लोग बिभाजित करते हैं कौन-कौन से पिकार हैं आपके सबसे पहले आता है आपका सरपाकार आकासगंगा हैं इस पिकार की आकासगंगाओं में कि कैंद में तारों का अधिक जमाव पाए जाता हैं तथा प्राचीन तार ये कैंद की निकट पाए जाते हैं इसमें इसमें आपका &o Meda एवं ंहारी स्पुति आकास घंगा अर्थात मिल्की वे सरपाकार स्पुति आकास घंगा की उधारन पिर दूसरा है एपका देख विद्टि यह &2 कि Bhramand की अधिकांस लगभग आपके दो तेहाई आकास गंगाएं इसी पिकार की हैं जिनका निर्मार का फी प्राचीन तारों से हुगा है यानि की पुराने तारों से हुगा है फिर आपका आने में ताकार आकास गंगाएं यह आकास गंगाएं मुक्ता नभीन तारों द्वारा निर्मे थे कुल आकास गंगाओं का दस्वा भाग βाग हैं और पित्तवी एर्अबत्पत्य यानि की मिल्की बेगर नामक आकसगंगा का एक भाग है हमारी आगसगंगा एराबत पत्थ की दो निकर्टम आकसगंगा है यह यह दूसरी आपकी लडगों मेलने ऑन ट्रीक है आंगे चलते हैं हम लोग आकास गंगा को सबसे पहले गेलेलियों ने देखा था किसने गेलेलियों ने लगवक 24 आकास गंगाओं के जुन्ड में जिसे लोकल गुरुप भी कहते हैं कि नाम से जाना जाता है एरावत पत और एंडो मेडा दो बेहत आकास गंगाएं हैं उर्सा, माइनर सिस्टम, सकल्प्टर सिस्टम और डक्रो सिस्टम आधे आकी आगास गंगाओं के कुछ अन उधारन भी हैं एक सब्द अब लोक अक्सर सुंती रहते हैं तारावंडल ये तारों के समोव होते हैं तारावंडल आपएं किसके तारों की सम्मूवत हैं तारमंडल पितेक तारमंडल की विसिष्ट आक्रती होती है अपनी जिसके आधार पर प्राचीन काल में इनकर नाम करन किया गया था आधुनिक समय में आपके नवासी तारमंडलों की जानकारी उपलब्द है जिन में हाइडरा सबसे बड़ा तारमंडल है आकारी याद रखिए बड़ आधुनिक समय की बात इसलिए की जा रहे है वो सकता है आगे और खोज हो और और हमारे सामने तारमंडला है तो आप लोग समझते हैं जिस तरह से आपने देखा है कि सनी के उगरे बढ़ते जा रहे हैं पहले बैस्पती के सबसे जाना हुआ करते थे क्योंकि देखिए अब आप से पहले लोगों ने क्या देखा कि चलिए सोने का यूज करते हैं फिर सोचा कि पहले लोहे का फिर कहा कि सोने का भी यूज होता है समझे रहे हैं इस तरह से आप समझते हैं कि नए नए दिमाग आते हो नए नए खोजे होती रहते हैं तो नए नए जुड़ते जाते हैं तत्त हमारे सामने सेंटोरस और जैमनी आदीतारामंडल के अन्न उधारण आपके हैं कुएसर यह क्या है कुएसर यह अत्यधिक चंकीले आकासी पेंड लोते हैं आकास आकार में आकासगिंगा से छोटे होने के बाटाइब कुएसर उसने अधिक मात्रा में उर्जा को सजन करते हैं इसकी खोज आपकी 1992 में हुई थी कब 1992 में आपने देखा हुगा रासियां जो आपके कुछ बिद्वान होते हैं वो इनी रासियों का प्रेव करते हैं सूर की परिक्मा करते समय पित्वी बारे नक्षत समूहों से होकर गुजरती हैं जिने आप लोग रासियां कहते हैं इस रासियां इस पर का रहे हैं याद रख लिजे कई वार आपका इंटर्व्यू में पूँच लेता है मेज इसका चिन्न क्या है? भेड ब्रस इसका चिन्न क्या है? बेल मिथुन इसका चिन्न क्या है? इस्तरी पुरुष करक इसका चिन्न क्या है? कहकडा सिंग, सेर, कन्या लड़की तुला, तराजू तुला, तराजू रासि का सीधा से मतलब होता है आपके नाम की एक रासि होती है जैसे आर के जितने भी रा नाम की लोग होंगे, उनकी रासि होगी तुला, याद रखिए तराजू इसका चिन्न होगा वरश्चक विच्चू इसका चिन्न है, धनू धनो से है, मकर मगर है इसका, कुम्ब घड़ा, मीन मचली, इन्हें याद रख सकते हैं आप लोग अच्छे से क्योंकि आप अगर किसी ज्यानी पंडित को हाद भी दिखा रहे हैं तो किसी भी को तो वो आपका रासि पूचता है, ठीक पर आपका बायू मंडल बायू मंडल आपके सामेल हैं जलवास गैस दूलकर कि बे आवरन जो पितवी को चारों और से सेटरों किलोमीटर तक बाहरी भाग को ढके हुए हैं उसे आप लोग बायू मंडल कहते हैं इसमें आपका नाइट्रोजन है 78 पितिसद कितनी 78 ऑक्सीजन है 21 पितिसद और कार्बन डाई ऑक्साइड यानि कि CO2 और अन गैस है 1% तो अगर आप से पूँचे कि वायू मंडल में सबसे जाना गैस कौन से है तो आपको याद रखना है नाइट्रोजन 78 पितिसद अगर आप से पूँचे दूसरे नंबर पर ऑक्सीजन तो आप एक अंत्रिक्ष सब्द सुनते रहते हैं इसे आप लोग सुनते रहते हैं अंत्रिक्ष यात्रा हो रही अमेरिका ने भेजा फिर रोज की फिर भारत भी लगा हुगा इस चित में तो जिस तरह से आप लोग एक देश से दूसरे देश की यात्रा करते हैं इस तरह से आपका संभव हो जाएगा कि आप लो अंत्रिक्ष की यात्रा किया करेंगे जब भी आप फिर ही हुआ करेंगे तो आप कहेंगे कि चलिए अंत्रिक्ष की यात्रा करके आते हैं घूम के आते हैं अंत्रिक्ष को तो ब्रहमंडल का बाहमंडल का वह भाग जो पितवी की बाहमंडल की सीमा से बाहर है उसे आप लोग अंतरिक्ष कहते हैं ठीक है ग्रहों ग्रह किसे कहते हैं आप लोग मंगल ग्रह हो गया पितवी ग्रह हो गया इसके बारे में बात कर रहा हूं तारों की परिक्मा करने वाला प्रिकास रहत आकासी पिंड ग्रह कहलाता है इसमें आपने एक सब्द देखा है प्रिकास रहत इसमें यानि कि प्रिकास अपना कोई प्रिकास नहीं होता है ठीक और यह किसकी प्रिक्मा करते हैं तारों की यह तारों की प्रिकास से ही प्रिकास दें उपग्रह भी भेजे जा रहे हैं तो ग्रहों की परिख्मा करने वाले छोटे आकार की आकासी पेंड को आप लोग उपग्रह कहते हैं जैसे आपका चंदमा है तो याद रखिए उपग्रह किसकी परिख्मा करते हैं ग्रहों की उपग्रह किसकी परिख्मा करते हैं तारो ठीक है यह थी हूँ है यह अ कि पर आप एक नाम सुनते रहें चुद ग्रहे यह वी अक्सर आप खबर में देखते रहें है छुद्ग्रहे आपका ब्रेसपती वनंगल ग्रहे की कक्चा के भी चिकल लगाने- बाले 10 शोटे पिण्व क्यों आप लोग चुद्ग्रहे कहते हैं फिर आप सुनते हैं कक्ष जिस पत पर ग्रह ओव ग्रह अंतरिक छ्यान परीक्मा करते हैं उसे आप लोग कक्ष कहते हैं क्या कहते हैं कक्ष कहते हैं फिर आप एक नाम सुनते हैं नच्चत पित्वी के चारों और 27 ग्यारत तारा समोग हैं जो रात्री को आकस में दखाई तो गरे आपका चन्दमा है तो इसके बारे में याद रखिए कि चन्दमा आपका पित्वी की परिक्मा 27 सही एकवटी तीन यानि 27 दिन 7 गंटे 43 मिनिट में पूरी करता है किसकी पित्वी की परिक्मा याद रखिए किसी भी चीज की दो आपने देखने होगा गति एक परिक्मार और एक काप की गुवड़न गति यानि कि दूसरे ग्रह की या परिक्मा कर रहे हैं किसी दूसरी चीज की तो इसे आप लोग परिक्मार कह लेते हैं और अगर अपने ही अक्ष पर घूम रहे हैं तो उसे आप लोग गुवड़न गति कह लेते हैं इस दौरान होए किसी ना किसी तारा समूव या पर नक्षत के सामने से गो जाता है जिससे उस दिन वह नक्षत नहीं दिखाई पड़ता है पिती भी पिते एक नक्षत को चौँदे dollars में पार कर लेती हैं इसलिए नक्षतों की यहोदी आपकी 14 दिन होती है कितनी 14 दिन होती है तो आपने सुना है है कि सब्दौर हमारा सौर मंडल सौर मंडल में आपका क्या क्या सामय लएं उससे दिखे सूर के चारों और अंडाकार मारगों के सारे उसकी परिक्मा करने वाले गरहों, उप गरहों, पुच्छल तारों, उलकाओं छुद्ध गरहों के समले समूग को क्या कहते हैं? सौर मंदल याद रखी अपने यहां से जो हमारे यहां से किंदे मुगरह भेज़े जाते हैं उनकी लागत बहुत सस्ती होती है इसलिए आपने देखा होगा कि कई देश हमारे यहां से अपने उगरह बिजवाते हैं और आपके यहां दूसरा आपने छित देखा होगा कि hospital स्वास्त व्यवस्था आपके यहां बहुत सस्ती है इसलिए काई विदेशी आप देखते हैं कि भारत इलाज के लिए आते रहते हैं लेकिन यह अलग बात है कि आपके यहां के जो लिता होते हैं अपने आके डॉक्टरों पर भरोसा नहीं करते हैं हमारे सौर मंदल आकासी पिंडों का एक समुच्च है जिसके केंद में सूर रिष्थे थे क्या है? जिसके कैंद में आपका सूर इष्थित है अब आपका सूर यानि की सन तो इसके बारे में अगर हम लोग सन के बारे में बात करें तो हमारी सर्वकार मंदाकनी जिसे एरावत पत कहा जाता है कि सो अरब तारों में सूर एक आपका तारा है क्या है सूर भी आपका एक तारा है तारे की सीधी सी परिवासा है कि जिसका अपना प्रिकास होता है वही तारा होता है ठीक है, सूर पितवी के सरवादिक निकट का तारा है, जो सूर है, आपके पितवी के सरवादिक निकट का तारा है, और आप जानते हैं कि पितवी को प्रिकास आपका सूर से ही प्राप्त होता है, सौर मंडल के कुल दिरमान का लगभग 99.85 पितिसत भाग सूर में संचित होत और 2.5 यानी की 2.5 पितीसत अन्य तत्तिस में सामिल होते हैं तो याद रखना है, 71 पितीसत क्या होता है? हाइडोजन इसमें 26.5 पितीसत हीलियम और बाकी अन्य तत्त होते हैं 2.5 पितीसत सोर की गुरुत्वा करसन शक्ति के कारण गरह और अन्य आकासी पिंड इसकी परिक्मा करते हैं सोर की गुरुत्वा करसन शक्ति के कारण सोर नेंतर दिश्च पिकास आदिश अवरक्त केने और परावेगनी केने, एक्स केने, गामे केने, रेडियो तरंगे और पिलाजमा की रूम में किसके पिलाजमा की रूम में उर्जा का उत्सरजन करता रहता है सोर की दिप्तमान सतय कों लोग पिकास मंडल कहते हैं क्या कहते हैं पिकास मंडल पिकास मंडल की किनारे पिकास मान नहीं होते हैं क्योंकि सोर का वाई मंडल पिकास का आउसोसन कर लेता है इसे आप लोग word mandal कहते हैं क्या कहते हैं word mandal जो आपका लाल लंका होता है आपको लाल लंक का दिखाई देता है सूर ग्रहन के समय सूर के दिखाई देने वाले भाग को आप लोग क्रीट यानि कि कोरोना कहते हैं सूर ग्रहन के समय जो सूर का भाग आपको दिखाई देता है उसे आप लोग क्रीट कहते हैं यह X-ray उत्सारजित करता है X-ray करने उत्सारजित करता है इसे आप लोग सूर का मुकुट भी कहते हैं क्या कहते हैं? सूर का मुकुट और अगर पूर्ण सूर गहन के समय सूर क्रीट से प्रिकास की प्राप्ति होती है जब सूर गेहन पूर्ण सूर गेहन हो तो उस समय आपके सूर का क्रीट है उससे हमें प्रिकास की प्राप्ति होती है सूर से उत्सरजित होने बाले हाइड्रोजन की लग्टें सौर्जवालाएं कहलाती है आप जानते हैं कि हाइड्रोजन सबसे जानदा सूर में उपस्ते थे एक अत्तर पिदीसत के करीब जब यह उत्सरजित पदाथ वाईव मंडल में काफी दूरी तक प्रिवेश कर जाता है तो इसे सौर आंदी भी कहते हैं क्या कहते हैं सौर आंदी सौर के कोरोना से बाहर की ओर प्रभावित होने वाली प्रोटॉन की धाराओं को सौर पबन भी कहते हैं सोलर बिंड भी आप लोग कहते हैं इनका निर्माड की अगर बात करें तो इनका निर्माड पिलाजमा अर्थात आईनी कित गैसों से हुगा अपता है सूर के कोरोना में जो इस्तित होती है काली रेखाएं उसे आप लोग फराओं होपर रेखाएं कहते हैं सूर में इस्तित चमकेले धब्बों को पिले जेस और काली धब्बों को सौर धब्बा कहा जाता है जिस समय सुगुल का दब्बा दिखलाई पड़ता है उस समय पिद्वी पर चुम्म किये जंजावत उत्पन होते हैं क्या होते हैं चुम्म किये जंजावत उत्पन होते हैं चुम्मिकी ये जहट पे इससे आपका टेलीविजिन हो गया बिजली चलत मसीन आधी में गड़वड़ी भी उत्पन हो जाती है और आपने देखा होगा जब बिजली चमकती है बाद लूँ है तब भी आपके टेलीविजिन इस तरह की जो भी बिजली चलत मसीन होती है उनके खराब होने की चांस बढ़ जाते हैं आयन मंटल में चरमकने वाले बहु रंगी पिकास को उत्तरी गोलाज में उत्तरी धरुप जोती और दच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् मिलता है पित्वी की कच्चुमी की ये मंडल बॉन एलेस पट्टी सूर से आने वाली सौर पवनों को बिचलेप कर दीता है वो इस पेकार सुरक्चा कबच की रूम में कार करता है कौन? पित्वी की चुमी की ये मंडल सूर का पश्चाद पित्वी का दूसरा सर्वादीक निकटता रहा है प्रोक्सीमा सेंचुरी पहली नम्बर पापका सूर है उसके बाद दूसरा है निकटता रहा है प्रोक्सीमा सेंचुरी इसके पिकास को पित्वी तक आने में आपका 4.5 सेकिंड है सौरी चार दुसमलों पांच बर्स लगता है कितना 4.5 एक सब्द आप लोग सुनते रहते हैं अक्सर सौर जवाला क्या है सूर की सत्य पर दहती हुई गैसें हजारों किलोमेटर उपर उठती हैं इसे ही आप लोग सौर जवाला कहते हैं एक बात आप लोग हमेशा याद रख पास है यह डारेक्ट पितवी पर पहुंच जाए तो आग लग जाएगी सुमझ में आपको कोई जीवान ही संभव नहीं है पितवी का इसलिए आपने देखा होगा ओजौन परत्थ हो गई आपकी आयन मंडल हो गई इस तरह से आपकी बहुत कुछ चटता चटता जो आपक सूर्यातप की पितवी पर पहुंचने वाले सौर विक्रहण को सूर्या तब कहते हैं जो मर वावड़ जौलाइ चली मैं को 99 को 21 सदी का सबसे लंबा सूर्य गहन देखने को मैं मिला तो इस सब पूंच सकता है कि 21 का सबसे लंबा देखने को मिला तो इस तरह के questions बना करें इसे लिए लोगी है तो याद रखी है। शूर ग्रहन के समय बड़ी मात्रा में परावेगनी केड़ने उत्सरजित होती है। आप अकसर सुनते रहते हैं कि अगर ओजौन परत में चरन हो रहा है तो क्या होगा और और जोन परत में चरन हो जाता हैं तो जो आपकी परावेशनी किरण हैं इसे डारेक्ट हमारे पसदूर होगी वे इंसे कैंसर जैसी बिमारिया भी देखने को मिलती हैं इसलिए ओजोन परत को बचाने के लिए कई सम्झोते भी किये जाती रहे हैं सूर से सम्मधित कुछ महत्पूर्ण आगड़े हैं इन्हें भी याद रख लिए क्योंकि इनसे भी आपका डारेक्ट कुश्चन्स आ जाता है पित्वी से ओसत दूरी की बात करें तो 149.8 मिलियन किलोमीटर है यानि कि ये होती है 14.98 करोड किलोमीटर किस से सूर से पित्वी की दूरी यानि कि या पित्वी से सूरी की दूरी अगर इसके ब्यास की बात करें तो इसका ब्यास है 13,92,000 km अगर पित्वी की तुल्ला में इसके ब्यास की बात करें तो यह 109 गुना है अगर हम लोग द्रम्मान की बात करें सूरी के 2 इंटू 10 की पावर 10 की पावर 27 टन यानि कि 2 गुने 10 की पावर 27 टन सौर मंदल के कुछ द्रमान का 99.85 पी 30 सत्य है सत्य यानि कि फोटो स्पेर के इसके दामान की बात करें तो 6,000 डिग्री सेंटिगेट है कितना छहजार डिग्री सेल्चे इसके सत्रेका ताबमान की बात की जा रहे हैं आप सोचिए अगर यह डारेक्ट आपके पास आ जाए तो जलकर हम लोग राक हो जाएंगे आप देखते हैं कि हमारे यहां का नॉर्मल 25 पंद्रह उसके बाद 45 पचास तक बहुत से बहुत उनेचास तक पहुंच सकता है आप सोचिए कि अगर सो परसेंट अगर थामान बढ़ जाए तो क्या खालत हो सकती है और सूर मन तो वहां अगर आप पहुंच जाए तो जिस तर पर आपका क्रोड का थामान इसका है आपका 20 से 15 मिलियन डिग्री सेल्सेस बार बार बोलना हो कि एक मिलियन बराबर आपके दस लाग होते हैं ठीक है तो पंद्रह से 20 मिलियन है अगर इसके संकटन की बात करें तो इसमें हाइड्रोजन आपका 21,300 उसके बाद बिलियन है आपका 26 दिसमलोग 5,300 इस तरह से इसकी सरजना होती है थी हुआ थीजिए थी फ्रकृक की कि परीक किरुमर्ण की रिख करें तो 25 मिलियन पर्स कि असको अगर अगर एच की बात करें तो 5 अरव वर्भ स्की अयू और अनवानत जीवन अवधी की बात करें तो पांच बिलियन अरव बिलियम बर्भ लगवागापकी इसकी इसकी अपर डब्वों का तयरय कि बातके करें तो इनका thriving नमान होता है 1500 डिग्री सेसियस ठीक है फिर आपका चन्दमा है यह हमारी पितिवी का एकमात उपगरह है तो इस तरह से questions आपकी सरल बनते हैं आप लेकिन उन्हें solve करने की इस्तिति हैं नहीं होते हैं तो याद रखना पितिवी का एकमात उपगरह है आपका चन्दमा है चंदमा की आंतरे किस्तिति उसकी सत्यक अधिन सेलेनोलाजी क्या कहते हैं सेलेनोलाजी कहा जाता है इसकी पित्वी से युक्सत दूरी की बात करें यानि कि चंदमा और पित्वी के अगर बीच की दूरी की बात करें तो 3,84,365 किलोमीटर है कितनी 2,84,365 किलोमीटर है कि चंदमा पर गुरुत्वा कर्शन के मान पित्वी की गुरुत्वा कर्शन मान का मात है एक ऊपल्डका नहीं बाई जालता है कि जन्दमा अपर दिन का ताम अपर सब्सक्राइब है इस यानि कि छोटा है हमारी पिद्मी से चंदमा में दिखने वाला चंकीला भाग परवत है जबकि गहरी दब्बे निम्न मैदानी भाग होते हैं इसमें लिवनिटीच परवत है चंदमा का सर्वोच परवत है जिसकी उचाहिए आपकी 10,660 कितनी 10,660 मीटर है यानि कि 35,000 फेट मुची चंदमा के पिकास को पित्वी तकाने में कितना समय लगता है 1.25 यानि कि 1.25 समय लगता है चंदमा दी वित्ताकार कक्ष में पित्वी की परिक्मा करता है आपको बताया था ना कि जो ग्रह होते हैं ये ग्रह की परिक्मा करते हैं और जो ग्रह होते हैं वो तारे की परिक्मा करते हैं जैसे आपने देखा होगा कि चंदमा आपके पित्वी की परिक्मा कर रहा है पित् साप की एपोजी और विरोजी की अवस्था कहा जाथा है पित्वं में की अलावा चंदम्हें दुरीू पर विन आपसे बोला था कि कोई भी ग्रह है या पिर आपका उपग्रह है तो एक तो ये आप परिक्रमण करता है दूसरा अपने अक्षपर घूमता है जिसे आप लोग गूडन भी गती कहते हैं इसके अगर परिक्रमण की बात करें और गूडन की अउदी की बात करें तो यह बराबर है लगबग 27 देसमलो 32 दिन में यह आपका एक परिक्मा करता है पित्वी की ठीक है और अपने अक्षपर भी इतना ही 27 देसमलो 32 दिन में भूमता है अता हमें चंदमा का समान भाग स्तद्यव दिखाई पड़ता है चंदमा का मात 69 पितिसद भागी पित्वी से हमें देखने को मिलता है कितना 59 परसंट पित्वी के गूडन में लगा समय जब एक दिये हुए तारी के संदर में पित्वी पुनाहा अपनी स्तिती में बापस आ जाती है तो उसे नच्छत दिवस करते हैं क्या कहते हैं साइड परन्तु जब एक निश्चित मध्यान रेखा परसूर उत्तर दो बार गुज़रता है तो इसमें लगा जो समय होता है उसे हम लोग सौर दिवस करते हैं क्या कहते हैं सौर दिवस चंदमा के गुडन की गती काभी कम है यहां देन और रात के ओदी लंबी होती यानिकी दो सब्तोर होती है जब एक ही महने में दो बार पूरी मां होता है तो इस गटना को आप लोग बिलु मून कहते हैं क्या कहते हैं तो इस घट्टना को आप लोग बिलु मून करते हैं 1999 एक ही वर्स में दो महिनों यानि की महिनों जनवरी मार्ज में बिलु मून की घट्ना गटीती है चंदमा परिस्थित वह इस था जहां आपके नील आर्म इस्टांग इवन एडविन एड़नें ने 1989 में सरफितम कदम रखा था सांती का समुध्य भी कहते हैं इस जगय को तो आप इनका नाम तो सुनते से रहते हैं नील आर्म इस्टांग का साथ में आपके एडविन एड़न भी थे इन दोने ने 1989 में चंदमा पर चंदमा की सदय पर कदम रखाता है वह जिस सदय पर इन्होंने अपना कदम रखा था उसे आप आप लोग सांती का समुद्ध भी कहते हैं क्या कहते हैं सांती का समुद्ध अब आपके इस पॉइंट में कुछ चंदमा से संब्धिस आंकड़े हैं इन्हें भी देख लिएक ब्यास की अगर बात करें तो पितिवी के ब्यास का लगवाग एक चौथाई यानि की 3776 किलूमीटर इसका ब्यास है अगर गुत्वा कर्षन बढ़ करें तो पितिवी के बटी 6 भाग इसका गुत्वा कर्षन पितिवी से चंदमा की अधिकतम दूरी की बात करें तो यह आपकी 4,666,679 किलूमीटर अगर हम लोग पितिवी से चंदमा की नियूंतम दूरी की बात करें तो 3,56,399 किलूमीटर इसकी दूरी है घुड़न समर्कि अगर हम बात करें तो 27 दिन 7 गंटे 43 मिनट और 11 दिसम पितिवी के अगर चारोर परीकमण की बात करें तो इसके परीकमण में भी उतना ही समय लगता है जितना गुड़न में लगता है 27 दिन 7 गंटे 43 मिनट और 11 दिसम लोग 6 सेकंड अगर हम लोग इसकी परिदी की बात करें तो 10,927 किलूमीटर इसकी परिदी अगर पलाइन व यह रञ़टा है 2.4 किलूमीटरouse ृत अगर अगर द्रमान की बात करें तो पितवी की तुला में एक मटे 81inh सीवा वाल इसका दिरमान पितवी की तुला में आयतन की बात करें तो पितवी की तुला में एक 2.50 वाग सो अगर आयउ की बात करें तो 4.6 बियेम वर्सamě अ व्युखेवे विसाल आकासी एपिंड है जिनमें अपना प्रिकास बी होता है और अपनी उर्जा वी होती है उन्हें आप लोग अपना और पतार का नीरमाड में रहता है कि आगाग गंगा में उपष्थतित बादलों एवं धूल करणों द्वारा टारों का निर्माड होता है इसमें आपका hydrogen और helium की पिधानता होती है क्या होती है? hydrogen और helium की पिधानता यानि की सबसेदी यही होता है गुरुत्वा करशन के फल्सुरूप गैसों एवं धूल कड़ों के जमा होने एवं दबाव के कारण आप लोग प्रोटो तारा का निर्माण होती हुए देखते हैं किसके कारण? गुरुत्वा करशन के फल्सुरूप गैसों और धूल कड़ों के जमा होने और दबाव के कारण आप लोग प्रोटो तारा का निर्माण होती हुए देखते हैं दबाव के कारण ताप उत्पन होता है जिसके फ़ल सुरूप नापकी ये सल्लेंग की क्रिया होती है इवं हाइड्रोजन हिलियम में परिवर्तित हो जाता है इस पिक्रिया में बेहत मात्रा में ताप और पिकास उत्पन होता है इस पिक्रिया में क्या होता है बेहत मात्रा में आपका ताप उत्पन भी होता है और साथ में पिकास भी उत्पन होता है इस पिकार आपके तारे का निर्माड होता है तारे का निर्मार होता है लंबे समय तक नापकी ये सलयन की किरिया के फल सुरूप हाइड्रोजन समाप्त होने लगता है और हिलियम का जो हिलियम क्रोड होता है ये आपका नेंदर बढ़ना बढ़ना प्यारम कर देता है इस पे किरिया के फल सुरूप तारे की बाहरी भाग प्फलने लाल होने लगती हो। ऐसे विषाल आकर वाली तारी को यह आप लो लाज दानों कहते हैं क्या कहते हैंtı ? एक विषाल तारी का अं्थ नुवा या फिर सोपर नुवा अवस्ता के रूम में होता हैं अंत जिस तरह से हमारा जनम है और अंत होता है उसी तरह इसका भी अंत होता है जब तारों के कोर में समाप्त होने लगता है तो इसकी मित्यू होने लगते हैं आप उसे ही ले सकते हैं जिस तरह से आप लुग रॉकेट तो देखते हैं तो यह उसी हालत में है मिर्थ होते हुए तारे में बिसपोर्ट होता है यह इसके पासवरूप इसका चमकीला पनी 10 से 20 गुना बढ़ जाता है जब आप रॉकेट छोड़ते हैं तो आपने देखा हो जब तारे का चमकीला पन 20 गुना या फिर इससे अधिक बढ़ जाता है तब इससे आप लोग सुपर्नोवा कहते हैं क्या कहते हैं सुपर्नोवा जब एक छोटा सा तारा ऐसा तारा जिसका द्रमान सूर के द्रमान की एक दसमलो दो गुना से अधिक ना हो में नुवा यह को पर सुर्पन नुवा विस्पोर्ट होता है तो विस्पोर्ट के बस्चया तारीक आते दे सघन कोर का उस्ठिस्ट वाग वराइड द्वार्वर्प कहलाता है इसे द्राब भी गोंते हैं लोग वाइट ड्राब इसका आकार पितिवी के आकार से छोटा होता है परन्तु केंद्री वाग का घनत आपका 10 की पावर 8 ग्राम पिती क्यूबिक सेंडीमीटर होता है एक आप सब्दे सुनते रहते हैं दूम के तू तो इसके बारे में भी जान लिजीए हैं ब्रह्मन में आकासिये धूल और गैस इवं हिम कड़ों से निर्मित पिंड को अनिमित कप्छाओं में सूर की परिक्मा करते हैं आपके धूम के तू या फिर पुच्छल तारी कहलाते कौन से ब्रह्मन में आकासिये धूल गैसों हिम कड़ों से निर्मित पिंड जो अनिमित कप्छाओं में सूर की परिक्मा करते हैं धूम के तू या लिगी पुच्छल तारे कहलाते हैं सामानता ये पूच रहत होते हैं किन्तो जैसे ही विसूर के निकट आते हैं सूर की गर सरवादी पिसिद धूम के तू हे लिए जिसका आवर्ट कल चेत्र वर्स है कितना चेत्र वर्स सेविन्टी सिक्स उननी सो चौरानमे में सू मेकर लीवी नाइन प्रस्पती से टकराय था टेंपल फष्ट हैल बॉप और एंकी कुछ अनप्रमुक आपके दूम के तू की उधारने किसकी दूम के तू के बंड़े तारे हुदे जिसे आप लोग सूर की आकार में दूगनी है але तक मैं नोवा और सुपरनोवा विस्पोर्ट के बश्चाथ है उसके सगं़ोर का अफ्स्रेश्ट बाद आपका न्यूट्रॉन तारा कहलाता है क्या लग कहलाता है नूट्रॉन तारा न्यूटरन तारा का घनात होता है दस्की पावर 14 ग्राम पिती क्यूबिक सेंटीमीटर छोटे आकार के न्यूटरन तारा काफी तीब गती से घूड़न करता है एवं बिद्धो चुमगिये तरंगों का उत्सर्जन भी करता है इसते तारे पल्सर कहलाते हैं क्या करते हैं पल्सर बड़े तारे बिस्पोर्ट के बश्चात अधिक गुर्थवाकर्शन के कारण कापी संकुचित और सगन हो जाते हैं इनका गहनत अत्यदेख होता है कितना दस्की पाबर शोले ग्राम पर सेंट क्यूविक सेंटीमिटर अत्यदेख सगनता के कारण कोई भी पदार्थ यहां तक की सूर का पिकास भी इसके गुर्थवाकर्शन से नहीं वच पाता है तथा अंदच्छेत हो जाता है क्या हो जाता है अंदच्छेत हो जाता है यानि कि बिलेक वाल की गटना आप लोग देखते हैं कि उसपर से कहते हैं कि कोई भी चीज गुजड़ नहीं सकती है इतनी है कि उसमें सकती है कि वो अपने अंदर लेता हैं तो इस से भी आप इस तरह समस्तकेए एक प techn से नहीं बच सकता है कि से आप लोग बन्हें वीया कि कि शुर का यानियकी सुर्क का पिकास भी नहीं बच सकता है तो उपार से अगर कोई हवाय या एयरोपिलाDr गुजरे तो उसे अपने अंदर ले लिगता है वर्ष 1967 में सरवपितम आपका बिलेट होल सब्द कप्रेव अमेरिकी की बहुत एक साथ भी जॉन बीलर ने किया था किसने जॉन बीलर ने तो याद रखना उनी सो सरस्थ की बाद है पर आपका उलका और उलका पिंड ब्रह्मन में उलका पिंड उलका दूल गैसे ने में लगू पिंड होते हैं किसे दूल और गैसों से जो पितवी के गुर्तवा करता हैं के कारण पितवी की ओर आते हैं और बाई मंदली ये गैसन के कारण जलक नश्ट हो जाते हैं जो को खुलका पेंड भी हम लोग कहते हैं ठीक है अब एक बार देखीजिए सौर मंडल के बारे में कुछ मात्पूर तत्थ हैं इनसे आपके कुश्चन्स बंते रहते हैं आपको याद रखना है क्या सबसे बड़ा गिराय क्या है ब्रस्पति सबसे चोटा गिराय कौन सा है बु सौर से सबसे निकट क्या है बुद्ध ग्रे सौर से सबसे दूरस्त गिराय कौन है वरं सौर मंडल का सबसे बड़ा गिराय क्या है गैनीमीड सौर मंडल का सबसे चोटा गिराय क्या है डीमोस सबसे अधिक चमकीला गिराय कौन सा है सुक्र सबसे अधिक चमकीला तारा कौन ब्रस्पति तो आप समझ रहे हैं क्योंकि पहले आपके जो आपका ब्रस्पति था इसके ही आपके सबसे जानदा उग्रह थे 79 कितने 89 लेकिन आपको पता होगा कि अभी जो नए सनी के नए गिराओं की सोज हो जुई है उसके अप टोटल 82 हो गये कितने 82 यानि कि 82 82 आपके सनी के हो गये और जो आपका ब्रस्पति है इसके है आपके 79 ठीक है इस पॉइंट को याद रखना है कियो कोई नई नई खोजें हो रही है इसलिए जोड़ते रहते हैं इसलिए तो हमें साब बोलता हूं कि थोड़ा नियूज पेपरों से जोड़ा रहा करिए ठीक है क्या होता है कि जो अगर कुश्चन्स कभी पूच भी लेता है फिर भी हम लोग बताने की चमता रखते हैं ठीक है सबसे अधिक भारी ग्रहे की बात करें तो यह बरस्पती है रात्री में लाल दिखाई देने बाले ग्रहे आपका मंगल है लाल ग्रे, सबसे अधिक ठंडा ग्रे आपका वरुन है, पित्वी के सबसे निकट ग्रे आपका सुक्र है, पित्वी का उप ग्रे आपका चंदमाय, पित्वी की बहन आपके चे कहते हैं सुक्र को, जो सुक्र उप ग्रे हैं, इसे आप लोग पित्वी की बहन के नाम से भी च और तारों के प्रिकास्ते प्रिकासित होते हैं अंतराश्टिय खागोल सास्तिय संग्र आई-ए-ई-उ की प्रयाग-प्याग सम्मेलन 2006 की अनुसाल सौर मंदल में मौझूद पिंडों को चार सेड़ियों में बाटा गया पहला आपका परंपरागत ग्रह इनमें आपका कौन- मंगल बरस्पती सनी अरुन-बरुन तो याद रखना परंपरागत ग्रह कौन-कौन से हैं बुद्ध सुक्ष पित्वी मंगल बरस्पती सनी अरुन-बरुन बॉन ग्रह क्या हैं पिलूटो चेरोन सेरस 2003 यूबी और 330 आंत्रिक ग्रहे की बात करें हैं अगर हम लोग तो इस सुक्र पित्वी मंगल चार अगुर आपकी आंत्रिक ग्रहे कहलाते हैं इन्हें आप लोग पित्वी तुल ग्रहे भी कहते हैं क्या कहते हैं पित्वी तुल ग्रहे भी कहते हैं इसका निर्माट सगन पदारतों से हुआ है आंत्रिक ग्रहों का फिर दूसरे हैं आपके बाह गहरों में . गहों में सामेल हैं ग्रह यह ग्रह आपके गैसी है विनकाकार बढ़ा भी है बाहे ग्रहों के गूडन की गती आंतरि क्रहों की तुला में अदिक होती है इन्हाँ हम लोग बेस्टपती तुल ग्रह भी कहते हैं क्या कहते हैं ब्रहस्पति तुल ग्रह तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मरकरी यानि कि बुद्ध ग्रह के बारे में तो इसके बारे में आपको सभी पॉइंट याद रखना है कौन-कौन से सूर के सरवाधिक निकट होने के कारण बुद्ध गिराय के परिक्मड की गति सरवाधिक तीब है क्या है आप समझ सकते हैं सूर के जिफ पास होगा यह आपका सूर है ठीक है यह आपका बुद्ध है तो सबसे अधिक तेज गति से परिक्मड करेगा अब जो जितने दूर होगा उतने ही धीमी गती करेगा, समझें ने आप लोग, परंतु इस ग्रह के गुड़न की गती सबसे कम है, गुड़न का मतलब अपने अक्षपर, दीक है, यहाँ दिन अती गरम होता है और रातें बरफीली होते हैं, इसका तापांतर सभी गरम में सब आपस देखें, क्योंकि सूर के पास है, तो इसका ताप्मान भी अधिक होगा, यानि कि 600 Celsius, 600डिकरी Celsius, इसका ताप्मान रात में आपका, यानि कि रात में कितना होता है, माइनस 173डिकरी Celsius, और दिन में आपका 427डी का सेल्सियस होता है, तो आप समного सकते हैं या मानों की ज आप समझ सकते हैं 427 डिग्रीज सेल्सियस और फिर उसे छोड़िए रात में मालू चला कि हम बाहर निकले तो बरब बन की रहे गए समझ सकते हैं इस ग्रह पर इस ग्रह पर क्रेटर की पिधानता है इसकी सत्य चंदमा की सत्य से काफी मिलती जूलती है आपकी जो चंदमा उपग्रह है आपका पिद्वीगा उसे से मिलती जूलती है वाई मंडल की आभा के कारण से ग्रह पर देनिक तापांतर काफी अधिक होता है इस ग्रह का कोई उप नहीं है यह आपके बुद्ध संबंदी कुछ हांकड़े हैं नहीं याद रखिए सूर से वह सद्धूरी है इसकी जीरो दसंबलाव जीरो दसंबलाव उन्नीस सॉरी उन्तीस ए यू क्या कहते हैं इसे ए यू पित्वी से निकटतम दूरी की बात करें तुम लोग इसमें क्या होता है पता है एस्ट्रो नॉमिकल इस यूनिट भी कहते हैं इसे ए यू को ठीक है और पित्वी से निकटतम दूरी है इसकी जीरो दसंबलाव जंगन एउ ग्रह का एक दिन पित्वी के 58 दिन 15 गंटे के बराबर होता है इस ग्रह का एक दिन आपके पित्वी के 58 दिन और 15 गंटे के बराबर होता है ग्रह का एक बरस की अगर बात करें तो पित्वी के 88 दिन क ये बराबर इसका बर्स होता है ब्यास की अगर हम लोग बात करें तो इसका ब्यास है 4880 किलूमीटर अगर द्रमान की बात करें तो पित्वी के द्रमान से 0.006 गुना है सताय की तामान की बात करें तो दिन मैं आपका 350 degrees Celsius और रात में 100 minus 170 degrees Celsius होता है अगर गुरूद्ट्वा कर्शनर बल की बात करें तो इसका गुरूद्वा कर्शनर बल है 0.38 पानी के अदार पर अगर घनत्ट की बात करें तो 5.5 होता है यहां आपने देखा होगा एक AU astronomical unit कहते हैं से बरावर क्या होता है 1.960 into 10 की पावर 11 m यानि की million 150 million km समाझ रहे हैं ठीक है फिर आता है दूसरा गिरह आपका उप सुक बीनस यग पी है बुद्ध की तुला में सूर से अधिक दूर इस्तिते यानि की पहले आपका बुद्ध हो गया कहते हैं पर दरात को चंकीले पर चंदमा के प्रश्चात इसग्रह का इसतान है है यह कारण है कि प्यार और सुंदर्भता की देवी अपो सुक्र ग्रहे को मालते हैं इस ग्रहे पर बाल ना आवर्लं भी पाये जाता है इस ग्रह के बाइव मंदल में कारवन डायोकसाइड 90-45 पी 30 और इसका एक दिन रात का तामान लगबग एक समान होता है यानि कि यहां रात और दिन का तामान लगबग आपका बराबर होता है इस ग्रह की जो गुड़न गरती है वो नियून को है क्या है कम है और सुक पूबत रह drifting और सुक ग्रह का कोई अपना उप ग्रह है ॉसकता है आघे कोई तकनीक की उपयक करके किंति में उक घय जाया अब आंगे की बात है तो इसलिए बोलता हूँ कि current से जुड़े रहिए सुख गिरह को आप लोग साजा का तरह भी कहते हैं साज का तरह भी कहते हैं इसे भोर का तरह या फिर भोर का तरह भी कहते हैं Evening Star और Morning Star की नाम से आप लोग जानते हैं सुख गिरह के बारे में आपके सम्मधित कुछ मात्मूना करे हैं इन्हें याद रख सकते हैं आप लोग सूर से औसत दूरी है 0.72 AU पितवी से निकटतम दूरी है 0.27 AU गिरह का एक दिन पितवी के 243 दिन के बरावर होता है गिरह का एक बर्स पितवी के 244 दिन के बरावर होता है अगर ब्यास की बात करें तो 12104 किलोमीटर है अगर द्रमान की बात करें तो पितवी के द्रमान का 0.82 गुना है अगर गुरत्वा कर्षनरपल की बात करें तो पितवी के तुला में 0.88 है सत्य के तामान की बात करें तो 480 degree Celsius है कितना 480 पानी के आधार पर घंत की बात करें तो 525 है बाइमंडल की प्रमुक गेसों की बात करें तो CO2 यानि की कार्बंडारी ओपसाइड यहां प्रमुक था आपकी गेस पाई जाती है ठीक है फिर आपका पिथवी क्या है पिथवी यहां सगन्तम गिरह सूर से बढ़ती दूरी के असवार इसका इस थान तीसरा है और आकार की दृश्टी से 5गास है यह आपका question जाता है क्या है कि आपका सूर से बढ़ती दूरी के असवार में इसका इस्थाल कौन सा तीसरे सोर से दूरी की अई का अच्छों पांचवा स्थान इसका और यानि के आकर की दिरिष्टी में इसका इस्त्रय या द्रीष्टी स्था है इस्तवर है न्हों सिर इस यहां है posses इस ग्रहे पर जीवों का अस्तित पाये जाते हैं जीवों का याने की मानौ या मानौ पराणी सब कुछ रह सकते हैं फरे आपका मंगल मार्स या ग्रहे एक लाल गैन की माती पितीत होता है जीवन की संभावना के कारण इस ग्रहे में अन ग्रहों की तुला में मनुस्कोदिक तिल्चस भी रहे हैं आप देखते रहते हैं कि मंगल यान भेज़े रहे हैं हमारे भारत ने भी पहली बार में सफल पर योग हो गया तो सफलता हासिल की थी समझ सकते हैं तो इसलिए कि यहां भी आप समझ सकते हैं कि जनसंख्या बढ़ती जा रहे हैं तो कोई ऐसा भी ग्रह मिल जाए कि जहां जनसंख्या को सब्सक्राइब की आजा सके एक दिन आप समझ सकते हैं कि इतनी जनसंख्या हो जाएगी कि पितवी भी कम बढ़ जाएगी इसलिए नई- पी रखती है अता मंगल ग्रह में पित्वी से काफी मिलती जुलती रुद्वूएं भी पाई जाते हैं इसलिए बिग्ज्यानिक यहां जीवन की संभावना की लगा रहे हैं कि यहां जीवित रह सकते हैं इस ग्रह पर नाकेवल नदी हैं बलकि भयांकर बाढ़ के से टिए इसते सर्वोच परवत आपके मांट अवरिष्ट की तुला में तीन गुना उंचा है जो आप लोग नेपाल में मांट अवरिष्ट से इससे तीन गुना उंचा आपका मंगल ग्रह पर एक परवत जीसे आप लोग निक्स ओलंपिया की नाब से जानते हैं कि छीक है आंगे आपका वर्तमान समय में यूरोपिय संग कबीगल 2 यह नासा के इस्प्रेट मेसन्द वारा इस ग्रह का अनवेशन कार जा रही है यानि कि यहाँ खोज चल रही है इसे आप लोग लाल ग्रह भी कहते हैं मंगल ग्रह को लाल ग्रह भी कहते हैं सूर से चौथा ग्रय सूर की परिक्मा एक बर्स 321 दिन तथा आकार में अंडाकार है अगर हम लोग रसायनिक संगटन की बात करें तो कार्वन डायोकसाइड है यहां 95-3-3-3-3 नाइट्रोजन और लगवग 2-3-3 आरगन इसके बाद कुछ मात्रा में बर्स भी और अमोनिया मेतिन भी यहां पाई जाते हैं अमोनिया का भी यहां खोज हो चुकी है यह देखि चुके हैं कि मंगल गरय का सबसे उचा परवत कौन सा है ज्वाला मुकी परवत निक्स ओलम्पिया मंगल गरय के दो उबगरय हैं फोबोस और डीमोस इन्हें यावद रखना नाइन मंगल ग्रह का अंत्रिक्ष अभियान है मेरीनर नाइन मंगल से संबंदित कुछा मत पूरा करे हैं यहने भी देख लीजिए सूर से ओसत दूरी है इसकी एक दसमलो बावन एई पितवी से निकरतम दूरी है इसकी 0.38 इस्ट्रोनॉमिकल यूनिट ग्रह का एक दिन पि अभी 24 गंटे का दिन होता है तो लगबक उतना ही है 24 गंटे 37 मिनट पितवी का एक बस मंगल ग्रह का एक बस पितवी के 687 दिन के बराबर होता है समझ रहे हैं लगबक हमारे यहां दो साल और वहां एक साल के बराबर है अगर हम लोग ब्यास की बात करने तो 6,795 किलोमीट ग्यारे गुना है अगर सत्य के तामान की बात करें तो एक सो माइनस एक सो पच्पन डिगरी सेल्सियस है कितना एक सो पचास डिगरी सेल्सियस सोरी कितना एक सो पचास डिगरी सेल्सियस अगर गृत्वा करशंड की बात करें तो पितवी से 8.38 गुना है कितना 8.38 गुना ह बात करने तो CO2 है कौन सी है CO2 उपग्रहे आपके दो है ठीक है तो यह थी आपके मंगल ग्रहे की कहा नहीं अब है आपका ब्रस्पती यह सौर मंदल का सबसे बड़ा ग्रह जिसका पितवी के आयतन का 1300 गुना है यह ग्रह मुक्ता गयस द्रफ से मिलकर बना हुआ है ब्रस्पती ग्रह के बायु मंदल में हाइड्रोजन उसके बाद हीलियम की पिदानता है यानि कि हाइड्रोजन और हीलियम गैस की यह अधिपता है सभी ग्रहों में इस ग्रह के गूडन गती सरवादिक तीप है यानि कि अक्ष पर इसकी गूमने की गती सरवादिक है बरस्पती में ठोस सतय कावा हुए एवं इसके भूगरविक इतिहास के बारे में जानकारी नहीं है परंतु इस ग्रह के उग्रह ठोस पिंड है इस ग्रह के इन्हें सब हटा दिजी आपके लाँ 79 अभी याद रख रहा है कितना 89 इन में से आपके चार बड़े उग रहे हैं लौ हो गया यूरोपा हो गया गैनीमेड हो गया केलेस्टो हो गया ठीक है जिन्हें आप लोग गैली लियन शेटिलाइट भी कहा जाते हैं गैनीमेड सौरमंदल का सबसे बड़ा उग रहे है जो याद रखेए यह ब्रस्पती का उपग्रह है किसका ब्रस्पती का यह आपके वैस्पती के बारे में कुछ महत्तपूंत तद आगड़े हैं इन्हें भी याद रख सकते हैं आप लोग सोर से उगसत दूरी है इसकी 5.20 एस्ट्रोनॉमिकल यूनेट पित्वी से निकटतम द 1293 ग्रह का एक वर्स होता है पित्वी के 11.86 बार्श के बराबर बैस्वती ग्रह की 282 की बात करें तो एकला कुल ग्याली पानी के अधार पर अगया घनत की बात करें तो इसमें हाइड्रोजन और हीलियम पाई जाती है छलों की संख्या की बात करें तो एक है इसकी क्या है छलों की संख्या एक है फर आता है आपका सनी ग्रह सानी ग्रह ये साथ चलों का पाया जाने वाला ग्रह की मत्वून विसेषता है साथ साथ चलों का पाया जाना ये चल्ले विमेंट पे आकार की चंदकाओं द्वारा निर्मिते हैं इन चल्लों की खोज गलीलियों ने की थी किसने गलीलियों यह आकास में पीले तारे की समान आपका दिखाई देता है जब हम लोग आकास में देखेंगे तो यह आपके पीले तारी के समान दिखाई देता है सनी ग्रह सनी ग्रह के उग्रहों की संख्या पहले 62 थी अब आपको पता होगा की 82 हो चुकी है यानि कि सबसे जान्दा आपके उग्रह है सनी के कितने 82 82 वह यह बैस्पती के आप 79 है ठीक है याद रुख सकते हैं सौर मंदल इसमें आपका सनी के सबसे बड़ा सरवादिक बड़ा उग्रह है टाइटन ठीक है ऐसे याद रख सकते हैं सौर मंदल में सनी एक मात उग्रह है जिसका अपना वायू मंदल है क्या है अपना वायू मंदल है समझ सकते हैं आप लो जिस तरह हमारी पितवी का वाईव मेंडल है इसी तरह सनी का भी अपना वाईव मेंडल है सभी गिरहों में इस ग्रह का घनत भी नियूनतम है इसका घनत जल से भी कम है क्योंकि इसे जल में रखने पर तेरने लगता है क्या होने लगता है सनी ग्रह जल में रखने पर तैरने लगता है आप समस्कते हैं ये आपके सनी से सम्मंदीत कुछ बात पुना करें हैं सूर से अधिक तमदूरी इसकी 11.11AU है और सूर से निकट तमदूरी की बात करें तो 9.04AU है ग्रह की एक बर्स की बात करें तो ग्रह पर जो एक बर्स होता है वो पितवी के 29.46 बर्स के बरावर होता है ग्रह के एक दिन की बात करें तो पितवी के 10 गंटे 14 मिनिट के बरावर होता है ब्यास की बात करें तो एक लाग बीस जार किलो मीटर है इसका ब्यास अगर दिरम्मान की बात करें तो पितिबी की तुल्ला में पंचान में दसमलोग दो गुना है अगर सनीगरे के सत्य कि ताम्मान की बात करें तो minus 180 degrees celsius है गुर०्तवा करसंड की बात करें तो 1.15 है एक दसमलों पंद्र है बाइवंडल की प्रमुख गेस की बात करें तो इसमें हाइड्रोजन और हीलियम देखने को मिलती है आपकी कौन-कौन सी हाइड्रोजन हीलियम फिर आपका अरोन गिरे है कौन सा यूरेनुस अरोन यह आपका एक सीथ गिरे है आप समझ सकते हैं कि सूर से जानदा दूर जो भी गिरे होगा वो उतना ही ठंडा होगा समझ रहे हां आप लो जिसका अपने कक्छी तलके साथमात आड़ डिग्री पर जोका हुए है अताहा, जहाँ सभी ग्रे गूडन करते हो, यह ग्रे लोड़कता हुआ, पितित होता है, रोलिंग करता है, इस ग्रे का पिकास हरी रंका दिखाई देता है, कैसा हरी रंका? फ्रे आपका आता है बरॉन गरे बरॉन एवं अरून गरे, कुछ जुडबा गरे क्या कहते हैं टुइन प्लानेट कहा जाते हैं क्योंकि इस गरे के आकार में समानता पाई जाती है यानि कि दोनों लगबग आपकी समान आकार के हैं मेथेन की अधिक्ता के कारण बरुन गिरह पर पिकास हरा पितीत होता है। इसके बाईवंडल में पितवी के आकार का धब्बा पाये जाता है। जिसे विसाल काला धब्बा कहा जाता है। बुद्ध, सुक, सनी, वैस्पती, मंगल। इन गिरहों को हम लोग खुली आँखों से देख सकते हैं। यह भी आपका कईवार पूँच लिया गया है कि द्रमान की अनुसार बढ़ते करम में गिरहों का करम लगाने के लिए आ जाता है। सिविल सर्विस के प्रेलेम्स में आपका आ जाता है। तो पहले आपका बुद्ध है, फिर मंगल आता है, फिर आपका सुक, फर पित्वी, आरून, बरून, सनी, बरस्पती। यह बढ़ते करम में हैं द्रमान की आधार पर। तो सबसे कम हो गया बुद्ध का और सबसे जानदा हो गया बरस्पती का। अगर हम लोग परी करमड बेग के अनुसार वरते करम में गरहों का करम की बात करें तो सबसे कम बुद्ध, फिर सोक, सबसे जानदा, फिर पित्वी, मंगल ब्रस्पती, सनी, अरून, बरून, तो सबसे जानदा परी करमड बेग किसा का है बरून का। अगर हम लोग परी भरमड बेग के अनुसार की बात करें तो गरहों के करम की बात करें तो बैस्पती का सबसे कम फिर उसके बास सनी, अरून, बरून, पित्वी, मंगल, बुद्ध, सुक, अगर हम लोग अपने अक्ष पर जुकाओ के आधार पर बढ़ती करम में गरहों का करम देखें तो इसमें आपका सुक, फिर आपका बरस्पती, बुद्ध, पित्वी, मंगल, सनी, बरून, अरूने, अगर पित्वी से बढ़ती हुई दूरी के करम में गरहों का करें हम लोग तो सुक है, फिर आपकी पित्वी, फिर मंगल, फिर आपका बरस्पती, तो इस बरस्पति सनी अरू सक्षित यगल सबसे चोटा इसमें आपका वरस्पति सबसे बढ़ा ये सबसे चोटा सबसे चोटा बूत अब चलते हैं हम लोग बात करते हैं बौने गरहों के बारे में जिस तरह आपके बौने वेक्ति होते हैं उसी तरह आप लोग इन्हें भी माल लीजें ठीक है बौने गरह अगस्त 2006 में जो प्रयाग में सम्मेलन हुआ इंटरनेशनल एस्टोनॉमिकल यूनिट द्वारा पिलोटो कुसोर मंदल के नोवे गरह की सैड़ी से बाहर करने के बाद उसी से मिलते जुलते हव मिया माकी मार्क और एरिश मिले थे आपको पता हुआ कि पहले हमारे नौव गरह हुआ करते थे लेकिन 2006 में तुरेयाग में जो सम्मिलन हुआ था इंटरनेशनल एस्टोनॉमिकल यूनियन का उसमें आपके पिलोटो गरह को गरह की सूची से हटा दिया गया था तेरे सेप्टमबर 2006 को इंटरनेशनल इस्टोनोमेंकल यूनियन ने बोने ग्रहों की एक नई सैडी बनाई इसमें आपके पिलोटो एरिस हाव मेया माके माके और सैरिस को सामिल कर दिया गया था ठीक है यह आपके बोने ग्रह ग्रहों की सैडी में नहीं रखे जाने के कारण इसके आकार में चंदमा से छोटा उना कक्षा का बिद्दाकार को कातना यही करण है कि आपके पिलोटो को भी इससे हटा दिया गए तक कि रह सी आई ए यू ने इसका नाम 1,34,340 रखा है फिर आपका एरिस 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 और मंडल का सबसे बड़ा बोनागरे क्या है सबसे बड़ा बोनागरे इसकी खोज होती है 2005 में एरिस का द्रवमान पित्वी के द्रवमान का मात 0.273 जबकि अगर ब्यास की बात करना तो 2300 से लेकर 2400 यानि की 2300 से 2400 किलूमीटर है अगर सूरज की एक बार पर रिक्मा करने में एरिस को 557 बर्ष लगते हैं कितने 557 यह काफी आपका चमकिला ग्रे है इस बौने ग्रे पर जमी मेथेन गेस की बज़े से यह हमेशा चमचक महाकत्ता रहता है इसी चमक के कारण पित्वी से इतनी अधिक दूरी होने के बाब जूद पित्वी से दुरबीन के सहरी से देखा जा सकता है समाज रहे हैं आप तो फिर आता है आपका फिलोटो कुछ बर्स पहले तक सौर मंडल का नौवा ग्रे माना जाने बालक पिलोटो अब दूसरे सबसे बड़े बौने ग्रे का सम्मान मिल गया है से इसका ब्यास आपका 2300 किलूमीटर है कितना 2300 पित्वी का मात 1830 है जबकि इसका आकार पित्वी के उग्रे चन्दमा के मुकाबले सरफ एक तिहाई ही है पिलोटो के 5 उग्रे है कौन कौन से चारोन स्टाइक्स निक्स कार्ब कार्बेरोस हाइड्रा आगे आपका यह काफी पिलोटो आपका काफी ठंडा गरे है और यहां का तामान माइनस 375 डिग्री से माइनस 460 डिग्री सेंटीकेट तक रहता है 375 से माइनस 400 डिग्री सेंटीकेट इसकी खौज 1930 में हुई थी किलाड़ टाम टामोर ने की थी किस ने किलाड टामोर न? फिर आपका है माके माके सौर मंदल का तीसरा सबचे बड़ा बॉना गरह है आपके माके माके बस 2005 में इसकी खोच की गई थी पॉलीनेसिया चित के इस्टर दूइप के माके माके देउता के नाम पर इसे बॉने गरह का नाम करन आपका माके माके नाम रख दिया गया सूरत से लगबग आपका 7.8 किलूमीटर की दूरी पर होने की वज़े से इस बॉने गरह को सूर की एक बार परिक्मा करने में आपका लगबब 301 बर्स लग जाता है कितना 301 बर्स लग जाता है आप एक बास समझ लीजे कि सूर से जितने दूर जो भी गरह होगा उसे उतना ही उसका परिक्मा करने में समय लगे फिर अपना अंगला बॉने गरह है हाउ मेया यह आपका चोत्रा सबसे बड़ा बॉने गरह है इसकी खोज 2004 में की गई थी प्राचीन हवाई धरम की देवी हाउ मेया के नाम पर इस बॉने गरह का नाम आप लोग हाउ मेया रख दिया है इसका आखार काफी अजीवो गरीब है अन बॉने गरह गोला करके हैं जबकि यह आपका पिछका हुआ गरह है इसकी चोड़ाई इसकी लंबाई से दो गुना जाना है इसकी जो चोड़ाई है सबसे छोटा कौन सा है सेरीश बर्स अठारे सो एक में कब अठारे सो एक में खोजे गए इस बॉने गरह का नाम रॉम के किर्सी दियोता सेरीश के नाम पर रखा गया था सेरीश सूरस से चार अरब यानि कि 4 अरब 46 करोड किलोमीटर की दूरी पर है गोल सेरीश की खोज इटली के खागोल साक्स्त्री पियाजी ने की थी किसने पियाजी ने इसका ब्यास बुद्ध ब्यास का एक बटे पांच भागे अन्बोने गिरा हुमें आपका चिरोन एवं 2003 यूबी 313 एरेस है ठीक है फिर चलते हैं हम लोग अब पितवी की तरब पितवी के बारे में जानना हमें जरूरी भी है क्योंकि आप समाझ सकते हैं कि पितवी जो हमारी जीवन स्थल है जहWe hear हम लोग रधा रहे हैं पितवी 100 मंदल का एक मांत गरय है जह इस्थल मंदल भी है जल मंडल है, बायो मंडल है और इसके अलाबा जे बमंडल भी पाए जाता है रेडियो एक्टिब डेटिंग के आदर प्रफितवी की आयो चार दृसम्ब्लों हो 6 आरफ बरस घ्यात कि गए इसके रेडियो एक्टिब डेटिग के आदर और आप समझ सकते हैं इतनी सभी क्रियाय पाये जाने के बाद ही संभव है हमारा जीवन या बना आप समझेए कि जल जल होता तो हम ना रह पाते साथ इस तल इस तल होता तब भी ना रह पाते और बायू मंडल बायू मंडल ही अकिला होता तब भी नहीं रह पाते तो आप समझ सकते हैं कि एक सीमित हमारे सरीर कुताब मान की जरूरत है जल की भी जरूरत है बायू की भी जरूरत है तो सब एक बैलेंस बना की दिया गया है पित्वी की आकरती की बात करें तो पित्वी का भू मद रेखिये विसुबत रेखिये ब्या से 12,756 किलोमेटर यानि कि 7,927 मिल है जबकि दूर भी ये ब्या से 12,714 यानि कि आपका 7,900 मिल है कितना 7,900 मिल है ठीक है अता है इस परस्टे कि पिथवी पून्ड ता गोले कि आकिति की नहीं है यानि कि पूरी तरह से एक गोल नहीं है ठीक है इसकी आक्रिती नारंगी से मिलती जोलती है किसे नारंगी से मिलती जोलती है जो धर्वों पर चप्टी और वुमद्रेका पर थोड़ी उगरी हुई है पितवी का अपना एक बिसिट आकार है जिसे आप लोग जियोड कहते हैं क्या कहते हैं? जियोड इसकी आक्तिकुल लद्ध्वक्ष गुलार्द ओवलेट इस्तुरोईट भी कहा जाते हैं पितभी से सम्बंदीत आक्णों की कुछ मत्पूर बात करें तो आयू इसकी 4.6 अरफ बर्स है द्रम्मान की बात करें तो 5.97 इंटू 10 की पावर 24 टन है इसका द्रम्मान आयतन की बात करें तो 10.88 इंटू 10 की पावर 24 लीतर है सतवय का खुल चेतपल की बात करें तो 59.11 करोड किल्मेटर है और सत गणत की बात करें तो 5.5 ग्राम पर्स क्यूविक सेंटीमेटर है इसका गणत भूमत रखी ब्यास की बात करें है अम लोग तो भूमत द्रेखी ब्यास आप लोग देख रहे हैं 7927 मीले यानि कि 12756 किलोमीटर दुर्वी ये ब्यास की बात करें तो 7900 मीले यानि कि 12714 किलोमीटर भूमत द्रेखी ये परिदी की बात करें तो 24,000 मीले यानि कि आपका 40,000 75 किलोमीटर गुडन की गती की बात करें तो 1610 km पिती गंटा है इसकी गुडन गती अगर हम लोग परी ध्रमड की गती की बात करें तो इसकी परी ध्रमड की गती है एक लाख एक लाख साथ जार एक सो साथ किलो मीटर पिती गंटा नक्षत दिवस की बात करें तो इसकी नक्षत दिवस की आउदी है 23 गंटे 56 मिनिट 4 सेकंड सौर दिवस की आउदी है 24 गंटे सूर से नेउन्तम दूर भी है इसकी कितनी 147 147 लाग समझ रहे हैं आप लोग और सूर से अधिक्तम दूरी है 15 करोड 20 लाग कितने 15 करोड 20 लाग अगर गलत हो जाया करें तो बता दिया करिए गया ठीक है कमेंट बॉक्स मिलक दिया करिए सही चंदमा से वहसत दूरी की बात करें हम लोग तो इसकी है 384,365 किलो मिटर चंदमा से आपकी पितवी की दूरी है 384,365 किलो मिटर सत्य का वहसत तामान की बात करें तो 15 लेगरी सेल्सियस है कितना 15 लेगरी सेल्सियस तभी तो जीवन यहां संभा हुए है अन्य गरहों पर आप देख रहे थे कि 400 सेल्सियस है कोई 500 सेल्सियस है इतना टेंपरेचर धर्टी का हो जाए तो इस दिन हम जलकर राक हो जाएंगे सरवादी गहरे गहरा गुरत की बात करें तो मेरियाना गुरत है मेरियान गलत है आपका पिसांत महासागर में सरवादी गहरा गुरत इसकी कितने मीटर है कितना 397 मीटर अग एक बार आप लोग वैसे देखतो चुके हैन्य फिर भी आप सौर परिवार की सायनी के रूम में देख लिए इनसे आपके questions पूछे रहते हैं दारेक्ट भी आते ग्रहों के नाम हो गया ब्यास हो गया किलूमीटर में परिवेमर समय अपने अक्ष पर परिवेमर समय सूर के अक्ष चारों और उपग्रहों की संक्या हो गया एक बात याद रखिए यह अपने अक्ष पर गूमने की गति है और यह सूर के चारों और गूमने की गति है तो सब सूर की परिक्मा ये 88 दिन में पूरी करता है इसका कोई अपना उपग्रेट नहीं है अगर सुक्री की बात करें तो इसका ब्यास है 12,104 किलोमीटर ये परीव विरमाड अपने अक्षपर घूमता है 243 दिन में और सूर की परिक्मा करता है 224 दसमलोग 7 दिन में इसका भी पित्वी की बात करें तो इसका ब्यास है 12,756 से लेकर 12,754 ठीक है लगबग आपका 12,756 ही मान लिजे इसके अपने घूड़न अक्षपर अपने अक्षपर घूमती 23 दसमलोग 9 घंटे में यानि कि 24 घंटे है आपका आप देखते हैं कि 24 घंटे में आपके दिन रात का बात कर रहा हूं और एक साल आपने देखा हुगा 365 दिन यह वही है और यह सूर्की परिक्मा करता है 300,656 दिन में इसका एक मान आपका उपगर है चंदमा पर आपका मंगल गरह आता है इसका ब्यास है 6,796 किलूमीटर इसका अपने अक्षपर घूमता है 24,6 घंटे में और सूर्की परिक्मा करता है 687 दिन में इसके दो उपगर हैं ब्रस्पती इसके अगर ब्यास की बात करें तो 1,42,984 है कितना 1,42,984 किलूमीटर इसका अपने अक्षपर 9 घंटे में गूमता है लेकिन सूर्की परिक्मा करता है 11,9 बर्स में कितना 11,9 बर्स में आप समझ सकते हैं सूर से जितने दोर जो भी गरह होगा उतना ही टाइम लगाएगा देखिए बुद्ध पास में इसलिए कम टाइम लगा रहा है फिर सुख पास में इसलिए कम टाइम लगा रहा है पित भी है इसलिए फिर बढ़ता जा रहा है आप देख रह अगर हम लोग सनी के ब्यास की बात करें तो इसका ब्यास है एक लाग बीस अजार पात्सो चतीस किलो मीटर और यह अपने अक्षपर दस दिसमलों तीन खंटे में गुमता है और सूरी की परिख्मा करता है उन्तीस दिसमलों जीरो पांज बर्स में इसके आपके ब्यास ही पेल्टे में गुमता है और सूरी की परिख्मा 84 दिसमलों 09 बर्स में पूरी करता है इसके 27 अगुता है लेकिन सूर की परिक्मा एक सो चौरा एक सो सच दिसम्लो आठ बर्स में पूरी करता है इसके आपके तेरे उपगिराएं ठीक है यह आप लोग याद अठीए ना तो बरुण सबसे ज्यादा समय लेता है सूर की परिक्मा करने में ठीक है पित्वी की अगर हम लोग गतियों की बात करें तो पित्वी की दो-प्रिकार-बद गति यह एक आपकी घूड़न गति परिभिर्मण गति कहते हैं दूसरी आपकी परिक्रमण गति बताया था ना कि आपTFयर अक्षपर जो की ग्रह घूमता है उसे आप लोग गूड़न गति कह लेते हैं और जो सूरी की परिक्रमा करता है उसे परिक्रमण गती कह लेते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं घूडण गती के बारे में गुडन या परीभरमण गती भी कहते हैं से आप लोग ठीक है याद रख सकते हैं पीथवी अपने अक्षपर पर्ष्चम से पूर्ण ये भी आपका कुश्चन्स कई बार बन चुका है पीथवी अपने अक्षपर किस दिसा से किस दिसा में घुमती है पश्चम से पूरू पश्चम से पूरू दिसा में गूमती है ठीक है और कितने गंटा लेती है कितना समय लेती है 23 गंटे 56 मिनिट और 4 सेकंड में गूमती है इसे पितवी की गूडन गती कहते है अपने अक्षपर गूमना पित्वी की अपनी गूडन गती है इसे परिमेहमड या फिर देनिक गती भी आप लोग कहते हैं इसी के कारण आपका दिन रात की गतना है होती है तो आप से पूछ लेए कि अगर दिन रात की गतना है किसका पैड़ा में है परिकिर्मण गतिका या गूडन गतिका तो आपको बिना जिस्ट के सवाद आंसर देना है गूडन गतिका यानि कि परी भेर्मण गतिका परी भेर्मण इस सब्दों को याद रखिए गूडन एक ही सब्द हैं क्योंकि आपका ये सब्द आ जाएगा वो परिकिर्मण आ जाए में 365 दिन पांच गंटे और 48 मिनिट और 48 सेकंड लगते हैं इस तरह की का समय आपका वंड एक्जाम में अधिकतर बार पूचा जाता है अपने परिक्रमड पत में पितवी सूर के चारोगोर 29 दितमलव 8 किलोमीटर सेकंड की बेक से चकल लगाती है पितवी की इस गती को परिक्रमड या फिर बारसिक गती कहते हैं इससे आपका अपने अक्षपर जो गुमती है उसका एक दिन होता है और जो सूर का पूरा चकल ल परिडाम है और रितु परिवतन है आपकी परिक्रमड गती का परिडाम ठीक है याद रखिए पितवी का अपने अक्षी है जुकाओ की बात करें तो पितवी जिस अक्षिया बहुत दुरी पर गुमती है वह अपने कक्षितल के साथ 66-66 डिग्री का कौन बनाती है और पित पितवी इस तल पर लंबवत रेका से 25-30 डिग्री युकी रहती है वह अपने कक्षितल के साथ 66-66 का कौन बनाती है और इस पितवी इस तल पर लंबवत एक 25-30 डिग्री युकी हुई है इसके निमलेकित कारण है कौन-कौन से कारण है देनों रात की लंबाई में अंतर उ पित्वी से सूर की दूरी की बात करने हैं तो पित्वी दीर बित्याकार अर्थात अंडाकार पत्पर सूर की परिक्मा करती हैं जिसके कारण सूर से इसकी दूरी बदलती रहती हैं पित्वी और सूर के मद्द की दूरी की दो इस्तितिया है अपसौर या फिर सूरयोच जब पित्वी और सूर के मद्द अधिक्तम दूरी पाए जाती है तो उसे आप लोग अपसौर की इस्तिति या सूरोच की इस्तिति कहते हैं या आपका सूर ये पित्वी है इन दोनों के बीच अधिक्तम दूरी जिस समय रहेगी उसे आप लोग आपसवन या फिर सर्वोच कहेंगे इस समय सूर और पित्वी के बीच की दूरी 15.21 कितना 15.21 करोड किलोमीटर होती है इस समय सूर्या तब अपेक्चाक्रित कम होता है या इस्तिदी 5 जुलाई को होती है तो आप से पूछेगा कि पित्वी और सूर्य के बीच सबसे जानदलंबाई अधिक्तम कर समय होती है अधिक्तम दूरी तो आपको याद रखना है चार जुलाई को आप समझ सकते हैं कि जब आपका दूर होगा तो सूर्य का पित्वी पर कम आएगा तो इस समय ताबान भी कम रहेगा एक कुछ इस तरह के फेक्ट होते हैं कि कॉमन सेंस आपको लगाना चाहिए ठीर फिर आपका आगे दूसरी स्तिती होती है आपकी अपसौर उपसौर इसे आप लोग सूर निच कहते हैं यानि कि कम निउन्तम जब पित्वी और सूर के मद्द निउन्तम दूरी होती है तो आप लोग उपसौर की स्तिती या सूर निच कहते हैं इस समय सूर और पित्वी की वीच की अधिक्तम दूरी कितनी होती निउन्तम दूरी 14.70 करोड किलो मीटर 14.70 करोड किलो मीटर ये स्तिती आपकी 3 जनवरी को होती है अधिक तम दोरी आपकी 4 जुलाई को होती है और नियुनतम 3 जनवरी को होती है उत्री धुरुप के नार्वे को अर्धरात्री के सूर्का प्यदेश कहा जाता है उत्री धुरुप के जो नौर्वे है इसी अर्थरात्री के सूर का पिदेश का आ जाता है बात करते हैं दिन रात की योधी की बारे में तो बस कि 21 मार्च से 23 सेप्टमबर की योधी में उत्री गुलाद में सूर का पिकास 12 गंटी से अधीक समय तक रहता है जिससे दिन बड़ी और राते हैं चोटी होती है उत्री गुलाद में यह आपका ठीक है यह आपकी भूमद्री का है यह उत्री गुलाद हो गया यह दच्छडी गुलाद हो गया ठीक है एक मान लीजे आप लोग दिमाग जाना मतलगाना है तो 21 मार्च से 23 सेप्टमबर से अधिक समय के लिए रहेगा तो जिसमें आपके दिन बड़ी होंगे अगर 12 गंटी से अधिक समय के लिए रहता है तो इस समय दिन बड़ी होंगे और रातें छोटी होंगे और इस समय रातें बड़ी होंगे दिन छोटे होंगे दच्छडी को लाद में उत्री दुरुपर दिन की योदी छे महीने की होती है कहा बिल्कुल उत्री दुरुपर यानि की यहां छे महीने की उत्री दुरुपर दिन की योदी छे महीने की होती है उसके बाद जैसे ही आपका सूर दच्छडी गोलाद में जाएगा तो यहां छे महीने की रात होगी कितने 6 महीने की और यहाँ दिन होगा बर्ष की 23 सेप्टमबर से 21 मार्च की आउदी है मैसूर का पिकास दच्छी गोलाद में 12 गंटे या उसे अधिक समय तक गरता है जिससे आपके दिन बड़े होते हैं दच्छी गोलाद में और रातें छोटी होते हैं फ़र एक सब्द आप लोग सुनते रहते हैं सूर गेहन इस सब्द को अक्सर आप लोग सुनते हैं जब पितवी द्वाराँ सूर की तथा चंदमा द्वाराँ पितवी की परीख्मा के फलस्वरूप सूर चंदमा और पितवी करम सा एक सीधी रेखा में आ जाते हैं तो आपका सूर गहन हो जाते हैं यह आपका सूर है ठीक है यह आपका क्या है चंदवान और यह आपका पितवी है जैसे आप देखेंगे कि यह तीनों एक सीधे रेखा में आ जाएगे तो सूर का जो प्रिकास उरोगा यह आपका चंदमा डख लेगा तो पित्वी पर नहीं आने देगा तो इसे आप लोग सूर गहन करते हैं यानि कि सूर का ना दिखना अधिकांश था यह घर्टना आपकी अमावस्या को कि दिन सूर गहन को उती है किन्तु चंदमा में सूर गहन नहीं होता है यह नहीं कह सकते हैं आप लोग कि अमावस्या को यह आपका सूर गहन परेगा 100% लेकिन अधिकतर बार आपका अमावस्या को यह पढ़ता है लेकिन हर अमावस्या को नहीं पढ़ता है जब सूर का एक बाग छिप जाता है तो उसे आंसिक सूर गहन और जब पूरा सूर कुछ छड़ों के लिए छिप जाता है तो उसे हम लोग पूर्ण सूर गहन कहा करते हैं देख सकते हैं आप लोग यह आपका सूर है यह आपकी पितवी हो गई यह उप्छाया प्रच्छाया चंदमा यह आपका पिरकास आ रहा है अगर पूरी तरह से आपका सूर के पिकास को रोग ले चंदमा तो पूर्ण सूर गहन हो गया और आंसिक रोप से कुछ अगर भाग हमें दिखाई देता रही तो यह आपका आंसिक हो गया ठीक है फिर एक सब्द आप लोग सुनते रहते हैं चंद गहन यह भी आप लोग अक्सर सुनते रहते हैं चंद गहन पितवी द्वारा सूर की तथा चंदमा द्वारा पितवी की परिक्मा के फ़ल सुरूप पितवी चंदमा और सूर के बीच आ जाती है तो चंद गहन होता है क्या होता है? पितिवी जो है आपकी ए चंदमा और सूर के बीच आ जाती है किसके बीच? चंदमा और सूर के बीच उस समय आपका चंद गहन होता है अधिकांश चंद गहन आपका पूर्णिमा के दिन होता है किसके दिन? पूर्णिमा के दिन पूर्णमा की रात्री को परंदू पितेक पूर्णिमा को चंदगेंड नहीं लगता क्योंकि चंदमा पितवी और सूर की तुल्ला में पितेक पूर्णिमा को सिस्तिती में नहीं होता है सूर ग्रहन की सामान चन्द ग्रेंड भी आपका आंसी कत्वा पूर्ण हो सकता है इस तरह से आप तो देख रहे हूँ यह आपका सूर हो गया यह आपकी पितवी बीच में आ गई यह आपका चन्द है एनांद और सक्रांटी सूर की आयन रेखी है करक और मकर रेखा इस्ति को आयनांद कहा जाता है ग्रेस्म आयनांद और करक सक्रांटी यानि करक रेखा पितवी पर 21 जून को सूर करक रेखा पर लंबबद पढ़ता है जिसमें उत्तरी गोलाद में सूर की सबसे अधिकूंचाई होती है यहां दिन बड़े और रात हैं चोटे होती है पितवी है यहां आपकी देखिए यहां आप लोग देख रहे होई यहां आपकी करक रेखा है उपर और यहां आपकी भूमत रेखा होई यहां आपकी मकर रेखा होई इस तरह ऐसे ले सकते हैं यह आपकी पूरी पेती भी हो गई यहां से आपकी मकर करक रेखा हो जड़ती है यह आपकी मुमत रेखा हो गई और यह आपकी मकर रेका होगी ये आपकी 0 ये आपकी 25.5 डिगरी उत्रियक चांस ठीए ये आपकी 25.5 डिगरी 10 चांस होगी इसके लिए उत्री गुलाद में गीसम रितु होती है इस्तिति को आप लोग करक संकरांथी भी कहते हैं इस समय दच्छडी गुलाद में विपड़ी तिति रहती है, जहां सूर तिच्छा चमकता है, जिसे यहां रातें बड़ी होती हैं और दिन छोटे होती हैं, तथा गर्मी कम होने से सीत्रितू रहती हैं, आप समझ सकते हैं कि जिस समय जिस थरफ सूर का पिकास नहीं जाएगा उस समय दिन तो बड़े छोटे होंगे और रातें बड़ी होंगे, वहां गर्मी भी कमी बड़ेगी आपकी, स्तीत और अयनाद या पर जिसे मकर संकराती के नाम से जानते हैं, पितिवी पर 22 दिसंबर को दच्छडी गुलाद सूर की सम्मुक रहता है, जिससे पूर सूर मक रहता है, यानि कि साधे 23 डिगरी दच्छन पर लंबबद चमकता है, जिससे या ग्रेश्म रितू रहती है, इस इस्तिति को आप लोग मकर संकराती कहते हैं, क्या आप कहते हैं, मकर संकराती, इस समय उत्री गुलाद में सूर तिर्च्छा चमकता है, जिससे दिन छोटे हो रातें बड़ी होते हैं, और गर्मी कम होने के कारण सीत्री डितू रहती है, कहां उत्री गुलाद में, क्योंकि सूर का पिकासी उस तरफ नहीं रहेगा जाना, तो सीत्री डितू यानि कि ठंडर रहेगी, फिर आप एक सब्द सुनते हैं, विसव, एक समान दिन रात, विस बहुत पड़ता है, जो आपकी आपने देखी थी ना, ये भूम अद्रे का, इस पर आपका 21 मार्च को, उसके बाद आपका 23 सेप्टमबर को सूर लंबत चमकता है, इस समयल सम्भमस्त अक्षान सरेखाओं का आदा भाग प्रिकास में रहता है, जिससे सभी जगे दिन रात आपके बराबर होते हैं, लगबग, ठीक, पितवी के दोनों गुलाद में दिन रात बराबर रहने की इस्तिती को विसवत, अत्वा एक समान दिन रात कहा जाता है, आप समझे कि ये सूर एक ही जगे रुख जाए, तो आप बराबर इस्तिती देखेंगे ना, उत्री गुल यजयुदार में बैसे ही स्तिती पिल देखेंगे, 21 मार्च वाली स्तिती को पन्दोर कहते हैं, और 23 स्यूर की स्तिती को मैं लोग सरध विसवत कहते हैं, यह आपकी दच्चडी, देख लीजे पित वीजे, यह आपका उत्तरी दृओं हो गया, यह आपकी सुर की स्तिती और यह आपकी मकर रेखा यह उत्री दुरूब बिर्थ हो गया यहाँ दिन रात बराबर होते हैं आपके 6 मेने का दिन 6 मेने का रात इस तरह भी यही हालत है यहाँ दिन रात बराबर होते हैं यहाँ दिन रात बराबर होते हैं दिन रात बराबर पित्वी की सभी अक्षांसों पर दिन रात 12 गंटी के होते हैं वो तो क्या है कि अगर आपका सूर्ख है जो इसका पिकास अगर उत्री गोलाद में 12 गंटी से अधिक समय के लिए रहता है तो आपका दिन बढ़ा होगा और दश्चरी गोलाद में समय आपकी रातें बढ़ी होगी ठीक है फ़र आपकी अक्षांस यह आपके लिए बहुत ही मत्फून है आप सुनते रहते हैं अस्ती डिग्री अक्षांस साड़े तेज डिग्री अक्षांस उत्री अक्षांस दश्चरी अक्षांस तो आप समझे एक सीदी सी बात कि आपका 0 भूमद रेखा हो गई यह आपकी 0 अक्षांस हो गई इस तरह आप लोग बढ़ेंगे तो 3 अक्षांस कही जाएंगी इस तरह आप लोग बढ़ेंगे तो 10 अक्षांस कही जाएंगी जो बिस्वत रेखा या फिर अतवा किसी अनस्थान के बीच की एक केंद पर बनती है जो आपकी अक्षांस रेका है यानि की लेटिट्यूड है यह बास्तों में अक्षांस का ओए कौण है जो विश्वत रेका या अत्तथा किसी अन्य स्थान की बीच की दूरी बीच पित्वी के केंद पर बनती है पितवी सतय पर विस्वत रेका के उत्तर, दच्छण में एक याम उत्तर पर पितवी के कंद से किसी भी बिंदु पर माफी गई कोंडी ये दूरी को आप लोग अख्छांस कहते हैं क्या कहते हैं? अख्छांस कहते हैं, लैटिटिटी खेते हैं इसे अंसों मिनिटों पुस्ते सीकंड़ों में भी दर्शाया जा सकता है। आपको पता होगा कि विश्वत ब्रत को 0 अक्षांस कहते हैं जो आपकी ये रिखा रहती है पितवी को उत्री अक्षांस और दच्छडी अक्षांस में बाठती हैं इसे ही आप लोग 0 अक्छांस कहते हैं और यह पितिभी को अक्छांसी दिर्ष्टी कौंट से दो बराबर भागों में माटती है एक अंग 0 बराबर 60 मिनिट एक मिनिट बराबर 60 सेकंड विसवत बिरत के उत्तर में 90 डिकरी के अक्छांसी विस्तार को उत्री गोलात कहते हैं वह विसवत बिरत की दर्ष्टी गोलात में 90 गुरी की बिस्तार को आप लोगए कि ाक 10 गोलाद इन यानि इसतरा आपकी एक 190 डिगरी अक्छांस तक ऐसा उतरी अक्छांस केते हैं यानि उतरीcken लगरा ढोल गया गया आपका इस तरह इस तरा आपका चित लिगराद रेखाओं कि कुल्स Kagy a значит है कितनी 181 ठीक है नोटोनी 181 को अक्रोमन मानते हैं उसे भी जोड़ देते हैं 181 हो जाती है विश्बत रेका सबसे वड़ी अक्छांस रेका है जिसे बेहत बित ग्रेट सरकल भी हम लोग कहते हैं यह पूरुप से पश्चिम दिशा में खींची जाती है पूरुप से कि ट्थान की इस्तिति बतलाने में किया जाता है सुझ रहें आप अ假र आप 4 मिनिट आंगे बढ़ जाते हैं यानि कि एक डिग्री आंगे बढ़ते हैं आप लोा क्छांस तो अस्धू आप 45 कि योंदि आंगे बढ़ जाएंगे समझरें आए है मोह्मत दिखा से द्रोगों की लंबाई कम होती जाती है किने दो अक्छांस रेखाओं की बीच की दूरी समान होती है यानि कि 111.13 किलोमीटर होती है दो अक्छांसों की बीच की दूरी पितवी के पितेक गुलाद को ताप करम के आधर पर कही भागों में बाटा जाता है जिसे आप लोग कटी बंद कहते हैं ओशन कटी बंद सीतोष्ण कटी बंद यह वही कटी बंद है पितवी पर करक और मकर रेखा बेर्थ के बीच के छित को आप लोग ओशन कटी बंद तथ पूर्वी देशांतर रेखा है यह हमारी देश का समय निर्धारित करती है यह आपके उत्तरपदेश के लावाद सब्सक्राइब के पास से गुजरती है पितवी के किसी भी स्थान का पिधान या मुदतर से प्या करते हैं क्या करता है तो इसं से आप देशांतर को पिधान या मोत्तर माना जाता है जो लंदन के पास greenwich बैद साला से गुजरती है इसलिए से आप लोग greenwich रेखा भी कहते हैं क्या कहते हैं greenwich रेखा भी कहते हैं पितवी के जीरो डिग्री देशांतर के दोनों और 180 डिग्री तदेशांतर रिखाएं पाई जाते हैं जो कुल मिलाकर 360 डिग्री होती है पितवी पर दो देशांतर रिखाओं की बीच की दूरी होती है उसे हम लोग गोरे कहते हैं क्या कहते हैं गोरी सभी देशांतर रिखाओं की लंबाई समान होती है और सभी देशांतर रिखाओं की लंबाई समान होती है और सभी देशांतर रिखाओं की बाटती है आपकी क्या करती हैं दो बरावर भागों में बाढ़ दो एक बात और याद रखने हैं इसमें भूमत रेखा पर देशांतर रेखाओं के वीच की दूरी अधिक्तम होती है यह होती है आपकी 111.32 किलोमीटर लगवग आपके दो अक्छांस रेखाओं की दूरी के बरावर ही होती है लेकिन यह दूरी दूर्वों पर कम हो जाती है जब आप देखते हैं कि उत्री दूर्व या पर दच्छी दूर्व की दरब जिवरती है तो इनकी दूरी कम होती जाती है पित्वी 24 गंटे में अपने अप्छ पर 360 कितना 360 देशांतर गूमती है अर्थात एक डिगरी दूर गूरी करने में पित्वी को चार मिनिट का समय लगता है इसलिए पित्वी की गूडण पित्वी की गूडण करती क्या है तीन सो साथ अपन चौवीस मरावर 15 यानि कि एक घंटा में 15 देशांतर चलती है अगर आप लोग 15 देशांतर रेखा 15 डिगरी देशांतर रेखा पर बढ़ जाते हैं तो एक घंटा आंगी हो जाएंग इसमें ठीक है पिती गंट आपका 15 साथ यानि कि पिती मिनट आपका चार मिनट है इस पेकार आपका एक 15 देशांतर पर एक घंटे कांतर आजाता है आपको देखने को आपको मिलता है सीधा सा कहने मतलब है या आपकी देशांतर रेखा है ठीक है अगर आप लोग इस पर 15 एक डिगरी बढ़ते हैं तो चार मिनट आगे हो जाएंगे उसके बाद अगर 15 डिगरी बढ़ते हैं तो आप लोग एक घंटे इस तरफ पहुंच जाएंगे पित्वी आपकी जसा कि आपको सभी को पता पीछे भी बात कर चुका हूँ पित्वी पश्चिम से पूर्ग की ओर घूमती है इसलिए पूर्ग की ओर पितेग एक डिगरी देशांतर बढ़ने पर चार मिनट बढ़ जाती हैं और इसी तरह पश्चिम जाने पर में एक देशांतर का पित्वी पर समय को निर्दार्ण दो पिकाल से हुटता है एक आपका स्थानी है समय यह हर जगय का है अपना अपना समय होता है स्थानी है समय दूसरा है प्रमाड़क समय बारत की पूर्भी छोर यानि कि गुज्रात और अवनाचर पितेश और पप्ष्मी छ यह रात है और यह आपका अनुनाचल पिदेश है इन दोनों के बीच आपका दो गंटे का अंदर पाए लाता है यहां अगर समझ रहे हैं आप लो इसलिए आप देखते हैं कि जब भी चुनाव होते हैं आम चुनाव तो पूर्वी राज्यों के लिए एक मानक रेखा की मांग की जाती है समय जौन की ठीक है पिद्वी पर किसी देश का प्रमाडिक समय होए समय है जो उस देश के केंद्रिये रेखा के आधारपन निधारित किया जाता है प्रमाडिक समय यह आप सभी ने सुनावा कई वाल कुश्चन्स भी पूंच लेता है भारत में पूर्वी देशांतर रेखा केंद्रिये देशांतर रेखा है जो आपकी कहां से गुजरती यह उत्तर पेदेश के बिद्ध्याचल सहर मेज़ापूर से गुजरती है मानक समय रेखा भी इसे कहते हैं आप लोग क्या कहते है मानक और यह आपकी नैनी इलावाद के पास से गुजरती है इसकी एक बात बताएं आपको यह आपका करीवार मुच लेता है कि जो आपकी मानक रेखा है यह आपकी पांच राज्यों से होकर गुजरती है यह पांच राज्य कौन से कौन से है मानक रेखा हुए समय है जो यह विस्ते दभू भाग के लिए समय निर्धारित करता है एक तरह ऐसी ठीक है और आपकी बाती है मानक समय रेखा को एक सेप्टमबर उननीस से सैतालीस में तिस्ताबित किया गया था जो आपके इलावात कि निकट नैनी से गुजटती है यह आपकी उत्तर-प्यदेश, मध्यप्यदेश, हांध्यप्यदेश, चट्थिसगर्ण, उडईशा जो आपकी समय देखा है ना साड़े वियाशी डिगरी उत्तर-प्यदेश, मध्यप्यदेश आंद्रपिदेश 36 गड़ पुड़ी सा ठीक है याद रखी पांच राच्चों से उकर गोहरती पितिवी परविश्थ को 24 टाइम जौन में विवाजित किया गया कितने 24 यह विवाजिन ग्रेंड विच मिन टाइम एवं मानक समय में एक घंटे यानि के अर्था 15 डीगरी देशांतर की अंतराल की आदार पर देखा जाता है ग्रेन बिच या मुत्र जीरो डिग्री देशांतर पर है जीरो डिग्री देशांतर पर है जो आपका ग्रेन लैंड एवं नौर्वेजियन सागर तथा बेटेंड फ्रांस इस्पैन अल्जेरिया माले बुर्कीना फासो गहाना दर्चेट अटलांटेक माहसागर से होकर गुजरती है कौन जीरो डेशांतर जीरो डिग्री देशांतर जेद देश का छेतफ़ अधेक है वहां एक से अधिक समय जोन की आवस्चता पड़ती है जैसे सयवत्तराज अमेरिका में आपके साथ जोन है और रोस में आपके 11 समय ज आजयों के लिए ठीक है एक सस्ती पूर्वी तथा एक सदसी प्रश्चमी देसांतर एक ही है रेखा है जैसे अंतराष्टीय तितीय रेखा कहते हैं क्या कहते हैं अंतराष्टीय तितीय रेखा जैसे आमेरीका के वह सिंग्तन में 1884 में समपन्ण इंटरनेशनल मेरिलियन एकसो अस्तिवे या मुद्तर को अंतराश्टी तिती रेखा घुसित किया गया था तो अगर आपसे पूचे कि अंतराश्टी तिती रेखा कौन सी है तो एकसो अस्ति डिग्री देशांतर यदि कोई बैक्ति अंतराश्टि ये तिथी रेखा को पश्ट्यम से पूर्व की ओर पार करता है तो एक दिन बढ़ जाता है और जब पूर्व से पश्ट्यम की ओर पार करता है तो एक दिन कम हो जाता है आप समझिए यह है आपकी अंतराश्टि ये तिथी रेखा ठीक तो में बश्षियम से अगर आप अफे पूर्फीत और बढ़ते हैं तो 1 दिन बढ़ जाएगी यानि कि यहां का सुंबार है ढ़िक को इस तरव आप क्वाइब के ओधिर मंगल एक दिन का अंत्तर आएगा अगर आप इस तरफ से इस तरफ बढ़ते हैं तो एक दिन का कमी हो जाएगे सीधा सा मतलब ले लीजिए न आप लोग कि आप कोई कि आपका घर यह है ठीक है यहाँ आपका घर है आप इस तरफ बढ़ते हैं कि पूर्व कीवर तो आप क्या होगा आपको घर पहुंचने में कितना समय लगेगा एक घंटे अगर इस तरफ बढ़ते हैं आप लोग तो आप पीछे जा रहे हैं ठीक है तो आगे एक घंटा एक घंटा पीछे इस तरह से आप मैं हमें साथ बोलता है हूं कि आप अपने हसाब से कोई भी उधारन कहीं भी पेश कर सकते हैं बस आपको याद होना चाहिए रहना चाहिए आपको ठीक है यहरेका आपकी आर्केटिक सागर बेरिंग अब चांस पर महादीप से बचने के लिए पूर की ओर मोड़ी गई है और बेरिंग जलसंदी से निकाली गई है से बेरिंग जलसंदी अंतरश्टी दिथी रेखा की समानतर इस्थे थे भूमत रेखा के दच्छन में से साड़ी साथ डिग्री पूर्वी की ओर खिसकाया ग अंतरश्टी दिथी रेखा का दिकांस बाग इस्थल से दूर रखा गया है ताकि एक ही देश में रहने वाली व्यक्तियों को एक ही दिन में अलग-अलग तिथियां मानने पड़ें जिससे उन्हें आसो विधा होती है कि क्या होती है आसो विधा होती है अब हम चलते हैं पित्वी की परिमंडल की तरफ इस्थल मंडल, बायू मंडल, जल मंडल तो यहने भी देख लेते हैं हम लोग पित्वी एक ऐसा ग्रह है जिस पर जीवन संभव है संभव गया है जीवन के सभी आवसक तत जैसे भूमी हो गया जल हो गया हवा पित्वी पर हमारी पित्वी पर मौझूद है पित्वी पर परियापन के तीन महत्वों गटक हैं जो एक दूसरे के पूरक हैं और एक दूसरे को पिरभावित्वी करते हैं पित्वी का ठोस भाग जिस पर हम लोग रहते हैं इसे आप लोग इस्तल मंदल के नम से जानते हैं गैस की परते हैं जो पितवी के चारों और से घेरती हैं पितवी को उसे आप लोग बायू मंदल कहते हैं पितवी के बहुत बड़े भाग पर जल पाया जाता है जिसे आप लोग जल मंदल कहते हैं सबसे ज्यादा यही तुपाए जाता है जल मंडल पित्वी तल पर उससे उपर और नीचे जहां कहीं भी जीवन का अस्तित है उस भाग को आप लोग जयम मंडल कहते हैं जहां जीवन संभव है तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इस्थल मंडल के बारे में पित्वी का ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं उससे इस्थल मंडल कहते हैं क्या कहते हैं इस्थल मंडल कहते हैं यह भूपरबटी की चट्टानों तथा मिट्टी की परत तिली परतों का बना होता है जिसमें आपका जीवों के लिए पूसक्त पाए जाते हैं इसमें पित्वी क कुल 29-30 भाग पर आपका इस थल है, वे 71-30 भाग पर आपका जल है यानि कि आप 71-30 भाग पर पाणी है और 39-30 बाग पो ने ने पर भी आप देखते हैं पानी की कमी बनी रहती है क्योंकि ये पानी आपका समुद्रों में हैं जो खा रहा है हमारे पास जीरू पॉइंट वन पिती सत के करीब आप समझ सकते हैं पानी पीने लिए योग है वैसे एक परसेंट पानी पीने योग है लेकिन उसमें से आधेक तर पानी आपका बरप के रूम में जमा रहता है पित्वी के गुलार्द का 31 चेथफल में जल है यानि उत्तरी गुलार्द में आपका कम है एक सट लेकिन तचड़ी गुलार्द में आप देखते हैं कि जली जल है एक्क्यासी पिती से पितवी पर अधिक्तम उचा ही आपकी मांट एबरेष्ट आठाजार आठाजार आठाज़ो पचास मीटर याकमा सिक्किक कुछ सोरी नेपाल में सिक्किम के पासी और अधिक्तम गहराई है आपकी मेरियाना गर्थ 11,000 22 भी मिलता है कहीं 33 भी मिल जाता है पितवी की आंतरिक सरचना के संबन्द में हमारी जानेकारी निमलिखित आप इत्यक्ष दुन्मानों पराधारित हैं सबसे पहले आपका गहनत पित्वी का ओसद गहनत आपका 5.5 है चुकी भूपटल की चट्टानों का ओसद गहनत 2.7 अताह इसके आंत्रे भाग की चट्टानों का ओसद गहनत 5.5 से अधिक होना चाहिए तामान और दबाव चट्टानों की अवस्था कपर तामान दबाव का जटल प्रिभाव पड़ता है भूपटल से भूगरब के आंत्रे भाग की और जाने पर तामान में पिती 32 मीटर पर एक डिगरी सेल्शियस की दर से बित्ती होती कहां भूपटल से यानि की ऊपर से नीचे जाएंगे आप लोग तो जब आप 32 मीटर नीचे हर 32 मीटर पर एक डिगरी सेल्शियस कामान बढ़ेगा ठीक है अताहा भूगरब की अधिकांत चट्टा ने पिगली हुई अवस्ता में होनी चाहिए परंतु ऐसा नहीं है क्योंकि दबाव में बिद्धी के साथ साथ चट्टानों का देवडांक बिंदू यानि क्युमिलेटिंग पॉइंट बढ़ जाता है वस्तुता से पिगली हुई अवस्ता में रहते हैं तीसरा है आपका भूगंपिय तरंगे भूगरब से बाहर आने वाली भूगंपिय तरंगों के अध्यन के यादार पर पित्वी की आंतरिक सरचना कि संबंद में सरवादिक विश्यों से नहीं जानकारी हमें प्राप्त होती है पित मती के दार पर तीन फिकार की चट्टाने होती होती है अगने चट्टाने आगे सब्सक्राइब поч़बे करने इसे आप लोग रूपांत्र है चप्ताने भी केनि अगने चट्टा यह मैगमा यह फिर लाबा की जमने से बनती हैं जिसे ग्रैनाइट हो गया बैसाल्ट पैगमाइट डायवराइट गिरोवू डोलोराइट ऑपसीडियन एंडेसाइट पेरिटोस्टाइट हैलसाइट विच श्टॉवन प्यूमेस परलाइट ठीक है यह सबी आपके अगने चट्टानों के उधारन है फिर आपकी आउसादी या पिर जिसे आप लोग परत दार चट्टान भी कहते हैं प्रक्किति के कारकों द्वारा निर्में छोटी-छोटी चट्टाने तो रसाइनिक पितिक्रिया या पिर अनकायडों के द्वारा परत जैस जिसे आप लोग अउसादी चट्टाने कहते हैं जैसे आपकी वलुआ पत्थर चूना पत्थर सेल कांगलोमरेट नमक की चट्टान डोलोमाइट यह सबी आपकी अउसादी या फिर परतदार चट्टानों के उधारन है फिर आहे तीसरा आपका कायांत्रित या इसे रूप रूपांत्रित या फिर परिवर्तित चट्टान भी कहते हैं आपलोम ताप दाप और रसानी क्रियाओं के कारण अगने यह आउसादी चट्टानों से कायांतित चट्टानों का निर्माड होता है इसके उधारान है आपके नीज साइन साइन साइनाइट नीज भाएट चट्टानों के उधारान है ठीक है कि चट्टानों का रूपांत्रम की अगर हम लोग बात करें तो यह आपकी मुहल चट्टान होगी इनके रूपांत्रित चट्टानों अगने चट्टान की बात करते हैं बैसाल्ट इसकी रुपांतिक चट्टान है एमफी बोलाइट गेपरो इसकी रुपांतिक चट्टान है सरपेंटैन ग्रेनाइड इसकी रुपांतिक चट्टान है नीज पिटू मिनस कोईला इसकी रुपांतिक चट्टान है पत्तर इसके रूपाननी चट्टा ने र्ली है चूनदा पत्तर संग मरमर सेल स्रेट लंग नौइट को इला एंतेशाइड को रूपानाय चट्टानं है आपके इसलेट इसल जिज्ण sa यह आपके तत्थ हुए मात्रा जितने पितिशत में ओक्सिजन सबसे जादा है 46.8 पितिशत 46.8 पितिशत सिलीकॉन 27.7 पितिशत एलुमिनियम 8.1 पितिशत लोहा 5.0 पितिशत कैल्सियम 3.6 पितिशत सोडियम 2.08 कितिशत पोटेसियम 2.2 कितिशत 2.5 कितिशत मैगनेसियम 2.0 ise ngay hour 2.0 0 कितिशत जीलो है अगेर पितिवी के संगटन की बाद पर हैं बलो तो इसमें दत्थ हैं और यह मात्रा में हैं लोहा 35 कितिशत ओक्सिजन 330 कितिशत सिलीकॉन 15-30, मागनेसियम 13-30, निकेल 2.4-30, सल्फर 1.9-30, ठीक है? आई यू जीजी ने भूपरबटी की ओसत मौटाई 30 किलूमीटर माली है, यग भी अल्ण सरोतों के अमसाल क्रेफ्ट की मौटाई आपकी 100 किलूमीटर बताई हुए है, यह अलग-अलग स्थानों पर अलग बताई जाती है, भूपटल, अर्थ करष्ट, यह बिद्वी की सबसे बाहरी बर्थ है, इसकी मौटाई आपकी 33 किलूमीटर है, परन्तु आपकी महादीप है, यहां 40 किलूमीटर पाई जाती है, लेकिन जो आपकी महासागरी यह भाग है वहाँ आपकी 10 किलूमीटर पाई जाती है, यानि कि अलग-अलग स्थान पर अलग लग है, तो जैसे औसाग मतलब आप सबकी, औसाग मतलब होता है कि आप 50 आदमी कड़े हुए हैं, ठीक है, उनमें आप देखते हैं कि सबकी अलग-अलग उचाई हैं, लेकिन उनकी सबकी मिला कि जो एक कॉमन उचाई होगी, उसे हम लोग औसत उचाई कहेंगे, लेकिन अगर आप से कुचे कि इनमें सबसे जाना उचाई किसकी है, तो उस ब्यक्ति को देखेंगे हम लोग जिसकी सबसे जाना उचाई हैं, और अगर आप से सबसे कम कुचे, तो आप सबसे चोट ये व्यक्ति को देखेंगे ठीक है इसी पिकार यह महादीप भाग में चालीश किलूमीटर है उमास आगरी भाग में दस किलूमीटर मौटी इसे पुनाहा दो परतों में विवाजित किया गया है धूपटल को उपरी विछन परत ग्रेनाइट चट्टानों द्वारा निर्मि कि इसे based on youramentoe kinetic energy को अ ओने क्या जभी है क्या है इस चेते यह आपके क्ली परतों कि अविछन परत या इसे आप की 25 चट्टानों द्वारा निर्मित तैंट जो आपका महासागही तासकूम्में महासागाही ग्रेन आइड आकी महाद्यूपी भागों में पित्वी के उपरी परत पर सबसे अधिक मात्रा में सिलीकॉन और ऑक्सिजन पाय जाता है आधुनिक परीकल्पना के उसार वो कंपी ये लहरों की बेवहार की आधार पर पित्वी को तीन भागों में तीन स्तरों या भागों में बाटा गया है देख लीगे से यह आपकी पित्वी की पलते हैं समझ में आए यह आपका कोर हो गया नीचे तो आपकी उपर से चलिए यह आपकी गहराई किलोमीटर में नीचे देख रहे हैं आधम जीरों से 30 किलोमीटर पर 30 से 200 700 29 एक क्रश्ट हो इस तरह आपके गनत देख रहे हैं उपरी मेंटल इसे सियाल परे मेंटल इससे सीमा कहते हैं बाह्य कोष इसे निप्भी कहते हैं और यह आपका आंत्रिक कोष है ठीजह है आंत्रिक कोर के आप देख रहे होंगे फिस घनत इसका 13.6 है कितना 13.6 है उपरी क्रेश्ट और निचले क्रेश्ट के बीच के सीमा चेत को आप लोग को नार्ड आ सम्मत देता कहते हैं यह आपका कुश्चन्स कई बार बन चुका है यह उपरी मेंटल हो गया निचला मेंटल इसके बीच का जो चेत है इसे क्या कहते हैं आपका कौनार्ड कौनार्ड आ सम्मत देता अगर आपसे पूछ रहे हैं कि उपरी क्रेश्ट और निचले क्रेश्ट की बीच के सीमा को चेत वो क्या कहते हैं कौनार्ड आ सम्मत देता मेंटल आकर क्रेश्ट और मोहो आसमध्द द्वारां अलग होता है क्रेश्ट मेंटल और क्रेश्ट मोहो मोहो आसमध्द द्था की पेटी 30 से 35 किलोमीटर की गहराई परिस्तित होती जहांकि बहुत कम पिये तरंगों की गति आचाने 6.9 किलोमीटर 30 से बढ़कर 7.9 किलोमीटर 30 से हो जाती है यानि कि इनकी गति बढ़ जाती है मोहो आसमध्द द्था से लगभग 29 किलोमीटर की गहराई तर मेंटल का विस्तार रहता है किसका मेंटल का पित्विए के समج्ग समच्च समच्द द्रहमान का। यe вам пам how Тут यह तुरह ते रासी पितिसत आपका मेंटल में पाए जाता है कि जो पित्विए का कुछ द्रहमान है उसमें से आपक अरश्व 3 isको कुल आयतन में से आपका तेरासी पिती से पितभी के मेंटल में पाया जाता है यह अधिक घनत बाले द्रव चट्रानों से निर्मित हैं इसमें आपका लुहा और मैगनेशियम जैसे तत्तों की पिदानता रहती है इसलिका अब मैगनेशियम की अधिक्ता के कारण इस परत को आप लोग सीमा भी कहते हैं कि एसाई से सिकला सिलिका और मैगनेशियम की ओप्रिमेंटल तथा निचले मेंटल के भी किछेत को कि रैट्टी आसमद्धता कहते हैं कोर या पिद्वी की सरवाधिक आंत्रीक परते जो आपकी उन्तीस सो किलोमेटर की गहराई से पिद्वी के केंदे तक आपकी विश्थेत हैं कोर भी दो परतों में विभाजी थे आपकी एक आपकी उन्तीस सो से किते संतावन सो पचास किलोमेटर की गहराई की भी पी तरंगों की जती आप एक चक्रित कम हो जाती है तता उन्तीस सो किलोमेटर की गहराई पर एस तरंगें बिलुक्त हो जाते हैं कि इसका इस्पष्ट कारण है कि कोर का ववाग जिसे बाहर कोर कहा जाते है पिगली हुई अवस्था में जो सेकंडरी बेव होती है यह आपकी पिगली हुई अवस्था में अच्छे से नहीं चलती आता है और पीतरंगें चलती जाते हैं ठोस द्रब गयस्तीनों में पीतरंगें चल सकती है इसका कारण है कि इस बाहर में दबाव की तुल्ला में ताबमान आपका अधिक फिर्वावी होता है इससे हम लोग अंदाजा लगाते हैं यानि कि इसपर्ष्ट हो जाता है कि आंत्री खूर आपका ठोस अवस्था में यानि कि जो आपकी प्राइमरी तरंगें पीतरंगें हैं ठोस अवस्था में सरवावादी किनकी गती रहती है निचले तथा उपरी कोड के सीमा छित को आपको गुटेंडबर्ग बिसाट आसमबदता कहते हैं विद्वानों का मानना है कि अधिक दबाव के कारण आंत्री कोड में ग्यस्थो सवस्था में परिवादित हो जाते हैं बाहे कोड तथा आंत्री कोड के सीमा छित को लेहमें आसमबदता कहते हैं क्या कहते हैं लेहमें आसमबदता कहते हैं कोड को बैरी स्पीर के नाम से भी जाना जाता है यह जो कोड है इसे आप लोग बैरी स्पीर के नाम से भी जाते हैं निकैल और लोहा जैसे भारी तत्तों से निर्मेट होनी की कारण से आप दो नीफीट कहते हैं एनाई से आपका नीफ और लुहा से एपकी यानि की फिर कि तिद्वी के कुल आयतन का सुले पृतिशत और दिर्मान का आपका 32 पृतिशत कूर में ये व्याप्त रहता है ये आप भी सुन्ते रहते हैं भूकम्प आया है अर्थ कुईक आया है दिल्ली में है गुजरात में आया है इस तरह कि आप सुन्ते रहते हैं I am तो भूकंप भूपटल की ग्याद या फिर आग्याद कंपन अत्वा लहर है जो धरालदल की नीचे अत्वा उपर चट्टानों की लेचिलेपन या फिर गुरुत्वा करशन की समिस्थिती में छड़ी कबस्ता में होने परुद्पन होती उद्गम केंद जहां से यह सुरू होता है उसे आप लोग उद्गम केंद कहते हैं और सबसे पहले जहां पहुंचता है उसे आप लोग अधी केंद कहते हैं सामने यह आपका भूधरातल होगा यह आपका दरातल होगा यह आपकी भूकम तरहने होगा देख रहे हैं आपको य आपकी भुकम्त तरंगे हुई कि इन दोनों point को याद रखेए जहां से उत्पन होता है उत्गम के इंदध कहती है और जहां सबसे पहले पहुंचता है उसे अधी के दुखाएं ब्रंसन किरिया के द्वारा होग कम्त आता है Parlतिंग के द्वारा ह मूंप मूल मैं भूकम का सरपितम आरविभाव होता है, भूकम मूल पर सबसे पहले हमें पता चलता है, अधी के अंदे, अधी के अंदे में सरपितम भूकम पलाहरों का अनुभाव करते हैं, जहां से उत्पन होगी वहाँ से, तो हम लोग समझ रहे हैं, यह आपका अधी कल रहे हैं, बाहर धर्दी पर आपका सबसे पहले यहीं आपको पता चलता है कि भूकम आ गया, ठीक है? भूकम केंद के चारों और समान भूकम पिये तीप बिता की, खीची जाने वाली रेकाएं, सम भूकम पिये रेकाएं कहलाती हैं, ठीक है? भूकम पिये तरंगों को पापने कहियें थे, भूकम पिये, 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 भूकम बिग्ञान के द्वारा लहरों का अध्यन किया जाता है, भूकम के न कि और भू संदलन में जाविविस्ता हम हो भूप टल में से कोड़न होना मालोजणित कार्म यह आपकी भू का Dani की कार्म है भू कम्तियल लहरे सरपितम भू कम्तियन लहरे अधी केंद्न पर पहुंचती है vocalि ऑ itarlar वो कम पी ये लहरें तीन भागों में पांटा जाता है P, S, L L लहरें P लहरें S लहरें देख रहे हैं ये आपका दीके अंदर ये जहां से मोड़ जाती हैं उसे ही छाया चित कहते हैं तो आप देख रहे हैं कि L, S आपकी यहां से मोड़ जाती हैं तो ये आपका S छाया चित हो गया S लहरें इसके अंदर नहीं जा पाती है और A आप देख रहे हैं A आपका होगा P तरेंग ये बल यहां तक P तरेंग प्राइमरी बेब्स भी जा पाती है तरंगे तो इसे आप लोग P छाया चित छाया चित कहते हैं जीगे P और S लहरें ये बढ़ती रहते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं प्राइमिक लहरों के बारे में जीसे आप लोग प्राइमरी बेब भी कहते हैं इसकी औसद गती होती है 8 से 14 km पिती सेकंड सबसे तेल गती होती हैं की 8 से 14 km पिती सेकंड के वीच चूकी इनकी गती सबसे अधिक होती है ये सबसे पहले धरातल पर पहुंचती है ये तरंगें धौनी के समान होती है तथा ये ठोस द्रभ और गैस पतारतों में यातरा कर सकती है तीनों में ठोस द्रभ और गैस में सबसे पहले आप लोग इसे याद रखे इसे क्या कहते हैं अनुदेर्द तरंगे कई बार पूच लिया गया है कि अनुदेर्द तरंगें किसे कहते हैं तो आप पर याद रखना है प्राथमिक तरंगों को फिर आप कि आती हैं सेकंडरी बेब इसे आप लोग अनुपरस्थ तरंगे कहते हैं क्योंकि ये प्राथमिक लहरों के बाद कि इने गुजरपाती है उसलिए आप देखते है कि कोर में नहीं कुण आती है नहीं पदार तुम स्च जहां भी तरल्पतायेत होगा वहां नहीं जा पाई हे इसलिए सागरों में यह लुप्त हो जाती है कि स्थियाथ कि दर्षा जे से अप लोग एल बेप कहते हैं इसे लंबी लहरें कहते हैं लॉंग बेग क्योंकि इसका विरमण समय अधिक होता है तथा यह सरवाधिक दूरी तै करती है यह सरवाधिक बिनास्त भी करती है याद रखिए धरादल तर्मों से सरवाधिक बिनास होता है इसका बेग सबसे कम होता है बेग क्या होता है सबसे क फिर आप देखते हैं भूकम्प की तीपिता तो रियक्टर पिर्माना है जो रियक्टर रियक्टर इसकेल पर भूकम्प की तीपिता मापी जाती है इस पेमाने पर भूकम्प की बेग में एक अंग की बिट्धी आपकी दसकोना अधिक तीपता को पिदर्सित करती है इस पेमाने कभी का सुननी सो पैंतालीस में अमिर्की बिग्यानी चार्ल्स क्रासिस रिक्टर ने किया था कर दोस्ता देखते हैं मर्केली प्रमावान इसमें बुखकंप का मापन बुखकंप द्वारा होने वाली चती के आधार पर किया जाता है इसका उपयोग अब नहीं किया ज RAW तो तो याद रखिए छती के अगर आधार पर बात करें हम लोग बिनास के आधार पर तुम मारे के लिए के पिरमाने का उपयोग किया जाता था लेकिन जो तीबता की कहा इसा नहीं है क्योंकि आप देखते हैं कही जगे मजबूत विवस्ता प्रवाइं होती हुआ तो वहां कम बूकंप की बिनास का प्रवापड़ता है बूकंप का बित्रण की बात करें अगर हम लोग तो पिसांत महासागरी है महासागर तटी एफेटी बिस में जो आपके अलसट वितिसत बूकंप इसी पेटी में आते हैं इसलिए अगनी बले भी कहते हैं रिंग ओफायर भी कहते हैं यह पेटी पश्चम में अलास्का से क्यूराइल जापान मेरियाना और फिलिपाइन खाई तक तथा चीली कैलिकॉनिया और नियूजी लेंड के समुद्ध तटियवाद सम्भले थे इसमें दूसरा है अपका मद्ध महाद्वी फिय पेटी विस्के 21 पितिसद भूकमब इस पेटी में आते हैं पैरे नीच आलपस कौकिसस हिमालय म्यारमार की पहड़िया पूरवी दूई समुद्ध की सैणिया इनी मेकला में आती हैं आपकी बारत के भूकमब छेत इसी पेटी में आते हैं बारत के जो भूकमब छेते हैं आपकी इसी पेटी में आते हैं या पेटी मैक्सको से होकर अट्लांटिक महासागर भूमद्ध सागर कोकिसस से होती हुई हिमालय परवतों और सीमाबर्ती चित्रों में फैली हुई है तीसरी आपकी मद्ध अट्लांटिक पेटी है इस पेटी में भूकम पाने का मुखकारन सागरतल है क्या है सागरतल है सागरतल का पिसारण या बेटी इस पिट वर्जेन तथा आइसलेंड से प्यारम भूकर वो बेट दूइब के साथ बिश्टत तो यह थी आपकी भूकम की कहानी पर एक सब्द आप लोग सुनते रहते हैं सोनामी सोनामी आपका जापानी सब्द है सोनामी सब्द आपका जापानी सब्द है जिसका आर्थ होता है बे समुद्री लहरें जो समुद्र पर आती है उन्हें हम लोग सोनामी कहते हैं इस पिकार अंता सागरी अभूकम बद्वार उत्पन लहरों को सुनामी कहते हैं ये लहरें सागरीय तट पर भारी बिनास भी करती है कई बार आप सुनते रहते हैं कि सुनामी आई हुई है तो यही हालत है इसकी गती आप समझ सकते हैं कि 100 से 1500 किलोमीटर पिती गंटा होती है गहरे सागरों में सुनामी लहरें की लंबाई सरवादिक होती है परंतु सागर तटकी और जाने पर और कम होती जाती है 26 दितंबर 2004 को हिंद महासागर में आई सुनामी महान पिनास कारी सावित हुई थी कब 2004 में आई थी जो सुनामी लहरों की द्रिष्टी से पिसांत महा सागर सबसे खतरनाख इस्तिती में है कौन पिसांत महा सागर भूकम्प की द्रिष्टी से भी पिसांत महा सागर सरवाधिक आता है और सुनामी भूकम्प तीविता के मामले में सबसे बिनासकारी भूकम्प का उधारन आप लो 22 महीं 1960 का वाल डीविया भूकम्प चीली ले सकते हैं इसकी तीबिता आपकी 9.5 थी रियक्टर इसकल पर इसे आप लोग याद रखें क्योंकि पूँच लेता है कई वाल कि सबसे भूकम्प तीबिता के मामले में सबसे बिनासकारी भूकम्प का उधारन कौन सा है वाल डीविया भूकम्प चीली में आये था लेकिन मित्यू के मामले में सबसे बिनासकारी भूकम्प की अगर बात करें तो 23 जन्मर ये 1956 को सांजी चीन में आये था इसमें आपके आठ लाग 20,000 से आठ लगा 30,000 लोग मारे गए थी लगवग इसकी तेबिता थी 8.0 संपत्ती के मामले हमें अगर हम लोग छत्ती की बात करें कि मामले में सबसे बिनाचकारी भूकम रहा है आपका 2011 का तो होकू जापान का भूकम इसकी तेबिता थी 9 रियक्टर इसकल पर इसमें आपके 235 बिलियन डॉलर का नुक्सान हुए था कितना 235 बिलियन डॉलर का फिर एक सब्द आप लोग सुनते रहते हैं जो आला मुखी भट चुका है तो इससे वे देखिये क्या है आके जो आला मुखी भूख पटलग पर वही एक प्राक्तिक चिद अतवा धरार अतवा निकास होता है जिसका संबन्द पिथभी के अंतरिगवार से होता है जिसमें आपका लावा जो आला मुखी कैसे है जलबास राक ठोस पदार्थ बाहर निकलते है इसे प्रक्यति काम लोग सुरक्षा बाल भी कहते हैं सुरक्षा बाल कहने का मतलब क्या होता है आपने देखा होगा आपका पेसर आप जिसमें दाल चावल बनाते हैं पेसर कोकर होता है समझते हैं इसमें आपका सुरक्षा बाल बला रहता है कि अगर किसी कारण आपसी सीटी नहीं निकल पा रही है, तो वो निकल जाए, यानि कि वो बाल निकल जाए, जिससे आपका जो कुकर होगा, वो फटने से बच जाएगा, इसी तरह इसे पितवी का सुरक्षा बाल कहते हैं, ठीक, ज्वाला मुखी के अगर हम लोग रूपों की बात करे, तो ज्वाला मुखी स संकू, जब सक्रिय ज्वाला मुखी से लावा, और अन्वपदास ज्वाला मुखी छिद्र के चारों तरब, जमा होने लगते हैं, तब उसे हम लोग ज्वाला मुखी संकू कहते हैं, यह आप देख रहे होगे, ज्वाला मुखी संकू, यह ज्वाला मुखी पाइक हो गया, यह आपका उपर जोलं की छिद्फ हो गया और याप लगात है इसे जोलामुकी परबत के ऊपर लगवग ईक चित क्षित होता है जिससे आप पत्री नली से होते हैं जिसे आप लोग ज्वाला मुखी नली कहते हैं ज्वाला मुखी का मुख जब सक्रिये ज्वाला मुखी का चित बड़ा होता है तो उसे आप लोग ज्वाला मुखी का मुख कहते हैं ठीक है सक्क्रिय ज्वाला मुखी से निकलने बाली पदालतों की अगर हम लोग बात करें तो इसमें क्या क्या है गैस है ज्वाला मुखी उद्गार में जल्ववास की मात्रा सरवादिक होती है अन्य गैसों में आपकी सलफर होती हाइड्रोजन करवंडाई ओक्साइड की मात्रा भी होती है त्रियापका ठोस इसमें आपका सक्रिय ज्वाला मुखी द्वारा हवा में उड़ा हुआ लावा सीगी ठंडा होकर छोटे छोटे टोपड़ों में बदल जाता है इसे आप लोग सेंडर कहते हैं जब कोई उद्वेदन बिसपोटक की एक सिंखला के साथ होता है तो इसमें निसकात से ठोस पदात को लोग ट्रैफा टैफरा कहते हैं इसमें इस्थानिये सेल के खरंड ज्वाला मुकी बम, इसकोरिया, लेपली, बीसिया, धूल और राक हिकट समलित रहते हैं फरे आपका लावा सक्रिये ज्वाला मुकी उद्गार के समय निकलने माले तरह तरल पदार्थ को हम लोग मैगमा कहते हैं जब मैगमा धरातल पर पहुंचता है तो जम जाता है उसे हम लोग लावा कहते हैं अगर सक्रिये देता कि आदार पर ज्वाला मुकी को तीन भागों में बाटा गया है सक्रिये ज्वाला मुकी ऐसे ज्वाला मुकी जिनके मुक से हमेशा धूल दुमा गैस बास्ट आली पदात बाहर निकलते रहते हैं उन्हें सक्रिये ज्वाला मुकी कहते हैं इसे आपको उसी तरह से समझे कि कई आपकी सक्रिये नेता होते हैं जो हमेशा जोड़े रहते हैं पर कालकरताओं से सक्रिय राजनेता और वो जो बरसाथ के टाइम मैडक जैसे देखते हैं जिन्हें आप लोग कभी कभाय देखते हैं उस टाइप के भी होते हैं तो इसमें सक्रिय जोला मुखी में आपके उधारन क्या हैं माउंट एटना या आपका सिसली किलायू हवाई दूइप अमेरिका कोटोपैक्सी एक्वाडूर में माउंट रेवस अंटार अंटार क्रिट में ओजस्ट डेल चलाडो या अर्जेंटिना चीली सीमा पर इस्टाउंबॉली लेपारी दूइप पर मोना लुआ यह हवाई दूइप और बैरन दूइप आपका अंडवान में भारत में ही है बैरन दूइप ठीक है या आपके सक्क्रिय जोला मुखी के उधारन नहीं है लेकिन उधगार की संभावना बनी होगा पर सुप्त जोला मुखी कहते हैं जिनमें अभी हाल की समय में कुछ दिनों से इसमें उधगार नहीं होगा है लेकिन इसमें उधगार की संभावना बनी रहती है यह नहीं कह सकते हैं कि इसमें आंगी उधगार नहीं होगा इसके उदारेजरों की बात करें तो विसुवियस इटली का है, फ्यूजी, यामा ये जापान का, क्राका ट्वाओ, इंडोनेशिया का, नार कॉंडम, या आपका अंडवान निकोवार का है, मेओर फिलिप्यन्स का है, याद रखें नार कॉंडम आपका अंडवान निकोवार जैसे आपका चिंबू, राजू, एकवाडूर में, किली मंजारो, तंजानिया, पोपा, ब्यानमाल, एकांकागवा, इंडीज, परवत्पन, कोई सुल्तान और देवन्द, ये आपका इरान में, ये आपके सांथ जौला मुखी के उधारन है, जौला मुखी उधगार की अ हुमिगर जल, स्तरोश से बासप और अती उस्न जल का पिचंड निकास गीजर या फिर गेशर कहलाता है, जैसे एलो स्टैन पार्ट, सर्वतराज अमेरिका में इस्तित, ओल्ड फैथखुल गीजर, बालत में आपका सोना हर्याना, पोगा लद्दार, राजगीर, बियार, आदीश में सामिल है, फिर आपके दुवारे, ऐसे छिद्र, जिसके सारी गेस तता बासप निकल, निकला करती है, बिद्धु आरे कहलाते हैं, दुवारे जौला मुखी की सक्कृता की अंतिम लक्षण बाने जाते हैं, जैसे आपके कोई सुल्दान दुवारा, इरान का हो दुवारा, एक निउजी लेंड में, फोसा मैगना जौला मुखी परवतों की सिंखला होती है, विस्व का सबसे अगर सक्क्रिय जौला मुखी की बात करें, तो किलायो है, अगर आप से पूचे की विस्व का सरवादिक सक्क्रिय जौला मुखी कौन सा है, किलायो, विस्व परवत माला में हैं अंजिंटीना चीली देश की सीमा परिस्तित है ठीक है याद रखिए यह आपके कुछ बिस्ट के प्रमुक्त जो आलम की है याद रखिए क्योंकि इनसे भी कुश्चन्स आपके बंते रहते हैं यह नाम हो गए इनकी उचाई हो गई सैनी इस्तिती हो गई गौला टेरी इसकी उचाई है 6060 मीटर ये एंडीच परवथ्पर है चीली में कोटा पैक्ष्थी पांचहाजाजार 897 मीटर है आंडीच परवथ्पर है एककॉज़ पै कंगती पीटव 5640 मीटर एंडीच परवथ्पर चीली में पोपो केटी पीखल पीटे कल 5459 अल्टी पिलानो डी मेक्सको में मेक्सको में है ठीक सेंगे यह आपका 5230 मीटर एंडीज परबगपर है एक क्वाडोर में किलिवू चेप चेप्स काया सोपका यह आपका 4850 मीटर है कमचटका महत प्राइदीब में रोस में प्यूरेस रेस 4590 मीटर एंडीज परबगप में कोलंबिया में कहा है कोलंबिया में फिर आपका ताजू मुलकू इसकी उचाई है 4220 मीटर यह आपका गौाटिमाना में मुनालुआ 470 मीटर हावाईदूई में सेवतराज अमेरिका में तकाना यह आपका 4078 मीटर है सेरा मात्री में गौाटिमाला में माउंट केमरून 4070 मीटर है इसक्रिय ज्वाला मुखी है केमरून अफिका में माउंट एरेवस यह आपका 3745 मीटर है रोस में अंटार्ट का देश में रेंद जानी 3726 मीटर लांबोक इंडोनेसिया में पीकोडी टेडे 378 मीट है चैन रिप कनारी दूई में इसमें देश में सेमरू 3676 मीटर है जावा में ही इंडोनेसिया देश में नेरा गोंगा नेरा गोंगा यह आपका 3470 मीटर हुचा है विरूंगा में जायरे देश में कोरयाा क्या काय चους 356 मीटर है कमचट्का प्राइदी में रोस में इराजू आपका 3452 मीटर है सेंटल काईड избली लेरा में कोश्टारिका में सलामार्ट यह आपका 348 मीटर है जावा में इंडोनेसिया में माउंट स्पर यह 37/.M मांट एठनी 308 मीटर सिसली दूइम में है सक्री ज्वाला मुखी इटली में लैसन पीक लैसन पीक 3160 मीटर कास्केट सेडी कैलिपोनिया सेउक्तराज अमेरिका मांट सेंट हैलेंस 299 मीटर कास्केट सेडी बोसंक्तन में सेउक्तराज अमेरिका में टेंबोरा 2850 मीटर सुमात्रा इंडोनेसिया में दापीक 2660 यह आपका त्रस्तान डी कुना में दा अट्लांटिक महासागा में मांट लेमेंगटन यह आपका 1687 मीटर है पपुआ न्यूगिनी मांट फिली 1463 मार्टिनिक हैकला 1447 आइस्लेंट लासा ओफिरी लसा ओफिरी 1280 सेंट विशेंट द्वी में अट्लांटिक में विसुवीयस 1280 मीटर नैपल्स की खाड़ी में इटली में किलाववा यह आपका 1240 मीटर है हवाई दूइ में सेफदरा जमिरिका में फेयाल यह आपके 1043 मीटर है हिजोर्स दूइ में हिजोर्स में इंजोर्स में इस्टमबॉली 926 मीटर आइसलेंड में भूमद सागर में आइसलेंड सेंटोरीनो 584 मीटर थेरा ग्रीस इनार में बालकीनो 499 मीटर लिपारी तूइ भूमद सागर में पैरी क्यूटिन 370 मीटर है मैक्सकु में सरक्ट से 173 आइसलेंड की समीब है आइसलेंड में है कि आने कराकटाव 155 मीटर अलगоло में इंडोनेसिय में याद रखें इस तरह से पुषते रहते हैं और कि किस देश में है कौन सा है ठीक है सबसे कौन को सा यह आते हैं यह आपके nhi can you इसमी पुछा में है नहीं तरह यह कि अजा живाह मुखी है किरेंट आक है चिम्बो रेजी एक्वाडेर में हो गया, माउंट ताल फिलिपिन्स में हो गया, माउंट उन जने जापान में हो गया, देमबंद एरान, एर्बुज जॉड़िया, किली मंजारो तंजानिया, मेरू कीनिया, कटमई अलास्का, माउंट सस्ता युएसे, फ्यूजी नामा माउंट अरागराद, अर्मीनिया, माउंट कीनिया, मियान, मियान, फिलिपिन्स, ठीक है, यह आपके प्रमुक जॉड़ा मुगी थे, अब हम बात करते हैं, परवत के बारे में, परवत भूमी का एक ऐसा भूग है, जो निकट के धरातल से, अब तदिक उचाई में उठा हूँ, या तो अकेलिक उचा हूँ या फिर सेनी में, अथवा सिंखला में हूँ, इसे ही आप लोग परवत कहते हैं, यानि कि यह सामान भूमी है, ठीक है, आपने देखो है, इस तरह से आपका कई जगे उठ जाता है, भूमी, उसे ही आप लोग परवत कहते हैं, कई ही बारे सेंखलाओं में बना रहता है, ठीक है, कुछ आपके भूगोड बेता हैं, इस छैसो मीटर से अधिक की उचाई को परवत कहते हैं, ज और अगर छैसो मीटर से उपर है, तो उसे परवत कह देते हैं, समस्त भूग पटल के लगभग 26 यानि 26 परसेंट, भाग पर परवत एवं पहाडिया हैं आपकी, जो भूग परपटी के दुथिय सेनी के उच्चावच है, अगर हम लोग बात करें कि परवत निर्माड की सि देखिए कि परवत किस तरह से निर्माड होता है, हैरी हैस, तथा मैकेंजी, इन्होंने क्या क्या पिलेट विवर्तनीक सिध्धान्त के द्वारा परवत का निर्माड होता है, कोबर सहाब, इन्होंने कहा कि भू सनदी सिध्धान्त के द्वारा परवत का निर्माड होता है जेप्रीज इन्हों ने कहा है कि तापिय संकुचन सिध्धान्त की आधार पर परवत का निर्मार होता है हॉम्स संबहन तरंग सिध्धान्त की आधार पर परवत का निर्मार होता है kisad Omध अपने अपने इसाबसे है कोई परिभासा देता रहता है सिद्धान देता रहता है किसे नहीं अपने देखा होगा राजनीटिंबग ऐसकल वह कली में रिक से भी चलाते उनसे भी पूँच लिजे वो भी राजनेता बन चुके हैं वो भी अपनी लायब देते हैं कि कौन देश में कैसा है तेसी तरह इनका भी है कि आज दूसरा है कल दूसरे से पूचे तीसरे से पूचे हर टाइब की परिभासा देगा निर्मार विक्की की पिक्रिया के अधार परवतों को नेमलिके रूप से विभाजित किया जाता है सबसे पहले आते हैं फोल्डेर माउंटेन माउंटेंस जिसे आप लोग वलित परवत कहते हैं एपिद्वी की आंत्रिक सक्तियों द्वारा जब चट्टानों में मोड या फिर बलन पढ़ जाता है उन्हें हम लोग अधर्णों को मोड़दार या पे बलित परवत कहते हैं बलित परवतों के निर्माड का सिधान पिलेट टेक्टो निक की संकल्पना पर आधारित है भारत की अरावली परवत ब्रुष्ट के सबसे पुराने और हिमालाय सबसे यूबा परवतों में हैं अगर हम लोग भारत की बात करें तो जो आपका अरावली परवत है यह सबसे पुरान परवत है और हिमालय सबसे यूबा परवत है समझ रहे हैं? हिमालय अभी यूबा आवस्था में है अरावली का बोड़ा पा चालूग हो गया है जैसे ये रोब में आपका आलपस हो गया एसिया में हिमालाय हो गया अफीका में अटलस ऑस्टेलिया का ग्रेट डिवाइडिंग रेंच दच्छिड अमेरिका का एंडीज उत्री अमेरिका का रोकी इन सभी को याद रखिए ये पूछ लेता है आपका आलपस कहा है ये रोब में हिमालाय एसिया अफीका में एकलस ऑस्टेलिया का ग्रेट डिवाइडिंग दच्छिड अमेरिका का आपका एंडी जो अगुत्त्री अमेरिका का रोकी प्रयाग का भरंसोत परवत जिसे आप लोगs block mountains कहते हैं पितवी की अंत्रिक सक्तियों के प्रभाव से धरातल पर विक्सित दो समांतर भरंसों के प्रंस तलों की सारी उथतित इस्थल를 खंडड भरंसोत परवत के रूब में विक्सित होते है और बीच के धसे भाग को अं तो आपके जैसे नीलगीरी हो गया कैलीपॉनिया में सेरा निवादा हो गया पाकिस्तान में साल्ट रेंज हो गया है जर्मिनी में आपका बिलेक फॉरेस्ट फ्रांस में वास जेस यह आपके सभी बिलॉक मांटेंड के उधारे में फिर आपने सुना होगा जुआला मुखी परवत। इनका निर्मार क्या होता है कि जुआला मुखी के खुदगार से निकले लावाद आधी पदाजतों की जमाव से होता है आपके जुआला मुखी परवत्तों का निर्मार इसकी आक्रती संकुनुमा होती है इसके सबसे उपरी भाग में कीप नुमा गटा होता है ज और और सास्ता जाबान में आपका फ्योजी यामा एंडीज का कोटोपैक्सी चीली का एकांगा एकांग का गुआ हो गया है यह सब यह आपके ज्वालाओं की परवत हैं फिर आपने समझना होगा कि गुम्मदनुमा परवत जब पित्वी के धरातली भाग में चाप के आकार में उभार होने से धरातली भाग उपर उठ जाता है तो उसे हम लोग गुम्मदनुमा परवत कहते हैं जिसे सयुत्राज अमेरिका की विलेक्ट पहाड़ियां सिंसेनाती उभार और हैनिरी परवत एक बात मैं हमेशा बोल दाया हूं कि जो आपकी मैप्स के नाम से प्लेलिष्ट सोची बनी हुए है उसमें आपका वर्ल्ड का मैप्स पूरा कबर किया है उसमें कुछ पार्ट आपकी भारत के भी समलित किये गए तो अगर आप लोग भूगोल को यानि जियोग्राफी को अच्छे से पढ़ना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपका कोई भी कुश्चन से ना छूटे तो उन्हें देख लें क्योंकि मैप्स की बहुत ही जरूरत है थी और यह हम लोग वंडेग्जाम को धिहान में रखकर केवल लाइनर में पढ़ा रहे हैं तो आप आप वहां से प कहा है कि लिए मन्यारू कहा है पूरा इस्तिती के साथ बना बताय गया है मैप्स का सहारा लेकर तो उसे जरूर देख लें क्योंकि आपके लिए बहुत जरूरी है पिर एक आपने सुना होगा अपसिष्ट परवत बेपरवत जो एक लंबी समय अत्राल में अपरदन की फिक्रिया दोरा काठ छाट से निर्मेत होते हैं अपसिष्ट परवत कहते हैं उसे क्या कहते हैं अपसिष्ट परवत कहते हैं जैसे भारत में आपका बिंद्याद चल एवं सत्थपोड़ा, नेलगरी, पारसुनात, राजमहिल की पाड़ियां, इस पहन में सीरा, अमेरिका में गैस, बोट्टे अब उसमें आपको मैप्स में बताए गया है कि बिंद्राण चल कहा है, सत्वड़ा कहा है, राजमहिल की पहाड़ियां किस जगाए पर हैं भारत में, नीलगरी की पारसनात की, सब कुछ बताए गया है उसमें निर्मार पिक्रिया क्या परवत्नों का बिभाजन, वलं के उपर उठे भाग को अपनती, एंटिक लाइन और नीचे धसे भाग को अभी नती कहते हैं, यानि कि जो आपका ये उठावगा भाग होता है ऐसा, इसे क्या कहते हैं, अपनती, और जो आपका नीचे जुका हुआ भाग होता है, इसे आप तो अभी नती कहते हैं, ठीक है, परवत निर्मार काल की आधारपर, अगर इसके बर्गी करण की बात करें, समाई की आधारपर, तो इसमें आपका प्री कैम्मियन परवत, प्यारंबिक कैमियन, योगमे निर्मिक परवत जैसे आपका अरावली हो गोलकुंडा सौरी गॉंड को गॉंडवाना लेंड इसकेंडेन नेविया यह आपका अंगारा लेंड में यह अभी आपके प्रिकेंबियम परवत हैं फरे आपका कैली डोनियन परवत पुराजीवी काल में बने परवत जैसे आपका अपलेसियन यूसे का हुए है अल्टाई बुरो बुरोकन घिल्स आलपस यह आपके कैली डोनियन परवत हैं फ्रेवके हरस अंतर फुरा जीवी काल में बने परवत जैसे पेंटागॉनिया दर्चन अमेरीका में हो गया डेकन्स वारेस आपका फेल काम हो गया बेलेड प्रविश्ट आपका जर्मनी में यूराल आप लोग कहते हैं फिर आपका अलपाइन परवत तर्सियर काल बने नभीन मोड़दार परवत जिसे आपका रॉकी हमाल है एंडिक अलपज पैंडरीच यह सब आपके अलपाइन परवत के उधारे में कुछ मात्पोंट तथ हैं इनके बारे में इनमी देख लिए क्योंकि इ अपही का जो महादीप है आपका इसका सर्वुद सिखर कौन सा है मांट किली मन जारों रॉकी परवत माला महादुपिय जल्वेभाज़क की रूम में जाने जाते हैं जो आपकी रॉकी परवत माला है इसे महादुपिय जल्वेभाज़क की रूम में जानते हैं पिरी व्राइट परवत यह आपका कैलिफॉनिया में है विस्तु की सरवाधी कलंबी सिंखलाओं की बात करें विस्तु की सरवाधी कलंबी सिंखलाओं की हम लोग बात करें तो यह आपका एंडीज, 7000 किलोमीटर है, कितना? 7000 किलोमीटर रोकी आपका 4800 किलोमीटर और हिमालय आपका 2500 किलोमीटर आलपस परवत, फ्रांस, इटली, स्वीजालेंड और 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 तिया में विस्तित है आलपस परवत किस-किस देश में फ्रांस, इटली, स्वीचलेंड, औस्टिलिया अफी का महादीप का एटलस परवत बौरको, अल्जेविया, टेवनी इसिया में विस्तित थे प्राचीन परवत ये वे परवत हैं जो महादीप ये, प्रवाज से पेंजिया बनने के बहुत पहले बन चुके थे जैसे आपका पिनाईस, ये रोका, अपलेशियन अमेरिका का अरावली परवसिंखला भारत कर, ये बहुत पुराने परवत है नवीन युवा परवत, ये भी परवत हैं जो महादीप प्रवाहा है कि बहुत बाद अस्तित में आए जैसे आपका हिमाले परवसिंखला हो गई, एंडीज हो गई, रोकीज, आलपस, ये आपके नए परवत है बिलेग परवत, इस से एकुतराज अमेरिका के नौर्थ कैरोलीन अपरांथ में अवस्तित आपका बिलेग परवत, भारत और म्यारमान की भी सीमा निर्धारित करने वालत तीन परवत है, नागा, लुसाई, पटकोई, इन्हें याद रखियें जिसे बर्मीच अराकान युमा कहा जाता है, सभी इग मिलाकर, बिसकी पितम दस सर्वोच चोटी चोटी अनवीन मोड़दार बलेग परवत में इस तितन क्या है, जो नए परवत हैं, इन्हीं में आपकी सबसे सर्वोच चोटी हैं आप समझ सकते हैं, क्योंकि जो पुराने हो चके हैं, वो घिस रहे हैं, और उनका खतम होने का समय चल दा है, और जो नए हैं, वो अभी उपर उठ रहे हैं, उनका भी एक दिन समय खतम होने का होगा इन्सान की तरह हैं, कि जिनका भुड़ा पर चालू गया, वो जुकने लगें, और जिनकी अवे जवानी है, वो उचलने लगें परवतिये सलोको पर मिलदा परधन को रोगने के लिए, सौपान केसी की जाती हैですか, एक बरसा का पानी रोक रुपकर बहें यूरोप का सरवोच परवसिखर अल्बुस, सिखर काकिशत परवतमालापर इस्थित्त हैं यूरोप का जो सर्वोच परवत सिखर है एलबुरुस यह आपका काकिसस परवत माला परिश्थित है काला परवत आपका भूटान में है काला परवत कहा है आपका भूटान में मांट टिटलिस जो ज्वाला मुखी लावा की सीथलन से निर्वेत परवत है यह आपका सुईजा लेंड में है का है सुईजा लेंड विश्थित का सबसे बड़ा बिलोग परवत सेरा निवाद है जो आपका कैलिफाणिया यूसे में स्थेत हैं तहां में USA में विस्व का सबसे लंबा भ्रंस रिफ्ट गाटी जॉर्डन नदी गाटी अड़तालीसो किलूमीटर किये विस्व का सबसे बड़ा गुम्मदाकार परवत आपका सिंस सितानी है यह आपका USA में कहां सयुक्त राज अमेरिका में यह आपके कुछ प्रमुक परवस्नेया है तो इनके बारे में direct questions आ जाता है तो आपको याद रखना है यह नंके नाम हो गए इस्तिती हो गई सर्बुच बिंदू हो गए उंचाई और लंबाई ठीक है जैसे आपका काईडी काईडी ले रहा डी लॉस एंडीच यह आपका पश्चमी दच्छड अमेरिका में है इसक इसके उंचाई है 6960 मीटर और लंबाई है 7200 किलोमीटर रॉकी परवसाणी यह आपका पश्चमी उत्री अमेरिका में है इसका सर्बुच बिंदू है माउन्ट इलवर्ट इसके उंचाई है आपकी 4400 मीटर और लंबाई है इसकी 4800 किलोमेटर हिमालाय कारा कुरम हिंदु कुस यह आपका छिडी मद देशिया में है माउंट एबरिष्ट इसकी सबसे सर्वुच बिंदु है और आप भी जानते हैं विस्ट का सबसे उची चोटी माउंट एबरिष्ट ही है इसकी उचाई है 8848 मीटर या फिर इसे कई जगे आपको 50 भी मिल जाता है 48 की जगे 50 तो वह आपको याद रखना है इसकी जो लंबाई है वो है 3800 किलोमेटर ग्रेट डिवाइडिंग रेंच या आपके पूर्वी औस्टेलिया में है पूर्वी इसकी सर्वच बिंदू है उच कुसे उसको इसकी उचाई है 2228 मीटर इसकी लंबाई है 3600 किलोमेटर ट्रांस अंटार्ग कृटिका परवत या आपका अंटार्ग कृटिका में है इसकी सर्वच बिंदू है माउंट केट पैट्रेट इसकी हुचाही है आपकी 4539 मीटर और इसकी लंबाई है 3500 किलो मीटर फ़र आपका ब्राजिलियन अट्लांटिक 3630 शेडि अपका पूरीवी ब्राजिल में है इसका सर्वाँच बिन्दू है Pico D-Pandaria इसकी लंबाई है 1890 मीटर लंबाई है 3000 किलो मीटर कितनी 3000 किलो मीटर प्रेयापका पश्चिमी सुमात्रा जाबा सेड़ी यह पश्चिमी सुमात्रा जाबा में है यह करेंट जी इसकी सर्वुच चोटी हो इसकी उंचा ही है तीन हजार आठ सो पांच मीटर और लंबा ही है उन्ती सो किलो मीटर है यह आपका मीटर है फिर्यापका एलिउसीयन पर रेंज यह आपका अलास्का और उत्तर पश्चिमी पैसांत महासागर में है इसकी सर्वुच बिंदू है सेसिल डिन और अठाइस सो एकसट मीटर है और इसकी 2650 कितनी 2650 फिर्यापका त्यान सान यह आपका दच्चिर मद्द एसियामें है इसकी सर्वुच बिंदू है P.K.Pobeda 7449 मीटर लंबा ही है 2250 किलोमेटर फिर्यापका सेंटल निू गीनिया रेंज तो यह आपका इरियन जै पापुआ न्यूगिनी में इसकी सरवोच बिंदू है जै कुसमो अड़ताली सो त्रेसट तेरासी मीटर लंबाई है 2000 किलो मीटर फिर आपका अल्टाई माउंटेंस मदेशिया में इसका सरवोच बिंदू है गोरा बिलुखा इसकी चोड़ाई है सोड़ी लंबाई 2000 किलो मीटर युवराल परवस्ट सेड़ी मद्रूस में है इसकी सरवोच बिंदू है गोरा नेडू नरोड नाया इसकी उचाई है 1894 मीटर लंबाई इसकी 2000 किलो मीटर चम चटका कम चटका इस्तिस सेड़ी यह आपका पूर्वी रूस में है इसके सरवोच बिंदू है किल्यू चेप्स काया सोप का 4850 मीटर है इसकी लंबाई है 1930 किलो मीटर एटलस्थ प्रवत पुत्री पश्मी अफीका में है इसकी सरवोच बिंदू है जेवेल टाव काल इसका सरवोच बिंदू की उंचाई क्या है 4165 मीटर इसकी लंबाई है आपकी 1930 किलो मीटर फर आपका बर्खान्स परवत पूर्वी रूस में है आपका गोरा मास्क खाया इसकी जो उंचाई है वो है आपकी 2969 मीटर और लंबाई है 1610 किलो मीटर याद रखिए उसमें मैप्स में आपकी सभी बताए गया है इनकी इस्तिती को बताए गया है कि रूस में कहां है तो मैं वारवार एक ही सब्दों हो लहाँ कि उससे चरूर देख लें क्यूंकि उसको देखने के वाद आपका कुश्च में भारत में है अनाई मुडी इसकी सबसे अनाई मुदी इसकी सर्वोच चोटी है पश्च्मी घाट की यह आपकी कई बार पूंची भी लिए हैं कि पश्च्मी घाट की सर्वोच चोटी कहा है कौन सी है अनाई मुदी 2694 मीटर है और इसकी लंबाई है 1610 किलो मीटर सेरा मात्रे ओरियंटल ये आपका मेक्सकुम है इसकी सबसे उची चोटी है औरी औरी जावा 5699 मीटर 1530 किलो मीटर ये इसकी लंबाई है जैक रोस परवसेडी इरान में है इसकी सरवचोटी है जौर्ड को हो 45-47 मीटर इसकी लंबाई है आपकी 1530 किलो मीटर फिर आपका इसकेंडेन नीवियन रेंज यह पश्चमी नौर में मेचते थे इसकी सार्वो चोटी है गेल्डो पीजेन 2470 मीटर और इसकी चौड़ाई है लंबाई 1530 किलो मीटर इत्थोपियन उच्च भूमी इत्थोपिया में इसकी सर्वो चोटी है राष्टडासन 400 मीटर और इसकी चौड़ाई है जो लंबाई 1450 किलो मीटर पश्चमी सेरा मात्री यह आपका मेक्सको में है इसकी सर्वो चोटी है निवाडू डी कोलिमा 42,65 मीटर और इसकी लंबाई है 1450 किलो मीटर मलागासी सेर्डी मेडाघास करदु इसकी सर्वो चोटी है निवारा मारमु कोट्रो 1290 किलो मीटर के चैरस्कोगो खेवेट पूर्वीरू समेशते थे गोरा पोवडा गोरा पोवड पोवेडा इसकी सर्वो चोटी एक तीस सो सेंटालीस मीटर और 1290 किलो मीटर इसकी लंबाई काकेसस यह आपका जारजीः कि इसकी सर्वो चोटी है एलवूस्ट पश्च्मी च यह आपका 5,633 मीटर है 1200 किलू मीटर इसकी लंबाई है अलास्का सेड़ी यह आपका अलास्का सहयुक्त राज जमेरिका में माउंट मेकल मेकेनले इसकी दच्छडी चोटी है 6,193 मीटर और 1130 किलू मीटर इसकी लंबाई है असम म्यानमार सेड़ी यह आपकी असम और पश्चमी म्यानमार में हाका कावो राजी इसकी सर्वुत चोटी है 5,881 मीटर और 1130 किलू मीटर इसकी लंबाई है कास्केड रेंच यह आपका उत्तर पश्चमी सहयुक्त राज अमेरिका कनाडा में है इसकी सर्वुत चोटी है माउंट रेनियर 4,392 मीटर इसकी लंबाई है आपकी 1130 किलू मीटर फिर है आपका सेंट्रल बुल्नियो रेंच यह आपका मत बुल्नियो में है इसकी सर्वुत चोटी है बिंदु है किना वालू इसका एकत 4,41 यानि की 4,101 मीटर इसकी लंबाई है आपकी 1130 किलू मीटर टीहा माट एस साम यह आपका दच्छन पश्चमी अरेविया में है इसकी सर्वोच बिंदु है जेविल हाथार कितना है इसकी उचाई 3760 मीटर लंबाई कितनी है 1130 किलू मीटर एपेनीच इटली में है इसकी सर्वोच बिंदु है आपका कोर्नो गेंडे 2931 मीटर हो जा है और 1130 किलू मीटर इसकी लंबाई है इसकी सर्वोच चोटी है माउंट मेचल 2037 मीटर और इसकी लंबाई है 1130 किलू मीटर आलपा या फिर आप लोग इसे आलपस कहते हैं मद्वर्ति इरू में माउंट बिलेंग माउंट बिलेंग क्या है इसका सर्वोच चोटी 4807 मीटर इसकी उंचाई है 1050 क्या है किलूमीटर इसकी लंबाई सेरा मादरे डेल सुर मैक्सको में है इसकी सर्वोच चोटी है टियो टिपेग 3730 मीटर 965 इसकी चौण लंबाई है किलूमीटर खेवेट कोलम में इसकी कोलीमा र्राणी भी कहते हैं यह पूर भी रूस में है इसकी उचाई है आपकी 221 मीटर और लंबाई है इसकी 965 किलूमीटर तो इन्हें याद रखता है आपको क्योंकि उनसे क्वेश्चन्स आपके पूंच लेता है अब चलते हम लोग पठार की तरह परवत देख लिए पानी टाइम टाइम से पीते रहिएगा पानी बहुत फाइदे मन्द है आपके लिए पठार पित्वी के धरातल का विशिष्ट इस्थल जो अपने आसपास के इस्थल को परियाप्त उच्छा हो और सीस बात चोड़ा या फिस सपाट हो पठार कहलाता है पहाडी में क्या देखा है आपने एकायक ऐसी मुड़ी होती है ठीक है लेकिन इसमें क्या बता रहा है क कि ऐसे जाके ऐसा भाग यानि कि जो सपाट हो यहां बसने योग भूमी है समझा है आप लोग सपाट बिलकुल चोड़ा हो इसे ही आप लोग पठार करते हैं पठार का विश्था समस्त वू पठल का 33 पितिसत भाग है जो सैंडी दूतिय सैंडी के उच्छावच है पठार कभी-कभी मैदानों से नीचे होते हैं जैसे कि आपने पीड मांट का पठार देखा हुआ है या परवतों से उंचे भी होते हैं जैसे आपका तिबबत का पठार है तो आप इनकी परिवास इस तरह से नहीं दे सकते हैं कि जो परवस्त से चोटे होते हैं उन्हें पठार कह अबंष पठार की दिर्ष्टी से विस्व का सबसे बड़ा पठार है जो आप लोग तिबन का पठार दीखते एला है यह चींद्बन की तर्शन Management सबसे पठार है तो यानि की चाह दरDOS मलप 5 किलोमेटर अजया पामीर का पठार आपने सुना होगा विस्व का पठार विस्व का सबसे उचा पठार है या सागरतल से 500 मीटर उचा है इसे आप लोग विस्व की छद भी कहते हैं पामीर के पठार को आप लोग क्या कहते हैं विस्व की छद आपसे एक कुश्चन्स कईवार बन चुका है वि आधरस दसा हैं आखी खनान के लिए बिशक्वी प्रमुक पठार हैं आप इनने देख लिए पठार रो इस्थिती प्रैदी पठार आपका भारत में है अनातॉलिया पठार तुरी DP में है सान पठार म्यानमार में, अभी सीनिया पठार इथोपिया उतता सौमालिया में, मेसेटा पठार इस्पैन आइवेरिया प्राइदिम में, चिया पास पठार मैक्सको में, माट्टो ग्रास पठार ब्राजील में, का हैं ब्राजील में, ग्रेट बेसिन का पठार कोलंबिया पेंटागोनिया पठार अर्जेंटीना ब्राजील पठार आपका ब्राजील में कहा है दिराजील में आगे आपका कोलंब्या का पठर का है यूययसे में कोराट का पठर का है थाईलेंड में पोर्टबार का पाकिस्थान में गौाना पठर का है बैने जोईला गौना में पीड मॉन्ट पठार का है USA में, अलास्का का पठार का है US में, बॉलिविया का पठार का है बॉलिविया में, उजार्ग का पठार का है USA, मद साइवियरिया पठार का है रोस में, औस्टेलिया का पठार का है औस्टेलिया में, कोलो रेटो का पठार का है ग्रेट वैसिन पठ पठार की दच्छन में ग्रेन लेंड का पठार का हैं ग्रीन लेंड में अरब का पठार का हैं साओधी अरब में इरान का पठार का हैं इरान में इरान का पठार, आपका इरान में है, मंगोलिया का पठार, आप लोग मंगोलिया में देखें हैं, तो यह थे आपके पठार, अब मैदानों को भी देख लीज़े हैं, भूब पटल पर निचले और समतल छेत आपके मैदान कहलाते हैं, इस तरहे के जो भूब पटल पर समतल और निचली स्थान होते हैं उन्हें आप लोग मैदान कहते हैं मैदान सबाट भूमी का एक विस्तित छेत होता है अथब बिना उन्नत पहाडी वाला धीमी तरंगी धरातल और अउनती का छेत होता है मैदान मैदानों में तक्ये तथा आंत्रिक मैदानों को भी समलित किया गया है आपका पिधवी के कुल छेत पल का आपका 41-30 भाग पर मैदान फैला हुआ है जो आपका दुतिय सेंडी के उच्चावच है कुछ मैदान आपके समुद्देतल से भी नीचे हो सकते हैं जैसे आपका नीदरलेंड्स का मैदान किसका नीदरलेंड्स का मैदान वो कुछ मैदान आपके पठारों से भी अधिक उच्चे हो सकते हैं जैसे आपका मिसिसीपी मैदान जो अपलेशियन पठार से उच्चा है अगर हम लोग रचना की आधार पर मैदानों को निमलिकित भावों में बाड़ सकते हैं समतल मैवाल जैसे गंगा, हरांगो, यांग्टी सियांग, द्वाना निर्मिट निच्छे पातमक मैदान यानि कि इन नदियों के द्वारा निच्छे से बनाएगे मैदान फर आपका बाड का मैदान, गंगा, सतला, होंगो, निल, मिसिसीपी, नदियों द्वारां बनाएगे मैदान बाड से जो मैदान बनते हैं, वो बाडि मैदान है फर आपका गरी पात, कौन सा? ग्री पात जलोड मैदान या आपके निच्छेपन द्वारा निर्मित भारत का भावर मैदान इस तरह का डेल्टा मैदान सिंदु गंगा नेल मिसिसीपी द्वारा निर्मित आपके डेल्टा मैदान होते हैं जील से निर्वत मैदान, पश्चिमी, ईउरोप, कनाड़ा, सहुतराज, अमेरिका का जील किल्प मैदान, हिमानी द्वारा निच्छे पित मैदान, उत्तरी अमेरिका में पिडिश्टो सीन, हिमाच्छादन के कारेंट टिल, एवं हिमोड मैदान, पबंद द्वारा निच्छ नदियों से ही बनते हैं आपने देखा है डेल्टा उन नदियों के डेल्टा से भी बनते हैं आपने देखा है जीलों से भी बनते हैं हेमानियों से भी बनते हैं पवन से भी बनते हैं लावा से भी बनते हैं मैदान आपके अब देख लिए जी आप विस्त के प्रमुक मैदान अमेरिजन का मेदान ये आपका दच्छडी अमेरिका में इस्ते थे पेंटागोनिया का मेदान दच्छडी अमेरिका में इस्ते थे पंपास का मेदान दच्छड अमेरिका में इस्ते थे फ्रांस का मेदान फ्रांस यूरोब में है एउरोप का बड़ा मैदान ये आपका एउरोप महादी में है दच्छडी साइव एरिया ये इउरोप बाएसिया में है याद रखे दच्छड साइव एरिया का मैदान एउरोप में भी है एसिया में भी है सहारा का मैदान अफीका माधी में है नील लंदी का मैदान मिस्द अफीका में है अफीका बाफुर्वी तटिय मैदान ये भी अफीका में है अफीका बापश्मी तटिय मैदान ये आपका अफीका में है मालागासी का मैदान मालागासी में है, गंगा यमना का मैदान भारत में है, सिंदु का मैदान भारत पाकिस्तान में है, बरंपुत का मैदान भारत बंगलादिस में है, अरब का बड़ा मैदान साउधी अरब में है, चीन का मैदान या आपका चीन में है, औस्टेलिया का पू मरुस्थल उस चेत को कहते हैं जहां उसत बार्शिक वर्षा 25 सेंटीमिंटर से कम होती है मरुस्थल कंबरसा बाले छित होते हैं जिसके कारण वहां का बातावरन पेड़ पौधे औ जीब जन्तूओं के पितिकूल होता है अती चारण को रोक कर मरुस्थल कला को रोका जा सकता है यानि कि अती चारण यानि की पसों की चर्णे को रोक कर जाँगा इसलिए आवस्था के कि नए चारगाहों का विग्याने ग्रण से विकास किया जाए मरूहुमे के विस्तार को रोकने के लिए बैक्च रोपन पट्टिया यानि की खंडों में लगाए जाते हैं सबसे छोटे बैक्च मरूस्थल की ओर और सबसे उचे बैक्च दूसरी ओर लगाए जाते हैं इस रोपन का नाम बोथ वात रोध है क्या है वात रोध है विश्क के मरुस्थल भी देखा लिए इह आप लोग ये आपकी विश्क के मरुस्थल है। नाम हो गया इनका चेट फलबर्ग हो गया है और स्थिति हो गया जैसे आपका सहारा मरुस्थल है ये आपका क्या है 84लाट बर्ग किलूमेटर में पहला हुए है कितना 8 mist लाग है यह किस-किस देश में पहला हुआ है अल्जीरिया चाड लीविया माली मारितानिया नाइजर सूडान ट्यूनिसिया मिस मुरक्कोग अफीका में उसके बाद आप लीविया मरुस्थल यह आपका 15,50,000 बर किलूमेटर में पुला हुआ है नोवियन मरुस्थल आपका 2,60,000 बर किलूमेटर को इस पर्स करता है फिर आपका और आपका और श्टेलिया मरुभू में इसका यह 15,50,000 बर किलूमेटर में फैला हुआ है और वार वार्टन अथवा महान दीतली मरुस्थल यानि की 4,20,000 बर किलूमेटर ग्रेट बैक्पोरिया 3,25,000 बर्ड किलोमीटर अरुन्ता या फिर से सिंप्सन कहते हैं ये 3,10,000 बर्ड किलोमीटर गिपसन 2,20,000 किलोमीटर बर्ड किलोमीटर इस्टूर्ट मरुस्थल से सलगन है फिर आपने सुनाओगा अरव मरुभू में इसमें अरव अल खाली इंपर्टी क्वाइटर ये 6,47,500 बरक किलोमीटर सिरिया मरुस्त भूमी 3,25,000 बरक किलोमीटर नापूत 1,29,500 बरक किलोमीटर संबले थे स्में गोभी मरुस्त भूमी आपने सुना उगा 10,400,000 बरक किलोमीटर ये आपका मंगोलिया और अंत्रिक मंगोलिय चीन में फेला हुआ है काला हरी, 5,20,000 वर्ण क्ली, बोग स्वाना अफेका मद्द में तक्रामा कन3,20,000 वर्ण क्ली, सैक्यांक प्रांट चीन में हैं सोनो रान मरूश्थल, 3,10,000,00 वर्ण क्ली, एरिजोना कैलिकोनिया सेटराज अमेरिका ओमेस्कों में फ्यला हुए नामिबि मरोष्थल 3,10,000 वर्ग किलमेटर नामिबिया's दिश्चिर पश्चमी अफीका में फहला हुए कारा कुम 275,000 बर्ग किलमेटर तुर्क मेनिया सोतंत राज्जों का राष्ट को ले थार मरूगुमी 200,60,000 बर्ग किलमेटर यह आपका उत्तरी पश्च्मी भारत और पाकिस्तान में फैला हुगा है थार मरुस्तल आपका भारत में भी है और पाकिस्तान में भी है सॉमाली मरुस्तल यह आपका 2,60,000 बर किलोमीटर सॉमाली आफीका में आठा कामः मरुस्तल एकलाकशी हजार बरक किलोमीटर उत्रे चीली दच्छडी अमेरिका में किजिम किजिलकुम एकलाकशी हजार बरक किलोमीटर उज्वेकिस्तान कजाकिस्तान सुतंद राज्यों का राष्टकुल है दस्त ए लुथ या आपका 52,000 किलोमीटर पूर्वी इरान में पहले इरान का मरुस्तल इसे कहा जाता था मुझेव मरुस्तल 35,000 बर किलोमीटर दच्छडी कैलिपॉनिया सेउत्राज अमेरिका में सेचुराज मरुस्तल 26,000 बर किलोमीटर उत्री पश्चमी पेरु में दच्छडी अमेरिका में पूँच लेता है आपका थार मरुस्तल कहा है इसकी लंबाई क्या है चोडाई क्या है बर किलोमीटर में लुकी इसकी देमें यह सामी लेता है इस तरह से कूश्टन्स आपकी बंते रहते हैं किजिल अधरातल पर उपस्तित चलपूर भागों को जील कहा जाता है धरातल पर जो उपस्तित होते हैं इस तरह कि आप एक तरह से गड़े समझ सकते हैं तो यह कई तरह गिमान भी है जीलें भी होती है कई प्राप्तिक जीलें भी होती है पर उनके बाद उसमें पानी भर जाने पर वो जील बन जाती है विश्व में अधिकास जीलों का निर्माड हेमानी करन द्वारा हुआ है जीलों के अध्यन को हम लोग लीमनो लौजी कहते हैं याद रखे यह आपके कुश्चन्स इस तरह से बनते हैं जीलों के अध्यन को क्या कहते हैं लीमनो लौजी काप के अत्यदिक जमाव सिनदियां एवं सागरों कजल जीलों की रूम में अवरुद हो जाता है जिसे आप लोग डेल्टा जील कहते हैं क्या कहते हैं डेल्टा डी जील कहते हैं समुद तटिये भागों में समुद्री लहरों द्वारां रेत पतारतों का जमाव कर देने से अवरोधक बन जाते हैं और सागरों का जल एक जील के रूम में यहां अलग दिखाई बढ़ता है ऐसी जीलों को आप लोग लेगून जील कहते हैं क्या कहते हैं लेग्यून जील भारत में उडिशाराज की चिलिका जील लेग्यून या अवरोधक जील का सर्वोत्तम उधारान है तो याद रुखना चिलिका जील आपकी उडिशा में है यह लेग्यून जील का उधारन है जीलों से समद्धित मात्पूर तक थे हैं आपके बॉलिविया दच्छिन अमेरिका की टेटी काका जील उचाई समद्धितल से इसकी बारे हजार फिट है विस्की ग्याद जीलों में सबसे उची जील है आपकी टेटी काका चील है एसिया में विस्की सबसे उचाई पर अधिक उचाई पर रिस्तित खारेपानी की जील फेकांग जील है 4,266 मीटर उचाई जाएख एवं तिबबद में इस्तितितित्हे हैं का हैं लच्दाग एवं तिबबद में उर्मिय जील आपकी एरान में का हैं एरान में जब करेंट में कोई जील चलचेतmark में उसे भी आप लोग क्योंकि इतनी सब्ते ने कर he Merci भ प्र फेसे बनाते हैं जो या तो फेमस है या फिर उस समय चर्चा में हो ठीक इजराइल की मिर्ट सागर डेड़ सी जील विसकी सबसे खारी पानी की जील है गहराईस की समुद्दतर से 1290 चेतफल की दृष्टी से यूरेसिया का कैस्पियन सागर सबसे विसकी सबसे वड़ी जील है सबसे बड़ी जील है विसकी साइवेरिया की बैकाल जील या आपकी 4700 फिट विसकी सबसे गहरी जील है कितनी हिसकी गहराई 4700 यानि की 74700 फिट उत्री अमेरिका की सुपियर जील विसकी सबसे बड़ी मीठे पानी की जील है सुपियर जील कैसी है सबसे बड़ी मीठे पानी की जील विससमें कैस्पियन सागर विसकी सबसे वड़े खारे पानी की जील है मीठे की आपकी सुपियर खारी की आपकी केसमियन्स आगले। इसमें सामल जीले आपकी सुपियर होगी, मिस्लिन होगी, Huron, Ery, Ontario. जील में लगवाब आपकी 188 जीले हैं इसके लिए आपने सुना वे जीलों का देश़्ा जाता है आक की फिनलेन्ड को पदा आपको कि यहां सबसे जहांदा जील ने पाज जहींगी उसे जीलों का देश भी कहते हैं जीलों की बाट का भी इसे ही कहते हैं किसे फिनलेंड को इरी जील सेटराज अमेरिका की सरवादिक पिदूसित जील है इरी जील अमेजर नदी की जुआरिये तरंगों अत्वा जुआर मितिये को पोरो रोका कहा जाता है यह आपकी विस्की प्रमुक जीले हैं यहने भी आप याद रख सकते हैं क्योंकि पूंच लेता हैं से यह आपका नाम हो गया इस्तिती देश हो गया यह छेदफल हो गया बाइक किलोमीटर में और गहराई हो गयी यह मीटर में ठीक है कैस्पियल सागर यह आपकी रोष कजाकिस्तान तुर्कमिनिस्तान अजरवेजान इरान में फैली हुई है इसका छेदफल है तीन लाग इकतरहजार आठसो बर्ट किलोमीटर गहराई है इसकी नोसो अस्ति मीटर सुपियर जील यहापकी करनाडा सेक्तरा जमीरिका में हैं इसका छेदफल है ब्यासी हजार तीन सो पचास बर्ट किलोमीटर 406 मीटर इसकी गहराई है विक्टोरिया जील यूगांडा तंजानिया केन्या में इसका विस्तार यूगांडा तंजानिया और केन्या में विस्तार इसका छेदफल है उननतर चार पांस सो बर्ट किलोमीटर और 80 मीटर इसकी गहराई है अरल सागर जील ये आपकी कजाकिस्तान और उजवेकिस्तान में है इसका छेदफल है 64500 बर्ट किलोमीटर इसकी गहराई है यूगर जील ये आपकी कजादा सेटर जमीरिका में विस्तार थे 6600 बर्ट किलोमीटर इसका छेदफल है 268 मीटर इसकी गहराई है पर आपने सुनाओगा मिसी गंजील ये आपकी है सेटर जमीरिका में है इसका छेतफ़ल है 58,000 बर किलूमेटर, 281 मीटर इसकी गहराई है, टंगानी का जील, जारे तंजानिया, जांबिया तथा बुरुंडी में इसका विश्तार है, 32,900 बर किलूमेटर इसका छेतफ़ल है, 1435 मीटर की गहराई है, ग्रेट वियर जील, यापकी कनाड़ा में है, 31,800 बर किलूमेटर इसका छेतफ़ल है, 82 मीटर इसकी गहराई है, बैकाल जील, दुरु साईवर याई चेत चेतफ़ल इसका छेतफ़ल है, 37401 मीटर इसकी गहराई है, मलावी जील पूर्व का नाम है इसका न्यासा जील यह आपकी तंजानिया है मलावी मुजाम्बिक में विस्तार है इसका 29,600 बर किलो मीटर्स का चेतफल है और 688 मीटर्स की गहराई है यह थी आपकी कुछ महत्पूर जील है इसके बाद यह भी आपकी कुछ महत्पूर जील है ग्रेट सलेब जील यह आपकी कनाड़ा में है इसका चेतफल है 28,500 बर किलो मीटर्स 163 मीटर्स की गहराई इरी जील कनाड़ा और सहित्तरा जमिर्का में 25,700 बर किलो मीटर्स का चेतफल है 64 मीटर इसकी गह रही है बिनीपेक जील एक कनाडा में आपकी इस्थिर 24,500 इसका छेथ फल है बर किलूमीटर में और 36 मीटर इसकी गह रही है Ontario जील कनाडा उसे युग दराज जमेरिका में श्थिर थे 19,500 बर किलूमीटर इसका छेथ फल है 237 कितना 237 मीटर इसकी गहराई है लिडोगा जील ये आपका रूस में है 17,700 17,700 वर्ड किलो मीटर्स का छेदपल है वो 225 मीटर्स की गहराई है बालकस जील रूस में 17,400 17,400 वर्ड किलो मीटर्स का छेदपल है 26 मीटर्स की गहराई है चाड जील ये आपका रूस में है 9,600 वर्ड किलो मीटर्स का छेदपल है और 110 मीटर्स की गहराई है फिर है आपकी आयर जील, ऊस्टेलिया में है आपकी 9585 किलो मीटरस की छित फल है, 19.8 मीटरस की गैराई है, टीटीका का जील पेरियू तथा बोलिविया में इसका बिश्तार है 8300 더 किलोमीटर्स कच्चेत फल है 278 तर इसकी 따라 mordu आथावांस का जील एक कनाड़ा में इसके थे 8200 बर किलोमीटर्स कच्चेत फल और 124 मीटर्स की गहराई है कि इस तरह से फिक कि एक हो मात्वों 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 गी लेथितिया pagan के अब चलते हैं विस्त की मिट्टिया देखते हिं कि याद रखे इस लेक्चर में विश्तों पर आप देख रहे होंगी और अंगले उसमें हम लोग बात करेंगे भारत की बारे में तब भारत पर फोकस रहेगा मैं बार-बार एक ही सब्द वोला हूँ कि आप मैप्स वाले लेक्चर देख लें क्योंकि अगर आपको जियोग्रफ़ी यानि की भूगोल कंप्लीट करना है तो बिना मैप्स की कुछ नहीं उखाड़ पाओगी और मैप्स को आप लोग भारत को भी अच्छे से रट है तो अच्छे से देख लें मिट्टी मिट्टी से हमारा अभी प्राय पितवी का उस ओपरी परस्षे में जिसे मानों अपनी अधिकांस आवस्ताओं की पूर्ती करता है मिट्टी निर्माण में जलवाई जविक कारण इस थलाक्ति कारिग आधार सेल और भूपदार तु पिरमों के का रखें विस मिट्टी का पुरातन बर्गी करण की बाग करें यानि की मिट्टी के बटवारी तुट्टुंडा मिट्टी इस पिकार की मिट्टी उत्री अमेरिका में उत्री यूरेसिया में ग्रीनलेंड की दच्छडी किनारी किनारों में पाई जाती है किस त करए बार पूचला था एकि पोड्व tra pack में पाई जाते हैं मिट्टी इस मिट्टी इस पेका करें उत्तुरी अमेरिका इुद्टी आ में एकरा लेटे राइटी लेटु साल फैरल सौव मिट्टिया ऐस्या दैच्छेट और दंद अमेरिका अपीका और ऐस्टेरिया के भी हिस्सों में थेलीक है चर्नो जम पेरी मुट्रिक भूत ही मत्पून मिट्टि हमारी ऑएंचोरिया उत्री अमेरिकै आपकी ग्रुमो सॉल या भूरी लालामी मिट्टी ए मिट्टी या लेटराइड मिट्टी की सुस्क संग सीमांत पर सवाना घास मैदान चित्रों में पाई जाती हैं रेगेस्थानी मिट्टी या आपकी मिट्टी या तुर्कमेनिस्थान मंगोलिया सीख्यां अमेरिका के यूटा राज्यों में पाई जाते हैं बिस मिट्टी के नवीन बर्गी करण की बात करें नई एंटी सॉल ए मिट्टिया सहारा कनाडा परवतों में और अलास्का साइबेरिया तिब्बत में भी पाई जाते हैं इनबर्टी सॉल एमिbadya socioung सुडान भारत और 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 अस्टेलिया में पाय जाती हुआ मद्धिमेक्स भर और ज़्यण पश्छमी असिया और ädदास्टिम अमेरिका медड मेंगस को दचिदआ इसला अमेरिका चीन सुतंत राष्णों के राष्टकुल मंगोलिया पेलू पेरोगवे में पुरोगवे में और और उस्टेलिया और उत्री और जिंटिना के मैदानों पर फेली हुई है इन सेप्टी सौल या आपकी मिट्टिया अमेरिका चीडी कोलंबिया इस्पेंड फ्रांग साइविरिया पूर्वी चीन दच्छन पश्चिम गंगा घाटियां एकवाडर के से में एकवाडूर के से में पाई जाते हैं एक बात आप लोग हमेंसा है याद रखिए अगर हम अ आपको मैप्स में उत्तरपेदिश की स्तिती याद ना हो तो आप क्या करेंगे भैमित हो जाएंगे तो इसलिए बोलता हूं हर चीज को बूगोल में आप मैप्स से जोड़कर देखा कर लें ठीक है फृचल मैं अबयों सोल्ऀ एमिट्ठी अमीरिका उत्तरी EU इूरोप दच्छड अमेरिका अस्टेल्या में फेली हूं है ृप यृजलओ अमेरिका पूरभी ब्राजील दच्छड फीरका के निचले भाव को में भारत अथने आपकर आट裡 photographer पूर्वी अमेरीडिका उत्तर और पूर्वी ऊस्टेलिया दष्षणपूरु एसेयॐर दच्छषण विराजी प्राग वे कि उस्टने कटि वंदिया छेत्रों में फेली हो आख सी मिट्टियल एवैंचेहट वुक्तरि वराजील अमेरिका दच्छषणपूरु एस्टों हैं फ्रेया आपका हैस्टो सॉल एमिट्या निमने अख्छांसों में पाई जाते हैं किन में निमने अख्छांसों में एक सब्द आप लोग हमेशा सुनते रहते हैं अप्चय वित्रें अप्चय एक ऐसी पिक्रिया है जिसके अंतरगत बित्वी कि सत्य या सत्य की समय के चट्टान विवेने कारणों से विक्टित अब घटित हो जाते हैं यानि कि अलग हो जाते हैं इस विक्रिया वे कठोर एव फ्रवाह मान जल पवन ग्लेसियल आइस तरंगे जैसे गुव अपरदन एजेंटों द्वारा परिवान ये कड़ों में परिवर्ति होन आप होता है बहुती कप्चय बहुती कप्चय के अंतरगताब का उसमन सीतलन हीमी करण तथा जीव जन्तुओं एवं बनस्पतियों द हाइट्रोलोसिस इवं बिलियन इत्यादी आते हैं इसके तरक्त चट्टानों का जैविक अप्चय भी होता है जिसमें बहुतीक एवं रासाइनिक अप्चय दोनों सामिल रहते हैं जैविक अप्चय तब होता है जब जीप जन्तुओं बिल बनाते हैं और अमलिय पदार च चट्टानों से सीधी पोसर्त ततराथ करने के कारण चट्टाने तूटती हैं फिर आप लोग एक सब द्वार सुनते हैं अपर्दन एरोजन यह आप चंबल की छित में कुछ ज्यादा ही सुनते थे चंबल नदी के छित में गुरुत्वा कर्शन प्रवाहमान जल पबन तरंगे ज्वारभाटा धारा जैसे अपर्दन एरेंटों द्वारा उखड़ी चट्टानों के विक्तन को आप लोग अपर्दन कहते हैं यानि कि मिट्टी करट जाना है आपने देखा होगा कि चंबल चित में चंबल लदी द्व बागियों का गड़ आप में से कोई चंबल का भी है बताइए कमेंट बॉक्स में मैं भी दो हूँ पर मुझे डरना चाहिए आप लोग से चंबल के हैं आप लोग चलिए छोड़िए बहुत ही कपरदन के इंतरगत आपके अब घरसन आता है सन्नी घरसन आप वहां जलगती क्रियायं आ दियरत आती है आप की अपढ़ अज़ेन्टउ द्वारा इस्थान अंति पदार्थों स्थान्तृट के द्वारान पदार्थ आपस में टख्राकर बिक्टि होती है, अप्वाहण की क्रिया मरुस्थलों में होती है, जल इक्रिया मैं नदी का पर आप जो घुलत की यार कार्विनी करन जले ओजन ऑप्सी करन एवं जल अब घटन के माध्यम से संपन्न होती है परीवान परीवान के अंदर गत्व बिवित कारणों से अपच्छेत और अपर्दित पदार्तों का इस्ताना अंत्रन किया जाता है बड़े कड़ों या फेक खंटों का परीवान धरातल पर घर सीथने के द्वारा होता है ठीक है अब चलते हैं लोग नदी द्वारा उत्पन इस्तलाक्ति हैं यह आपका कई बार पूंच लेता है डेल्टा भीया कारगी एससी में आपके बड़े फैमस कोश्चेंस रहते थे अभी भी आते हैं से ठीक है नदियों द्वारा अपर्दन परीवान निच्छेपन किर करते हैं नदियाओं द्वारा उत्पन इस्तलाक्ति इस्तलूक इसपे कारें सबसे पहले आपको याद रखना है गौज कैनियन नदी के लंबबत कटाओ किर्या में से भी आकार की घाटी गार्ज कैनियन के रूम में विक्सित होती हैं कि इसकी भी आकर की पिर आपने एक जल पे पाद जल पे पाद दुवाधार जल पे पाद सुमते हैं आप लोग दुगदधारा मद्द विदेश का फैमस कोईस्टन से यह सभी जब नदियों का जल उचाई से खड़े ढाल से अत्यदिक बेग से नीचे गरता है तो उसे आप लोग जल पे पाद कहते हैं इसकी उचाई है आपकी सास सुरी नौसो उन्यासी मीटर यह आपका कैरोनी नदी पर है वेने जुए ना में है याद रखना है एंजल संसार का सरवाधिक उचा जल पे पाद है तोगेला इसकी उचाई है 948 मीटर यह आपका दच्छडी अपीका में है थ्री सिष्टर 914 मी यू में ब्राउनी 836 मीटर है न्यूजी लेंड में योसे माइट कौन सा योसे माइट 749 मीटर है कैलिपॉनिया में सदर लेंड 580 मीटर है न्यूजी लेंड में है टकापू 400 मीटर है बैटिस कोलंबिया में कनाडा में जोग पेपाथ 253 मीटर है भारत में मुल्ट मोनाय मुल्ट नोमाय यह आपका 250 मीटर है और एगन यूजी में है ग्रेंड पेपाथ 170 मीटर है लिब्राडूर कनाडा में विक्टोरिया 108 मीटर है जंबेजी नदी पर है जिंबंबी में नियाग्या तुरे बंदस हम लोग 6 मीटर है यूएसे वम कनाडा में है याग का ठीक है डेल्टा आपके देश में आगे चल करें लोग बात करेंगे छोड़ेंगे उसे भी नहीं भारत में उनें भी देखेंगे क्योंकि आपके लिए उनसे भी कुश्चन से बहुत पूंचे जाते हैं डेल्टा नदियों द्वाना मोहाने के पास लाए गए अवसालों के जमा कि जाने से ग्रीक अक्षर इस तरह से डेल्टा बन जाता है जैसे विक्सित इस्थलाक्ति आपकी डेल्टा कहलाती है जब नदी का मिलने का समुद्रों से या मोहाने पर जो भी समुद्रों से मिल रही या किसी और मैं तो वहां आपका इस तरह का आक्रती बनाते हूं से डेल्टा कहते हैं बारत में गंगा ब्रंपुत डेल्टा संसार का सबसे बड़ा डेल्टा है बारत में गंगा और ब्रंपुत का जो डेल्टा है वो संसार का सबसे बड़ा डेल्टा है ठीक है खर आपने सुना होगा जलगर्डीका नदी की सवपानियात कीड़ीय से जशाइब गर्धव होता है, जिसे आप दोग जलगर्डीका कहते भीन की सब्धीका नदी गाटी के दोनों और नवोनिवेश के कारण विक्सित सोपानी सरचना को नदी बेदिका कहते हैं नदी विसर्व नदियों के अंतिम प्रोडावस्था मार्ग में अवरोद के कारण बिक्सित नदियों के गुमावदार मार को आप लोग नदी विसर्व कहते हैं जलोड पंक नदियों द्वारा परवत्तों के आधार तल के पास अर्ध बित्या कर रूप में पदार्थों का निच्छे पर जो आक्रती में आपके पंक के समान दिखाई देता है जिसे आप लोग जलोड बंक कहते हैं तट बंद नदियों के नदी के दोनों किनारों पर मिंटियों की जमाव द्वारा बने लंबे लंबे बंद होते हैं जो कि कई उचाई वाले कटक के समान होते हैं होते हम लोग कट बंद कहते हैं तट बंद चाड़न जील जब नदिया आपने विसर्व को त्याग कर सीधे परवावित होने लगते हैं तब नदियों का विसर्व या अपसिष्ट भाग आपका गोखुर जील भी कहते हैं आपने देखा होगा बीच में पानी भरा रह जाते हैं उसे ही गोखुर जील कहते हैं चाड़ अब है आपकी हिमनादी द्वारा बर्भ द्वारा उत्पन इस्थालाकतिया ड्रमलिन इस भूमे हिमुळ द्वारा निन में गोछ तिले बाली पहाड़ियां होते हैं जिनकी अक्ति उल्टी नाओ के समान होते हैं यानी कि ऐसे हैं ठीक है? कैम, हिम अग की समक्ष, जमा अत्ती प्रवन, जलोड संकू को कैम कहा जाता है फियोड, इस सागर में डूबी हुई हिम नदियों, नदिये, आक्रतिये जो लंबे ढालू, पास भी ये, तटिये प्रिवेस माल होते हैं जो सागर की निकट परवर्थी चित में, पूर्मे विद्वान नदी, पिणाली में, तीब में हिम नद के कारण बिक्सित होते हैं याद रखें से आपका पूछेगा, डारेक्ट आपसे ये पूछेगा नी कि क्या होती है आपसे पूछेगा, कई बार कुछेंस बनते हैं आपके, कि हिम नदी द्वारा नाम दे दीगा, चैसे यू आकार की घाटी, किसके द्वारा बनती है नदीयों की द्वारा, हिम नदी की द्वारा, हवा की द्वारा, तो आपको उसका अंसर इस तरह से देना पड़ेगा कुल लटकती घाटी कहा जाता है सरक सरक यह ढालूस इस और ढालूस पाज दीवार वाले एक आराम कुशी क्या कार क्या हो नवमन के चारों और गिरे हिमनदिये अपर्दिस सेल की समान होता है ठीक फ्रे आपका स्तरंग क्या स्तरंग हिमानी छित में हिमनद के अपर्दन से बिखसित होने वाले पैरा मिड नुमा चोटी को क्या कहते है सिक अरेट किसी पहाडी के दोनों और सरक के विकास क्रम में बनने वाले दानतेदार आरी के समान इस थल रोप को क्या कहते है अरेट कोल यह एक परवर्दिय दर्णा है जो एक घाटी को दूसरे से मिलाता है नूना टक हिम छित में हिम के उपर निकली हुई चोटियों को हम लोग नूना टक कहा जाता है एसकर हिमानी छित में बर्पों के जमने से बेड़नों मा इस्थलागती को आप लोग एसकर कहा जाता है तो यह थी आपकी हिमनत की द्वारा बंतिवी आगती आपको क्या करना है एक पेज में लिख लेना है नदी के द्वारा और कितना टैम लगेगा दो से पांच मिट में आपका खतम हो जाएगा टीले इन सेल वर्ग कहलाते हैं जूजैन कौमल पदार्थों के स्थम्ब के ऊपर अत्धिक अवरोधी सेलों का टिका हुआ धेर आपका जूजैन कहलाता है अगर आपका भी आप चाहते हैं कि विस्तार में पढ़ने से तो जो हम लोग NCRT पढ़ रहे हैं उसे पढ़ लें ठीक अगर आपका इंटरेस्ट है विस्तार में पढ़ने कि किसी चीज को तो उसमें आप पढ़ सकते हैं फिर वात गर्थ कतिसील बायू के अभगरसण इवं अभवाहन किरिया से विक्सित होने वाली गर्थ को आप लो वात गर्थ कहते हैं चतिक कसी का कसीला चत्रक सीला मरुस्तलिय भागों में बायू के मार्ग में आने वाली चत्टानी खंड अपरदन किरिया से चतिरी नुमा आकर्थी धारण कर लेती हैं जिनने हम लोग चत्रक सिला गारा कहते हैं लोयस मरुस्तलिय चित्रों के बाहर पबंद द्वारा उड़ा कर लाए गए महीन कड़ों के बेहत जमाव कों लोग लोयस कहते हैं बार्खान सुख्सक पिदेसों में विक्सित होने वाली अनुपर्ष्ट बलू का इस्तूपों को बार्खान कहा जाता है यारडंग यारडंग अती परवन गहराई में अपरदन पर लंबी सेल कटक होती है जो एक दूसरे से कौमल सेलों में काटे गए लंबे गल्यारे द्वारा अलग होती है बहु इस्तंब बायू अपरदन द्वारा चक्तानों से विक्सित सेल इस्तंब जिसका उपरी भाग कठोर और निचला भाग मुलायम होता है बहु इस्तंब कहलाता है याद रखिए आप लोग एक बात कि इससे आपका वन डे एक जाम जो आपके SSC बैंक रेलवे हैं इस तरह की कुश्चन सॉल्व हो जाएंगे ठीक है आप पूछ लेगा कि बहुम जल्दवारा उत्पन आकती इन में से कौन सी है लेकिन अगर आप PCS एसे विल सर्विस तो उसके लिए आपको NCEIT पढ़ना है पहले भी बता चुका हूँ कि बिना NCEIT के बड़े कुश नहीं होगा इवाला चूना पिस्तर छेत में एक बेहत धरातल धसाओ को इवाला कहते हैं पुलेची जब कई इवाला मिल जाते हैं तो अतिन्त पे साल खाईयां बनती हैं जिने हम लोग पोल्य कहा जाता है कार्ट गुफा चूना पत्थर चट्टानी छेत में चूना की बेहन किरियादवना विक्सित गुफा को कार्ष्ट गुफा कहते हैं कई लोग बोलते रहते हैं कि नोट्स किसी के लेले हैं हो जाएगा उससे तो याद रखी अगर आपको लगता है कि नोट्स से आप कुछ बन जाएंगे तो कुछ नहीं उखड़ने वाला क्योंकि जैसे मुझे पता है कि भारत में अब जैसे आप सोचिए कि मुझे पता हैंगी भारत के सभी राज्यों की राध्धाने सभी वारों राज्यों के बारे में जो मुझे पॉइंट रहेगा मैं नोट्स में क्यों डालूगा आप जी सोचिए नोट्स का बनाने का मतलब होता है कि एक पूरी किताब को पांस से छे पेज में खतम करना समझ रहे हैं आप लोग मतलब सौट लिखना सीधी बार जो मुझे याद होगा मैं बोल नहीं लिखूँगा और ऐसा आप सोचिए कि आपको वो याद नहां हो साइद हमने जो हमें याद है तो किसी के नोट्स को लेने से पर बहतर है कि आप खुद अपने नोडस बनाने जिड़ कि यह आप धी रह जाता है और आपका नोडस रहता है आप उससे समझ मेंने भी सभूरी होती है और आपका स्टेल लेकटाइट का पर इस्टेलेग इस्टेल लेगमाइट चुना के बिलेन किरिया से काश्ट गुफाओं में विक्सित आकासी इस्थम को इस्टिल लेगमाइट कहा जाता है लेपीज चूनो अपिस्तर छेत में जलके बिलेन किरिया से विक्सित सिखर काओं को लेपीज कहा जाता है तर आपकी तटिये स्थल लाकतिया इसमें आपका पुलेन तट परती चेत्रों में सागरी तरंगों के अपरदन सिखराप्त रेतों के जमाव से विक्सित बालुका वाए मैधान को पुलेन कहते हैं तंबोलो, तट कि किसी दुविप या फिर सीज स्थल से किसी दुविप को मिलाने वाली रोधिका को तंबोलू कहते हैं तटिये किलफ, सागरिये तरंगों द्वारा अपर्दन से जब कोई सागरतट एकदम सीधा खड़ा होता है तो उसे तटिये विर्ख या फिर किलफ कहा जाता है, तटिये कंद्रा, सागरिये तरंगों के अपर्दन की लिया से विक्सित चट्टानी खोग को कंद्रा कहते हैं इस्टैक प्राक्तिक महराओं के धुरस्त होने से चट्टान कांगला भाग समुद्री जलकी बीच एक स्थम्भ की भाती खड़ा रहता है जिसे अम लोग इस्टैक कहते हैं इसे भी देख लीजे आप लोग विभेन कारकों द्वारा निर्मित इस्थलाक्तियां अब इन्हें आप लोग इसकी इंसोट ले लीजे और रख लीजे अपने पास ठीक भूमीगत जल्द्वारा गीजर हो गया घूल रंद हो गया इस्टे लेक्टाइट हो गया इस्टे लेगमाइट हो गया लेपीज उत्सोट कुगा डोलाइन कास्ट जील युवाला पोलीजे कंद्रा यापकी भूमीगत जल्द्वारा हो गया पबंद्वारा यार्टंग ज यूगेन, इंसेलवग, छत्रक, पिलेया, लेगून, वारखान, लुएस, हिमनत द्वारा, हार्ण, टान, सर्क, अरेट, फियोड, ड्रमलिन, कैम, ऐसकर, सागरीय जल द्वारा, विलान चली हो गया, सरफ हो गया, तंगारीका हो गया, पुलेन हो गया, हुक, लूब, टंबोल डलमेसियन, यह सभी आपकी समुद्रीत रंग द्वारा हो गया, यह आपकी कुछ मत्मून, इस्थलागतिया, अब हम बात करते हैं, बायूमंडल, यानि के एट्मोस्फियरों के बारे में, जोगे, गैस की परते हैं, जो पित्वी को चारों और से गेटती हैं, उसे हम आपका ऑक्सीजन भी सामेले, नाइट्रोजन सामेले, कारवनडाई ऑक्साइड यानि की सीयोटू भी सामेले, और अन्ने गैसें भी इसमें पाई जाते हैं, वाई मंडल की एक पतली पित्वी का मात्वून, इवम अटूट भाग है, यह हमें ऐसी वाईउ पिदान करती है जिसमें हमें हम लोग सास लेते हैं, साती है सूर की कुछ हानिकारी केड़नों से बचाते हैं, यह बात आप सभी लोग जानते हैं, कि अगर डारेक्ट सूर का विकास हमारे उपर पड़े, तो हम कपके जलकर राथ हो जाएं, समझ रहे हैं आप लोग, तो इसके लिए आपक क्या है कि बायू मंदल में कई ऐसी आप ओजोन परत को बचाने की बात क्यों करते हैं, क्योंकि ओजोन परत है यह कुछ हानिकारी केड़नों को रोप लेती हो गई, ठीक है, एक सरे केड़ने हो गई, गामा केड़ने हो गई, बायू मंदल आपका 10,000 किलोमीटर की उचाई परते के तक फेला हुआ है, कितना 10,000 किलोमीटर की उचाई था, फरन्तु वायू मंदल का 99 पितिसेद भाग आपका बहर स्रिफ 32 किलोमीटर तक ही सीमेत थे हैं, कितने 32 किलोमीटर, जो भी है आपका वायू मंदल, यह आपका 32 किलोमीटर तक ही सीमेत है, उसके बाद ना की बराबर है वाय मंदल को तामान तथा अन्न घटकों के आधार पर 5 पर्तों में बाड़ते हैं इस, नहींद से आपके questions पूच्छे जाते हैं इन जो भी मंदल है इन में घटित घटनाओं की बारे में जोब मंडल बायू मंडल की सबसे महत्पून परत है इसकी उंचाई धुर्वों पर 8 km है और विश्वत रेखा पर लगवग 18 km है कितना 18 km ठीक है क्योंकि आप जानते हैं कि विश्वत रेशा से इसकी उंचाई है और धुर्वों से इपास में है हमें इसी जोब मंडल में मौजूद बायू में स्वास लेते हैं तथा मोसम की लगवग सभी घटनाय जैसे आपकी वर्षा हो गई कोहरा हो गया ओला बर्षन हो गया आपकी इसी परत में एक घटनाय घट देता है तो आपसे पूँचे लेगा कई वार पूँचे लेता है कि बर्सा गोरा ओला विष्टी किस मंडल मुतिव की घटना है तो आप जोग मंडल की घटना है जोग मंडल के पिती 165 कितना पिती 165 मीटर की उचाई पर एक डिगरी सेल्सियस परताब घड़ता है कि एक किलूमीटर की उचाई पर ताबमान में वोसत 6.5 डिग्री सेल्सियस की कमी देखने को हमें मिलती है इसे ही सामान ताप पतन कहते हैं क्या कहते हैं सामान ताप पतन आगे बात करते हैं आगे आपका समताब मंडल जो मंडल के उपर का भाग आपका समताब मंडल कहलाता है समताब मंडल 18-32 किलूमीटर की मुचाई तक आपका विष्टत है यह परत बादलों और मौसम संबंदी घटनाओं से लगबाग मुक्त होता है मुक्त होता है मतलब यहां इस तरह की घटनाएं नहीं घटती है इसके फलसरूप यहां की परिस्तिति हैं हवाई जहाज उड़ाने के लिए आदर से तो आपका कई बार कुछ लिया गया है यह कुश्चन्स कि हवाई जहाज उड़ाने के लिए सबसे सटीक मतलब कौन सा मंदल है तो यह आपका समताब मंदल समताब मंदल को एक महत्पून विश्चेश तयाए भी कि इसमें ओजोन गेस की परत है जिसके हम लोग बात कर रहे थे यह आपकी समताब मंदल में है तो आपसे कुश्चन्स बनेगा कि समताब ओजोन गेस की परत किस मंदल में पाई जाती है तो आपको तुरंट आंसर देना है समताब मंदल में यह परस सूर से आने वाली हानिक का रख पर आप एगनी केड़ों को आउसिस सोसित कर लेती है और हमारी रक्षा करती है फिर आपकी मद्द मंदल यह समताब मंदल के ठीक उपर 60 किलोमीटर की उचाई तक फैली हुई है कितना 60 किलोमीटर की उचाई तक अंतरिक्षे से प्रिवेश करने वाले उलकापिंड इस परत में आने पर जल जाती है फिर आपका आयन मंदल क्या है आयन मंदल 60 से 640 किलोमीटर तक फैला हुआ है 60 से 640 किलोमीटर तक जो रेडियो संचार के लिए इस परत का उपयोग किया जाता है जो आप देखते हैं रेडियो संचार इस ए आयन मंडल का ही उपयोग किया जाता है इसके लिए बास्तों में पितिवी से पिरसारी देडियो तरंगे इस द्वारा पुनाहा पितिवी पर परावर्ति कर दी जाती है जिसके फल सरुप रेडियो टेलीविजन टेलीफॉन रडार संचार उगरे आधी की सुबिधा ब्राप्त होती है मैं आयन मंडल एवं बाह मंडल को किसी यह से अलग नहीं किया जा सकता है अता कुछ बिद्वान ओरोरा आस्टालिस और ओरोरा बोरियालिस को बाह मंडल की गटना बताते हैं परन्तु यह बास्ताव में आपका आयन मंडल की गटना है किसकी आयन मंडल की ओर ओरा का साब्देकर्थ होता है प्राता काल जबकि बोरियालिस का उत्री तथा ओस्टियालिस का दच्चडी होता है जिन्हें उत्री दुरुप पिकास तथा दच्चडी दुरुप पिकास कहा जाता है और ओरा धुर्वीय आकास में लटके विचित बहुरंगी आतिसवाजी की तरह दिखाई दें पड़ते हैं जो प्रा आधी रात में हमें दिखाई देते हैं पांचवी परत है आपकी बाह मंदल वाई मंदल के सबसे ओपरी परत आपका ये 640 किलो मीटर से ऊपर है को आप बाह मंदल के नाम से जानते हैं किसके बाह मंदल के यह बायू की पतली परत होती है क्या होती है यह बायू की पतली परत होती है इसमें हापकी हलकी गयस हैं जैसे हीलियम हो गया हाइड्रोजन हो गया यहीं से अंत्रिक्ष में तैड़ती रहती हैं वाइव मंडल मुखता ओक्सीजन और नाइट्रोजन का बना होता है जो की साब तथा सुस्क हवाका निद्यानवे पितिसत भाग है इसमें नाइट्रोजन आपका 78 पितिसत ऑक्सीजन आपका 21 पितिसत और तथा दूसरी गयस है जैसे आपकी कार्वन डायोकसाइड हो गया और गन हो गया इनकी सबकी मात्रा एक पितिसत रहती है तो आपको नाइट्रोजन प्राणियों की विद्धी के लिए आवस्तेक हुता है सबकी बराबर भागेदारी है आप सोची अगर प्राणियों के लिए नाइट्रोजन ना उपलब दो तो हमारा क्या हाल होगा एक दूसरे पर हम लोग सब निर्भर हैं आप सोचें कि अकेले आप घंडा गार ने इस धर्दी पर तो ऐसा नहीं होने वाला है कारवन डाय ओकसाइड एक पी बहुत कम मात्रा में है लेकिन यह पितवी द्वारा छोड़ी गई उस मासुक को आउसोसित करती है जिससे पितवी गरम रहती है आप जानते हैं कि उपयोग कारवन डाय ओकसाइड का उपयोग पेड करते हैं उसके बाद हमें आकसीजन देते हैं और जो आपका कारवन होती है इसी आवसोसित भी करती है आपकी साथी पौधों की बिद्धी के लिए आवस्टक है आपकी कारवन डाय ओकसाइड उचाई के साथ साथ बायो मंडल की गहनत में भी बिन्रता आती है जैसे जैसे हम उपर की और जाते हैं तेजी से घरता है बायो मंडल का गहनत यानि कि हम उपर जाएंगे बायो मंडल का गहनत घटेगा उपर की और जाने का केबल बायो दा भी नहीं घटता है अपितु तामार में भी आपका बदलाओ देखने को मिलता है बायो मंडल में जल बास्पी मात्रा 0 से 4 बितिसर तक पाई जाती है भू मुंतल हो गया यहां से 5 किलोमीटर सब ठीक है आंगे आपका बायो मंडल पित्वी पर दबाब डालता है यह एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर अलग अलग होता है कुछ चेत्रों में हम यह दबाव अधिक महसूस करते हैं जबकि कुछ इस्थान उपर कम बायो उच्छ दाप से कम दाप की ओर बहती है आप जानते हैं हमेशा कि बा बायो उच्छ दाप से कम दाप की ओरी बहेगे इसे दूद को भी ले लिजा कि दूद अधिक जगह से कम जगह की तरफ तो जाएगा कि नहीं जाएगा अगर धलान इस तरह किया बन जाए तो हवा होती है अगर हवा पर पेसर डालेंगे आप लोग तो किस तरफ जाएगी जिस तरह पुसे जगर मिलेगी गती सील वायु को हम लोग पबन कहते हैं जो गती सील वायु उद्धि ए इससे आप लोग पबन कहते है पबनों को मुकता तीन पंच में विभाजित किया जाता है इस्थानिय पबने मौसमी पबने और फिर आपकी इस्थाई पबने मौसमी पबने इस्थानिय पबने आपकी तीन प्रिकार की होती है एक सब्दा आप लोग सुनते हैं सूरय आतब इंसोलेशन सूर पितवी तथा बायुमंडल की उसमा का पिधान सरोत है जो सूर है ये पितवी तता बायुमंडल की उस्मा का प्रिधान सरोत है क्योंकि हम जानते हैं कि हमारी पितवी का कोई अपना प्रिकास नहीं है सूर से ही प्रिकासेत होती है ना हमें सूर से ही उस्मा मिलती है ना सौरी कुर्जा को ही हम लोग सूर्यातब कहते है वाई वंडल सौरी कुर्जा का किवर 14% ही गरहन करबाता है कितना? 14% सूर से पितवी उसकी कुल उर्जा का या आप समझ रहे हैं जो सूर है इसमें जितनी उल्जा है उससे पित्वी उसकी कुल उल्जा का 12 अरववा भाग ही प्राप्त करता है कितना 12 अरववा आप सूची अगर की पूरा का पूरा घर प्रिकास पित्वी पधा जाता तो हमारी इस्तिति क्या होती है कि हम ने आपने बताया था कि वह नहीं रहता है आपने देखा होगा क्या देखा होगा रेल जो आपने तार निकली रहते हैं बिजली होती है रेल भी लाइन की, उसमें अगर कोई व्यक्ती छुप भी जाए उसे छूले तो बैगन की तरह फट जाता है, ठीक है, आपको उसके शरीर की हड्डियां भी डूणने पड़ेगी, इतना कतंना करेंट होता है उसमें, पितवी उसत रूप से वाई मंडल की उपरी सत्य पर 1.94 केलोरी पिती बर्ट सेंटीमीटर पिती मेट उर्जा प्राप्त करती है, वाई मंडल की तापन किरियां संबहन, संचारन, बिकरन और अभी वहन है, संबहन, संबहन क्या है, जब वाई पितवी के संपर्क में आकर ग ताबमान की अविकरिया संबहन करना दिया, आप समय सा जानते हैं कि जब बायू गरम होती है, तो उपर उठती है, और जब ठंडी होती है, तो नीचे बैठती है, संचालन, संचालन एक ऐसी पिकरिया है, जिसमें पदार्श से होकर ताप, सीधे अडू, संगात के द्वार बइक प्रनगों के संचार द्वारा सीते गर्म होने के विकरन और यह एक बपक्रिया यह है जिसमें एक पिंड एक पिंड ताप के रूम में विकरन उर्जा सूर से प्राप्त उर्जा उत्साजित करती है इसके कारण ताप कहरास होता है और सीतलन होता है ठंड़क होती है पितवी अंतरक्ष में विकरन द्वारा ताप छोड़ती है दिन के समर सूर से प्राप्त सूर्या तब की मात्रा पितवी के द्वारा छोड़े गए ताप की मात्रा से अधिक होती है इसलिए ताप मान बढ़ता रहता है जब तक की अधिक्तम तक नहीं पहुंच जाता तब त आपका बढ़ता रहता है रात्री में इसके विपरी तवस्था होती है ताप कम होता है और जब तक की नियूंतम नहीं पहुच जाता है जब तक कम होता रहता है फिर आपने एक सब्द सुना होगए अभीवहन एडवेक्शन वायू में 36 संचालन से होने वाले ताप का इस्थाना अंतरन अभीवहन कहलाता है मद्दक चांसों में दैनिक मौसम में आने वाली बिन्यता है कि अभीवहन की कारण होत रहता है फिर एक सब्द आप लोगोंने सुना होगा एलबीडो एक जियो जियोती हिंट बस्तू पर गिरने वाली बाला सौर विकरन का समानुपाद जो वह बस्तू परावर्थित करती है उसे हम लोग एलबीडो कहते हैं पितवी का एलबीडो 0.03 अर्था सौर विकरन का 30 पितीसद भाग अंतरिक्ष में परावर्थित हो जाता है सौर विकरन का यह परावर्थन लगू तरंगों में ही होता है इसमें लगू तरंगों में फिर आपने सुना होगा उसमा बजट हीट बजट सूर्या तब तथा पार्थे विकरन में संतूलन के कारण पितिवी पर पहसा तबमान एक समान पे रहता है यहसे हम लोग उसमा बजट कहते हूं क्या कहते हैं उसमा बजट फिर आपका संताब रहेखाएं २ और झ MOM, मालचित पर समान टबमान ऐस्थानों को मिलाने वाली कालपनिक रह sudden का कीम पर पूर सम्टब झम खीचे याती है यह रेखाय सीधे होती हैं लेकें समुद्र तटके पास इनमें जुकाओ आ जाता है क्या जाता है जुकाओ आ जाता है दच्छिडी गोलाद में जल की अधिक्ता के कारण सम्ताप रेखाएं सीधी रेखाओं के रूम में होती है आप लोग देख चुके हैं कि आपका उत्री गोलाद में 60% के करीब आपका जल है और दच्छडी गोलाद में आपका 81% करीब जल उपस्तित है जब ताप रेखा हैं नजदीक होती हैं तब बे तीब ताप प्रवन्ता को पिदरसीत करती है गर्मी के समय में स्थल से सागर की ओर जाने वाली समताप रेखा भूमत रेखा की ओर तथा सर्दी में धर्वों की ओर मोड़ जाते हैं फिर आप लोग एक सब दोर सुनते हैं बायुदाब एटमॉस्पेर बायुमंडल द्वारा पिथीवी पर डाले जाने वाले भार को बायुदाब कहते हैं क्या कहते हैं बायुदाब बायुमंडल द्वारा पिथीवी पर डाले जाने वाले भार को क्या कहते हैं बायुमंडल बायूदापको बैरुमीटर से मापते हैं इस अब दापका कईवार कुश्चंस बन जाता है बायूदापको मापने वाली यकाई का नाम क्या है बैरुमीटर सामानता समुद्दर पर बायू दाप पारी की सास्थो साथ मिली मीटर उंचे स्थमद्वारा पढ़ने बाले दाब के बराबर होता है जलबायू विज्ञानिक बायू दाब को मिली इवार में नापते हैं किसमें मिली इवार में समदाब रेखा समदाब रेखा वह कल पित रेखा हैं जो समद तल पर समान बायू दाब बाले छेतरों को मिलाती है समदाब रेखा हैं दाप प्रवरता को दर्साती हैं दूरी की पिती इकाई पर दाप की घटने की दर को हम लोग दाप प्रवरता कहते हैं वाई मंडल ये दाप में प्रिवरतों से बायू में छेतेज गती उत्पन होती है और पवन चलती हैं कबंन्त आप्मान और आदता दोनों को प्रभावीत करती हैं इस बायूदाप की पेटियां और यह आपका 90 डिग्री उत्री यह अक्छांस आपकी यह 0 डिग्री अक्छांस होगी ठीक है आप देख रहे होगी जे डिग्रो तो देखिए आप लोग हमाई किस तरह सी किस तरह चलती हैं यह आपका करिवार पूछ लेता है प् indonesome आपने सुना होगा गरशता चाडीसा गराशता पचास चीघ्दा साथा इनके चास डिग्री अ दश्री अक्छांस को क्या कहते है गरशती 40 को अ कि माश्ता पचासा ओर चीघ्दा साथा साथ ठीक है बात कर रहे हैं हम लोग देखी यहां देखे यह आपका डूल दरम या भूमद रेखिए नियून दाब है यानि कि जीविडरो डिग्री है अब यहां से आप लोग देखिए ब्यापारीक पबनों को सबसे पहले आप लोग उत्तरी दरम में देखिए उत्तरी दरम में आप कैसी चल रहे हैं यह व्यापारीक पबने आपकी उत्तर पूर्वी यानि कि यह आपका उत्तर है यह आपका पूर्वी तो इस तरफ से इस तरफ आ रहे हैं तो उत्तर पूर्वी चल रहे हैं और यही प उप उष्ण कटी बन दिया उच्छ दाब अस्व अक्षांस भी कहते हैं से आप लोग कि पिचंड पश्चमी पवने यह आपकी उत्तर पश्चम से पूर्प दच्चंड दच्चंड पूर्प की ऊड़ चलती हैं वह इस तरह आप देख रहे होंगे उष्ण कटी बन दिया उच्छ दाब अस्व अक्षांस यह आपकी दच्च्च पश्चम से उत्तर पूर्प की ऊड़ बनी हुई है अल्वताब मान दाब कम दाब यह आपका धुर्भी है उच्च दाब है धुर्भी अपवने होती हैं यह आपकी ब्यापारी पवनों की तरह होती हैं तो उत्तर पूर से दच्चंव यह भी आपकी इसी तरह कि हैं दच्च्च पूर्प से उत्तर पश्चम की है तो अब यह बात देख रहेंगे कि हमेशा कम दाब की ऊड़ पहने चलते हैं अधिक दाब से कमत गयों की देखे दो धुर्भी यह उच्छ दाब है इस इस तरह चलेंगे बात करते हैं भूमद रेखिये निम्न दाप की पेटी यह पेटी भूमद रेखा यानि की विश्वत रेखा के दोनों ओर 10 डिगरी उत्तरी और 10 डिगरी दच्छडी अक्छांस की बीच पाई जाती है भूमद रेखा पर बर्स भर सूर की खेड़ने लंबबद पड़ती हैं तथा बर्स भर दिन्राथ बराबर होते हैं जिस कारण अधिक ताम्मान होता है जिसमें हवाएं पहलकर उपर उठती है ठीक है चुकि एन्यम ने बायुदाब ताम्मान की कारण होता है तो इसे ताप जन नियून दाप कहते हैं क्या कहते हैं नियून बायुदाब यहां पर हवाएं हवाओं की गति कम होने के कारण वातावर्ण सांत रहता है इसी कारण इस पेटी को लोग सांत पेटी भी कह देते हैं आप फिल डॉल ड्रम भी कह देते हैं दूसरी यह आपकी उपोष उच्च बायुदाब की पेटियां यह दोनों गोलार्द में उत्री गोलार्द और जच्छिड गोलार्द में 30 डिगरी से 35 डिगरी अक्षांसों की बीच पाय जाता है यहां लगों बर्स भर उच्च तामान रहता है यहां उच्च बायुदाब से सम्मंदित ना होकर पित्वी की घति और भायु खिय कि पूंच से सम्मंदित होती हैं इस पेटी करश दी को अस्व चांस भी गहते थेए कहते हैं सब्सक्राय कें नुि और आप सूचिए कोई ब्यापारी गोड़े ले जा रहा है तो उसमें गोडों का ब्यापारी अपने जहाज को बचानी के लिए कुछ गोडों को जल में फिक दिया करती थी तो इसके लिए इनका नाम अस्तपचांस रख दिया गया था क्योंकि प्राचिंकाल में जब जलेयान इस पेटी में पहुंचता था तो सांत बायू के कारण वह हांगी नहीं बढ़ पाता था और बजन गटाने के लिए गोडों को उतार दिया जाता था फिर आपका उपधूरवी है निम्न बायुदाव की पेटी इस पेटी का विस्तार दोनों गुलारद में आपका साथ डिग्री से पैसाथ डिग्री अक्छान सो पीच पाय जाता है जो गती जनित है धूरवी है उच्च बायुदाव धूरवों के निकट निम्न तामान के कारण बायुदाव उच्च रहता है अत्हा है उच्च बायुदाव धूरव जन्त है एक बात आप लोग हमेसा याद रखे और आप समस्के हैं कि ताम मान बढ़े गा तो बायु ठंदी होकर गरम होकर ऊपर उठेगी और तामान कम होगा दाभ कम होगा और जड़ ठंड पड़ेगी तो बायू ठंडी होकर नीचे बैठेगी बायू दाप अधिक होगा पवन, बिंड पितवी के धरातल पर बायू दाप की बिंड़नता के कारण बायू में गती उत्पन होती जिसे हम लोग पवन कहते हैं पवन की देशा येवं गती दाप प्रवनता, कोरियोलिस बल, अभी केंद्रिय तुरन और भूतल से घरसन प्रभावित करते हैं छेतर रूप से गती सील हवा को पवन कहते हैं छेतर रूप से जो गती सील पवन होती से हवा कहते हैं उर्द्वा धर्दिसा में गती सील हवा की उपको बायू धारा कहते हैं पवन का पिदाव प्रभाव सदियों उच्छ दाप से निम्न दाप की तरफ होता है तथा पवन की गती दाप की प्रवंता पर निर्वर करते हैं यदि सम्दाव रेखाएं पास पास होगी तो ढाल तीब होगा उपवने तीब कती से चलेगी लेकिन यदि सम्दाव रेखाएं दूर होगी तो बायू धाप का ढाल मंद होगा उपवन की अती धीमी रहेगी आपकी कौरियोलिस बल इस सब्द को भी आप लोग सुनते रहते हैं कौरियोलिस बल पित्वी के गूडन के कारण हवाओं की दिशा में कुछ अंतर आ जाता है इस गूडन से जनित बल को हम लोग कौरियालिस बल कहते हैं फेरल का नियम उत्री गुलाद में पवन अपनी दाहिनी और उद्थचडी गुलाद में ये पवन अपनी बाईय और बिच्छे पे तियानी की मोड जाती हैं किसके कारण फेरल की नियम की फिर आपने सुना होगा बोएट बैलट का नियम गो एच बैलट का नियम यदि कोई बैक्ती उत्री वोलाद में पवन की और पीट करके खड़ा हो तो उच्चे दाप उसकी दाई और तथा निम्न दाप उसकी बाईयोर होगा पवन के पेकार देख लिए इस्थाई पवने सामरीक पवने और इस्थाई पवने ब्यापारीक पवन भी बोलते हैं सामरीक पवन इस्थाई पवने जो वर्ज बर एक ही दिशा में चलती रहती हैं यानि कि इस्थाई की दिशा है तो इन्हें इस्थाई पवने कहते हैं ब्यापारीक पवने उपोष्ण उच्छ दाब कटीवंद से भूमद रेखिये निमने दाब कटीवंद की हो चलने वाली पबनों को हम लोग ब्यापारिक पबने कहते हैं ये 5 से 30 डिग्री अक्छांसों के मद्द उत्तर रिवं दच्छिडी गोलाद में चलते हैं कौरियोलिस बल की प्रभाव में उत्त्री गोलाद में आपकी उत्तर पूर्वी दच्छिड़ गौलाद में आपकी दच्छिड़ पूर्वी दिशाब में चलती हैं इसलिए पूस्विंद ऑक लोग पूरुभा पवन भी कहते हैं फिरेख है पच्छुबाज उस्पेदेश में चलती है जो उपोष्ण उच्चपार चेत्रों अथवा अस अक्षान्सों के रिए उत्तर में धुर्वों की ओर इस्तित होती है इन पवनों को पिती, ब्यापारिक पवन य पच्छुआ पवन भी कहा जाता है पित्ती, ब्याबारिक पवन या फिर पच्छूब सु 3 मैं उत्चरी गोलाद में उत्तरपुर की चेह सै दच्छनपूर की दिस्ता में यह चलते हैं दच्छडी गोलाद में 40 से 60 अक्छांसों के बीचने गरश्टता 40, पिचंड बचासा और चीकता 60 कहते हैं गरश्टता 40, पिचंड बचासा, चीकता 60 फिर आप दूर्वीय पबनों के बारे में बात करते हैं धूर्वीय उच्छ बायुदाप कटीवंद से, निम्न बायुदाप कटीवंद की और बहने बाली पबनों कमलोग धूर्वीय पबने कहते हैं इनका च्छेत दोनों गोलाद में हैं धूर्वों से 55 डिगरी अक्छांस तक होता है फिर आपकी सामरिक पबने जो मौसम या फिर रितु के अनुवसार बदलती हैं उन्हें आप लोग सामरिक पबने कहते हैं मानसुन पबने ये पबने मौसम के अनुवसार चलती हैं ग्रेश्म में ये पबने समुद्र से इस्थल की हो चलती हैं जने हम लोग ग्रिस्म कालीन पवन मांसुन कहते हैं। सीत रुतु में पवने स्थल से समुद्री की ओर चलती हैं। जने हम लोग सीत कालीन मांसुन कहते हैं। मानसुनी पवने आपकी भारत, पाकिस्तान, बंगलादेश, स्रीलंका, अरब सागर, बंगाल की खाड़ी, सहित, दच्छेनपूर वी, एसिया और उत्री ओस्टेलिया के उपर बहती हैं। समुद्री समीर पवन। समझते हैं, दिन की समय में क्योंकि तामान अधिक होगा तो बायुदाप कम होगा, इसलिए पवन चलें। यह हवाय समुद्र की निकटवरती स्थानों की तामान और आद्धा को प्रभावित करें। समीर पर आपके इस्थलिया समीर, रात्री की समय आपने देखा होगा कि इस्थल भाग सीग थंडा हो जाता है, जिसलिए रात्री में इस्थल भाग पर बायुदाप अधिक हो जाता है, और जलिय भाग पर कम रहता है। ठीक, इसलिए रात्त्री में हमाँ इस्थल से जल की ओर चल दी है, इन्हें हम लोग इस्थली ए समीर कहते हैं घाटी समीर, परवर्तिय चित्रों में दिन के समय परवत की ढाल, घाटी तल की अपेक्छा अधिक गरम होते हैं इसका आरण ये पवने घाटी से परवतिय डाल की और बहने लगती है जिसे घाटी समीर कहते है एक फॉर्मूला इसमें याद रखिए हमेशा कि जहां बायुदाप कम होगा उसकी तरफ पवने बहेंगी हमेशा ठीक है और एक बात हमेशा रखिए अब कि जहां ताबमान अध अधिक होगा ठीक है आगे आपका परवत समीर सुर्यास्त के बाद परवत ढाल पर से पार्थे विकरन द्वारा उसमा की हानी घाटी तल की अपिक्छा तेजी से होती है इस कारण परवतिय ढाल से ठंडी एवं घनी पवने नीचे घाटी में उतरने लगती है जिने हम पवन कहते हैं इसे दो भागों में ठंडी और गरम पवनों में बांठा जा सकता है फॉन जो आप चलाते हैं यह फॉन नहीं यह हवा आपकी पवन है यह गरम और सुस्क पवन है जो परवतों की ढाल ढालों पनीची कूर चलती है यह पवन उत्री आलपस परवत गाटियों में चलती है आपकी इसका सर्वादी प्रिभाव आपका स्वीजलनेंड में हमें देखने को मिलता है फॉन का ब्रेक फिल्डर यह गरम एवं सुस्क पवन है जो ऑस्टिलिया की आंतरिक भाग में दच्चेनपूर्वी तर्ठवर्टी भूमी और गिरिस्न रितु में गरमी की दितु में चलती है चिनूग का अर्थ होता है हिम खाने वाला यह स्टोस्क पवन है यानि की गरब पवन है जो सेवत्राज अमेरिका की रौकी परवत की ढालों के पर कनाड़ा में चलती है चिनूग यह सीतकाल में हिम को पिगला और सुखा देती है इस पेकार की सीत रितु में पसुगों को चराने में सुभिधा पिदान होती हिम जन्जाबद विली जायड यह अतेंथ सीतल पवन है जिसमें मेगों में से हिम बर्सा होती है एक अनाड़ा सेवत्राज अमेरिका और अंटा पर टीका मादी में चलती हैं सिराको यह अत्यंत उश्न दूल एवं रेत भारी पवने जो सहारा मरुस्तर से भूमत सागर की उड़ चला करती हैं यह भूमत सागर को पार करने के करम में आदता ग्याण करती हैं और माल्टा सिसली और इटली तक पहुंचती हैं वह यहां बरस ली के नाम से भी जानते हैं फिर आपका हरमटन इस सक्ति साली उत्तर पूर्वी पवने सहारा मरुस्तर में चलती हैं जब यह पवने गुआना तरपर प्रविस करती हैं तब यहां के निवासियों को रहत बिलान करती हैं और स्वास्त बर्दक होती हैं इसलिए आप इने द इसकी हिंबे सिष्टा के कारण इसे टुंडा में इस नाम से पुकारा जाता है वीली-वीली ए ओस्टेलिया के उत्तरी परश्वी तट पर वहने वाली उस्टने कटी वह दिये तीव तूफानी पवने सीमूक कौंसी सीमूक सीमुम उस्टने धूल भरी पवने होती हैं जि चेश्टल एक सीथल पवन है जिसका अनुबाव रौन की घाटी यानि की फिरांस दतान उसके डेल्टा में होता है इस थानिय हवाएं है एक गरम हवाएं है और पिरभाविच्छेत इन से लू इससे आपका पिरभाविच्छेत है उत्तरी भारत आपने उत्तरी भारत में सुना होगा कि लू चल रही है लू लक्री किसी को तो यही है वो ब्लेक रॉलर उत्री अमेरिका के मैदान में चलती है नार्वेश्टर इससे पिरवावित चित है नुजिलेट जॉन्डा इससे पिरवावित चित है अर्जेंटीना याद रखिए कई बार पूच लेता है जैसे आप पूचेगा हबूब किस चित को पिरवावित करती है तो आपको याद रखना है उत्त्री पूर्वी सूडान को सांता अना ये करती है कैलिफॉनिया सेटरा जमेरिका को सामल ये आपके इराग को करती है प्रभावित करती है सिमूम ये आपके इरान को प्रभावित करती है बर्ग ये आपकी उत्त्री आलपस को प्रभावित करती ह करावन आपके शिख्यांग को प्रभावित करती हैं सुलान्व ये इसपैनी के तक के सहारे चलतीह सुलान्व सुलान्थ पिछ कि आपके थंडी हवाएं और प्रभावित छित तक पापागाउ ये आपके मेक्सको के पठार को प्रभावित करती है दच्छन वर्ष्टर ये दच्छन पूर्व अस्टेलिया को प्रभावित करती है पोनंद ये फ्रांस एवं कॉर्शिक तठ को प्रभावित करती है नार्टे ये आपके मद्द अमेरिका को प्रभावित करती फाइजेम ये आपके वराजील को प्रभावित करती है मिश्टल फ्रांस और रॉन गाटी को प्रभावित करती है ग्रेनेल ये आपके भूमद रेखा यानि की भूमद सागर को प्रभावित करती है बोरान बोरा आपकी एडियाटिक सागर इटली को प्रभावित करती है बोरान यापकी साइवेरिया तता मतेशिया को प्रभावित करती है नेवाडोस यापकी एक्वाडोर को प्रभावित करती है नौर्दर यापकी सहुत्राज अमेरिका को प्रभावित करती है पैन परो यह आपके अर्जिंटीना औरेगवे को फिर भावित करती है ठीक है अब चलते हैं लोग आध्यता की तरफ वाईव मंडल में उपस्ति जल बास्प को आध्यता कहते हैं इसी आध्यता की कारण बरसा होती है समझ रहे हैं आप जब आपकी धरती से बास्प बनकर वाईव मंडल में आध्यता की रूमें बनेगा वही बरसा कराएगा आध्यता को ग्राम पिती घनी मीटर में मापा जाता है ग्राम पिती घन मीट नहीं करें गरम बायू में जलवाश्च रोक हिरुकर क्णाई अधिक उता है आप समस्थ सकते हैं कि अगर जाना गरम हवा आहे होगी तो जलवात के रोर में पानी अधिक उसमें समाईत होगा जबकि सीत बायू में आपका समर्थ कम होता है क्या होता है कम होता है पहली आपके निर्पेक्ष आदिता वायू की पिती इकाई आयतन में बिद्धमान जल की मात्रा कुन लो निर्पेक्ष आदिता कहते हैं इसे ग्राम पिती घन मीटर में ब्यक्त किया जाता है आप समझ रहे हैं वायू की पिती इकाई आयतन में जो बिद्दमान यानि की जल उपस्थित होता है उसे ही उसकी मात्रा को ही हम लोग निर्पेक्च आदिता कहें देते हैं फिर दूसरा है आपका सापेक्च आदिता सापेक्च आदिता जलबास्व का अनबात होता है जो बास्ताव में बायू में पाई जाती है उसकी तुल्ला में जो हुआ है बायू स्ताफ क्रम पर जलबाप्स को रोके रख सकती है इसे आप लोग पितीव सत्में ब्यक्ट किया जाता है इसे कैसे निकलते हैं सापेक चाह दिता बरबर बायू में बास्तविक जलबास्पी मात्रा अपॉन बायू का अधिक्तम जलबास्थ समर्थ यानि कि उसके बास्थ जलबास्थ रखने की अधिक्तम चमतागी बात की जा रही है इंटू सौ इससे आपकी निकलाती है सापेक चाह दिता 45 पिती तक सापेक्च आदिता मनुस के लिए सबसे अधिन आरामदाइक होता है एक तीसरी पिकार की होती है बिसिष्ट आदिता वायू के पिती एकाई भार में जलवास्ट के भार को बिसिष्ट आदिता कहते हैं इसे ग्राम पीती किलोग्राम में ब्यक्त किया जाता है। तो यह हैं आपके सापिक्ज यानि कि आदताओं की फिरकाल अब चलते हैं हम लोग संगानन की तरफ। जल के गैसिये अवस्था से तरल या फे ठोस अवस्था में परिवर्दित होने की पिक्रिया को आप लोग संगनन कहते हैं यानि की एक तरह से बरसा कहते हैं आप लोग जो बास्थ के रूम में यानि की गैस के रूम में जल है उपस्थे उसका नीचे तरल या फिर ठोस अवस्था में परिवत्त होने की किरिया को संगनन कहते हैं संगनन पिक किरिया में जलवास तरल अवस्था में बदल जाता है बायू में जिस तामान पर जल अपनी गैसी अवस्था में यानि की जलवास्म से तरल या फिर ठोस अवस्था में बदलता है उसे हम लोग ओसांग कहते हैं आपने देखा होगा ओले गिरने लगते हैं पानी गिरता है यही तो है पिक किरिया अब आप देख लिजे संग्रन के रोग हिमांग के उपर हिमांग के नीचे ओस कोहरा धुंद बादल हिमांग के नीचे ओला पाला हिमपाग बरफीले यानि कि मांग सेज़ा शेजा सा मतलब है कि आप सोचे एक अगर ठंड़ रही है कि इतनी ठंड़ सेख्यक्रत की बरफ जब जया तो किस में बरसा धोगी ओला के भरम में और आप सोचे एक थोड़ा ताबमान्ग जानदा है मांग से तो क्या होगा आपकी बहांद्रीं के रूम में परसा होगी ओस पड़ेगी कुहरा पड़ेगा जो आप लोग देखते रहते आते दिन संगनन दो कारकों पर निर्वर करता है बायू की सापिक चादिता पर और दूसरा ठंडा होने की अवस्ता पर संगनन दो कारकों पर निर्वर करता है एक आपका बायू की सापिक आदिता दूसरा ठंडा होने की अवस्ता ओस जब धरातल पर रात्री के समय वीकरन द्वारा बायूमंडल की निचली परते ओसांग बिंदू से नीचे ठंडी हो जाते हैं उसमें उपस थे जलबास्प की ब जो घास होती हो तो उस पर ओस जमी होती है घास फूल एवं पत्रियों पर जल बूनों को ओस कहा जाता है फूलों पर आप देखते हैं वही है फिर आप एक सब्द सुनते हैं पाला तुसार धरातल पर जब बायू तामान जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जाता है ज निचली परत में चलवास्त का संगनन कोहरे का कारण होता है बाई का उसके हिमांग बिंदू से नीचे सीतल होना होता है एक कोहरा आप लोग देखते हैं ना कि जब आप गाड़ी चलाने में आपको प्रॉब्लम होने लगती है यह वही कोहरा है इसमें दिर्स्ता एक किलोम स्था हो को आप लोग धुंद कहते हैं इसमें कोहरा का घना ना होकर हलका पतला होता है इसकी दिष्टा एक किलोमीटर से अधिकी आप दो किलोमीटर से कम होती है फिर एक सब्दा हिम सुनते हैं बातावर्ण में हिम तब बनता है जब हमांक विंदू से नीचे तामान पर जल बास्प का संगनन होता है इम बर्षण का ठोस रूप होता है फिर ओला बातावर्ण में ओला तब बनता है जब जल बूंदे जम जाती है जब एक कड़ अधिक बड़े हो जाते हैं और आरोही वायू प्रवा अवरोद को पार नहीं कर पाते हैं तो यह गिरना प्यारम क आपकी धर्ती पर आपकी फसलों के लिए बहुत नुकसान दाइड होते हैं वोला एककापासी मेगों से गरते हैं वोले गरजने वाले तूफानों से सम्मंदित होते हैं फिर आप सुनते हैं आप लोग बादल हवा की रुद्धोस्म पिक्रिया द्वारा ठंडा होने पर उ यह बाद देखिए इस्तरी कपास मेगों एक गोलाकार परिडाम मों यक अथवा बेलाकार परतों में विवस्तित होते हैं जो आपस में इतने निकट होते हैं कि उनके किनारे मिल जाते हैं फिर आपके वर्षा इस्तरी मेग एक काला धूसर रंग के एक समान आधार वाले मे फिर एक आपने सब्दुख सुना होगा कपासी मेग यानि की कपासी बादर इस सम्भन मेग होते हैं जो उस समय बनते हैं जब उपर उठती बाईवरासी उस सिस्तर तक पहुंच जाती है जहां संगनन होता है कपासी बर्सा ये नीचे से देखे जाने बहर काले धूसर दिखाई देते हैं लेकिन किनारे से सफट दिखाई देते हैं ये तड़ेज जनजा से सम्भन दीत मेग होते हैं जिनमें ऐसा थेर तेज बरसा पूला विश्ची यांधर हिम पात होता है इस्तरी बेग, इनमें एक समान पर्ते पाई जाते हैं, जो मन दूसर तथा सारण हमको दिखाई देती हैं, उच्छ का पासी मेग, ये मेग पर्तों में होते हैं, जिसे भेड, मेग, या फिर उन के पिकार के मेग भी कहा जाता है, इसे, उच्छ स्तरीय मेग, उच्छ स्तरीय मेग गहरी मेग होते हैं, जो सूर अत्वा चंदमा को पूर्ण रूप से ढख लेते हैं, क्या करते हैं, सूर अत्वा चंदमा को पूर्ण रूप से ढख लेते हैं, ये बरसा का पूर्भा पूर्भा भास देने वाले मेग होते हैं पक्छाब मेग एक अमल लेशिदार भूसे के देर की समान मेग होते हैं ये मेग चक्वात के आने का सूचक होते हैं पच्छाब स्तरी मेग ये महीन और सफिड चादर की समान पूरे आकास में चाहे रहते हैं जो दिन में सूर रात्री में चंदमा के चारों उर तरभा मंडल बनाते हैं तो आपने सुनाए पक्छाब कपासी मेग यह मेग हिम रवों से बनते हैं इसे मेग रेल आकास भी कहा जाता है यह गोवी जैसे हमें दिखाई लेते हैं अब चलते हैं लोग बर्सा की तरफ बर्सा वर्सा पितिवीप पर उपलब दजल के बास्पी करण होने से बास्प बायू मंडल में पहुचता है तथा उंचाई पर तामान कम होने से उसका संगनन होता है फालसोरू मेग बनते हैं तथा बर्सा बूंदों का नेर्माड होता है सीधा सा लिजे तामान बढ़ रहा यहां नीचे पानी बरा हुए यहां से बास्प के रूम में परिवर्दित होगा और जाएगा ठीक है एक निष्ठे दूरी पर पहुंच गया है अब यहां ठंडी उसे तामान कम होगा इतना तामान होगा कि बादर्ल जो वाई मंदल उसे बास्प के रूम में अपने पास तो उतनी बर्सा नहीं होगी ठीक क्योंकि वास्ट की रूम में जली उपर नहीं पहुचेगा तो कहां से बर्सा होई जब जलवास की भूने जल की रूम में पितवी पर गिरती है तो उसे हम लोग बरसा कहते हैं रैनफाल बरसा के पिकार तीन पिकार की बरसा होती है समभनी ये बरसा पितवी के उपर बायूमंडल में समभन पिक्रिया दुआरा जो बरसा होती है उसे आप लोग सम्मेहनिय बर्सा कहते हैं इस पिकार की बर्सा विश्वतिय पिदेशों में होती है गरम हवा उपर उठती है तथा ठंडी होकर बादल की रूम में लेती है और आपकी बर्सा प्यारम कर देती है बरसा की परश्चा ठंडी हवा नीचे उतरती है इस तरह से आप लोग देखते हैं से सम्मधनी ये बरसा ये आपका उपर उठती हुई हवा है जलबास्प को लेके हुए और नीचे आती हुई ठंडी हवा है तो ये बरसा प्यार होगे ये आपके बादल होगे ठीक है फिर आपका परवर्टी ये बरसा जब जलबास्प से लदी हुई गरम भायू कि मार्ग में परवत या कोई अवरोद पढ़ने से वह उपर उठती है तो ठंडी हो जाती है और उसमें उपस्ते जलबास्प का संगना नियानी की बरसा होने लगती है इसे ही आप लोग परवर्टी ये बरसा कहते है बिसमें अधिकतर परवर्टी ये बरसा इसी रूम में होती है इस चित में आप लोग समझ जाएंगे देखिए परवर्थी ये वर्षा है उपर उठती है हुई हवाएं यहां जैसे ही टक्राइनी ठंडी हो जाएनी वह बर्षा करवाएने लगी है इस तरह से नीचे उतर दीन सुष खावाएं लेकिन याद रखी इस तरफ बर्षा होगी इस तरफ ना के बरावरी वर्षा होगी ठीक है आप देखते हैं उत्तरपूर्वी भारत में इसी तरह की तो वर्षा होती इसी तरह से गासों मेगाले पहाडियां ये है ना इसी से टक्रा कर होती अगर पहाड़ियां ना होती है तो सीधा मांसून निकल जाता आपका जिस परवर्टी ये ढाल पर बर्सा होती है उसे हम लोग वर्सा पोसित या पवना भी मुख छेत कहते हैं जबकि जो दूसर अधाल होता है उसे भी मुख ढाल पर बर्सा नहीं होती है इसे हम लोग विर्टी छाय़ा पिदेश भी कहते हैं किसको इस पिदेश को ठीगा इस तरह बाली फिर एक आप साथ देढ़ितًे चक वाती है बर्सा चक वातां द्वाना होने वाली बर्सा कुछ चक वातीय हो या फिर्टाग गी बर्सा कहते हैं दो विपरी सौभाव वाली हवाएं जब आपस में टकराती हैं तो बाताग का निर्वान होता है इस बाताग के सारी गरम बायू उपर की ओर उठती है और भरसा होने रखती है बाताग घमेशा दो विपरी पवनों से बनते हैं आपने देखा होगा एक ठंडी और दूसरी गरम यहां बरसा मुकरूप से मद्ध एबं उच्च अक्छांसों में होती है मद्ध उच्च अक्छांसों में यह आप देख रहे हैं देखिए चकवाती वर्सा है यह उपर उठती हुई गरम पवने और यह आपकी ठंडी पवने पानी को ले जाएंगे बास्प की रूमें वे ठंडी उन्हें बराबर तामवान में लाकर नीचे कर देंगे याद रख प्रक्किती ने बढ़ा संदूलन नियम बनाये हुए है परेशानी तब खड़ी होती है जम हम लोग इससे चड़चाड करते हैं इसे हानी पहुंचाते हैं वहना हमारी लिए विवस्ते थे सब हमें कोई विवस्ता करने की जरूरत नहीं है हमारी इतनी वकाद नहीं है कि हम लोग प्रक्किती को कुछ दे सकें नहीं है प्रक्ति अपने आप में इतनी सक्ति साली है कि वह अपने आपको सब कुछ दे सकती है वायू रासिया वायू मंदल का वय भाग जिसमें तामान तथा आधता की भहत तिक लक्षण छेते दे सामें एक समान होते हैं उसे हम लोग वायू रासि कहते हैं वायू रासि में पाए जाने वाले भहत तिक लक्षण तापक्रम, हरासदर और आधता होती है ये जिस मार्क पर चलती हैं उसका तामान और आधिता संबंदी दसाओं को परमार्जित करते हैं और स्वैम भी उससे प्रभावित होते हैं एक बायू रासी का अनुपर्स्त बिस्तार कई हजार किलोमीटर और उपर की ओर जो मंडल तक रहता है बिस्त के विभेन भागों में मौसम संबंदी पर युवर्दन विभेन बायू रासी रासियों की किरिया पिती किरिया के कारण होती है बायू रासियों के अगर हम लोग पैकारों की बात करें यानि कि इतने टाइप की बायू रासियां होती है मुक्रूप से वायुरासियां आपकी दो पेकार की होती हैं एक सीतल या ठंडी वायुरासि दूसरी है आपकी गरम या फिर उच्ण वायुरासि धरादल की तुल्ला में कम ताबमान बाली हैं वायुरासि को आप लोग सीतल वायुरासि यानि कि ठंडी वायूरासी कहते हैं जबकि अधिक ताम्मान बाली वायूरासी को आप लो गरम या फिर उजने वायूरासी के दाम से जानते हैं वायूरासी वायूरासी हैं उसे उत्पन गटनाओं की बात करें तो बातागों का निर्मार वायू मंडल ये विक्छोप चक्कवाद और पिती चक्कवाद तफा छेतरी ये मौसम दसाएं इसी का पैड़ा में बाताग फ्रॉंट्स आपस में दो वायू रासियां के बीच निर्मित सीमा सतय को आप लोग बाताग कहते हैं बाताग धरातली सतय पर कुछ कौण पर जोका होता है क्या होता है कुछ कौण पर जोका रहता है बाताग का ढाल पितिवी की अक्छी ये गति पर आधारित होता है जो की धुर्मों की ओर बढ़ता है बाताग उत्पति से संबंदित पिक्रिया को बाताग उत्पति कहते हैं ब सीत बाताना हाथ, जब गरम बायू आक्रमक ऊने के बाद ठंडी अथां भारी बायू के उपर चड़ जाती है, तो उसे उशने बाताना को नहीं SUV कैने वहलकी बायू रासी के विरूद्ध आक्मक होने लिपड़ होकर बढ़ती है तो उसे उपर की और उठा देती इसे आप लोग सीत बाताग कहते हैं पर आपका अधीविष्ट बाताग जब सीत बाताग तीब गती से चल कर उष्ण बाताग से मिल जाता है तथा गरम बायू को नीचे से संपक्ध समाप्त हो जाता है तो अब आप लोग से अधीविष्ट बाताग की नाम से जाते हैं पर एक है आपका स्थाइव बाताग bunu जब दोप्रीच बाईवरासियां एक में इत रोल में अलग होती है कि वे एक दूसरे के शमानान्तर हो जाती हैं, तब बाईव का उपर उठना नहीं हो पाता है यह आप लोग से स्थाइव बाताग की नाम से जानते में यानि कि शथाइ तो यह होता है क्या है इससे देख लिज़ें साइकलोंस चक्कबाद में निम्ने बायुदाब के कहन्द होते हैं चक्कबाद में निम्ने बायुदाब के कहन्द होते हैं जिसमें बायु प्रवणता तीब रहती है चक्कबाद में पबंद गुमती हुई चलती है पामा बढ़ती यानि कि घड़ी सुई के विपरीत होती है इस दिशा में आपकी इस तरह से होती है और अंदर की ओर होती है क्योंकि आप लोग अक्सर जानते हैं इस बात को किस बात को जानते हैं कि हमेशा बायुदाव अगर जिस तरफ बायुदाव कम होगा हवाएं उसी त चलेंगी ना समझ रहें आप लोग इसकी दच्छडी गोलात में बात करने तो इसकी दिसा दच्छणा वर्त होती ही यानि की घड़ी की सुई के दिसा में इस तरह से इसका अकार मुक्ता अंडाकार होता है या फिर भी आपचर के समाद होता है इसमें भी आपकी हवाएं पश्डेक्टी में यानि की 30 से 65 डिग्री अक्षांसो के मत्द होती है यह आपके अंडाकार होते हैं कैसे होते हैं अंडाकार होते हैं एस चक्त गबाद फ्रय आप पश्ट्यम से पूरुके owner में पश्चिम से पूरित्वी दिसा में चलते हैं आकार में एक सो साट किलोमीटर से बतीस सो किलोमीटर तक हो सकता है इनमें इन से हल्की से मद्द बर्सा होती है जो हलकी बहचार की रूमें देखने को में मिलती हैं ए बहचारें कभी-कभी भारी बहचारों का रूप ले लेती हैं जहां इस्थिर ऊष्ण वायू सम्मेन होता है क्योंकि यह बाता आग कि आकार सीत वायू की रूमें représent थे इनमे उस्टी बंदी चक्शारवाद एक निम्न भार का तन थे, जो उस्टी बंदी आक्शारवाद प्रमुकता 5 डिग्री से 15 डिग्री अक्शारवाद के बीच दोनों गोलारतों में उत्री गोलाद में ऑर जच्चिदी गोलाद में भी महा सागरों की ऊपर पाए जाते हैं इनकी उत्पत्ती साग्रों के पश्चिमी छोर के निकट होती है जहां पर उस्ट कटी बन दिये धाराएं बहुत अधिक जलबात की आप उठी करते हैं इन चक्वातों का केंद्री ये बाद चक्वात की आख या परसांथ चेद कहलाता है उस्ट ने कटी बन दिये चक्वातों में पवन की देशा उत्री गुलाद में वामा बर्द और दच्ड़ी गुलाद में आपका दच्ड़ा बर्द रहती है यानि कि उत्री गोलार से, आपने देखा होगा कि उस्ट ने कट्टी बन दिये चक्वाद में, पर उत्री गोलार में आपकी बामा बद और दच्डी गोलार में आपकी दच्डा बशत रहती। कुछ आपके चक्कवाद हैंने भी याद रख लीजे कभी पूंच लेता है कुश्चेंस हरीकेन या आपका करीवियन दूइप सम्हों में टाइफून टाइफून दश्चडी चीन सागर विली विली ऑस्टेलिया टॉर्नेडो युए से चक्कवाद हिंद महासागर आपने हुआ था चक्कवाद एक बात और हमें इसा याद रखा करिये हैं जो चक्कवाद आता है इसका थाइलने ने नाम दिया था तो उस समय उसे की बारे में पॉइंट याद रख लिया करिये हैं क्योंकि अधिकतर कुश्चन्स उससे ही कूंचे जाते हैं कि वंडेग जाम में ह भरीकें में एक सांत केंदरिये छित होता है जिसके चारों वर्षे गत्य होती है यानि कि 160 किलोमीटर फिती घंटे से बाईव परिक्मा करते हैं आप समसकते हैं कि 160 किलोमीटर फिती घंटे की रफ्ताय से हवाएं चलेंगी तो क्या हाल होगा दूसरा है आपका टाइकून पश्चमी पिसांत महासागर और चीन सागर में उस्ट ने कटी बन दिये चक्कवातों को टाइकून के नाम से आप लोग जानते हैं यह एक तीब नियून भारतंत होता है जो ओक्व पपनों खुत्पन करता है और भारी वर्सा करवाता है इसकी गती आपकी 160 किलोमीटर पिती गंटा तक की होती है 160 किलोमीटर पिती गंटा तक की टॉर्नेडू टॉर्नेडू एक अतेंद तीब नियून दाप केंद के चारों और बिक्सित बायू का तीबिता से गुडन टॉर्णेडू कहलाता है या मुक्क रूप से सैत्रा जमिजगा में उत्मन होता है या सबसे बिनासकारी और पिचंड होता है इसकी गति आपकी 800 किलोमीटर पिती गंटे से भी अधिक देखने को मिलती है कितनी 180 किलोमीटर पिती गंटे पर आपका पिती चक्कवाद एंटी साइकलोन पिती चक्कवाद की प्रक्यती चक्कवाद से पूर्णता विपरीत होती है यह बिट्ताकार समदाब रेखाओं द्वारां घिराओ हुआ है बयू का ऐसा करम होता है जसमें बयुक्यती आपके चक्कवाद में क्या पड़ाता कि केंद में निम्न बयुदाव होता 하गो में तो इसमें हमाई बाहर निकलेंगे आपकि बाहर की ओर घटता जाता है जिस कारण हमाई क्यंद से पर्दी की ओर चलती है उत्री गोलाद में पिती चक्वाद पवन का संचन दच्छड़ाबाद और दच्छडी गोलाद में आपका पवन का बामबाद यानि कि उत्री गोलाद में इस तरह से कि सुई की देशा आगे इसी तरफ तो चलती है सुई की देशा कि इस तरह ऐसे चलेगा ठीक है और दच्छडी गोलाद में आपका इस तरह से गड़ी की सुई के भी पिरी पिती चकवाद 35 से 35 किलोमीटर पिती गंटे की चाल से चलता है इसके केंद में हवाएं उपर से नीचे उतरती हैं तथा केंद का मौसम साफ होता है और बरसा की संभावना भी नहीं रहती है पिती चकवादों में बाता गनहीं बनते हैं आपके उपोष्ण इकटी बन दिये उच्छ बायुदाप छेट में सरवादिक पिती चकवादों का निर्माड होता है कि तु भूमत रेखा पर सरवता आभाव देखा जाता है पिती चकवाद का पिती बन दिये चकवादों की संखला में अकसर दो चकवादों के बीच एक पिती चकवाद देखने को में मिलता है यह बायु विभाजग की तरह कार करते हैं यह थे आपके पिती चकवाद अब हम लोग बात करदें जलबायु के बारे में पिती बी पर किसी विस्तित छेत में औसत मौसम के परिवतन को इस स्थान की जलबायु कहते हैं पिती वी पर किसी बिस्तित छेत में यानि कि बड़े छेत में औसत मौसम के परिवतन को वो स्थान की जलबायु कहते हैं यानि कि औसत आप लोग समझते हैं ना कि common चीज़े हैं उनका एक common ratio लेना औसत होता है अब आपने सोचा होगा सुना होगा कई बार बता भी चुका हूँ कि आप से पूचा जाए कि 50 आदमी हैं व्यक्ति खड़े हुए उनकी ओसत उचाई क्या है तो आप बता सकते हैं कि सबकी ओसत उचाई यह निकल रही है अगर आप से पूछा जाए कि सबसे उचा ब्यक्ति कोन है तो आप बता सकते हैं कि सबसे उचा ब्यक्ति कोन है सबसे चोटा ब्यक्ति कोन है तो ओसत हर चीज की ओसत ही ली जाती है क्योंकि एक हर किसी की गर्णा करना हर छित की मुंकिन नहीं होती है इसलिए क्या किया जाता है कि औसत ले लिया जाता है उच्छित का किसी भी जलबायू में तामान, वायुदा, बरसा, आदता और वायू की गती आदी का यहोग होता है जर्मन भोगोल बेता, बिलादीन मून, बिलादी, मीर, कूपेन ने 1928 में कब 1928 में जलबायू का वरीगी केंट तामान, बरसा, एवं बनस्पती के घटकों के आदार पर किया था तो चलिए हम लोग बात करते हैं विसकी जलबायू, परिवड़, जलबायू का वरीगी केंट की बारे में तो सबसे पहली बात करते हैं हम लोग, आपकी उठ ने कटी बन दिये, बरसा बन, बरसा बन जलबायू, इसके विस्तार की अगर हम लोग बात की जाए, तो इसका विस्तार 0 डिगरी से 10 डिगरी उत्री और दच्छडी अक्छांस तक रहता है, यानि कि दौनों अक्छांसो पर चाहे अपका गे उपर का उत्री भाग या नीदिचीक अधर्छडी भाग यह भूमठ रेखिये जलबायू का सहल्वास या फिक्र गरम पैटी पहलाती है इससे आप लोग क्या कहते हैं भूमठ रेकिए जलबायू यह फिर सहल्वास या फिर फिर यह प्र इसक करम अधिक होती है विस्तार चित अमेजन बेशन कांगो बेशन गिनी तट पूर्वी दुईपसमों और फिलीपेंस तग इसका विस्तार चित है इस जल्बायू में जै विवित्ता बालिब ऊश्न कटी बन दिये सदावहर बन पाए जाते हैं तो यह वियक्ष यहां पाए जाते हैं तुर आपका ऊश्न कटी बन दिये तथा उपोस्ण रहकिस्तानी जल्बायू इसके अगर विस्तार की बात करें तो 15 से 30 देगरी उत्री दचडी आफचांत तक यानि कि दोनों गोलारदों में ये उपस्तित रहता है अगर हम लोग इसके ताबमान की बात करें तो 30 डिगरी celsius से 40 डिगरी celsius यानि कि यहां का ताबमान उच्छ लेकिन बरसा की बात करें बहुत कम है 25 cm मिलीटर तर कितनी 25 सेंटी मिलीटर तर यानि कि ना के वराबर वर्सा यहां हो रही है तामान वह चिस्तर पर है अगर हम लोग इसके विस्तार की बात की जाए इसके विस्तार की तो एसिया के थार सिन्द, अरव, प्रायदीव, अफीका की सहारा और कालाहारी, अमेरिका और हम ऑस्टेलिया के मरुस्तलिये भाग आपने देखा होगा कि हमारा जो गुजराद वाला चित है यहां बरसा कम होती है यह थार मरुस्तल का चित है और इसी यह उष्ट कटी बन दिये तथा उपोस्ट रेगरिस्थानी जलबायू का चित है यहां आपके बनस्पतियों की बात करें तो कंटीली जाडिया बवूल केक्टस यह आप लोग देखने को मिलता है राजिस्तान बाले चित में में उष्ट ने कटी बन दिये सवाना जलबायू इसका विस्तार दस से तीस डिगरी उत्री दच्छडी दोनौ अक्छांस्ताओं तक देखने को मिलता है इसका ताम्मान 20 से 30 डिगरी सेंट्टिट या अमेरिका में बैने जोईला कोलंबिया गुआना बिराजील परागवी में इस्ताग का विस्तार है अगर बनस्पती की बात करें तो बड़े बड़े घांस के मेंदान जैसे आपका अफीह का महादीम में सवाना है ठीक है आँगे है आपका मानसोनी पिदेश जलवाई इसका विस्तार है आपका 10 से 30 डिगरी उत्री दच्चडी अक्षांस यानी की दोनों गोलारतों है इस छित की मुख विसेश्ता मानसून द्वारा बरसा होना है विस्तार छित की बात करें तो भारत, पाकिस्तान, बंगलादिश, थाइलेंड, क मानसून आया हुआ है आपका तो यह वही मानसून है आपके यह वर्सा कराता है इस छित में आगर हम लोग बनस्पती की बात करें तो साल सागोन पच्चड बंद देखने को में मिलते हैं पर आपका मद्ध अक्षांस ये रेगिस्तानी जलवाई इसका विस्तार क्या है 35 से यह सरदी यहां आपकी सरदी अधिक पड़ती है ए महादीप के आंतरिक भागों में मिलती है जैसे आपका गोवी तारिम तुरिकिस्तान केंद्रिय ए इरान आदी रेगिस्तान इसमें संभले थे हैं इस पकार के रेगिस्तानी दच्छडी गोलार्ग में केबल पैटा गोन प्रियान की देश्टी से सर्वुत्तम है इसमें घास एवं साख बनस्वती की प्रिशुरता में देखने को मिलती है पिर आपने देखा हुआ भूमद्ध साग्रिय जलवाय। इसके अगर हम लोग बात की बात इसके बिस्तार की बात करें तो 30 से 45 कितना? 30 से 45 उत्री और दच्छडी अक्षांसकों के बीच महादीपों के पश्मी तटों पर इसका बिस्तार है यहां कि अगर हम लोग ताबमान की बात करें तो ग्रीसम काल में 25 डिग्री सेंटीगिट सेल्सियस और सीटकाल में 10 डिग्री सेल्सियस देखने को मिलता है अगर हम लोग इसके बिस्तार की बात करें तो चीली, साइप्रस, अलजीरिया, कैलिफोनिया, रॉम, कैप्टाउन, लोस एंजिस, पर्स, सैंटियागो, सैंड फ्रांसिसको मैं इसका बिस्तार देखने को मिलता है अगर यहां के हम लोग बनस्पती की बात करें तो आपके जैतून, ओक, कारके, बेक्च, अंगूर, एवब नेवू प्रिजातिया फल देखने को मिलती है फिर आपका चेंज सादेश से जलवायो, इसका बिस्तार 25 डिगरी से 45 डिगरी उत्री तथा दक्षडी एक्षास तक हमें देखने को मिलता है ताबमान यहां का 19 सेल्सियस डिगरी सेल्सियस और बरसा या 122 सेंटिवीटर तक होती है इस छेत में सालों भर बरसा होती है जैसा आप लोग विस्वत्ति ये पिदेश में देखते हैं इसी तरह इस पिदेश में आपको देखने को मिलता है फिर आपका पश्चमी यूरोपियन सादेश से जलवायो इसका विस्तार की बात करें तो 45 से 65 डिगरी उत्री दच्चडी अक्षांसों के भी महादीपों के पश्चमी तटों पर देखने को मिलता है ताबमान की अगर हम लोग बात करें तो 15 डिगरी सेल्सियस से 18 डिगरी सेल्सियस ग्रेसम काल में ताबमान यहां 2 डिगरी सेल्सियस से 10 डिगरी सेल्सियस देखने को मिलता है अधिकांस बरसा सीतोष जक्वाती है पिकार से यहां होती है सीत काल में यहां अधिक बरसा होती है सीत काल में यहां अधिक बरसा देखने को मिलती है फर आपका टैगा जलबाय oversee इसके विस्तायर की बात करें तो 50 से 65 ऊत्तरी अक्षांस में कहां? उत्तरी गोलान में उत्तरी अक्षांस में देखने को मिलता है ताममान की बात करें तो 10 डिगरी सैल्सियस ग्रेश्म काल में गरमी के समय में जीरो डिगरी से नीच्चे तक सीद काल में यानि की सर्दियों के वकसम में बर्सा की बात करें तो 50 cm बर्सा होती है व्युस्य का सीद धुरुप कहा जाने वाला बर्कोयांस यही आपका इस्तित है अगर इसके विस्तार की हम लोग बात की जाएं कहांगी विस्तार की तो मद्द कानाडा सुईडन दच्छडी फिनलेंड पोलेंड पश्मीरोस साइविरिया में देखने को मिलता है अगर हम लोग बनस्पती की बात करें तो चीड इसपुस्त चीड टेगा बनस्पती को बोरि बात करें तो आपने 66 डिगरी उत्री अक्छांस के ऊपर इसे देखने को मिलता है तामान अत्य दिक ठंडी तथा बिल्जायर पवने चलती है बरसा आपकी 30 cm होती है विस्तार आपका नौर्वेग फिनलेंड रोस का उत्री भाग साइविरिया का उत्री बाग उत्री कनाड और अलास्का में इसका विस्तार बनस्पति यहां लाइकन और मॉस यहां की फिर्मुक बनस्पतिया है वह चपूमी जलवाईव यह परवड़ती भागों में पाई जाती है यहां पर उचाई के नुसार तामान घड़ता उबढ़ता रहता है उचाई की साथ-साथ बनस्प रखते हैं लोग જल्मंडल के बारे के जल्चक हम आप लोग सुंते होंगे जल्चक तो चली इसके बारे में भी जान लेतें वाटर साइकल महादीपों महासाग्रों महादूपों दीपों के बीच जल का आधान पेदान बासपीकर्ण बासपोस सहजन संगरन व बरसन के मात्यम से नियंतर चलता रहता है पित्वी तल पर होने वाली संचन की इस पिक्रिया को हम लोग जलिये चक कहते हैं कि महासाग्रों में गया फिर महासाग्रों से महादीपों में आया इस तरह से आपकी पिक्रिया हमेसा चलती रहती है एक बात था आप लोग हमेसा याद रखिए कि पानी की कमी नहीं है क्योंक प्रिवर्तित होता जा रहा है यह हमारी सबसे वड़ी प्रॉबलम है कि आपके पास जल्की कोई कमी नहीं याप 71-30 सब जल है आपकी धरती पर अगर सबी उपयोग करने लायक होता तो कोई पानी से पानी की कमी से कोई प्यासा ना रहता कोई वीचे तापका बिना पानी करना रहता लेकिन इसमें से आप देखते हैं कि एक परसेंट से भी कम पानी हमारी पीने योगे यानि कि सवक्च है बाकी आप समुद्रों में देख रहे हैं तो वो आप पी भी नहीं सकते हैं उससे नहा पित्वी पर उपस्ति जल की कुल मात्रा का 97.5 पितिसत जल महा साग्रों में है कितना देखिए 97.5 पितिसत जो आपका खारा है जिसका उप्रियू नहीं कर सकते आपको जल आसी कमात 2.5 बाग ही स्वक्ष जल या मेठा जल है लेकिन एक बात याद रखिए 2.5 पितिसत तो है लेकिन इसमें से अधिकतर आपका जल या तो हिमानियों की रूम में है या धर्दी में है तो उसे निकाल पाना संब्व होगे चाहिए उत्री गोलाद में इस्थल और जल का पितिसत किरम साथ चाली साथ और चालीस है इस्थल यहां चालीस है जल चालीस है अगर हम लोग दच्छेड की बात करें तो दच्छी गोलाद में महासागरों की वहसत गहराई आपकी 3800 मीटर एवं इस्थल की उचाही लगबग आपकी 840 मीटर देखने को मिलती है जल मंडल के अंतरकत आपकी महासागर सागर खाडियां आधी संब्लित हैं जल मंडल का हुए भाग जिसकी कोई निश्चित सीमा नहों उसे आप लोग महासागर कहते हैं जल मंडल का हुए भाग जो तीन और से जल से गिरा हो और एक और महासागर से मिला उसे हम लोग समुद्ध कहते हैं क्या कहते हैं समुद्ध कहते हैं जल मंडल का हुए भाग जिसके दोनों किनारे इस थल से घरे होते हैं एक और टापूओं का समूव होता है दूसरी और मोहाना समुद से मिलता है खाड़ी कहलाता है बंगाल की खाड़ी देखते हो न आप लोग समुद का इस थली भाग में प्रवेश्ट कर जाने हैं पर जो जल का छेत बनता है उसे हम लोग खाड़ी कहते हैं महासागरी ये नीतल की चार तुनमों खुचाबच मंडल पाए जाते हैं जो इस पेकार है कैसे हैं? जो इस पेकार है किस पेकार हैं? महासागरी ये सरी महादूइपी है मगनतर महाद्वीब के किनारे वाला वय भाग जो महासागरी ये जल में डूगा होता है उसे आप लोग महाद्वीबिया मगन तट कहते हैं इसकी उसत चोड़ाई 80 किलोमीटर गहराई 150 से 200 मीटर और धाल इसकी एक डिग्री या फिर उससे कम होती है इस मगन तटों पर फिर मों खुमत्ष चेत जैसे उत्तरी शागर में आपका डौगर बैंक निव फाउंड लेंड की निकट आपका गरेंड बैंक आधी देखने को मैं मिलता है दूसरा है आपका महासागरी ये गर्थ ये महासागरों को सबसे गहरे भाग होते हैं जो महासागरी नेतल के लगबग साथ पितीसद भाग पर फहले होते हैं इनके ढाल खड़े होते हैं आकार की दृष्टी से गर्थ दो पेकार के होते हैं कम छेत पल बाले कितु गहरे अ आपने सुना होगा सबसे गहरा आपका मेरियाना गरत है इसकी गहरा है आपकी 11,022 मीटर यह आपका पिसांत महासागर में मेंड नाउर यह भी आपका 10,500 मीटर है यह भी आपका पिसांत महासागर में ही है टॉंगा यह आपका 9000 मीटर है यह भी आपका पिसांत महासागर में देखने को मैं मिलता है प्योरी टूरी को यह आपका 3902 मीटर है यह आपका अटलांटिक महासागर में देखने को मिलता है सुन्डा 8152 मीटर है यह पूरवी हिंद महासागर में देखने को मिलता है रोम से 7200 चंगन मीटर इसके गहरा यह दच्छडी अट्लांटिक महासागर में देखने को मिलता है एक बात हमेशा याद रखिये हैं उनसे कुश्चन्स पूंचे रहते हैं मेरियाना को तो आपको याद ही रखना है यह 27 महासागर में हैं गर्थ और सबसे गहरा यही है वहाद वीपी है मगन ढाल कहा जाता है इसकी ढाल प्रवर्थ आपकी दो से पांच सेंटीमीटर गहराई आपकी 200 से 300 मीटर तक होती है इसका सरवादी क्विस्तार आपका अट्लांटिक महासागर में हमें देखने को मिलता है 12.4 यह समस्त साग्रिय चित के 8.5 भाग पर पाई गाते हैं मैं हमेशा बोल रहा हूं आपसे मैप्स वाली क्लासों को देख लें आपको क्योंकि उसमें आपका मैप्स में बताये गया है पूरा चित में बनागी ठीका गहरे साग्रिय मैदान यह मादान महा साग्रिय नीतल का सरवादी क्विस्तित मंडल हैं जिसकी गहराई आपकी 3000 से 6000 मीटर तक देखी जाती है कितने 3000 से 6000 मीटर तक यह महा साग्रिय चित भल के लगवग आपकी 75.9 पितिसत भाग पर बिश्तित यह इतका सरवादी क्विस्ता है आपको पिसांत महा साग्र में देखने को मिलता है 80.3 पितिसत साग्रिय मैदानों में कटक जौला मुक्री यानि कि अपना 100% आपका जले तुक कहां कितना उपस्तित है उसके बारे में बताय जा रहा है यह आयतन में आयतन में आपका कम ही कुश्चेंस बन सकते हैं पितिसत में आपको याद रखना है दसलाग घंड में बताय जा रहा है महासागर इसमें सबसे जांदा 1370 यह आपका याद रखना आयतन है दसलाग घंड किलुमीटर में और पितिसत में आपका 97.25 पितिसत आपका कुल जलका महासागरों में विश्चेंस अपस रहे हैं फिर आपने देखा है हिमानियों हिमान आयतन है 2.05 आपका इस्तिति भूमी का जला आपका 9.5 आयतन इसका 0.68 अब आप से सबसे जांदा उप्यव इसी जलका तो प्यूप करते हैं नहीं करते हैं जीलें 0.125 आयतन है 0.01 पितिसत उस पास देते हैं मिर्दा में नमी 0.065 आयतन इसका 0.005 पितिसत जले हैं बायुमंडल 0.0.13 आयतन इसका कूल पितिसत में इसका हिससा है 0.001 पितिचा नदी उनालें मैं 0.007 आयतन इसका और कूल पितिसत में इसका हिससा है 0.00001 जेब मंडल आज तरन इसका 0.006 और पिती सत में इसका इसका 0.004 याद रख सकते हैं अच्छे से तरहें आपकी उच्चा बच की याकतियां नीतल पहाडियां समोद में जिसकी उचाई सबाड़ी एक हजार मीटर से अधेक होती है समुद्य परवत याक्तर पहाडियां कहलाते हैं सबाड़ सीस बाली समुद्य समुद्री परवतों को गार गाव योट कहते हैं पर आपका अंता सागरी ये कंद्रा महादुई की ये मगन तट और मगन ढाल पसकरी गहरी और खड़ी दिवार से युक्त घण घाटियों को महासागर की अंदर होने की कारण अंता सागरी ये कंद्रा या फिर कैनियन कहते हैं से जैसे आपके ने सुना हुगा हड़सन कैनियन कांगो कैनियन बेरिंग कैनियन प फिर आप सुनते हैं महासागरी एक कटक। यह परवतों को दू सिखलाओं से बने होते हैं। महासागरों के मद्ध-पशार की कारण आगाध शागरी मैदान की उपर से ऊपर एक कटक पाये जाते हैं। कहीं कहीं पर यह समुद्री जलेस्तर के उपर दीप बनते हैं। जैसे आपका एजूर्स दूई पर इन कटकों का सरवाधिक विस्तार आपका अट्लांटिक इवं हिंद महासागर में पाए जाते हैं किसमें हिंद महासागर में पाए जाते हैं अब आप देख लिए जो डिस्स की पिरमोग यह आपके दूई पर हैं इनसे कुष्चेंस बनते रहते हैं आपके ग्रीन यह इसका नाम होगा यह पवस्तिती होगी चेत्वल बरक किलोमीटर में इस चेत्वल को याद रुखना है आपको ग्रेन लेंड यह आपका आर्केटिक महासागर में इस ते थे इसका चेत्वल है 21,75,000 बरक किलोमीटर निव गिनी यह आपका पश्चिमी पिसांत महासागर में इसका चेत्वल है 8,21,400 बरक किलोमीटर आपसे इस तरह से questions पूंचता है देखतर कि ग्रेन लेंड किस कहां आवस्थे थे आर्केटिक महासागर में निव गिनी पश्चमी पिसांत महासागर में बुनियो दुईप कहां आवस्थे थे हिंद महासागर में 7,59,000 बरक किलोमीटर का चेत्वल है मेडा गासकर ये भी आपका हिंद महासागर में इस्थे थे 5,87,041 बरक किलोमीटर का चेत्वल है बैटिंदुईप कनाडा में उत्री आर्केटिक महासागर में इस्थे थे 5,7,459 बरक किलोमीटर का चेत्वल है सुमात्रा इंडोनेसिया में हिंद महासागर में है चालाग 22,200 वर्ग किलोमीटर्स का छेट पर है हुन्सू जापान में है उत्री परश्मी फिसांत महासागर में है दो लाग तीस हजार बानवे बर्ग किलोमीटर है इसका छेटपल है बेटेंड ग्रेट बेटेंड उत्री अटलांटिक महासागर में है दो लाग तीस हजार आटसो उननचर बर्ग किलोमीटर का छेटपल है या आपका कनाडा में उत्तरी धुरुप सागर में देखने को मिलता है 1,96,236 बर्ड किलुमीटर सोलेवेसी इंडोनेसिया में हिंद महासागर में 1,78,700 बर्ड किलुमीटर में फैला हुए दर्चडी दुई न्यूजी लेंड में दर्चडी पश्चडी में पिसांत महासागर में इस देते हैं 1,50,460 बर्ड किलुमीटर में फैला हुए जाबा दुई इंडोनेसिया में हिंद महासागर 1,26,400 बर्ड किलुमीटर में फैला है उत्तरी दुई न्यूजी लेंड में दर्च्री प्रष्टमी पिसांत महाँआगर में फहला हुआ है 146,887 भड दो क्यूबाद ये आपका केरिवियन सागर में 1,922 भड क्यूआगर है लुजोनदुप प्रष्टमी पिसांत महाँआगर में 1,468 भर क्यूआगर चित में फहला है आइसलेंड उत्री अटलांटिक महासागर में हैं एक लाग तीसा जारों बर्ग किलूमेटर में फैला है आइलेंड ये आपका उत्री अटलांटिक महासागर में हैं ब्यासी हजार चारसो साथ बर्ग किलूमेटर फैला हुए तस्मानिया दच्षडी पश्चेम पेसांत महासागरम, 87,690,1 km में फ्यला हुआ है, स्रीलंका, हिंद महासागरम है, यह आपका दुईप है, आप समझ सकते हैं, स्रीलंका जो देश मर्शा हुआ है, यह आपका दुईप है, 65,600,2 km में फ्यला हुआ है, हमारा पड़ोसी है, आपके स्रीराम एउध्या से यहां से गए हुए थे, समझ सकते हैं, कितनी दूरी दय करके गए थे, पूरा समुध पार करते हुए, पूरा भारत पार करते हुए, उत्तर भारत से दर्चन भारत जाते हुए, स्लीलंका, रामिस्वरम, महासागर, पैसांत महासागर, सबसे तो आपको याद रखना है जो जितना बड़ा होता है उतना ही सांथ होता है और जितना मोई फाड़ेगा आप समझ जाईए का यह फेकू है ठीक है क्योंकि जो जितना बड़ा होगा उतना ही सांथ सौभाव का होगा और आपने अवेसा सुना है कि खाली बर्तन ही आवाज करता है तो आजकल अधिकतर लोग खाली बर्तन की इतरह हैं कि किसी से भी दो सब्दे पूंच लेजे कोई भी टॉपिक हो उस पर बोलने के लिए तत्वर रहेंगे चाहे उन्हें आता हो या ना आता हो चलिए उनका काम है आपका नहीं है आप अच्छे से रहें बाकी सब ठीक है या अब इसका सबसे बढ़ा वो गहरा महासागर है जिसकी आकर्ति आपकी तिर्वुज़े आपको याद रखना है पसांद महागर सागर सबसे बहड़ा भी है वो सबसे गहरा है इसकी जो आकरती देखने को मिलती है तिर्भुजाकार है किसनी है तिर्भुजाकार पिसांत महासागर पितवी के एक तिहाई छेतफर समझ रहे हैं आप लोग पितवी है उसके एक तिहाई छेतफर पर आपका पिसांत महासागर ही है यह पश्चम से पूर 16,000 km चोड़ाई उ रूम में पहला हुआ है कैसा तिर्भुजा कर रहे हैं इसकी औसद गहराई की बात करें हम लोग तो 4572 मीटर इसका चितफल की बात करें तो आपकी चितफल है आपका 16 क्रोड 5723,740 वर क्लियो मेटर 16.05,53 शाइसा चालीस वर क्लियो मेटर सुस्थे इसके उत्तर में आपका वेरिंग जयनला मग़ुप देखने को मिलती है समझ में आया इसमें कई आंत्रिक और सीमां सागर जैसे बेरिंग सागर हो गया जापान सागर उको टसक चीन सागर अरापुआ सागर कूरल सागर आधी पाय जाते हैं इसी के अंदर रिस्तित हैं पिसांत महासागर मदवर्ती कटक नहीं पाय जाते हैं कि दू कुछ बिकरे कटक हैं जैसे पिसांत कटक अलवट टास पठार नीजिलेंड विरिज कुईंस लेंड पठार आधी पाय जाते हैं अट्लांटिक महासागर या महासागर विस्ट के छितफल का एक बटी छे भाग पिसांत महासागर के छितफल का एक बटी दो भाग में विस्थित्य इसका छितफल है आपका 8,29,63,800 बटी किलो मेटर इसका आकार आपका एसक्चर की समान है कैसे एसक्चर की समान है 35 डिग्री दच्चरी अक्छांस परिसकी फूर पस्चम चोंड़ाई 5920 किलो मेटर है फिर मैं एक सब्दी बोलूगा इसके लिए कि मेरा मन है कि आप सभी लोग पहले मैप्स की किलापसों को दीख लें उसके बाद ही आप लोग इसे पढ़ें तो आपके दिमाग पर भी कम जोर पढ़ेगा और आपकी सभी कुश्चन सॉल कर लोगे आप लोग इतना मैं कह सकता हूँ क्योंकि आप देख रहे हैंगी जहां भी मैप्स का आप सहारा लेंगी वहां आपको सरल भी किलासें लगने लगेंगी और आपको रटना भी नहीं पड़ेगा कुछ यह भूमद्रेका की और आपका सक्रा होता जाता है साओ राक अंत्रीप तथा लाइवेरिया तट की बीच इसकी चोड़ाई 2560 किलोमीटर है इसके उत्तर में आपका ग्रिनलेंड हर्शन की खाड़ी वाल्टिक सागर उत्तरी सागर इस्तित है यह दच्छन में कुला है पूर में यूरो और अफीका वं पश्च में उत्तरी और आपा सेगर के मगन तत्र पर कोई सीमात सागर यों असंख दुई पाय जाते हैं जैसे आपका सेमात सागर वाल्टिक सागर उत्तरी सागर हर्शन की खारी डैनमार्ग जलडमरूप डैविस जलूरू और अदी मगन तरपर से दीपों में बर्मूड़ा सेंट-plants लेना फाग्लेंड कैपबर्ड बैटिस्टूइब टेनी डार्ड जोर्जिया आदी आपके प्रमोक हैं मद्य अट्लांटिक कटक की कई साखाएं जबसे आपने सुना होगा डॉल्फीन आवाल बूमद्रेका की उत्तर में अवस्ते थे चेलिंजर वाल बूमद्रेका की सामसन कटक यह आइसलेंड और स्कोटलेंड की इस्तित है टेली ग्राफिक पठार यह ग्रीन लेंड की दश्चन में इस्तित है अटलांटिक महासागर में हैं न्यूफाउंड लेंड 50 डिगरी उत्तरियक चांस के पास मद्द अटलांटिक कटक न्यूफाउंड लेंड उभार कहलाता है अजोर बहार 40 डिगरी उत्तरियक चांस के दश्चन मद्द बट्टी कटक से एक साखा अलग होकर अजोब बहार की नाम से अजोर तटकी ओर जाती है आँगे चलते हैं हम लोग वालविस कटक 40 डिगरी उत्तरियक चांस पर यह प्रीका के मनने तट पर इस्तित है राव गेंडी वार यह दश्चडी अमेरिका की ओर उन्मोक है मदबती कटक में कई चोटिया सागर के ऊबर त्रीट क्ती जैसे आपके आजोड का पेको दूई ड जाते आटलांटिक महासागर में आपकी बहुत कम जुईप देखने को मिलते हैं इनने में आपके प्रमोख हैं जो दच्छर सेंडबिच खाई, कैफ वाड़ेगर, फियुरिट टोरिको, गर्थ और रॉमेस, रॉमसे गर्थ आदी, हिंद महासागर, इंडियन ओसियन हिंद महासागर की उत्तर में एसिया महादीब, जच्छम में अट, अंटार किटी का महादीब, पूर में आपका और्टेलिया महादीब, और पश्चम में आपका अफी का महादीब लगा गुए इसके कुछ चेतफल की बात करें तो 7 करोड, 34,25,502 km में फ्यला हुए साथ करोड, 34,25,505,500, साथ करोड, 34,25,500 वर किलुमीटर है काल्स वर्ट कटक का अरब सागर को दोबारा वर भागों में बाटता है काल्स वर्ट कटक डियागुप गालची आदुईब, इसी महादीब में अबुका, इसी महासागर में इस्ते थे सीवांत सागरों में मुझामिक चैनल, अंडमासागर, लाल सागर और फारस की काड़ी पिरमोक है इस महासागर में भारत की दच्चन सिभरू होकर, मदबती कटक दच्चन में अंड, टार किटी का तक आपकी क्रमबद रूख से उत्तर दच्चन देशा में फैला है जो इस पिकार है सकुना, सैचलीज, सैचलीज, सैंटपाल, एमर्स्टरडम, मेडागासकर हिंद महासागर की मदबती कटक पर पर क्रम से लंका दूइप, मालदूइप, चैगुस, निउएम, सैंटपाल, करगुलेन, प्रैंस एडवर्ड, कुजेट, आदी दूइप आपको देखने को मिलते हैं यह थे आपके महासागर महासागरिय ताबमान महासागरिय ताबमान तटवर्ती इस्थलिय भागों की जलबाई को तरभावी करता है आपका महासागर का ताबमान महासागरिय जल का ओसत तापांतन नगन यानि की एक डिग्री सेल्सियस होता है उच्छे तम ताब मान साम को 2 बजे और नियुन तम ताब मान पराता 4 बजे होता है जो आपके महासागर है इनका अधिक तम ताबता है साम के 2 बजे और नियुन तम ताब मान आपका सुबह 5 बजे होता है आपने देखा होगा कि 12 बजे इसका मतलब दिन में 12 बज रहे हैं तो बीच का समय है इसलिए गरम होगा ऐसा कुछ नहीं है उसके बाद 2 गंटे बाद यही गरम होती है धरती आपने देखा होगा अक्सर 2-4 बजे दिन में आगर आपकी दूप पड़ रही है तो साम के 2-4 बजे इसका असर देखने को हमें मिलता है और इसकी ठंड़क सुभए आपने देखी होगी 4-5 बजे अक्सर होता है गरमियों में आप लोग को नें 4-5 बजे के बीच में ही आती है सुभए उस समय ठंड़क आचुकी होती पुरी पित्वी पर तो यही आलम आपका महासागरों का यह है महासागरिय जलके ताबमान के वितरण को निमलिकीत कारव पर भावित करते हैं कौन से बढ़ती हुए अक्छांस के साथ ताबमान 0.05 बढ़ती हुए अक्छांस के साथ बारसिक ताबमान 19 डिगरी सेल्सियस और दश्ड़ी गरमे सोले डिगरी सेल्सियस होता है आपने दखा होगा उत्री गुलाद है उसमें पानी की कम मात्र है और जो दचड़ी गुलाद है उसमें पानी अधिक है तो आप समझ सकते हैं कि महादीप जंदी गरम हो जाते हैं और गरमी अधिक पढ़ती है इस तरफ इस तरफ कम गरमी महासागरों के पूर्वी भाग में कम ताम्मान तथा पश्चमी भाग में अधिक ताम्मान देखने को हमें मिलता है पच्छुवा पपन की पेटी में महासागरों के पूर्वी भाग में अधिक ताम्मान होता है भूमत्रेखा से उत्री धुर्ब या फिर दच्चडी धुर् करता है क्योंकि दुर्मों की और सूर की करने तिर्ची होती रहती है यह वी आप लोग जानते हैं कि दुर्मों पर गर्मी कम बढ़ती है उत्री गुलाद में इस्थल की अधिक्ता और दच्षडी गुलाद में जल की अधिक्ता के कारण आसामान ताबमान बित्रन होता है यानि कि उत्री गुलाद में ताबमान अधिक होता है दच्षडी गुलाद में ताबमान कम होता है उत्री गुलाद में गरम इस्थल के संप सुर्वी सेाद्र भार वर शावाण अधीक होता है जैसे भू सब्सक्रांद इसका नैसा जैसे स्थांब गरब भा धाराएं पहुंचते हैं वहां का तामान बढ़ जाता है जैसे आपने सुना होगा गल्फ इस्ट्रीम उत्रिया अमेरिका की पूर्वी तटफर तामान बड़ा देती हैं क्या करती है तामान बड़ा देती है थंडी धाराएं तापकरम को नीचे कर देती है जो थंडी धारा होती है यह तामान को नीचे कर देती है यह कुछ ऐसे कॉमन सेंस लगाया जाते हैं जो आप भी जानते हैं कि आप किसी गरम पानी में ठंडा पानी मिलाएंगे ठंडी हो जाएंगे इतना याद रखा करिएगा लिबराडो ठंडी धारा उत्तरी अमेरिका के उत्तरी पूर्वी तड़ के तामान को हेमां के कि पास पहुंचा देती महासागरों की सतय कि जलका उसा तामान लगबग आपका 27 ड देगरी सेल्सियस तो आप देखते हैं महासागरी लबड़ता यहीं पिरमों कारण है कि हम लोग महासागरों का पानी यूज नहीं कर सकते उप्यव में नहीं ला सकते हैं कि सागरों में सतय पर सागरों में सतह पर समान लबड़ता वाले छेत्रों को मिलानी वाली रेखा को समलबड रेखा कहते हैं आईसो है, हैलाइन कहते हैं आप समसकते हैं सागरों की सतह पर जो समान लबड़ता वाले छेत्र हैं उन्हें जिस रेखा द्वारा मिलाए जाता है उसे समलवड रेखा कहते हैं महासागरिये जल के भार ये उसमें गोले हुए पदार्थों के भार के अनपात को महासागरिये लवड़ता कहते हैं क्या महासागरिय जल के भार उसमें गुले हुए पदार्पों के भार रहर को क्या करते हैं मासागरिय लवड़ता इसे पिती इसे ग्राम पिती 1,000 ग्राम के मापा जाता है मासागरिय जल की लवड़ता लगवक 25 ग्राम पीती हजार ग्राम है यानि कि आप समझ सकते हैं कि एक हजार ग्राम लीजिए उसमें आपके लबड की मात्रप कितनी वह सक रहेगी 35 ठीक है लबड़ता के संगटनों में किलोरीन सबसे अधिक आपको देखने को मिलता है किलोरीन करक तथा मकर रिखाओं के चित लगबख 35 डिगरी के अफचांस के आसपास में लबड़ता सबसे अधिक देखने को मिलती है जबकि ये दुर्बों पर सबसे कम हमें देखने को मिलती है क पास आगे यह लबड़ता के प्रमोख घटक यानि कि इस लबड़ता में आखिर कौन-कौन से तत्व पाये जाते हैं उन्हें देख लिए क्योंकि कई बार आपका डारेक्ट कुश्चन से इससे बन जाता है जैसे सोडियम किलोराइड 27 दिसमलो याद रखे कुल मात्रा में 31,000 ग्राम है यह पिती ही सत है सोडियम किलोराइड 27 दिसमलो 213 पिती 1000 ग्राम में है और 37.8 है मैगनेसियम दिलोराइड 3.807 कुल मात्रा का और यह 10.9 पिती सत है मैगनेसियम सलफेट 1.658 कुल मात्रा का और 4.7 पिती सत है कैलसियम सलफेट 1.260 कुल मात्रा में इसका पिती 1000 ग्राम में और 3.6 यानि की 3.6 पितिसर पोटेसियम 0.836 कुल मात्रा में इसका हिस्सा और 2.5 इसकी मात्रा केल्सियम कार्वोनेट 0.130 कुल मात्रा में इसका हिस्सा 0.3 में इसकी 3.6 में इसकी 3.6 में 0.2 तो सबसे जाना आपका पाया जाता है सोडियम किलोडाई उसके बाद आपने देखा है में इसकी फिर मैंगनेशियम सल्पेट इन्हें याद रख सकते हैं आप दो सुरूं के सागरीय लवर्ता अधिक होने हैं पर जल का कुथनांग अधिक और हिमांग कम हो जाता है कुथनांग अधिक हो जाता है हिमांग कम हो जाता है सागरीय लवर्ता के कारण जल का घनत भी बढ़ जाता है कुथनांग के भी बढ़ जाता है और घनत भी बढ़ जाता है लेकिन हेमांग कम हो जाता है लवर्ता के अधिक होने से बास्पी का नियूं हो जाता है क्या बास्पवर्ना जो बास्पवर्ना देखते हैं आपे ये कम हो जाता है पित्वी सागरी लवर्ता का मुख सरोत है क्योंकि आप देखते हैं नदियों, जो नदियां होती है, सागर तक लवड पहुंचाने वाली प्रमुख का रखें आप देखते हैं कि इसमें बहेकर आपका जो पानी जाता है, वो महासागरों में मिल जाता है इसमें जो भी लवर्ता मिलका जाती है वो आपकी महासागरों में जा मिलती है पबन भी आपका जो पबन चलती है एवी इस्थाद से सागर तक नमक पहुंचाने यानि की लवर्ता पहुंचाने में का कारी करती है ज्वालमखी से निस्तर राकों में से भी कुछ लवर्ट प्राप्त होता है महासागरों को अगर हम लोग सागरीय लवर्टा के नियनतक कारगों की बाप करें तो सागरीय हमके पिगलन से लवर्टा में कमी आती है बड़ी नदिया महासागरों के तटीय जलकी लबरता को कम कर देती है बास्टपी करन से सागरी लबरता में बिद भी होती है क्योंकि आप समझ सकते हैं कि एक कटोरी लेजिए यानि कि कोई भी आप भगोना ले सकते हैं उसमें एक लीटर पानी डालिए जैसे जैसे वो पानी सूकता जाएगा लबरता बढ़ते जाएगी नमक की मात्रा बढ़ते जाएगी एक समय होगा कि जो उसमें लबरता होगी वही केबद रह जाएगी आंगे बरसा लबरता को कम करती है क्योंकि बर्सा आपने से सुना होगा कि सबसे सौक्ष जल बर्सा का होता है पिती चक्किये दसा और उच्च वाई मंडली ये दाप से सागरी ये लबड़ता आपकी वर्टती है कुछ सागरों में लबड़ता की मातर है देख लिए ये भी आपका कुश्चन्स पूच लेता है वान जील जो आपकी है इसमें सबसे जानदा लबड़ता है 330 कितना 330 गराम एक हजार गराम में से 330 गराम इसमें लबड़ता है मरस सागर में 238 गरेट साल्ट लेक में USA में 220 कारा बुगाच खाडी में 170 सामबल जील में राजिस्थान में आपकी 205 कैस्पियन सागर का दच्छडी भाग इसमें 195 कैस्पियन सागर का उत्री भाग इसमें 23 और लाज सागर में आपका 40 तो सबसे याद रखना है वान जील म सबसे अधिक है अब आता है आपका महासागरी है धारा है सागरों महासागरों की सतव पर जल की एक निश्चे दिशा में पिरभावित होने की गति को आप देखते रहते हैं इस तरह से चलती रहते हैं कई बार आप लोग तालावों पर बैठकर देखिए कभी इस तरफ से पानी इस तरफ को बढ़ता दिखाई नेगा आपको कि नारों को चूता हुआ फिर बापसी लोट जाता है यही है जब पवन बेग से पेरित होकर सागरीय सतय का जल मंद गती से परी संचलित होता है तो उसे प्रभाव कहते हैं ड्रेप्ट कहते हैं जैसे दच्छडी उत्त समुद्य का जब जल जब एक निश्चे दिशा में अप एक चक्रित अधिक बेग से अग्रसर होता है तो उसे धारा कहते हैं क्या कहते हैं करेंट इनका बेग 28-42 किलोमीटर पिती घंटा होता है जिसे आप लोग एल नीडों धारा भी कहते हैं एल नीडों पेरू के बश्म चलने वाली एक गरम जल धारा है तो आपसे पूंच लेता है कि एल नीडों किस तरह की जल धारा है गरम या ठंडी तो आपको याद रखना है करम लेकिन आप एक सब्दोर सुनते हैं ला नीडों एक विपरीत मासागरी धारा ये ठंडी धारा है इसका प्रभाव तब होता कि ला नीडों और एल नीडों कि विपरीत स्तिती है अथात ला नीडों साधारे निज्तिती है है यह जल्वाई परिव्वेतन के कारण उत्पन होती है किसके का रहा है जल्वाई के प्रविवत्न के कारण उत्पन होती है कि समुद्धिका चल जब अधिक गती से एक सुनिष्छी दिशा में भूप पेश्टी ये नदियों की भाती गती सील होता है तो उसे उसे विसाल धारा कहते हैं यानि जैसे आपकी गल्ब इस्ट्रीम होगे हैं ये आपकी विसाल धा धारा हैं महासागरिय धारा हैं धाराओं के आपके पिकार यानि की टाइप कितनी टाइप्स की होती हैं तामान के अदार पर महासागरिय धाराओं को आप दो बर्गों में भाड़ते हैं एक आपकी गरम धारा दूसरी आपकी ठंडी धारा गरम धारा विस्वत रेखा से ध द्रवों की वहुद प्रभावित होती है दारा उसे आप लोग गर्म धारा करेए हैं और जो द्रवों से विश्वत रेका गी हो बहने वाली धाराएं होती हैं वह ठंडी होती हैं जैसे आपकी लिव्ब्रा दोध्रा आप हमेशा जानते हैं कि तामान हमेशा एक और से परेशा होता है जॉहनिके हमम आपकर है पित्वी कि परीविरमढगती के कारण धाराउं की देशा में जहकाओं पिह्रल के अनुसार नियमुनसार या जहकाओं उत्री-गुलाद में दाई तरफ उधाँ weirdly में वाई तरफ देखने को मिलता है पितवी के गूडन के कारण उत्पन आवासी बल को कोरियोलिस बल कहते हैं पितवी के गूडन के कारण जो उत्पन होता है आवासी बल उसे क्या कहते हैं कोरियोलिस बल कि महासागरीय धाराओं के उत्पन होने की कारण क्या है यानि कि किस कारण यह ँत्पन होती है पित्वी की जुडन कि गती के कारण बाइग दाप पवन के कारण सागर की बस पॉइंट आप याद रखे लिए अगर आप से कहीं मैंस में अगर यूपीवीबीचीयस PCS पीचीयस कहीं मैंस इस तरह से लिखने को आप आप इन्हें डाल सकते हुआ पिसांत महा सागरी की धाराओं की बात करें तो सबसे पहले इसकी गर्म धाराये देख लिए आपे अक्सर अमें आपके धाराओं से question nasze इन यहीं बंते हैं तो इसमें पिसांत महासागरी की गरम जलदारी अव्याह सामेल हैं पूरवी batery ॐश्वति यह है यात रखिए पिसांत महेसागर्ट यह थंडी जल डारा है पिसांत महासागर्ट की खीराइल यह म्यद्यठी कंट यह UP KOLट दारा केलिफॉनिय थार चैसर रहा जर फिर यह हमब्रोल्ट की धारा ओंगा यह आपकी ठंडी जल दारा हैं पिसांत महासागर की तो आपका अट्लांटिक महासागर की धाराओं की बात करें तो गरम जल दारा हैं गल्प इस्टीम ब्राजील दारा उत्तरी विस्वति रेकिये धारा विपरीद विस्वतिये रेकिये धारा गिनी धारा भी बोलते हैं थंडी जल्दाहराओं की बात करें तो इसमें आपकी बेंगोला हो गई की धारा केनारी की धारा लिप्राडोर की धारा फॉक्लेंड की धारा अंटार कृटी का प्रवा दच्छिड अटलांटिक महासागर प्रवा इस अभी आपकी अटलांटिक महासागर की थंडी जल्दाह लान्स उत्र ही अट्लांटिक महाशागम है गल्ण,भिष्टाीम,कैनारीधारा, उत्र हे विष्वतियीय रेकीधाराः एक पिती चक्क वातीय hd फिर वह क्रम पाए जाता है जिसके अंतर क सांत एभिम गती ये जल पाय जाता है जिसमें आपकी सारगेसु गहास पहली होती है सारगेसु गहास पहली होती है इस बाग को सारगेसु सागर भी कहते हैं क्या कहते हैं सारगेसु सागर को सरपतम इस्पैंड की नामिकों ने देखा था कहांके इस्पैंड की यह आपका 20 डिग्री उत्तर से 40 ड संतर तक हमें देखने को मिलता है यहां आपका अट्लांटिक महासागर की सरवादिक लबड़ता है 37 कितनी 37 पीठी सथ पाई जाती है मिलीवार में सार्गिसु सागर की चारों ओल समुद्री धरायें प्रभावित होती है यह एक ऐसा सागर है जिसका तट नहीं है किसका अट्लांटिक महासागर का कुई तट नहीं है इसको महासागरी मरुठल की रूम में भी हम लोग जानते हैं इसका वुसत तामान सागर में तेती हुई गास नह अट्यों में बादा उतन करती है जो हशोत्य है कि आप के मिलीध सागर की छाइवान अगुल हास मुझांबिक, मेडागासकर, दश्चन पश्चन मानसून द्वारा, उत्तरपुरी मानसून द्वारा, दश्चन विस्वती रेकी द्वारा, यह सबी आपकी गरम जल्दारा है, ठीक है? अगर हम लोग हिंद महासकर की ठंडी जल्दाराओं की बात करें, तो पश्च में ऑस्टेलिया धारा, इसकी ठंडी जल्दार है, अब हम लोग बात करते हैं महासकरी धाराओं की प्रभाव की, किनका आखिर प्रभाव क्या रहता है? जब गरम धाराओं ठंडे भागों में पहुंचती हैं, तो वहां अधिक सर्दी नहीं होने देती हैं, जैसे ग्रेट बेटेंड, नौर्वी, स्वीडन, डैन्मार्ग, आदी का तामान, गल्प स्ट्रेम के बड़े भाग उत्तरी, अटलांटिक धारा की कारण आप एक चक् रहता है, इसी तरह ठंडी धारा जिस किसी स्थान की तामान पर पहुंचती हो, वहां की तामान को अतेंत नीचा कर देती हैं, जैसे आपकी क्यूराइल, लिब्रादूर, फाकलेंड की ठंडी धारा हैं, प्रभाविच छित्र में भारी हिमपात के लिए जिम्बिदार रहत गरम और ठंडी धाराओं के मिलन इस्तर पर कुहरा परता है, जो नौहन के लिए संकट की स्थिति यानि की जो नौह बहन है, इसके लिए संकट की स्थिति उत्पन करता है, कुहरा तो आप लोगों को भी परिसान करता है, जब आप कोई गाड़ी चलाते हैं, तो आपको अने से घना कुहरा परता है, जहां ठंडी और गरम धाराएं मिलती हैं, वहां मचली पकड़ने का विसाल छित बनता है, धाराओं द्वारा मचली के लिए प्लेंक्टन यानि की घास लाए जाना, मचली के लिए आदर सिस्तिति उत्पन करता है, गल्प इस्टेम धारा या प्लेंक्टन न्यू फांड लेंड तथा उत्तरपश्मी यूरोपीय तर्ट पर पहुंचा जाता है, जिस कारण यहां मत्स उत्दिव अत्यदिव बिक्सित हो जाता है, तो इस तरह से आपकी यह धाराएं थी, ज्वार भाटा, सूर तथा चन्दमा की आकर्षन सक्तियों के कारण सागरिये जल के उपर उठने तथा गेडने को नीचे गेडने को ज्वार भाटा कहते हैं, जिसके सूर और चन्दमा की आकर्षन सक्ति के कारण, आपने देखा होगा, उपर जब जल उठता है, तो उसे ज्वार कहते हैं, जैसे वो नीचे गरता है, उसे भाटा कहते हैं, ठीक है? अर्था सागरीये जल के उपर उठकर इस्थल की ओर आंगे बरने को ज्वार कहते हैं, और सागरीये जल को नीचे गरकर सागर की ओर पीछे लोटने को आप भाटा कहते हैं, इससे उत्पन तरंगों को ज्वारिये तरंगे कहते हैं कई बार आप सुनते रहते हैं इससे बिद्दुद बनाने की बात चलती रहती है उच्ची या फिर दीग ज्वारित भी आते हैं जब सूर चंदमा और पित्वी एक सीधी रेखा में होता है यानि की तीनों सूर हो गया चंदमा हो गया पित्वी तीनों एक सीधी रेखा में हों ऐसी इस्तिती आप लोग सामानता अमावस्या अत्वा पूनिमा के समय ही देख पाते हैं चंदमा ऐसी इस्तिती कब देखते हैं अमावस्या अत्वा पूनिमा के दें जब सूर्चंदमा पिथवी से समकौणी एस्थिती में होते हैं तब निम्ने यानि की लगुजवार आते हैं जब सूर्चंदमा पिथवी एक सीधी रेखा में होते हैं तब उच्च जवार आते हैं और जब सूर्चन्दमा पिथवी से समकौणी इस्तिती पर होते हैं तो यह निम्न या फिर लगू ज्वार आते हैं यह स्तिती सुकल तथा किष्ण पक्षी की अश्ट्यमी को होती हैं पिथवी से चन्दमा की अधिक्तम दूरी पर होने से उत्पन जवार को अपभू जवार कहते हैं क्या कहते है अप्वु जौर और पित्वी से चंदमा की निकत्तम दूरी के कारण जो जौर उत्पन ओते हैं अप लो उप्वु जौर कहते हैं पित्वी पर पितेक इस्थान पर पिती दिन 12 गंटे 26 मेट बाद जुआर उसके बाद जुआर के 6 गंटे बाद 6 गंटे 13 मेनट बाद आपका भाट आता है। यानि कि दो जुआर के टाइम, दो जुआर में आपका, दो टाइम अगर जुआर आ रहा है तो वहाँ एक भाटा भी उत्पन होगा, एक जुआर के अंद को चंदमा के सामने आने हैं, मैं आपके 24 गंटे 26, 24 गंटे 22 मिनिट का समय लगता है, 24 गंटे पिते किस्थान पर दो जुआर, दो बार जुआर आपका, दो बार भाटा देखने को मिलता है, ठीक है? पितिवी पर एक ही समय में दो बार जुआर उत्पन होते हैं, एक तो आपके चंदमा के सामने तथा दूसरा ठीक उसके पीछे के भाग में, चंदमा का जुआर उत्पादक बलसूर के वलकि से दुबना होता है चंदमा के गुरता कर्षण और पिथवी तथा चंदमा के कैंद पिसारी बलद्वारा ज्वार आपका उत्पन होता है जब सूर तथा चंदमा एक सीधी रेखा में होते हैं तो दोनों भी याकर्ण सकती एक साथ मिलकर कार करती है उसके पैडाम था जो आपका ज्वार उत्पन होता है उच्छे दीग ज्वार आता है उसमाई यह स्थेती आपकी पूरिमा तथा आवास्या को देखने को मिलती है देख रहे होंगे आप लोग चित्त में उच्छे दीग ज्वार यह आपका सूर हो गया चंदमा और यह आपकी पित्वी चंदमा पूरिमा आवास्या या तो फिर तूरिमा और आवास्या के दिन यह समकौण्ड बनाते हैं जब सूर पित्वी तथ चरदमा मिलकर संकौण बनाते हैं सूर तथ चरदमा के आकस्टपल एक दूसरे के विपरीत कारी करते हैं वो फईडाम्त आपके निम्नज्वाल लगुंज्वाल देखने को मिलते हैं या स्थिति किटी किट पक्ष और सुक्ल पक्ष की अश्टिमी को हमें देखने को मिलती है यह आप देख रहे होंगी चित देखिए पित्वी चन्दमा और सूर निम्ल लगुजी पार एक सब्दा आप सुनते रहते हैं कोरल रीब प्रवाल भीतियां प्रवाल गित्तियां कोरल रीब प्रवाल भीतियां का निर्माड मूंगा संग सिलिन्टेटा जीवों के अस्थी पंजरों के समेकन एवं सयोजन द्वारा होता है प्रवाल भीतियों के निर्माड किस से हुता है मूंगा जो आपके संग सिलिन्टेटा जीवों के अस्थी मंजर के समेकन और सयोजन से आपके प्रवाल भीतियां बनती है कुछ उस निकटी बन दिये सागरों के उतले सागर के तटों के सारी प्रवाल पोलिप द्वारा निर्मित भीति को आप लोग प्रवाल भीति भीत्री कहा जाता है इसके निर्मार में अनेक घीमों का युगदान होता है जैसे आपके केल्सियम सेवाल हरा सेवाल इस्टो माट्टा पौरा ट्यूडरस गेस्टो पोरस इन सब का युगदान भी इसे की निर्मार में होता है प्रवाल के विकास के लिए एक तामान सही होता है 20-25 डिगरी सेल्सियस और 200 मीटर की गहराई स्वक्षजल औसत सागरी लवड़ता इसके लिए 35 होनी चाहिए मिलीवाल यह इसके लिए आदर्स दसा है रचेना के या आधार पर आप लोग प्रवाल भीति यूंदा महादूईपिय किनारी या दूईप के किनारी दिर्विन्त हने बलाली प्रवाज भीति को आप लोग तटीय प्रवाल भीति कहते हैं इवित्या मकाउद्वीब, दच्छडी फ्लोरिडा, मलेसिया, भारत के मननार की खाड़ी और अंडमान में हमें देखने को मिलती है दूसरी है आपकी अवरोधक पिर्वाल वीत्री सागरिये तट से कुछ दूर, सागरिये तट से कुछ दूर किंतु उसके समानतर समानांतर इस्तित बेहदाकार बेपाल वीत्री को आपको आवरोधक पिर्वाल वीत्री कहते हैं इसकी लंबाई 1900 किलोमेटर और चोड़ाई 160 किलोमेटर होती है विसकी सबसे बड़ी पिर्वाल वीत्री आपकी आउस्ट्रेलिया के उत्तर पूरवी तट पर ग्रेट बेरियर रीव है जो आवरोधक पिर्वाल वीत्री का उधारान है कौन ग्रेट बेरियर रीव इसकी लंबाई आपकी समानतर 1900 1900 किलोमेटर और चोड़ाई 160 किलोमेटर फ्रयापका वल्याकार पिर्वाल वीत्री यह दुईपी है चलमगन पठार के चारों और अंडा का रूप में बाई जाती हैं गोड़े की नाल या मुद्धिका के आकार वाली पिर्वाल वीत्री को एटॉल कहा जाते हैं जैसे आपकी फुराफूटी फुराफूटी एटॉल पिर्वाल बिरंजन कोरल बिलीचिंग जब सागिरियत तामान में बिद्धी हो जाती है तो पिर्वाल सेवालों को अपने सरी से निकाल देते हैं जिसके कारण पिर्वाल का आहर नहीं मिल पाता हुए मर जाते हैं इसे ही पिर्वाल बिरंजन कहते हैं सेवाल के निकल जाने में प्रवाल स्वेत रंके हो जाते हैं इस पे इसे प्रवाल बिरंजन करते हैं प्रवाल बिरंजन हिंद महासागर में अधिगवार पाए जाते हैं किसमें आपकी हिंद महासागर में चलिए अब देखते हैं महासागरिये निच्छेप के बारे में ओसियन डिपो साइट साइट से बेसमस्त आउसाद जो महासागरिये नीतल पर अनन्त समय से जमा होते चले आ रहे हैं उसे महासागरिये निच्छेप कहते हैं सागर में ये निच्छे कई सावनों से प्राप्त होते हैं, कुछ निच्छे इस्तल से नदियों द्वारा, लहरों द्वारा, हवा द्वारा, अवसाद रूम में प्राप्त होते हैं, कुछ निच्छे समुद्री पौदों, जीवों के अवसेस के रूम में प्राप्त होते हैं यह आपके लवड की तरह ही जमा होते हैं आप देखते हैं कि नदी के द्वारा बहा कर ले जाया जाता है लवड और वो आपका समद में मिला दिया जाता है इसी तरह निच्छे भी आपकी नदीयों और हवारों के माध्यम से भी जा सकते हैं मासागरिये निच्छे आगाद रोप से नीतलों पर विभिन पर्तों की रूम में जमि होते हैं जेने निलने बलेखित पिकाल स्थ में बरगी कित किया जा सकता है भूमिच इस्थलिये निच्छे गंबी सागरिये निच्छे तो सबसे पहले बात करते हैं भूमिये, भूमिच, इस थली ये इस निच्छे इस थल से विमेन साधनों द्वारां बहुत से पदाल्त आसंगटित रूप से महा दूईपिये मगन तट तथा मगन ढ़ालों पर जमा होते हैं आउसाथ के साथ साथ ज्वाला मुकी, पदाल्त, तथा समुद्रिये, जीव, जन्तु, तथा पौधों के आउसेस भी बित्दमान रहते हैं इन पदाल्तों के आकार में परियाप्त विवन भिन्निता होती है, अता सागरों में इनके निच्छेपण में तरणी कर पाये जाता है, क्या पाये जाता है, सरणी कर कड़ों का आकार उनकी बनाबट और रसाइनिक संगठन के आधार पर भूमिच पदार्थों को तीन भागों में विववब्त किया गया है, जैसे आपकी बजरी, रेत, सिल्ट, मिट्टिका या कीचड इन निच्छेपों में अधिकास कड़ कठोर इस्पिटिक होते हैं, जो रसाइनिक परिवतन से कम प्रभावित होते हैं, परन्तु मुलाइम कड़ के पंग के निर्मार में साइक भी होते हैं समुद्रों में पाया जाने बाला पंग, निच्छेपरम के आदार परतीन भागों में बाटा गया है कौन-कौन? गंबीर साघ्रिय निच्छेप ये निच्छेप सावानता आगाद साघ्रिय तल और महा साघ्रिय गर्फ में मिलते हैं आपकी इस पेकार के निच्छेपों में साग्रिय जीब जन्तू तथा साग्रिय वनस्पतियों की अधिक्ता होती है अन्य पदार्थों में ज्वाला मुखी राक और एलूमेनियम के सिलीकेट तथा मैगनीज कर पाए जाते हैं इस पंक कहलते हैं क्या कहलती पंक खिए जो आपके हल्के बूरे रंके होते हैं जीवों में कुछ गलन सील तत्था कुछ आगोलन सील तत्थों से बने होती है इनको चुना पादान या फिर सिल्का पाढ्र दो चु सबादान क्या आता है फिलिप लेक फिलिप लेक ने गंबीव सागरिय निच्छेपों को दिये गए चार्ट के अमसाल विभादि किया है देख लिजे से गंबीव सागरिय निच्छेप इसे दो भागों में यहां बाटा गया है कार्वेनिक निच्छेप और दूसरा है अकार्वेनिक निच्छेप फिर कार्वेनिक निच्छेप को भी दो भागों में बाटा गया है चूना पिधान और सिलिका पिधान और यहां आपके अकार्विनेक निच्छेप को भी दो भागों में बाटा गया है लाल, मितिका और उलिका, धूली यहां इसका काम करतम होता है कार्विनेक निच्छेप को दो भागों में बाटा गया था जिन मैं चूना चुना को भी दो भागों में वाट दिया है नोंने गिलोबी जेरीना पंक और दूसरा है टेरो पोर्ड पंक और सिलिका पिदान को भी दो भागों में वाटा है डायटम अपंक रेडियो लोरिन पंक तो यह सागरीयन इच्छे अब चलते हैं हम लोग महा सागरी और महा दूइपिये खनिश संसादनों पर आपके लिए बहुत ही मंत्पूर रहते हैं खनिश संसादन पितवी के गरब यानि के आंतरिक भाग से निकाले जाने वले पदार्थों को हम लोग खनिश पदार्थ कहते हैं क्या कहते हैं? खनिज पतान, जैसें लोहा हो गया आपका, और क्या ख हो गया? लोहाद चान्, सौना- खनिज पतान प्राक्तिक रोप से निकलने वाला हो ऐ पतान्त है. जिसकी अपनी बहुत्तिक बिस्षिंस्ताइं होती है और जिसकी बनावट को रसाइनिक गुड़, आप लोग खनन या फिर उत्खनन कहते हैं आप लोग कई बार सुनते रहते हैं कि उत्खनन हो रहा है या खनन हो रहा है सौनी का खनन करवा रहा हूं लोहे का खनन हो रहा है तो यही है कम गहराई पर जो खाने होती हैं उने हम लोग खुली खाने कहते हैं और अधिक गहराई पर खोदी जाने वाली खानों को कूप खदान कहते हैं क्या कहते हैं कूप खदान खनिज पदार्टों को आप लोक तीन भागों में भीवाजीत कर सकते हैं पहला आपका धातवी खर्ज इसमें आपके क्या-क्या लोगा हो गया तामा टेन जसता सिसा चांदी सोना अधि धातवी खर्जेओं को भी आपके दो भागों में बाढ़ती है गया है कौन वाँ से लोए धात्वी खनिच जैसे लोहा हो गया इसमें मैगनीज हो गया कोबाल्ट दूसरा है आपका आलोए धात्वी खनिच जैसे ताबा सीसा जस्ता सौना चादी खनिचों को दूसरा पिकार है आपका अधात्वी खनिच इसमें आपकी सामिल है कंदक हो गया जिप्सम एसवेश्टस तीसरा है आपका खनिच हीनन जो आप लोग देखते हैं कोईला पैटॉलियम प्राक्तिक गेस अडू यह आपके खनिच इधन हो गया है यह भी आपके लि रहते हैं एकोनोमी के लिए इसके इलाबा आपने देखा होगा कि नमक, प्लैंगिटन, खाद पौदे, मचलिया, सीब एवं कई पिकार की जीब जन्तु और पौदे भी प्राप्त होते हैं सागरों से, महासागरों से और महादीवों पर जैम मंडल, जीव मंडल, स्थन धारियों के आकाल तक के जीव पाय जाते हैं, जीव मंडल कहलाते हैं, यहां मनुस्य से लेकर सभी प्राणी जीवित रहने के लिए एक दूसरे से, तथा जीव मंडल द्वारा जुड़े होते हैं, आप अगर समझे हैं कि आप समझ सकते हैं, देखी आगर सोची मैड सांप ना हो सांप के वाद नेवला ना हो नेवला के वाद सेर आप कुछ भी ले लिजेस तरह से हम एक दूसरे पर निरुभार रहते हैं कि समझ रहे हैं अगर एक सोचिए कि एक अगर किसी का भी अस्तित धर्दी से खतम होता है तो हम पर असर पढ़ता है इसका अब समझ सकते हैं आप लोग तितिलियां खतम हो रही है तो उसका फसलों पर देख रहे हैं आप लोग क्योंकि फसलों का जो उतपादन होता था पराग्दर वो तितलीयों का ही सहरा लिया जाता था उसमFirst तो तितिलियां हमारे लिए नुकसान दायक नहीं थी फायदे लायक थी लेकिन अब देखने को नहीं मिलता है फसलों के वह पादन चमता भी गरती आ रही है तो हमें हमारे लिए अकेला धर्ती नहीं है जितना हमारा कप जाये धर्ती को उतना ही सबका अधिकार है बस क्या है क हम थोड़े लालची हैं अपना धरम भूल जाते हैं अपनी लालच बढ़ा लेते हैं अब आप पेग गाय को दिख सकते हैं वो अपना धरम निवाती है दूद देती है अगर आप उसे पालते हैं वो अपना कम से कम धरम तो निवा रही है लें हम में से अधिकतर लोग अपना दरम ही भूल चुके हैं जी मंडल के प्राणियों को मुक्ता दो भावों में बाठते हैं जन्दु जगत वो दूसरा पादब जगत जन्दु जगत और पादब जगत पितवी के तीनों परिमंडल इस्थल, जल और वायू आपस में परस फरीक तिरिया करते हैं एक दूसरे को किसी ना किसी रूप से प्रभावित भी करते हैं इस्थल मंडल, जल मंडल, वायू मंडल उधारन के तोर पर लकडी अथवा तथा खेती के लिए बनों का काटा जाने तो इससे डहलुआ बाग पर मिट्टी का कटाव तेजी से होता है और आप समझ सकते हैं कि ओक्सीजन की कमी होती है ओक्सीजन की कमी होती है तो मानों प्रभावित होता है मानों प्रभावित होगा तो अन जीब जन्तू प्रभावित होगे और पर आपकी धर्ती प्रभावित होगे यसी प्राक्तिक आपदा हैं जैसे आपका भूकम, बभूस, कलन, हेमस, कलन, आधी से पितवी की सतय में परिवतन आ जाता है यानि कि हम पर्यावर्ण को जो नुकसान पहुंचा रहे हैं उसी का पैड़ाम हम लोग भुगतते रहते हैं समय सवाइबा जीलों नदियों में दूसरे पदार्थों की पिरवावित होने से उनका जल मानों की इस्तिमाल की लायक भी नहीं रह जाता है या जल दूसरे जीवों को भी नुकसान पहुंचाता है कारबन डाई ओकसाइड बायू का एक महत्वून घर्टक है आपका आप लोग जानते हैं लेकिन कारबन डाई ओकसाइड की मात्रा में बिद्धी के कारण पित्वी के तामान में बिद्धी हो रही है इसे भूम अंडली ये तापन कहते हैं क्या कहते हैं भूम अंडली ये तापन एक बात हमेशा याद रखिए कि हमारी पिधवी संतुले है इसे मतलब तुमारी जिरूरत नहीं है बस इस इस हिच्छेडचार मत करिए आप समझे हैं कि ऑक्सीजन बढ़ा दें तो ऐसा संभाव नहीं है अगर आप पेट लगाते हैं तो आपको फायदा होगा हमें परियावाण को बचाने की आवस्टा नहीं है बस उसे परेशान ना करें उसे मिटा है ना वो अपने आप बचा रहे हैं क्योंकि हमारी इदनी आउकाद नहीं है कि हम परियावाण की सुरक्षा कर सकते हैं क्योंकि जिसने हमारी सुरक्षा की हो हम उसकी सुरक्षा कहां कर सकते हैं बिस्तु के बन बिस्तु में बन नेमलिकित पिकार क्यों होते हैं पहला आपका ऊष्ण कटी बंदिये सदावार बन वह बन विश्बतिये पिदेश है और ऊष्ण कटी बंदिये पिदेशों में पाय जाते हैं आपके उठने कटी बन दिया सदावार बन कहां कामा जाय देते हैं आपके विसुबतिये रेखिये पिदेश और उठने कटी बन दिया पिदेशों में यहाँ पर 200 cm से अधिक वर्सा देखने को मिलती है यहाँ पेडों की पत्तियां आपकी चौडी होती हैं कैसी होती है चौणी पिर्मों क्रिस्थलों में आपके अमेजन जायरी की बेसिन पश्चिम अफिका के तटिये पिदेश मलेसिया तटिये म्यानमार कंबोडिया वेतनाम इंडोनेसिया निवगवाना आधी छित्रों में फैले हुए इन बनों में आपको वह महोगनी हो गया आ और उस नीक टीवान दिया जनजावतों को अब रोध की रूम में कारीकरते हैं मैंगो बह हमारे लिए सुरक्षा की तरह सुरक्षा करते हैं हमारी आप ने सुनाओ भारत का मद सुंदर बनमें मैंगो बनों का उधारन आहने जो चक्कबाद को रोकता है फिर हैं आपकी उस निकटी बंदी ये मानसुन बन ऐसे बन म्यानमार्थ, थाइलेंड, कमबोडिया, लाउस, बेतनाम, भारत की कुछ भावों में उत्तरी ऑस्टेलिया और पूरवी जामा में देखने को आपको मिलते हैं इस बन में आपके टीव हो गया बास, साल, चन्दन, कठलता, बबूल, योकेलिप्टस, आधी पाये जाते हैं अधिकास ब्यक्ष परण पाती होते हैं, कैसे होते हैं? परण पाती फिर आप सुनते हैं सीतोष सदाबहार बन, ऐसे बन चेत्रों में साल बर वर्सा देखने को मिलती है सीतकाल में ताबमा ने आगा, फिरा 10 सेंड सेल्सियस से अधिक होते हैं ब्यक्षों की पत्तियां चौणी होते हैं, कुछ ब्यक्ष परण पाती भी होते हैं ये बक्ष दच्चडी ये बन आपके दच्चडी चीन, दच्चडी जापान, दच्चडपूर उस्टिलिया, अफीका में नटाल, तट दच्चड ब्राजील, दच्चडपूर भी सहयुद्रा जमेरिका में देखने को मिलते हैं इस बन में आपके बास बांज हो गया, कपूर बास, यूकेलिप्टस चीड, क्यूबिक, को, अक्रोट, है कोरी, बिलेक बुड, आयरन बुड, बॉटल, आदी पर आपके आते हैं भूमद्द सागरिये बन, भूमद्द सागर के निम्न, चेत्रों, दच्चन पश्चिम ऑस्टेलिया, दच्चन पश्चिम अफिका, मद्द चेली, कैलिपॉनिया में ऐसे बन आपको देखने को मिलते हैं इस बन में बार, यूकेलिप्टस, देओधार, साइपरस, मैक्विश, फ्रांस, चैपरेल, कैलिपॉनिया में आदी पाये जाते हैं आपको देखने को मिलते हैं इन में सीथ, फिर आप देखते हैं सीथ सितोष्ट बन, एबंचित पश्चिमी यूरोप, पूरवी सहिवतराज अमेरिका, उत्तरवी चीन, उत्तरी जापान कोरिया, देच्चन चीली, आदी में देखने को आपको मिलते हैं इन बनों में आपने बाज देखा होगा, अखरोट हो गया, पॉपलर, हिकोरी, बीच बादाम, चेरावेल, मैपिल, देवदार, इसपूस, आदी देखने को मिलते हैं फ्रे आपका टेगा बन, फड़बाती बन, एवन आपके चित यूरिस्याई, चित उत्तरी अमेरिका में पश्चमी तट से, पूर्वी तट का चित, मद्धक चांसी है, गहां से इस्थलों, और धुर्पी है, टुन्डा पिदेशों के मद्द देखने को मिलते हैं इसमें आपके इस्पूस हो गया चीड, विस गरजय, साइफरस, देवदार, यह आपके बन देखने को मिलते हैं विस की प्रमों की बनस्पतियों की बात करें अगर हम लोग, तो इनमें देख सकते हैं आप लोग, जेरोफाइट उषण कटी बन दिए मरुस्थलिए चेत्रों की बनस्पति आपकी जेरोफाइट हाइग्रोफाइट, यह आपकी दलडली और भूमद रेखिये, विसवती यह, उषण आद्यता वाली बनस्पतिए Hydrophite जल पिलाविद चेतरों की बनसपती है Halophyte ये नमकिन चेतर में पाई जाने वाली बनसपती है Topophyte आपकी उस्ट कटी बंदी है जल वायो बाली घहांस और एवं बनसपती चेतरों में पाई जाती है Lithophyte कडी चट्टानों में उगने वाली बनसपती होती है मैसोफाइट यह आपकी सीटोष्ट कटी बंद छेत्त की बनस्पति है कि रायोफाइट टुन्ना एवं सीट प्यधान चित्रों की बनस्पति है आपकी इससे आपका कुश्चेंस अधिकतर बार देखा गया है यह आप तो PPCCS जो आपका UPPCS होता था उसकी फ्रिलेम्स में हर बार इससे कुश्चेंस बनते थे अभी भी आपके आते रहते हैं से तो आपको याद रखना है यह मैदान है और यह छेत थे आपके जैसे आपका पेरी है यह आपका उत्री अमेरिका में देखने को मिलता है Istepi आपका यूरेसिया में, Parkland या आपका दचठी अफिका में, Weds दचठी अफिका में, Pampas अर्जंटीना में Campos ब्राजील में, Savana अफिका मह दिम में, Lanoos, Gwana में, Downs आपके Australia में देखने को मिलता है तो इनं ever रही है आपको जो फ्रूंस आपको जो से याद रखनी में तो आप इन्हें याद रखना है उत्थर हैं आपके महादीप क्या हैं महादीप समुद्ध तल से उपर उठे हुए पित्थवी के विसाल भुबाग को आप लोग महादीप के नाम से जानते हैं एसिया महादीप हो गया ऑस्टेलिया महादीप हो गया अफीका महादीप हो गया यूरो महादीप हो गया उत्तरि अमेरिका धिश्री अमेरिका के हैं इस्धी बात Persian अगरय हीत आपके महादीपों के अमलोब बात करें तो इसमें आपके सामेल है एसिया यूरोप उत्री अमेरिका दच्डी गोलार्थ की बात करें अंगलत तो इसमें आपके आुस्टलिया और अंटार्किटिका है सीधा सा मतलब यह बता रहे हैं कि आपकी भूमत रेखा हो गई इस आब दच्डिय अमेरिक यू आपके है और अफीक अपावेच जोब दसकता है या निकित्तितमown year ओर यूट्षी गोलाज में वह इसका इससाशन और दच्डिय गोलाज में वीस देखने कुलता है कौन-कौन्ट अफीक्हामधी कमादी को या यह शीत JAC अगर हम छेतफल के बाद करें छेतफल की घटते किरम में महादीपों की बाद करें तो सबसे बड़ा आपका एसी आ है आपको पता हुगा उसके बाद अफी का महादीप है आपका उत्तरी अमेरिका है दचडी अमेरिका है अंटार किटी का है एउरोप है सबसे चोटा आपका देखते हैं लग यहां कि शेया देखते हैं जणसंक्या बैस को देखते हैं। कि दारत करें आपकर लेए करक में सबसे चाह कीडा है याद रखे डारेक्ट कोुस्चन सuba जाते हैं। सर्वादिक जन संख्या वाला देश चीन आपका भारत दूसरे नंबर पर है यहां सर्वोच सिखर यानि कि सबसे उंचा विंदू कौन सा है मांट एवरेष्ट इसकी मुचा ही है आठाजार 848 मीटर कभी कभी यहां 50 भी देदेगा तो आपको याद रखना है कोई दूसरा आता है वो इसकी लंबाई मांता है तो अलग बता देता है और कोई अलग आता है तो 4850 की बीच इसमें विवाद बना रहता है सबसे गहरा गर्थ है या चैलिंजर गर्थ यह आपका पिसांत महासागर में फिलीपिन्स के बाद पास देखने को मिलती है सबसे उचा पठार पामीर का पठार है जिसे आप लोग विस्व की चत के नाप से जानते हैं विस्व की चत के नाप से बड़ी जील आपकी केस्पियंस आगर है रूस मही आपकी सबसे गहरी जील बैकाल जील है एवी आपकी रोस में हैं सबसे गर्म इस्थान है आपका तुरबट वलूचिस्तान पाकिस्तान में यहांका तामान 55 दिग्री सक्षी माप आगया है अगर सबसे ठंडे पैदेश की बात करें तो इसमें आपका वर्को यांसक साइवेरिया में हैं यहां का माइनस अर्सट डिग्री सेल्सियस पामान दरच किया गया है सरवादिक बर्सा वाला इस्थान की बात करें तो मौसिन राम यह आपका मेगहल है भारत में देखने को मिलता है पूर्वी भारत में सबसे बड़ा देश आपका रूस छितफल में है सबसे छोटा देश माल्दी पर आपका छितफल में सबसे लंबा रिलमार ट्रांस साइवेरियन है इसकी लंबाई है 929 यह आपकी मासकों से सुरूम होता है और विलाडी बोश्टक तक जाता है सबसे लंबी नदी है यांसी यह आपकी चीन में है इसकी लंबाई है 5797 किलूमीटर किसनी 5797 किलूमीटर तरह आपका अफी का अफी का महादी इसमें सबसे बड़ा देश है आपका अलजीरिया सबसे चोटा देश है मेटो सर्वुच बिंदू है मांट कीली मन जार हैं कितनी है यसे आपकी यां मांट अबरिष्ट आबने दीखी थी तो यह आपकी मांट कीली मन जार है इसकी मुझाई है 5,895 मीटर निमनतम बिंदू है आपका असाई जील समुद दितल से 156 मीटर नीचे है आपकी सबसे गरम इस्थान है आपका विस्थ का जल अल अजीजिया लीविया यहाँ आपका 98 डिग्री सेसियस 2-3 सेप्टमबर 1922 के अनुसार यह है तो याद रखना विस्थ का सबसे गरम इस्थान यही है सबसे लंबी नदी है आपकी यहाँ नील नदी इसकी लंबाई है 6,650 किलोमीटर कितनी? 6,650 किलोमीटर सबसे बड़ी जील है वेक्टोरिया नील नदी का उदगम आपका यही से निकलती है आपकी नील नदी विस्थ पिसिद पैरामिड इस फंक्स यह आपका मिस में देखने को मिलता है विस्थ का सबसे बड़ा मरूस्तल सहारा मरूस्तल है इसी देश में आपका अफीका दच्चड अफीका है सबसे बड़ा देश इसकी बात करें अगर चित पल में तो यहां कनाड़ा देखने को मिलता है सरवुच बिंदू की अगर बात करें तो मांट मेकेनले इसकी उचाही है आपकी 6194 मीटर अगर निमनतम बिंदू की बात करें तो मिर्ट गाटी है डैथ बैली याद रखिए मृत गाटी इसलिए बोलते हैं से इसमें कोई भी जीव पनप नहीं सकते है यानि की जीवन संभाव नहीं है सबसे छोटा देश है सेंट फीरे सबसे लंबी नदी यहां है मिसोरी ताजा पानी की विस्व की सबसे बड़ी जील आपको सुपीयर जील देखने को मिलती है महान जीलों का महादीप कहा जाता है से यहां कौन-कौन सी जील है सुपीयर हो गया मिसीगन हो गई हीवरन इरी ओंटिरियों यह सबी जील है आपकी उत्री अमेरिका में देखने को मिलती है विस्व का सबसे बड़ा बंदरगा आपका निवार्ग है कौन सा निवार्ग बिसका बैस्तम अगर माद हवा एकडिकि बात करें तो यह आपका निवार्ग केनेडी हवाएकड़ा विस्व का सबसे बड़ा रेलेवे जंक्सन की बात करने तो इसी कागो सेवदराज्य अमेरिका में है सबसे गरम तथा सुस्क षिस्थान की बात करने तो मौद की घाटी यहां आपका संतावन डिग्री सेल्सियस ताबमान देखा गया है यलो इस्टॉन नेशनल पार्क में ओल्ड फिट्फुल नावगविस्टु का सबसे बड़ा गीजर है खर उसके बाद है आपका दच्छडी अमेरिका कौन सा दच्छडी अमेरिका इसमें आपका सबसे बड़ा देश देखने को मिलता है ब्राजील कौन सा ब्राजील सबसे चोटा देश मिलता है आपको फॉक्लेंड दुई सरवुच परवत है आपका ओजस डेल सलाडू इसकी चाहिए साथ जाल चौरासी मीटर निमनतम बिंदू यहां वाल्डेश प्राजील माइनस 39 डिगरी सोरी माइनस 49 दिसमलो 9 मीटर विस्व का सरवुच सक्क्रियेज वाला मुखी कोटो पैक्सी आपका इंडीज परवत पर यह देखने को मिलता है विस्व की सरवादी कुचाई पर इस्थित जील नौका इन यह आपकी टीटी काका है पेरो बॉलिविया सीमा पर इस्थित आपकी टीटी काका जील ठीक है विस्व की सरवादी कुचाई पर इस्थित राजधानी की बात करें तो लापाज है यह आपकी बॉलीविया की राजधानी है इस्थल आउरोधु देश की बात करें तो बॉलीभिया उपर आगवे हैं सुस्क्तम छित की बात करें तो एरीका है यह आपका उत्री चिली में है सबसे बड़ा नंगर रिओडी जिन रोग यह आपका बिराजील का नंगर है विश्व का सरवोच जलपेपाथ एंजल्स वेने जोला मिश्टेते यह आपका विश्व का सरवोच जलपेपाथ है पर मुख भोगोलिक लक्षन की बात करें तो एंडीच परमत माला जो विश्व की सबसे लंबी तथा हमाले के बाद दूसरी सबसे उची परवत्माला है देखे बिसकी सबसे लंबी तो है लेकिन उची पहले आपकी हमाला है उसके बाद NDJ उसके बाद आते हैं आपके Europe में याद रखे कुछ देश ऐसे हैं जो Europe में भी आते हैं और Asia में आते हैं जैसे आपका रोस हो गया, तुर्की हो गया आपका, इस तरह ही कि कुछ देश हैं जो इगरोब महादीन में भी आते हैं, और एसी हमें भी आते हैं, तो सबसे बड़ा देश है रोस, सबसे छोटा देश है वेटिकन सिटी, सरवोच बिंदू है माउंट एलबरुस, इसकी उच नीव, इसकी लंबाई है 2842 किलो मीटर, सबसे लंबी नदी, बोलगा नदी है, इसकी लंबाई है आपकी 3690 किलो मीटर, विसका सबसे उत्तर में इस्तिस सहर है आपका हैमर फास्ट, यह आपके नारभी में इस्तित है, कहां नारभी में, सबसे मत हूँ रेल मार्ग अगर ब थेओवड ततों का देश है आपका नौर्वेय, सबसे पिरमुक भोगुली क्लप छड़या का अलपाई है, किल परवत्तंथ हैं अलपाइन परवत्तंथ फिर है आपका अंगला मादीप औस्टेलिया यहां का सबसे बढ़ा देश है आपका औस्टेलिया, सबसे चोटा देश है नौरू और सर्वोच बिंदू है आपका मांट कुसी उसको इसकी मुचाई है 2228 मीटर निमनतम बिंदू है आयरजील पिरमुक नदी है बेसिन मरे डालिंग यहांकी पिरमुक नदी बेसिन कौन से है? मरे डालिंग सबसे बड़ा नगर है यहां सिडनी पिरमुक भोगोली लक्चन है ग्रेट बेरियर रीब खोच करता है इसके कैप्टन कुक और स्टेलिया महादीप के कोच करता कौन है? कैप्टन कुक सबसे गरम स्थान है किलोन कंट्री सबसे लंबा रेल मार्ट ट्रांस और स्टेलियन रेल मार्ट सबसे बड़ा बंदर का सडनी याद रखे सभी महादीपों के अब लोगों ने देशों की बारे में बात की थी आपको यादो मैप्स में सभी देखों को देशों और सभी महादीपों को अच्छे से पढ़ लिया था मैप्स का सहारा लेकर भी पढ़ा थो हैं फिर आपका एक महादीप अंटार्ग टिका विस्व का सबसे ठंडा इस्थान है दच्छेडी दुरो माइनस 95 डिगरी सेल्सियस सर्वुच बिंदू है बिंसन मैसिप एक मात्र सक्रिय जौला मुंक्री म 2853 मीटर सबसे लंबी नदी ओनेक्स कौन सी है ओनेक्स तो यह थे आपकी महादीप इसके बाद आपके महादीपों के कुछ मत्मूर्टत्या भी दिये गये हैं यह यह भी आप लोग याद रखिए सबसे पहले देख लीजी एसी आके 8 है एसी अविस्व का सरवादिक स्षेथफल और स्रवादिक जनसंख्या यानी 40पी 30प आपके इस्षेथफल में यह निबास करती है यान कि च्थेथफल में भी आपका इसीया बड़ा है और जनसंख्या में भी A.C.I ही आपका बड़ा है A.C.I में आपके 59 देश सामेल है A.C.I महादीब कच्छेत्वल आपका 4 क्रोड 38,22,000 बर्ड किलूमीटर है 4,38 20,000 कितना 4,38,20,000 बर्ड किलूमीटर अगर हम लोग वोगोलिक इस्तिति की बात करें 77 डिगरी 3 मिनिट उत्तिरियक चांस पर कैप मिस सेलू सुकिन और सबसे दचडी चेत इसमें सामेल है कैप टीजी तुरू जो आपका मलेब रादीम में देखने को मिलता है 199 डिगरी 40 मिनिट फर्चिम देशाउंतर पर कैप मिस डेनेवा सबसे पूर्वी विंदू है इसका इस मायदीप का दो तेहाई भाग आपका सीतोष्ट जलवाई चित में पढ़ता है कितना? दो तेहाई भाग यहान एक पेकार की आपकी बनस्पतियां जैसे टुन्डा, टेगा, संकुधारी बन मिस से के बन चौड़ी पक्ती वाली पढ़apate बन इसके बाद बनस्पतियां परिजातियां पाई जाती अ ECR में विस्व की सबसे गहरी जील जैसे आपकी बैकाल जील जो दharadal से आपकी 741 मीटर गहरी है 1744 मीटर गहरी है ECR में विस्व की सबसे बड़ी जील केस्पियन सागर है जिसका चित फल है आपका 3,41,800 वर्ट किलोमीटर चित विस्व की सरवादी कुचाई परिस्थित जील हिमाले चित में इस्थित पंच पोकरी जील है विस्व की सरवादी कुचाई परिस्थित जील कौन सी है पंच पोकरी जील एसिया में सरवादिक गरम इस्थान इसे बात कर चुके हम लोग पहले भी तुरवट वलूचिस्तान पाकिस्तान ये आपका 30 मई 2017 को यहां मापा गया था चमवन डिगरी सेल्सियस तथा सरवादिक ठंडा इस्थान वर्खोयास्क साइवेरिया में माइनस उननत्र डिगरी सेल्सियस तामान मापा गया एसिया में हरपर जाति के लोग मिलते हैं आपको एसिया में विष्षका 94 34 जुट बानवे 22 पèseouch पर पितीसद आपका रवरड 93 पितीसत आपका धान 뽑 01ी 24 आपका चाय, 61.3 आपका खजूर और 87.3 आपका भैस देखने को मिलती हैं किसमें एसिया महादीप में बिसका सरवादिक जनसंख्या वाला देश बिसका सरवादिक जनगनत क्या जनगनत का सिधा समतलब है कि एक क्लू मीटर में या कितनी जनसंख्या रहती हैं उसे ही जनगनत कह देते हैं मकाव कौन सा है मकाव देश है सरवादिक जनसंख्या गनत में बिसका सरवादिक डाग घरवाला देश आपका भारत है बिसका सरवादिक डाग वाला देश कौन सा है भारत ASEA का सबसे बड़ा गाउं भारत में उत्तर पिदेश की गाजीपुर जिले में गहमर गाउं है याद रखी UP PCS में आपका पूंच ले या फिर UP State एक जाम में कोई भी पूंच सकता है ASEA का सबसे बड़ा रेलवे तंथ भार्टी रेलवे तंथ है ASEA भासा के सब्द आसू से ASEA सब्द की उत्वत्ती हुई जिसका अर्थ होता है पूर्व संभाव था सरव पितम इउनानीयों ने ASEA जो उनकी भूमी के पूर्म में इस्तित्ते सब्द का परियोग किया था किनोंने इउनानीयों ने A.C.A. महादीब में सबसे सुस्कितम इस्थान आपका अधन यमन है जहां 12 बरसा का ओसत मात आपकी 4.6 cm यानि की 4.6 cm देखने को में मिलती है A.C.A. महादीब का सबसे बड़ा देश आपका रूस है चेतफल में इसका चेतफल है 1.70,75,200 बड़ किलो मीटर और सबसे चोटा देश मिलता है आपका मालदीब चेतफल में इसका चेतफल है 298.2 km कितना? 298.2 km रोस का चेतफल A.C.A. यूरो को मिलाकर 1.71,25,200 बड़ किलो मीटर देखने को मिलता है आपको बताया था ना कि रूस हैसा देश है जो A.C.A. में भी आता है और यूरो महादीब में आता है दोनों में A.C.A. महादीब का सबसे बड़ा दूइब बोईनीगों दूइब है इसका चेतफल है 7,5,100 बड़ किलो मीटर A.C.A. महादीब में सबसे अधिक तामान बस 1942 में इसराइल में तिरत करमेल नामकिस्थान पर चंग्वन डिग्री सेंटीगेट अलिखित किया गया A.C.A. महादीब में सबसे नियूंतम तामान आपका 1933 में O.M.A. आकॉन रोस में – 68 डिग्री सेंटीगेट अलिखित किया गया था ऐसी या महादीब का सबसे अधिक बरसा बाला स्थान मौसिन राम मेगालय भारत में आपका यानि की सबसे जानगा बर्सा आपकी मेगालय में होती है मौसिन राम जहां आपकी बर्सा का उसत 11187 सेंटीमीटर देखा गया है कितना कितना एक हजार एक सो सतासी सबसे जाना 1187 सेंटीमीटर आगे आपका क्या है विसकी सबसे उची रेलवी लाइन का निर्माद आपकी चीन देशने की है किसने चीन चीन के च्छिंग या च्छिंग हाय परांद सित्रू होकर तिबबत की लिहासत तक फैली से रेलवी लाइन की उचा है आपकी 5000 72 मीटर है कितनी 5000 72 मीटर लाल सागर स्वेज नहर एसिया को आपके अफीका महादीप से अलग करते हैं एसिया महादीप के अतीप राची नेवकेस्थल खंड अंगारा लेंड रोस और गौडबाना लेंड दश्चन बारत में इस्तिव हैं आपके एसिया में विस्ट की सबसे उंचा पठार पामीर का पठार जैसे आप लोग तिबबत का पठार भी कहते हैं जिसकी उंचा ही आपकी 5000 मीटर है इसी कारण इसे विस्ट की छत भी कहते हैं क्या कहते हैं विस्ट की चत भी कहते हैं एसिया महादी में फिलिपिंस दूई समू क पास विस्ष का सबसे गहरा साथेहें गरत लिस्ते थे पिसान्त मेरियाना गरत हो कि इसकी गहरा है आपकी 11,022 मीटर में कि यह आपकी पिसांत महा सागर में pergi सबसे गहर एस्थान यह ई एएचिया में विस्व का सबसे लंबा रेलमार्ग, ट्रान्स-साइविरियन रेलमार्ग इसकी लंबाई है आपकी 9298 किलोमीटर, जो आपकी मास्को से सुरूम होती है विलाडी वुष्टक तक जाती है Asia में विसका सबसे लंबा railway station आपका प्लेटफॉम आपका गोरपपूर है उत्तरपिदेश में है यह आपका 1.3 km लंबा है Asia में विसका सरवादिक प्राक्तिक रबर उत्फादित करने बाला देश आपका Thailand है यह वही Thailand है जिसने अभी अंभान तुफान आया हुए था तो उसका नाम दिया था Asia में विसका सरवादिक मचली पकड़ने बाला देश आपका चीन है कौन सा? चाइना Asia में विसका सरवादिक अब्रक उत्खने करने बाला देश भारत है Asia में विसका सरवादिक गेहूं और चावल उत्पादन करने बाला देश आपका चीन है यानि कि गेहूं भी उत्पादन करता है और चावल भी सबसे जानदा उत्पादन करता है चीन तो यह कहानी थी आपके अब Asia महादीब की किसकी? Asia महादीब की अब हम बात करते हैं अफीका महादीब के बारे में विस्वत रेखा के दौनों और फेला हुआ यह महादीब विस्व का दूसरा विसालतम यानि की दूसरा बड़ा महादीब है यह आपका उत्री गोलाद में भी इस्तित है और दच्री गोलाद में भी कुछ इस्ता इसका इस तिसका संपूर्ण छेट पल आपका 3,370,000 वर्ट किलो मेटर कितना है इसका 3,370,000 वर्ट किलो मेटर कि तभी के संपूर्ण स्थल छेट का छेट का लगभग एक 20 पितीसद है अपिका में यूँआ है जिसे आपकी कुल गूमी ये हो गई इस मैंसे 20-30 आपका अफीका महादी में है अफीका का सबसे उत्री बिंदू कैप रास बन बेन है यह आपका सेंट 30.21 उत्री अक्छांस एबन दच्छडी बिंदू अंगुल हास है 34 डिगरी 52 मिनिट दच्छडी अक्छांस अगर पश्च्छिमे बिंदू की बात करें तो कैप पॉयंट अमा डिज 77 डिगरी 30 मिनिट पश्चिम देशांतर से सबसे पूरबी बिंदू की बात करें तो राट हामुन हामुन ए 31 डिगरी 23 पूरबी देशांतर इसका समुदृ तर्थ है 30,500 किलो मेटर लंबा क्या है इसका समुद्री टब है 30,500 किलो मीटर अफिका की बनतपतियों में उश्न कटिवंदिये सदा हरित बरशाबन से लेकर कंटीली जाड़ियां तक संबले थे या पाई जाते हैं अफिका में लगवक सभी योगों की प्राचीन तम इवं नभीन संस्कितिया पलती रहें यहीं पर आपका निग्गोटो जाती के लोगों का भिकास हुआ है आप समझते हैं कि संस्किती का पिता इसी को कहा जाते हैं अफीका को अफीका के ऊष्ट ने घास के मैदान सबाना और सीतोस घांट के मैदान को आप लोग वेल्ट्स कहते हैं यह भी आपका कहिवाल कुश्चेंस पूंच लिया गए गए कि अफीका में जो ऊष्ट घास के मैदान यहने क्या कहते हैं सबाना और सीतोस घांट के मैदान यह ने क्या कहते हैं वेड्स अफीका में आखका बुसमेन कालाहरी पिगमी कांगो बेशन बद्दू बद्दू यह सहारम और उस्थल में मिलने बाली जिन जाती हैं जैसे आप लोग अपने यहां देखते हैं भील गॉंड सहरी यह इसी तरह की अंजन जाती हैं आपकी अफी अफीका में विसका विसकी सबसे लंबी नदी नीलनदी इस्ते थे अफीका महादीप में आपकी विसकी सबसे लंबी नीलनदी इस्ते थे सरबादिक लॉंग काउत पादन आपके जायरे में होता है सरबादिक लॉंग काउत पादन कहा होता है जायरे में एक देश है अफी Ó इसमें आपके चमबन हैं अपीका की परवतों में atlas кас Woj मिंधारू है यहां पर आपका ज्वाल मुंखी परवत किली मंझारू है अपीका मादी में अफीका के सरवोच सिखर किली मंजार हुए इसकी उंचाई है पांच हजार आठसो पंचानवे मीटर अफीका में अभी सीन्या और दच्छडी अफीका की पठा रिस्ते थे अफीका की प्रमुक नदियों में बात करने तो नील नदी हो गई कांगो नदी हो गई नाइजर जंबेजी आदी यहां की प्रमुक नदिया हैं अभीका में विस्का सबसे गरम स्थल अल अजीज यह लीविया में है जहां 3 सेटमबर 1952 को अंठावन डिग्री सेंटीगेट ताबमान अंकित किया गया था परंतु 13 सेटमबर 2012 को विस मौसम बिज्ञान संगतन ने इसे निरस्त करके ग्रेनलेंड रेंज मित्यवाटी कैलिफॉनिया यूएस को विस्का सबसे गरम स्थान मारा था जिसका ताबमान आपका 56.7 डिग्री सेल्सियस है जिसका मापन आपका 10 जुलाई 2013 को किया गया था यह आपका 2012 में ग्यात किया गया था अगर अफीका महादीब की पिरमों की जीनों की बात करें तो बेक्टोरिया याई एलवर्ट, एडवर्ड, कीबू, टंगानिका, नियासा यह सभी आपकी अफीका महादीब में जील हैं इनमें आपका मलावी, रोडोल्ब, बोल्टा, चाड यह सभी संबले थे थे जनाएं विक्टोरिया जील अफीका की सबसे बड़ी जील है, विक्टोरिया जील अफीका की सबसे बड़ी जील है, संसार की सबसे लंबी नदी नील आपकी विक्टोरिया जील से ही निकलती है, जो 20 की सबसे लंबी नदी है ना नील नदी, यह आपकी विक्टोरिया से ही निकलती ह अफिका का आईवरी कोष्ट देश विस्व में सरवादिक कोको यानि कि 8,9,000 मीटर टन 1994 में उत्पादिक देश रहा है कोको अफिका में सरवादिक ज्वार उत्पादिक करने वाला देश आपका नाइजीरिया है कौन सा है नाइजीरिया इसका विश्म में तितीय स्थान है विश्म में कौन सा स्थान है तितीय अफिका में सरवादिक कसाभा उत्वादित करने वाला देश आपका कांगो है अपीका में सरवादिक चाय उत्वादित करने वाला देश आपका कीणिया है कौनसा कीणिया इसका विश्व में पिथम स्थान है कि अफीका मैं सरवाधिक कॉफी उत्वाधित करने वाला देश आईवरी कोष्ट है इसका विश्व में चतोर तिस था है एक बात हमेशा याद रखिए जब आपके आकड़े आते हैं आर्थिक सरविक्छन उता है किर्सी के आकड़े आते हों तो इन सभी करेंट अपेर से रुड़ना पड़ेगा इसके लिए अफीका में किम्बर्ली खान दच्षड अफीका विश्की सबसे बड़ी हीरे की खान है कौंसी किम्बर्ली खान अफीका में दच्षड अफीका गड़राज विश्क में सरवाधि स्वाधियानी की सौनी उत्पादर करने वाला देश है अपीका का जायरी, जिसे आप Kalana कांग कहेते हैं, कांग विष्ष का सरवादीख ही रहा हुटपादत देश है, दूतियय स्थान, बोद स्वाना का है इसमें, अपीका में सरवादीक बॉक्साइड उत्खनित करने वाला देश आपका गिनी है, इसका विस्व में दूतिय स्थान है अफीका में सरवादिक मैगनीज उत्खनित करने वाला देश गेवोन है इसका विस्व में पंचम स्थान है अफीका में सरवादिक फासफेट रॉक खनी उत्पादिन करने वाला देश मुरक्को है इसका विस्व में तितिय स्थान है तो विष्क के कुल इस थलीय च्छेत का इस 16.5 पी तीसत विष्क की कुल जनसंख्या का 8 पी तीसत भाग इस महादीम में निवास करता हैं यानि कि यह तीसरा सबसे बड़ा महादीम पहला एसिया पर अफी क्या उसकी बार उत्री अमेरिका उत्री अमेरिका विष्क का तीसरा किलोमीटर दो चावालीज नब्वे हजार बर किलोमीटर भोगोली किस्तिती की बात करें तो इसका सबसे उत्री विंदू मुख भूमी का केप मुर्ची सन्थ इकत्र डिग्री पचास मिनिट उत्तरी अक्षान से पूरी महादीप के केंद में मौरिस जेसब तेहरासी डिग्री चालीस मिनिट दख्षड अक्षान ग्रेंड में इस्तित हैं कहां है ग्रेंड में सर्वादिक सर्वादिक दख्षड की तरफ केप पुंटा मुरिया टो पनामा केड़ी अजीजिया प्राइदी में साथ डिग्री बारे मिनिट उत्तरी अक्षान सब्रेंड और पूर्वुत्तर सीमा की बात करनें तो केप चाल्स पच्पन डिग्री चालीस मिनिट पच्चिम सीमा केप प्रैंस ऑफ बैल्स 168 डिग्री पांच जीरो पांच मिनिट पच्चमी देशांतर परेई इसके उत्तरपूर में विसका सबसे बड़ा दीव ग्रेंड लेंड है जो आपका डैन्मार्क के दीन है किसके डैन्मार्क के इसका चितफल कितना है आठ लाग चालीस हजार बर्ट के लोगिट है ग्रीन लेंड का उत्तरी अमेरिका की खोज आपकी 1492 में कोलंबस द्वारा की गई थी किसके द्वारा कोलंबस के द्वारा उत्तरी अमेरिका की आंत्रिक भावों में पाई जाने बाली गहास की भूमियों को आप लोग पेरी कहते हैं क्या कहते हैं पेरी ग्रेट बेसिंग पठार महादी का सबसे बड़ा अंतर परवर्थिये पठारे यहां की नदियां समुद्ध तक नहीं पहुँच पाती है इस महादी का रेगिस्थान सोनोरान, एरियोना, कैलिपॉनिया तथा मैक्सिको में 3.10 लाग बर किलोमीटर चेत में थेला हुआ है और टोर नीडो कहलाते हैं उत्री अमेरिका की सुपियर जील, कौँसे? सुपियर जील, विस्थ की सबसे बड़ी ताजे पानी की जील है जो अब उत्री अमेरिका में आपकी सुपियर जील है न, विस्थ की सबसे बड़ी ताजे पानी की जील रशते थे उत्तरी अमेरिका के कनाडा का बुड वफेलो नैशनल पार्क विस्व का सबसे वड़ा पार्क है बुड वफेलो नैशनल पार्क ये विस्व का सबसे वड़ा पार्क है ये कहा है कनाडा में कनाडा के निउफाउंड लेंड और नोवो इसकोशिया के मत St. Lawrence की खाड़ी इस्तिता की St. Lawrence की खाड़ी कहां इस्तिते थे Newfoundland और Not subtle, स्कोशिया उत्री अमेरिका महाधी में छितफल की दृष्टी से Κानाडा, सबसे बड़ा और St. February सबसे छोटा देश है किसकी? छितफल की दृष्टी से डेर्ट बैली मिर्थ घाटी जो कैलिफॉनिया में इसते थे समुधतल से इसकी 86 मीटर उची है मिसोरी नदी उत्री अमेरिका अमेरिका महादीग की सबसे लंबी नदी है कनाडा की लूसी जील को एमराल्ड जील के नाम चे भी आप लोग जानते हैं कनाडा की जो लूसी जील है इसे आप लोग एमराल्ड जील के नाम से भी जानते हैं ग्रीन लेंड से कनाडा के बेफिन दूइक को डैविस जनलमरू जोडता है विसकी सबसे बड़ी खाड़ी हर्सन की खाड़ी करनाडा की पूरवी तक पर पिस्तित्या आपकी सब्तराज अमेरिका के कैलिपॉनिया लॉस एंजिल्स नगर विस सबक्यात फिल्म उद्देव का प्रमुक कहन दे तो आप से कौन सकता है कि लॉस एंजिल्स किसके लिए पिस्तित्य है तो ये फिल्म उद्देव के लिए पिरमुक पिस्तित्य है उत्तरी अमेरिका में रैड इंडियन और नेग्रो पिजाती आपकी निवास करती है पनावा नाहेर के दो बंदरगाय कोलन और पनावा हैं विसकी पिख्यात मक्का मंडी सेउत्राज अमेरिका के सैंट लुईस नगर में इस्तित्य थे उत्तरी अमेरिका का कनाड़ा विस्व में सरवादीक अखवारी कागज उत्पादित करने वाला देश है कनाडियन सील्ड संसार में खनिजों का सबसे बड़ा बंदार है उत्तरी अमेरिका के पूर्वी इतटपर निव फांड लेंड के दच्छिड पश्टमी तटिये भा savis का सबसे बड़ा उत्तर के अगर अगर आप जानते हैं कि जो चीज उत्तर जाना हो और खरीदार कम और उसकी ख़र घट जाती है तो क्या होगा कि लोग उत्पादन गटाएंगे मांग बड़ेगी और महेंगी होगी कच्चा ते तो अमेरिका से लोग प्राक्तिक गेस खरीद लेंगे और दुरूस आप नहीं चाहता था आपका की प्राक्तिक गेस अमेरिका के कोई देश खरीदे उत्री अमेरिका की निवराग सिटी में ग्रांट सेंटरल टर्मीनल विस्व का सबसे बड़ा इस्टेशन है तो यह कहा नहीं थी आपकी उत्री अमेरिका के अब हम बात करते हैं दच्छिड अमेरिका के बारे में यानि कि दच्छिड अमेरिका महादीव आपका आप सभी को पता होना चाहिए कि यह विस्व का चौथा बड़ा महादीव है इसका छेथफल है एक करोड़ अटतर लाख चालीस अजार बर किलूमीटर बहोगोली किस्तिती की अगर इसकी बात करें तो इसका सबसे उत्तरी पुंटा गेली नास यह 12 डिग्री 27 मिनिट उत्तरी अक्छांस पर है इसका दच्छिड तम बिंदू है डियागो लामी रोज यह आपका 56 डिग्री 31 मिनिट दच्छिड अक्छांस पर है ठीक है यह अब इसके सरवादिक पूर्वी हिस्ते की बात करें यानि कि पूर्वी बिंदू की तो यह आपका द्रांको यह आपका 34 डिग्री 55 मिनिट पश्च्छिमी देशांतर बर्षते थे और इसका पश्च्छिमी बिंदू है आपका पुंटा पैरिनास एक डिग्री 22 मिनिट पूश्ट पिकार की हैं यहांकि अगर बनस्पतियों की बात करें तो सदा हरिद बन जिनमें आपका सवाना लियानू पंपास गिरानू चापू इत्यादी बनस्पतियां आप पाई जाते हैं दच्छिडी अमेरिका की वर्सा बन का इस्थानिय नाम आप लो सैलवास की नाम से जानते हैं किसे सैलवास की अमेजन दोणी के बनों में वाल्सा नाम अग्विस्व की सबसे हलकी लखडी लखडी हमें देखने को मिलती हैं एंडीच परवत यहीं है आपका एंडीच विद्वाइब दोडनों को मॉन्टाना कहते हैं क्या कहते हैं मॉन्टाना दच्छिण अमेरिका प्रादीप महादीप का लगबग 1030 भाग भूमी किरसी योग है यानि कि 100% मैंसे आपका 90% गहर किरसी गाच्छे थे वो 1030 इसमें किरसी योग हूमी है अमेजन जो संसार की सबसे बड़ी वह दच्छिण अमेरिका में महादीप में क्या नदी अमेजन नदी की लंबाई आपकी 628 किलोमीटर है कितनी 628 628 2018 एंजिल जल्पे पात जनकसार का सबसे मुझा जल्पे पात हैं जो दच्छन अमेरिका महादीब में देखने को हमें मिलता है दच्छन अमेरिका में चेली अरजिंटीना सीमा पड़ीश का सबसे मुझा जौलम की ओजैस डेल सलादो कितनी उचाहिए इसकी 7084 मीटर इस महादीब के उत्तर में केरिवियन सागर उत्तरपूर में उत्तरी अट्लांटिक महासागर और दर्चेडपूर में आपका दर्चेड़ी अट्लांटिक महासागर वो पश्च में आपका पिसांत महासागर देखने को मिलता है मैं इसलिए जोड़ देता रहता हूं मैपस कि अगर आप लोग वर्ल्ल मैपस और दूसरा आपका विस मैपस अगर कवर कर लेते हैं तो मुझे लगता है 70 से परसेंट 70 से 75 परसेंट आपका कवर हो जाता है बाकी के जो पॉइंट बचते हैं रटने के लिए उन्हें रट बेटी बस इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा और 75 पर 35 से भाग आपको रटना भी नहीं पड़ेगा इसमें तो मैपस को आप लोग जरूर देख लिए उनके लासों को दच्छेड अमेरिका के बिराजील में बहने वाली अमेजन नदी विसम में अपवायचित की दृष्टी से सबसे बड़ी नदी है जिस तरह से आप लोग ब्रह्मपुत नदी देखते हैं अपवायचित से बड़ी उसी तरह यह हैँ इसका अपवायचित 70,500,000 वर क्लोमीटर चित में है कितना 70,500,000 वर क्लोमीटर चित यह नदी विस्ट की दूसरी सबसे लंबी नदी है बिस का एकमाद देश ब्राजील जिससे होकर भूमद्रेखा और मकर रेखा आपकी दोनों देखने को गुजरती है यानि कि भूमद्रेखा भी गुजरती है और मकर रेखा भी गुजरती है दर्चेन अमेरिका का बिराजील विस में सरवादिक कौपी उतपादित करने वाला देश है दर्चेन अमेरिका में अजिन्टीना सरवादिक सूरज मुखी के बीच उतपादित करता है सूरज मुखी ठीक है? विस्व में दूसरा इस्थान इस्व में सूरज मुखी के मामले मोत पाधन करें दच्छे अबरिका में ब्राजील में सरबादिक जल्विद्दूत ये उजनाओं का विकास हुआ है अर्जेंटीना उर्गवे ब्राजील के अर्धनम भागों में पोशक्ततों से भरफूर अलफा अलफा नामक घास आपकी पाए जाती है ठीक अर्जेंटीना में पंपास नामक घास का मैदान देखने को में मिलता है पंपास दक्षिनी अमेरिका में पाए जाने वाला केंडोर पक्ची संसार का सबसे बड़ा सिखारी पक्ची है कौन सार केंडोर रिया ना ओड़ सकने वाला पक्ची है रिया फजेंडा फजेंडा ब्राजी रवड के पेड का मूल इस्थान है पंपास को अर्जिंटीना का हिदय कहते हैं क्या कहते हैं पंपास को अर्जिंटीना का हिदय कहते हैं संसार में सरवादिक उचाई पत्र बनी सबसे अधिक रेलमार्ग आपकी चीली में है कहां चीली में दच्चन अमेरिका में रेल मार्गों की सबसे जानदार लंबाई अर्जिंटीना में हैं कहां अर्जिंटीना में बोलिविया की राधधानी लापाज बोलिविया की राधधानी लापाज विस्ट की सबसे उचाई परिस्थित राधधानी है जो गॉलिविया की रादधानी है लापाच ये विस्क की सबसे उंचाई परिस्थित रादधानी है ये समुदस्तर से आपकी 6200 मीटर उंचे इस्थान पर है विस्क में तामा इसक का सबसे बड़ा उत्पादक आपका देश चीली है ये आपका दच्चिण अमेरिका का देश है चीली नाइट्रेट का सबसे बड़ा उत्पादक भी है दच्चिण अमेरिका में महादीब के चेतफल की देश्टी से ब्राजील सबसे बड़ा और फॉकलेंड सबसे चोटा देश है चेतपल के आधरवर ब्राजील सबसे बड़ा है और फॉकलेंड आपका सबसे चोटा है इस महादीब में दो इस्थल रुद्ध देश हैं कौन से एक बॉलिबिया दूसरा परागवी तो यह थी आपकी दच्छिड अमेरिका की कहानी अब चलते हैं हम लोग इवरोप इवरोप आपका उत्तरी गोलाद की वो पोशन पट्टी में इस्ते थे यह नाम एकेडियन एरब सब्द से लिया गया है जिसका अरत होता है सूर्यास्त भोगोली किस्तिति इसका सबसे उत्तरी बिंदू की बात करें तो नौर्बी में कैप नौर्ड किन है उत्तरी बिंद है यह आपका 81 डिग्री 59 मिनिट उत्तरी अक्षांस पर है अगर दच्छडी चोर की बात करें तो यह पुंटा डेट तरीफा है यह आपका इस्पेहन में है सबसे पश्चमी किनारे की बिंदू करें बात करें तो कोगो डुटो का है और सबसे पूर्वी चोर की बात करें डराल परवत का पुलार्णी भाग है यह आपका 66 डिग्री 20 मिनिट पूर्वी देशांतर पर इस्तित है इसका समुद्री तट सभी महादीपों में सबसे लंबा है यानि कि सभी महादीपों में फिल चाहे आपका इसी आ हो अपीका हो अमेरिका हो दच्छडी चाहे उत्तर इन सब में आपका सबसे लंबा है आपका यूरोप के यूरोप महादीप का समुद्रीट है कि यूरोप की महत्पून नदी आपकी डैनिव है कांसी डैनिव इटली विस्ट का सरवादिक अंगूर और जैतून उत्पादन देश है सुईजरलेंड सुंदर घडियां पनाने इक लिएए कप सेथे कौन सा सुईजर लेंड है फ्रांस को वराइन्य यह नौर्वे को फ्योड तटों का देश भी कहते हैं फ्रांस को गुराइन एवर्ड और नौर्वे को फेवर्ड तटों का देश भी हम लोग कहते हैं इवरोब महादीप के अगर छितफल की बात करें हम लोग तो इसका छितफल है एक करोड एक लाख अस्सी हजार बढ़ किलोमीटर इसका इस्थल खंड एसिया से जुड़ा हुए है अता दोनों महादीपों को ईयूरेशिया की संग्याद दी गए आप लोगों को बताया था कि कुछ देश ऐसे हैं कि आपके जो इवरोब में भी बढ़ते हैं और एसिया में भी बढ़ते हैं जिनमें आपका तुर्की रोस भ इसलिए प्राइदीपों का महादीप भी कहते हैं आप लोगोंने क्यी और खुश्चयन से भी बनेए कि कौन सा महादीप है जो तीनओ और से सागर से गरा हो घला कि याद रखना यूरोब है का यूरोब इस महादीप का सर्वच सिखर की अगर बात करें तो एल बुरुस है या आपका रोस में चते थे इसकी उंचा यह 5633 मीटर Everdeen, Scotland को Granite City कहते हैं Everdeen, Scotland को हम लोग Granite City के नाप से जानते हैं Norway को मद्रात्री के सूर्का देश भी कहते हैं जो Norway देश है इसे हम लोग मद्रात्री के सूर्का देश कहते हैं रायन नदी का जलमार यूरोप का सरवादी बियस्त अंतर इस्तलिय जलमार है। यूरोप में आपका आलपस यूराल और बलेक फॉरेस्ट भेरनसोत परवत देखने को में मिटते हैं। इटली के नैपल्स राज में इटली के नैपल्स राज में इस्थित बिसु-बिश्य- बारे सुसुप्त जुशु थी अलक्य वां इंगिलिस चैनल इयूनाइटेटेर केकंगम को यूपोप की मुख covid से अलग करता है कौँसा इंगिलिस चैनल नीदरलेंड ने उत्री सागर के तटकी साहरे के साथ बड़े बड़े तटबंद बनाकर समुद्रों से भूमी प्राप्त किये हैं इन तटबंदों को हम लोग डाइक कहते हैं क्या कहते हैं? ड्राइक आलपस परवत कसरवाधिक विस्तार आपका सुईजलेंड में देखने को मिलता है सुईजलेंड देश में याद रखना है आलपस देश आपका आलपस परवत एरो महाधी में देखने को मिलता है सुईजलेंड और इटली के बीच Great Sand, Bernard, Dara इन दोनों देशों को मार्ग बिदान करता है Great Sand, Bernard, Dara स्वेजलेंड और इटली दोनों देशों को मार्ग बिदान करता है यूरोप के नॉर्वे, स्वेडन, फिलेंड और साइबेरिया चेत में विसके प्रमुक कौरदारी बन चेत हमें विस्तत देखने को मिलते है यूरोप का यूक्रेन गड़राच विसका प्रमुक ग्याहू उत्पादक चेत है यानि कि ग्याहू का उत्पादन अधिक होता है या गड़राच और विसका, अन्न भंडार या फिर रोटी की डलिया भी कहते हैं से यूरोप के प्रमुक हनिच तेल उत्पादक देश फ्रांस, और टिया, रोमानिया, पोलेंड, हंगरी आदि है फ्रांस और जर्मनी के मद्दिस्तित रेखा को आप लोग मैगी, मैगी नौट रेखा करेते हैं इस महादीब के स्थलवद्य देशों में स्वीजलेंड, और चेकड़राज, स्लोवाग, हंगरी, आदि आपके प्रमुक हैं तो यह कहानी थी आपकी यूरोप महादीब की, आप चलते हैं हम लोग ऑस्टेलिया महादीब के बारी में जानते हैं ऑस्टेलिया की कोछ का सरे एवेल तस्मान को जाता है, एवेल तस्मान और जेम्स कुक, जेम्स कुक और एवेल तस्मान तस्मान ने सरपितम 14, 1642 में आउस्टेलिया के दच्छडी भार में पता लगाये था लेकिन आउस्टेलिया के संबने में विस्थत जानकारी देने का स्रेय आपके कुप को जाता है जिसने अपनी पहली यात्रा 1789 में की थी कब 1789 में अगर हम लोग उफ्टेलिया माधिक की भा बोलेक इस्तिती की बात करें तो इसका सरवाधिक उत्तड़ी बिन्दु की बात करें तो और पूर्वुत्तव और पश्टमिम बिंदू की बात करने तो 113 डिग्री, 09 मिनिट, पूर्वी देसांतर पर और मकर रेखा इस महादीब के लगबग मद्द से उकर गुजरती है, जो आपकी मकर रेखा है न, इस महादीब के लगबग मद्द से उकर, बीच से उकर गुजरती है, इस कारण इसके उत्तर के भाग हमेश्चा ऊफ न रहता है, और अस्टेलिया को 85 भूमी का देश भी कहते अगर आप से पूछे 82 भूमी का देश पर से कहते हैं तो औस्टेलिया को औस्टेलिया की केवल चार पितिसद भूमी में ही खेती होती है कितने चार पितिसद न्यूजी लेंड में एमू और कोका बन रहा लॉपिंग चैकास नामक पक्षी पाये जाते हैं पैलीटीपस, जमीन में सुरंग बनाता है तथा पानी में तेरता है चारों पैर बाला चार पैरों वाला यह जीबंधえー डे गांसा पैलिटीपस च्राम को आला को आला यूकीलिफ्टेश की पतियां की रात में जाकता है वो दिल में वंग मतलब सोता है लायर वर्ड पक्चियों में गाने कुत्ते की भौकने तथा गुजरती हुई कारों के वहन की आबाज की नकल कर सकता है कौन सा पक्ची लायर पक्च बर्ड और अस्टेलिया विसका सबसे चोटा माधिव है आउस्टेलिया विस्ट का सबसे चोटा माधिव है इसके छेतफल की अगर बात करें लो तो 90,8,502 km छेतफल में फेला हुए है अगर आउस्टेलिया की प्रमुक नदियों की बात करें तो सबसे पहले इसकी मत्मून नदी है मरे डार्लिंग इसके बाद अन नदी है इसकी फ्रेट जोई, विक्टोरिया रॉप, कैप, मेरी, ब्रिस्बैन, मेगिस कोईन, कोपर की, फिलन्डर्स, मौर्ची संग, आदी आउस्टेलिया की प्रमुक परवस संखला की बात करें तो यह है ग्रेट डिवाइडिंग सेडी इस महादीब का सरवोच सिकर है आपका कुसी इसको, इसकी उंचाई है आपकी 2234 मीटर कितनी 2234 मीटर अन परवतों में आपका बो, गॉंग, होथम, लॉप्टी परवत, ब्राउन परवत, सैंट मेरी सिकर आदी सामिल है ओसे न्यूजी लैंड और आसपास कि दीवों को मिलाकर ओसे निया कहा जाते है इसमें आपकी उस्पास कि कुछ और दूही भी सामिल किये जाते है ओसे निया का एक उपभाग जो फिलिपयेंश दूही दीव पित पूरम में पस्ट्रे सांत मासागर में एक डिग्री उत्तरी अक्षांस से 20 से 30 उत्तरी अक्षांस तर और 171 पूर्वी दिसांतर से 172 पूर्वी दिसांतर किमत धीपों की रोम में बिस्तत थे आपका उसीनिया जीक है इसे माइक्रो नेसिया भी कहते हैं क्या आप कहते हैं माइक्रो नेसिया इसके अंदर गात आपका मेरियाना पलाव, केरोलाइन मार्सल, गिलवर्ड नामक लगू दूइप संबले थे न्यू गिने ऑस्टेलिया की कैप योग प्राधिपू टॉवर्ड जल डमरू पितक करता है यहां के प्रमुक मरूस्थल ग्रेट सैंडी मरूस्थल पश्चमी ऑस्टेलिया में ग्रेट बेक्टोरिया मरूस्थल यह आपका पश्चमी और दच्चडी ऑस्टेलिया में गिप्सन मरुस्तल आपका पश्चमी ऑस्टेलिया में देखने को मिलता है आपका ऑस्टेलिया की उत्तरपूर्वी तट अर्था कुईंसलेंड कुईंसलेंड तट के सासा समुद में एक प्रवाल वीती है मूगे की चट्टानों की बहुत बड़ी दीबार है इसे ही आप लोग ग्रेट बेरियर रीप कहते हैं मूगों की चट्टानों को विश्व पिशिद्ध इस पिरवाल वीती की लंबाई 1900 किलोमीटर है कितनी 1900 किलोमीटर है तथा तट से इसकी निकटतम दूरी आपकी 38 किलोमीटर है इतनी 38 किलोमीटर है ऑस्टेलिया विश्व में सरवादिक बॉकसाइड उत्खने करने वाला देश है यानि कि बॉकसाइड उत्पादन करता है ऑस्टेलिया विश्व में सरवादिक सीसा का भी उत्खने करने वाला देश है आपका सीसा ठीक है इसके बाद है आपका आंगी उस्टेलिया विस्व में तीसरा सरवादिक्स जस्ता ऐस को उत्खनित करने वाला भी देश है उस्टेलिया की विस्व बिख्या सौनी की ख़़ाने काल गुली और कुल गार्डी देखने को मिलती है काल गुली और कुल गार्डी उस्टेलिया के स्थान विस में गयों गन्ना कपास उत्पादन में उलेखनी स्थान है यहां कि नियू साउथ बेल्स और विक्टोरिया राज गयों उत्पादन में उलेखनी स्थान रखते है नियू साउथ बेल्स और विक्टोरिया राज कौनसा विक्टोरिया राज न्यूजी लेंड कि उत्री दुई में ओकलेंड फिर आपका बॉलिंगटन नेपियर है तथा दचडी दुई में आपका क्राइस्ट चर्च और डोनी डोनी डिन है उत्री वं दच्डी दुई को आपकी कुख जल्दमरू पितक करती है ओस्टेलिया में विस्पीसिद मिरोनों उन उत्पादित होती है बेडबालन अधिक होती है यह विसमें उन का सबसे बड़ा निरयातक देश भी है ओस्टेलिया और उस्टेलिया के दच्छड पूर्भ Hmm न्यू जलैंड दच्छड का ब्रेटैंड के नाम से जानता है किस से अंपिछान से च लिए तो एक था आपके ऐस्टेलिया आगी अब चलते हम लोग अंटार्क टिका पर अंटार्क टिका पर विसका पांचबा बड़ा महादीब अंटार्क टिका जो दच्छडी गोलार्द मेस्ते थे इसका छेत फल की बात करें तो एक करोड 37,20,000 किलूमीटर छेत में फैला हुआ है यह पितवी के 9.230 भूभाग पर पि अंटार्क टिका की भूमी तीन महासागरों हिंद पिसांत और अटलांटिक महासागर से गिरीवी हैं हिंद महासागर से पिसांत महासागर से अटलांटिक महासागर से रोस सागर और वेडेल सागर दो बड़ी खाडियां अंटार्क टा के आरपार से होकर गुजर्ण ने ब बॉस सागर वो बेडेल सागर दो बड़ी खाडियां अंटार्क्टिका के आत्पार से होकर गुजरने वाली परवस इंकलाओं को विप्रीड दिसाओं में काथते हैं इस महादीब में आपका पिग्मिन, सील, हेल, कई उड़ने वाले पक्षी भी सामेल हैं देखे जाते हैं इस महादीब का सर्वोच परवस इखर की बात करें तो माउंट बिंसन मैसिप है इस महадीप का यानि कि अंटार्किटिका महादीप सरवुच परवस्थिकर कोन सा है माउंट बिल्शन मैसी या सरी से बर किपिनारी प्राडी नहीं पाये जाते है माउंट एरेवस अंटार्किटिका का अधिला सक्रिय यूआलाव की है बैटिस नाविक जेम्स कुक ने विस्व भेहमर की दोरान 1775 में अन्टार्किटिका को खुजा था किसने जेम्स कुक ने जेम्स कुक अन्टार्किटिका महादीप की कोज का समल्थन केप्टन केलार्ग रोस ने 1911 में की थी 1819-1821 में रोसी नाविक थोडियस गौटलिव बॉन बिलंग उसेन ने महादीप तट को अपने जहाजों यानि कि वो स्टोक और मिसी से खड़े हो कर देखा था अन्टार्किटिका की मुमी पर पहला कदम रखने वाला नौर्वेक का ए जे बुल था ए जे बुल था ए कहां का था नौर्वेका दच्छडी धुरुप के लिए नौर्वेका ही एक अन अभियांदल रोल्ड एड एम डर्सन की नितित में 14 दिसंबर 1911 को रवान हुआ था रोबर्ट फैकन ने 17 जनवरी 1912 को अन्टार्किटा पर 22 दोच पहरा था यानि कि जंडा फैर आया था किसने रोबर्ट फैकन ने अन्टार्किटिका एक मात महादिप है जिसका इसलिए आप लोग सुनते हैं कि अन्टार्किटिका को स्वेथ महादिपी करते हैं सफेथ महादिप ठीक है अन्टार्किटिका का केवल दोपी तीसत भागी गर्मी में बरफीन रहता है यानि कि बरफढ़ जाती इससे महादिपों का ग्रीस्म और सीत रितु में अलाग अलाग अकार होने के कारण इस अन्टार्किटिका को गतिसील महादिप भी कहते हैं क्या कहते हैं गतिसील महादिप डॉक्टर जी एस सिरोह पितम भालतिय थे जो अन्टार्किटिया पर पहुंचे थे वो महादिप के उस इस्थान को सिरोही इस्थल कहते हैं याद रखे डॉक्टर जे जी एस सिरोही संसार में सबसे कम ताबमान अन्टार्किटिका में बोस्टोक में रिकॉर्ड किया गया है माइनस आपका 95 डिग अन्टार्किका की मुक्त बनिस्पति है यहां क्रिस मचली के जुन्डों में रहती है कुंसी क्रेल किस नहीं क्रेल है तो यह कहानी थी आपकी महादीपों की 200 चली हम बात करते हैं विषिक्वारे में कुछ मत्पून तत्त देख लेते हैं की में प्यूमा तका में करते हैं दच्छन अभेरिका में कानाड़ा यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादग उन्हें रियातक देश है आप जानते हैं कि अगर जहां सबसे जानदा उत्पादन होगा वहां निरयात तो करेगा यू क्या करेगा लगके विस्मे सरप्रितम कपास इस संकर जाती उत्पन करने का सरे भारत को जाता है आपके भारत को ताइवान में विस्पेसिद अलंग और उलोंग किसम की चाय का उत्पादन किया जाता है कहां ताइवान में उत्तरी तथन दक्चिडी धरोवों को आधारभूत संदर्व बिंदू माला जाता है यूरोप की सबसी लंबी नदी बॉलगा है वो बॉलगा नदी लेनिंग्राड नगर लटूंगा जील के किनारे वसा हुए विस्का सबसे उंचा जल्पेपाद बेनेजोएला की केरोनी नदी पर जल्पेपाद इसकी उंचा यह नौसों नौन्यासी मीटर कौन सा है एंगेल्स जल्पाद साल्पेपाद आपका बेने जो लामें किस नदी पर है केरोनी नदी पर क्योंकि इससे आपको कुश्चन्स आता रहता है ग्रेनेडा केरीवियन सागर में इस्तित है चेतफल की दिरिष्टी से विस्त का सबसे बड़ा भूह आविष्टित देश है मंगोलिया उपर आप तिपते हैं रूस लगा हुए नीचे चाइना ऑस्टेलिया महादीब में ज्वाला मुकी की ज्वाला मुकी का सर्वता आभाव याने की कम पाई जाते हैं क्रेटस नामक बिद्वार ने लगभग 500 वर्स इसा पूर में एक गिलोब का निर्मार किया था जो की पहला भाद धरा किये गिलोब था किसने यह थी क्रेटस काला सागर को पूर्ब काल में एक्सीन सागर की नाम से भी जानते था एक्सीन सागर से इसपैन का क्याडि से कॉल की लिए पिस त निव फाउंट लैंड का कॉर्णर बूर्ट से लूगदी एँवं कागर युद्धियों के लिए पिस त आकर कि परागना घाटी मद्देशिया में सद्धेते हैं पर Reality मद्देशिया में कारून घाटी आपकी इरान में कारून घाटी इरान- today एक कुराट कुराट पठार अकधा थाई लेंड़ मैं यह वही थाइलेंड दो यहाँ से can अमफान तूफान का जिस देश ने नाम दिया चाहिए अग यह आपको बेटेन में सीतो समुद्ध तटिये पिकार की जलवाई पाई जाते हैं कहां बेटेन में नील नदी की निचली घाटी में ग्रेस मृतों में बाड आ जाती है नदियों के काम ही है बाड लाना समझ रहे हैं पेरी घास पिदेसों में चर्णोजम मिट्टी पाई जाती है जो पेरी घास के मैदाने यहां की चर्णोजम मिट्टी पाई जाती है उस इस टूट पठार आमू दरिया तथा सिर दरिया नदियों की वीचिस्ते थे हिप पारकस ने पहली बाद एक बिरत को 306 अलसों में विभाजित किया था है किसने हिप पारकस ने नीदरलेंड बेलजियम और लगजंबर्ग की गड़ना यूरोप के निमने देशों में की जाती है मानोस अमेजन बेसन की लकडियों का निर्यात करने वाला पिसिद्ध बंदरगा है सयुक्त राज अमेरिका में एरी जोना तथा नेवादा राज्यों की सिमा पर कोलो रेडु नदी पर हूबर्बान बनाये गया है कौनसा हूबर्बान इसके पीछे तेस्तित मेड जील एक प्रमुख चल भंडा है मेड जील इटली प्राक्तिक जेस का उप्योग करने वाला पिथम यूरोपिय देश है विस्तिक इस्थल अवरुद देश इस्थल अवरुद देश बेदेश होते हैं जिनकी अंतराष्टी सीमा प्रमुद से नहीं लगती है वर्थमान में क्ल 44 इस्थल अवरुद देश है आप लोग जिसता में नैपाल को देखते हैं इसकी सीमा कहां लगती है किसी सागर से लगती हुआ है आपको देखती है नहीं न आ यह आपका लेंड लॉग. नेस अवरुद देश है अ उप्रुद देश इस इस तो यह कई ब भूटान अफगानिस्तान अजर्वेजन उजवेकिस्तान किर्गिस्तान मंगोलिया तजाकिस्तान तुर्कमिनिस्तान फैस्ट बेंग एस अभी देश आपके एसिया में जिनकी सीमा किसी भी सागर से नहीं लगती है अपने भारत की देखते हैं आप लोग बंगाल की खाड़ी है अरुप सागर है हिंद महासागर है नीचे अगर यूरोब में बात करें हम लोग यूरोब में आपका बैटिकन सिटी हो गया हंगर अपके बेलारूस मैसीटोनिया सर्विया माल्डोवा और्टिया अर्मीनिया चैगर राच अंडोरा लीच चिंश्टीन स्वीजलेंड लगजंबर इस्लोबाकिया अपीका कि अगर हम लोग बात करें तो वोच्वाना स्वाजी लेंड जांबिया या अपका उत्तरी रोडी इसिया में बुर्कीना फासो अपर बोल्टा रवांडा बुरुंडी माली मलावी लित्सितो यूगांडा नाइजर जिंबाम जिंबाम बे दच्छिड रोड इसिया इसे कहते हैं चाड केंद्री अफीका गड़राज इथोपिया यह सभी अपीका में लेंड लॉक्ट अमेरिगा की बात करें हम लोग तो परागवे और बोलिविया आपका दच्छिड अमेरिका में इस्तित है अच्छिड अमेरिका की पराना परागवे और रूवे तथा इसकी सायक नदियों के तंद का समलित नाम है पिलार्टा क्या है पिलार्टा फ्रांस की भूमी बाद जल्वाई की दरिष्टी से लगू इवरोप कहा जाते हैं विस्त के पिथम रेलगाडी का निर्बाड आपकी सनू सनू सन विस्त में पिथम रेलगाडी का निर्बाड सन अठारे सो तीस में बेटेन में हुआ था जीन ब्रुंस ने मकान और मारवों भूमी का अनुपाद प्रियोग की संग्यादी गए अफीका की सुमालिया इतोपिया जीबूती सरंग देश की समलेत नाम से जाने जाते हैं अफेका भादी कि छे देशों जैसमें आपका अंगोलाय, बुद्सवाना, मुजाम्बिक, तंजानिया, जाम्बिया और जेम्बाम्बिक को सीमांत रेखा राज कहा जाता है क्या सीमांत राज रेखा राज कहा जाता है हंगरी में इस्तित इस्टैपी घास भूमियों को पुस्ताज कहा जाता है स्री लंका की घास की मेंदान को पठाना की नाम से जानते हैं किसके पठाना के भूमद रेखिए छित में पेड़ों पर चड़ी लताओं को लियाना कहते हैं क्या कहते हैं लियाना जापानी पेश एक का निर्माण चावल से किया लगता है किसे चावल से जापान जिसे निप्पन सूर्य उदय का देश सूकुमार फूलों का देश पूर्व का गेट बेटेंड भी कहा जाता है जिसे किसे जापान को निप्पन सूर्य उदय का देश सूकुमार फूलों का देश पूर्व का ग्रेट बेटेंड आपका जापान है वही जापान है जहाँ अमेरिका ने पर्माडू का बम गिराए हुए थे उननी सो पैटालिस की बाग था है दूतिय विस्से उत्रेंड सोचते हैं आप लोग बम जिल्लें के बाद भी विक्सित देशों की सेनी में जाप खड़ा हुआ है बेलीयम का एंट वरफ नगर विस्स में हीरा व्यापार का सबसे बड़ा क्यांद है किसका बेलीयम का एंट वरफ विस्स में सबसे बड़ी कोईला खान आपकी वांकी जिम्बांबे मे canon वारेा सबस्ते है खाने हैं जैतून भूमद्य साग्रिय जलबायू की फसल है और विस्ट में 90-30 सब जैतून की परापती इनी छेत्रों में होती है आपकी जाबा दूइद जाबा दूइद में अधिक जनसंक्या घंणत का कारणों मिलने बाली उपजाव काली मिट्टी है यह तो आप सभी जानते हैं कि जहां उपजाव मिट्टी रहेगी लोग वहीं बहसना पसंद करते हैं देखते लोग अब बंजर वूमी केम में क्या करेंगी विस्की सबसे चौड़ी जलसंदी आपकी डेविस जलसंदी कैलिफॉनिया तथा फ्रांस की तट पर पहले साडायन मचली बड़ी मात्रा में पकड़ी जाती थी किन्तु समुद्रिक पिदूसन के कारण अब इनकी संख्या कम हो गई हैं मिसी सीपी नदी सयुक्तराज अमेरिका के 31 राज्यों तथा कनाड़ा के दो पिदेशों से होकर प्रभावित होती हैं मिसी सीपी बिस में शबसे पहले नाइट्रेट की परावती दच्छे अमेरिका की चीली पठार में होई थी नाइट्रेट गोल्डन गोल्डेन ग्रेट बिरिज सैन फ्रांसेस्को नगर में इस्तित हैं जांबिया में आपका जिंबेजी नदी परिस्थित करीबा बांग की पीछे करीबा जील का निर्माण किया गया है karma पर मेंने कि अधिचे करीबा जील का निर्मार किया गया हो नल कूप द्वारा सिचाई की विधी का सबसे पहले पहुं आ कि चीन में देखने को मिलाघाज कहां तीड में मैं अन्ना माईट पठार मेकांग गहाटी में इश्ते में मिकांग घाटी में ताना सरिम चेटताप का म्यानमार में इरावदी नदी की म्यानमार की जीवन देखा जीवंधारा कहा जाता है किसी म्यानमार की जीवंधारा इरावदी नदी को संपूर्ण विस्क के भूगर्विक अब लेखों का बरीकन एरों में पिछले भूगर्विक सायनी के आधार पर किया जाता है पीटर पीटर हैगट को भूगोल में मौडल संकल्पना का जनम दाता माना जाता है कि स्री लंका के सर्वज परवथे आपका प्व पेड रोड़ो अक्थवाप पेडू रुटफव टागला रुटाग रुटागला कि डिक्ते किस सबसे बड़ी मुनिन पेटी पिस्थ महासागरी कि पेटी- है विस्ट की सबसे बड़ी भूकम पेटी कहा है, पिसांद महसाहिरी पेटी विस्ट में सरवादे कुचाई परिस्टे ज्वाला मुखी आपका कोटा पैक्सी है कोटा पैक्सी विस्ट की किरसी के पिकार की अगर बात करें हम लोग तो विष्ट की वरतमान किर्सी व्युस्ता के बड़े प्रमाने पर विविन किर्सी पद्धितियों के अत्रिक्त कुछ विसेश किर्सी पिकार भी पिछलेते हैं जो आपके इस पिकार हैं कौन कर से इन है कर वीटी कल्चर यहांकर ओंडक्ति पूछता है अब से तो व्याद कել का आंगूरों का विवांत और पर उत्पादन को हम लोग वीटी कल्चर कहते हैं आपसे पूछ लेता है कि BT culture किस सम्बंदी थे तो आपको याद रखना है अंगूरों से अंगूरों से सम्बंदी कौन सी केसी है BT culture i PC culture अधबा जल किरशी ये ब्याबार के ब्याबारी किस्तर पर मचली पालन से समंद्धित हैं अब यह सिरी कंचर रेसा मुत्पाधन की क्रिया जिसमें सहितूत सहितूत आधि किसी भी इसमें सम्सक्राइं होड़ी क्लच्र कि व्यापारीक इस तरफ व्यविन पिकार की फलों का उत्पाधन इसके इंतरक्र किया जाता है आर्बोरी कल्चर विसेश पिकार के बैक्चों और जाडियों की किर्सी जिन्ग में जिसमें उनका सदक्षान और संबर्दन भी आपका सामिल होता है एपी कल्चर व्यापारी किस्तर पर सहब उत्पादन ही तु मधुमक्की और मौन पालन इसके अंतरगत किया जाता है फिलोरी कल्चर व्यापारी किस्तर पर फूलों की किर्सी से सम्मद देता है आपकी फिलोरी कल्चर सिल्वी कल्चर बनों की सरक्षन और संबर्धन से सम्मंदित आपकी सिल्वी कल्चर है वीजी कल्चर दर्चिन पूर्वी एसिया में आदी मानोद्वारा सरप्थम सरप्थम की गई किल्सी को से सम्मंदित आपकी वीजी कल्चर नेमोरी कल्चर ये भी आधिम विवस्ता की क्यसी है जिसमें मानो द्वारा जंगलों से फ़ल जेड आधी का संग्रे किया जाता था नेमोरी कल्चर के इंतरग्ड उलिऍरी कल्चर जमीन पर फहलने वाली सब्जियों की ब्यापारी केसी इसके अंतरगत आती है ओलेरी कल्चर की फिरे आपकी मेरी कल्चर ब्यापारी कुद्देशों की पूर्थी इतुँ समुद्री जीवों के उत्पादन की किरिया को अम लोग मेरी कल्चर कहते हैं होर्सी कल्चर अत्वा अस्वपालन सवारी एवं यादता याद के लिए उन्नत प्रजाती के गोड़ों और खचरों कव्यापारी की स्थर पर पालन आपका होर्सी कल्चर कहला था यह हम लोग पहले भी देख चुकें आपकी पर भी देख लीजे बिस्त के गास के मैदान यह बहुत महत्पूर्ण है आपको याद रखना है और कई बार कुश्टिंज पूँच लिया है इससे उत्तरी अमेरिका में आपका पेरी यहुरेसिया में आपका एस्टेपी दर्चिड अफिका में पार्टलेंड और टिया में डाउंस ब्राजील में केंपोस गुआना लेंडोस या लानोस अफिका में आपका सवाना अर्जिंटीना में आपका पंपास और दच्छड अफिका में बेल्ट्स बिश्व की पिरमोक जल्विद्धूत परियोजना है यह परियोजना यहां पर बांद हुआ है यह नदी होगी जिस नदी पर है ग्रांड कुली एवं बॉना बॉना बिले परियोजना है यहां की कॉलंबिया नदी पर है किस पर कॉलंबिया नदी पर हीवर डैनिस बोल्ड पर पाकिर या आपकी खोले रेड़ो नधी पर स्ते है रोफ फीद सन्क्रेम नधीन नदी पर 3 श्ष्था याँके क्रोम बैंटbec.. सेंट एथोनी यह आपकी मिसिसीपी नदी पर इस्तित थे विक्टोरिया करीबा यह आपकी जंबीजी नदी पर इस्तित थे अस्वानमा यह आपका नेल नदी पर इस्तित थे इस्टैनले यह आपके कांगो नदी पर इस्तित थे अब चलते हैं लोग विस्की प्रमुक नहरे देखते हैं क्योंकि ये भी आपकी पूछते हैं यह नहर आपकी केरिवेन सागर और पिसांत महा सागर को जोड़ती है किसे किसे केरिवेन सागर और पिसांत महा सागर को सुएज नहर यह नहर आपकी लाल सागर और भूमद सागर को जोड़ती है आपसे पूछेगा कि लाल सागर और भूमद्य सागर को जोड़नी वाली नहर का क्या नाम है तो आपको याद रखना है स्वेज नहर अलवर्ट नहर यह आपकी एंटवर्ट लीग और बैने लक्स को जोड़ती है उत्री सागर नहर यह आपकी उत्री सागर और वाल्टिक सागर को जोड़ती है निव वाटर बे यह नहर आपकी उत्री सागर और रोटर्डम को जोड़ती है कील नहर यह नहर आपकी उत्री सागर और वाल्टिक सागर को जोड़ती है कील नहर, सू नहर, यहाँ की सुपियर जील और हिूरन जील को जोड़ती है, बैलेंड नहर, यहाँ की इदी और ओंडिरियों जीलों को जोड़ती है, मैंचेस्टर नहर, यह नहर बेटेंड में मैंचेस्टर, मैंचेस्टर और इस्थम को जोड़ती है, गोटा नहर, यह नहर स्वेडन में इस टॉक्हों गौटेनबर्ग की बीच बनाई गिए इस्टॉलेंड सहर यह सुतंतराष्ट कुल में इस्टित यह नहर रुष्टो एवं इस्टालिन ग्राड को जोड़ती हैं इसे डॉन बोलगा नहर की नाम से भी आप लोग जानते हैं इस्टॉलेंड नहर को उत्तर सागर और काला सागर कुल में बात करते हैं नदियों के किनारी स्थित विस्ट के महत्पूर नगर यह आपके नगर हो गया है यह देश हो गया नदी हो ठीक है यह नगर देश जैसे काराकस नगर यह आपका वेनुजोयला का नगर है यह आपका और नीको और नीको न के इंग्लेंड में मर्सी नदी के किनारे बसा हुए बेना पॉस्टिया में है डैनिव नदी के टतपर है काबुल अफगानिस्तार में काबुल नदी के किनारे है ग्लाव किलाइड नदी के तठ पर हैं कि नयू के से याइपका इंग्लेंड का से रह तैंड नदी के किनारी है ब्रेश्टल इंग्लेंड में है यह वन नदी के किनारे वसलगा है चुंग चिंग यह चीन में है यांग्टी सियांग नदी के किनारे है तटपर डबलिन आयलेंड लीफे नदी हेकोब चीन का सहर है यांटिसी क्यांग नदी की क्तटपर है खालतूं सूडान में है वराइट तथा बिलू नील नदी का यहां संगवा में इसी क्लिक नारी है मेटिट इस्पैन का सहर है मेजेन सेस नदी की क्तटपर बसा हुआ है उटावा उटावा आपका कनाडा का सहर है और सेंट लॉरेंस नदी के किनारे बसा हुआ है सिड्नी और स्टेलिया का सहर है डार्लिंग नदी के किनारे बसा हुआ है यांगून आपका म्यानमार का सहर है इरावदी नदी के किनारे बसा हुगा है, क्यूबेक, एक कनाडा का सहर है, सैंट लॉरेंस नदी के किनारे बसा हुगा है, टोकियो, यह आपका जापान का सहर है, अराकुआ नदी के तटपर, वार्सा, यह आपका पॉलेंड का सहर है, विश्चुला नदी के किनारे बसा है, माना ओस यह आपका ग्राजील का सहर है अमेजन नदी के किनारे बसा हुगा है फ्राग यह आपका चैक गड़राजी का सहर है विटावा नदी के किनारे है सैंट लुई सेविक्त राज अमेरिका का सहर है वी सी सी पी नदी के तट पर है अंकारा ये आपका तुर्की का सहर है किजिल नदी के किनारे केंटन ये आपका चीन का सहर है सिक्यांग नदी के किनारे है हेंबग जर्मनी का सहर है एल्ब नदी के किनारे है बेलग्रेड सर्विया का नगर है डेनिव नदी के किनारे है बगदाद इराग का सहर है टेग्रिस दजला नदी के किनारे है रॉम इटली का सहर है टाइवर नदी के किनारे है निवार्ट सेट्राज अमेर्का का नगर है हर लाहोर पाकिस्तान का सहर है यह आपका अराभी नदी के किना तट पर इस्तिति है कराची कराची आपका पाकिस्तान का सहर है सिंदु नदी के तट पर है डिजिन जर्मनी का सहर है विश्चूला नदी के तट पर है पेरिस फ्रांस का सहर है सीन नदी के तट पर इस्तित लंद नदी के तटपर है बॉसेंग्टन डीसी यहापका सेवत्राज अमिर्का का सहर है ओटो मैट नदी के तटपर इस्तेते ही बसरा इराक का सहर है यहापका दजला और फराद नदी के संगम तटपर है कोलोन जर्मनी जर्मनी के सहर है और रहे नदी के तटपर है बीवनस आयर्स अर्जेंटिना के सहर है ला पिलाटा के किनारे नदी के नान के चीन का सहर है यांग्टी सी क्यांग सहर की किनारे है ठीक है डुन्डी स्कॉटलेंड के सहर है टे नदी के किनारे बसा हुए सेंट लॉरेंजी नधी के तत परिश्तित थे थे, फिलाडिल्प्या स्योकद्राज जमीरका के तत पर विसाओं इन्यू ओल्डियंस स्योकद्राज जमीरका के नगर है, Mississippi नदी के किनारे है Leningrad ये आपका रूस का सहर है Neva नदी के तठपर है Balgo गराड रूस नदी के किनारे है Bolga रूस का नगर है Bolga नदी के किनारे Kiev ये आपका रूस का सहर है Nipar नदी के किनारे है Alcaro मिस का नगर है नील नदी के किनारे वैलिन ये जर्मनी का नगर है इस्प्री नदी के किनारे बोड़ा पेश्ट हंगरी का नगर है डेन्यूग नदी के किनारे लिस्वन पुर्दगाल का नगर है टंगस नदी के किनारे बसा हुआ है चिन का सहर है यांग टी सी यांग नदी की किनारे बसा वर यह थे आपके प्रमुक्ख सहर और जिन नदीयों के किनारे वसे उनके नाम अब बात करते हैं लोग बिस्की प्रमुक्त चल संदियों के बारे हैं इनसे questions आपकी अधिकतर बार पूचे जाते हैं यहां मैं बार-बार एक ही सब्द दोहरा रहा हूँ कि maths को आप लोग पढ़ लें तो बेहतर होगा आपके लिए ठीक है फिर आपकी इच्छा आपको पढ़ना है या नहीं पढ़ना है नाम किनकुन को जोड़ती है भोगुलिक इस्तिती बेरेंग गेल संदी बेरेंग सागर और चुक्ची सागर को जोड़ती है भोगुलिक इस्तिती है इसकी अलास्का फिलिपिन्स में बॉनी फीसियो जलसंदी भूमद सागर में है कोर्शी का साड़ी निया में इस्तित हैं बासपोरस जलसंदी कारा सागर और मरमरा सागर को जोड़ती हैं तर्की में इस्तिते हैं देंपियर्द सागर बिस्मार्ट महासागर में है पपुआ न्यूगिनि मोगोली की स्तिति हैं इसकी डालडेड लीच जलसंदी मरमरा सागर और इजीन सागर को जोड़ती हैं तर्की में हैं डैविश्थ जलसंदी यह आपकी बैफिन खाडी और इट्लांटिक महासागर को ज आर्केटिक महासागर में इंग्लेंड फ्रांस में ये दोनों को जोड़ती है उत्री अट्लांटिक महासागर एट्लांटिक और आर्केटिक महासागर डोवर जलसंदी इंग्लिस चैनल और उत्री सागर को जोड़ती है इंग्लेंड फ्रांस में इस्तिते फिलोरीडा तसमान स्सांदी और जछिडी सागर में न्यूजिवेंड में होर मुझ जल संदी प्रारश की खाडी को जोड़ी है ओमान इरान में हरसन जल में हरसन यह लंढ स το कि काड़ी औट्लांटिक-अकर को जोड़ती है जे ब्राडरेंट संदी भूमाद सागर्व एट्लांटिक महासागर को जोड़ती है इस्पैन म्रक्त्री जापान जल्संदी आपकी पिसांत महा सागर्व एंडोनेसिया में कारीमता जल संदी दच्छन चीन सा Ferrari जाबा जाव जावा सागर को जोड़ती है इंडोनेसिया मेंस्ते थे कोरिया जल संदी जापान đến पूर्वी चीन सागर को जोड़ती है जापान कुरिया मेंस्ते थे मेगलेन जलसंदी पिसांत इपन दच्छडी अटलांटिक महा सागर को जोड़ती है चीली में इस्ते थे मक्का सार जलसंदी जाबा सागर और सेलीवी सागर में इस्ते थे इंडोनेसिया में मलक्का जलसंदी अन्दमान सागर और दच्छन चीन सागर में इस्ते थे के अदवान सागर और चीन सागर को जोड़ती है, मैटलीवर जलसंदी वभोट सागर मैं स्कॆ ते जापां मैं। पार्क जलसंदी मनार एब बंगाल की खाड़ी मिश्थे थे भारत स्री लंका यह आपके कई वारत पूछ ले गए हैं क्योंकि इसलिए पूछती है कि लोग पूछते हैं कि बंगार पाक जलसंदी किने किने जोड़ती है वह कहां है तो कई लोग पार्क समझ के पाकिस्तान सम सुन्डा जलसंदी जाबा और हिंद महासागर को जूड़ती हैं इंडोनेसिया में हैं तोकरा जलसंदी पूर्वी चीन सागर और पिसांत महासागर को जूड़ती हैं जापान में सुगारू जलसंदी जापान सागर और पिसांत सागर को पिसांत सागर को जूड़ती हैं आ जापान सागर और तुलबी चीन सागर को जोड़ती है युकाटन जलसंदी मेक्सिको किखाड़ी oresterissam मैक्सिक एक क्यूबा में जते थे मैसिना जलसंदी मुहमद सागर म मस देता इटली सिली को जोड़ती है औरेंटो जलसंदी एडियाटिक सागर और आयोनियन सागर में इस्ते थे इटिली अल्वानिया को जोड़ती है बोग एल मंडव जलसंदी एलाज सागर और ररब सागर में इस्ते थे यमन और जिबूती को जोड़ती है कुग जलसंदी दर्चिर पिसांत माहसागर में इस्तित हैं नुजीलेंड मेह इस्तित और दच्छन प्रसांत माहसागर में हैं मुजाम्बिक माल अगासी के पास लुजोन जलशंदी दच्छन चीन सागर और फिलिपिंस सागर को जोड़ती ताइबान फिलिपिंस में इस्ते थे । शैली कॉप कॉप जलसंदी अलास्का किखाडी और अलास्का कोडिवा कोड़ीवा दुइपन इस्ते थे। नोर्च चैनल आयरिस सागर और इटलान्टिक माह सागर मिश्ते थे आयरलेंड इंग्लेंडिक भी टॉरस जलसंदी अरापुवा सागर पपुआदी खाडी मिश्ते थे पप्पुआ न्यूग्नी ऑस्टिलिया में उन्डव जलसंदी 1D मन खाडी मिषते थे मेलबिन दुवीब ऑस्टिलिया में बोश जलसंदी तसमाल सागर और दुच्ण साल सागर वीच इथे ऑस्टिलिया में बैल दुवीब जलसंदी S. लोरेंस खडी और एट्लांटीक महासागर मिषते थे कनारा में चिया ओढलें कि यह थी आपकी प्रमुक जल संदिया मार चली अब हम लोग बात करते हैं बिस्की प्रमुक नदियों के बारे में एक नदियों के नाम हो गए इन जानी की जहां से इनका उठालो होता है नो कि यह कहां मिलती है गिरने का स्थान हो हुग है इनकी लंबाई हुगई किलो मीटर में ठीक है तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि सबसे लंबी नदी है आपकी नीड नदी यह आपकी विक्टोरिया जील अपीका महादीप से निकलती है और भूमध सागर में जाकर आपकी मिलती है अगर हम लोग इसकी लंबाई क आपकी मात बात करें तो 6690 किलो मीटर है 6690 किलो मीटर अमेजन नदी यह आपकी उद्गम होता है इसका लेगो बिल फेरू पेरू से और यह जाकी मिलती है अटलांटिक महासागर में इसकी लंबाई है आपकी 6296 किलो मीटर याद रखिए यह आपकी दूसरी लंबी नदी ह है और बहाओ की चित में ही पहली नदी है पहले नमबर ठीक मिसिसीपी मिसोरी आपकी यह रेड रेड रोक से निकलती है परवस्य अमेरिका से और जाके मिलती है मैक्सको की खाड़ी में और इसकी लंबाई है 6600 6242 किलो मीटर 6242 किलो मीटर कितना 6242 किलो मीटर पर आपकी यांगसी नदी यह आपकी तिबब के पठार से निकलती है यांगसी नदी कहां से निकलती है तिबब के पठार से जाके गिरती है चीन सागर में इसकी लंबाई है 5797 किलो मीटर 5797 किलोमीटर कितने 5797 किलोमीटर फिर आपकी अंगली नदी है ओबे एड़ेस यह आपकी अल्टाई परवस्टे निकलती है और ओब की खाड़ी में गिटती है इसकी लंबाई की बात करें तो 5567 किलोमीटर है 5567 किलोमीटर हांगो नदी या क्यों लून परवस्टे निकलती है चेल की खाड़ी में जागिरती है इसकी लंबाई है 4667 किलोमीटर इनी सी नदी या की रन्नो वलाव परवस्टे निकलती है आर्केटिक महसागर में जाकर मिलती है इसकी लंबाई है 4506 किलोमीटर कांगो जायरे याकि लुआ लया बलावा पूला के संगम से निकलती है जाके मिलती है अटलांटिक महसाधर में इसकी लंबाई है 4,321 किलोमीटर अमूर ये आरगून सिल्का रूस आरगून के संगम से निकलती है टाटर इस्टेट में मिलती है इसकी लंबाई है 4,352 किलोमीटर लीना नदी ये आपकी बैकाल परवस दुरूस से निकलती है और आरकेटिक महसाधर में जाकर मिलती है इसकी लंबाई है 4,268 किलोमीटर मेकेंजी ये आपकी फिनले नदी के मुहाने से निकलती है व्यूफोर्ट सागर में जाकर मिलती है इसकी लंबाई है 4,241 किलोमीटर नाइजर नदी ये आपकी गिनी अफीका से निकलती है गिनी की खाड़ी में मिलती है इसकी लंबाई है 4,184 किलोमीटर मीकांग ये आपकी तिबबत के पठार से निकलती है और जाकि दच्छनी चीन सागर में मिल जाती है इसकी लंबाई है 4023 किलोमीटर बोलगा नदी, ये आपकी बिल्ड डाइ, पठाद रूसं निकलती है इसकी लंभाई है 3687 किलूमीटर सेंट फ्रासिस्को दमिनास ग्रेट्स ब्राजीर से निकलती है अटलांटिक महासागर में मिलती है इसकी लंभाई है 3198 किलूमीटर सेंट लॉरेंस ये आपकी ओंटेरियो जील से निकलती है सेंट लॉरेंस की खाड़ी में मिलती है और इसकी लंबाई है 3058 किलोमीटर ब्रंपुत ये आपकी मानसरोव जील से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में गलती है इसकी लंबाई है आपकी 2900 किलोमीटर यानि की 2900 किलोमीटर फिर आपकी सिंदु नदी या आपकी मांसरो और जील के पास से निकलती है इस जाकी मिलती है अरब सागर में इसकी लंबाई है 2880 किलोमीटर यानि की 2880 किलोमीटर फिर आपकी Danube नदी ये आपकी Black Forest जर्मनी से निकलती है काला सागर में जाकर मिलती है इसकी लंबाई है 2842 किलोमीटर फराद नदी ये कारासुन और मूरद नहरी नदी के संगम से उत्पन होती है सत अल अरब में मिल जाती है और इसकी लंबाई है 2799 किलोमीटर यानि की 2799 किलोमीटर मरे डालिंग ये आपकी Australian आलबस से निकलती है वो हिंद महासागर में मिलती है इसकी लंबाई है 2750 किलोमीटर नेलसन नदी ये वो नदी का उपरी भाग है और ये ये मिलती है आपकी Hudson की खाड़ी में 2575 किलोमीटर पराग भी Monte Giroso ब्राजील में से निकलती है पराणा नदी में मिलती है 2549 किलोमीटर इसकी लंबाई है ये आपकी दाविवराल परवत रूस से निकलती है केस्प्यंसागर में मिलती है और 2533 किलोमीटर इसकी लंबाई है डंगा् गौमुक की हिमानी से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में मिलती है आपकी गौमुक से निकलती है इसकी लंबाई है 2525 किलो मीटर आमु दरिया निकोला सेणी पामीर से निकलती है अरल सागर में जाकर मिलती है 2414 इसकी लंबाई है फ्रयापकी साल्विन इतिवबत क्योलून परवत के दच्छन से निकलती है मर्दवान की खाड़ी में मिलती है 2424 की लंबाई है अरकांसास ये मद्व कोलोरेडो से निकलती है मिसीसीपी नदी में मिलती है 2340 किलोमीटर की लंबाई है कोलोरेडो ये आपकी ग्रेंड कंट्री से निकलती है कैलिपॉनिया में जाकर मिलती है कैलिपॉनिया की खाड़ी में 233 किलोमीटर इसकी लंबाई है नीपन नदी ये आपकी विलडाई परवत रूस से निकलती है काला सागर में मिलती है 284 km इसकी लमबाई है कुल ओहिए ओ यापकी पोॉर्टर कन्टरी पहने सली लिन्वानिया से निकलती है और मिशी इसी पी नदी में जाके मिलती है इसकी लमबाई है 202 km एराबदी नदी माली और नमी नदी का संग्हम है बंगाल की खाड़ी में मिलती है 2,92 km की लंबाई है कुल ओरेंज या आपकी लिसोतों से निकलती है अट्लांटिक महासागर में मिलती है 2,92 km की लंबाई है ओरी निको आपकी सेरा प्रीमा परवस्ते निकलती है अट्लांटिक महासागर में मिलती है 2062 km की लंबाई है कोलंबिया कोलंबिया जील कानाड़ा से निकलती है पिसांत महा सागर में मिलती है 1983 की कुल लंबाई है डौन नदी एटूला रूस से निकलती है अजोब सागर में मिलती है 1968 km की लंबाई है टिगरिस यह आपकी टोरस परवत तर्की से निकलती है सत अल अरब में गिरती है 1899 किलुमीटर की कुल लंबाई है कितनी 1899 किलुमीटर इस तरह से आपकी प्रमुख नदियां थी और उनकी लंबाई और कहां से निकलती है और गहां मिलती है इनके भारे अब कुछ नदियों के किनारे बसे विसके ब्रमुक नगर देख लिए बेलगरेट ये डेनीव नदी के किनारे बसा हुआ है वोड़ापेश्ट अंगरी ये आपका डेनीव नदी के किनारे बसा हुआ है बॉसेंटन पोटोमेक नदी के किनारे बेना वस्टिया डेनीव नदी की तोकियो ऐपान अरहकावा नदी के तरप संघाई चीन यांग टिसी क्यांग नदी के तरफ रंगून ल्यारवार क県 एरावदी किनारे वसा हुआ ओटावा ओधै कानाड़ा यहां सैंट लोरेंस नदी के किनारे निवर्ट हर्चन नदी के के किनारे मैट्रिक इस्पैन का सहर है मैजैन सेस नदी के किनारे बसा हुआ है लिस्वन पूर्दगाल का सहर है टंगस नदी के किनारे बसा थट पर है ठीक है फ्रियाग का प्रियाग गडराज बिंदावन नदी के किनारे बसा हुआ है बॉन जर्मनी का सहर है यह आपका राइन नदी क के किनारें सब्साब और काहीरा यह नील अदि के किनारे है वियूनस आर्ज अजिन्टीना के सरेड़ लाटा नदी के किनारे है यानि की तर्डपर है अंकार ये टर्की का सरे किजिल नदी के तरब ढ़ें डुन्डी स्कॉटलंड का सहर है टे नदी के किनारे है लीबरपुल इंगलेंड का सहर है मर्सी नदी के किनारे बसा हुए लेने गिराड ये रूस का सहर है नेवा नदी के तटपर है किसके टाइगे तुर्ण फिर आगे आख कर चलते हम लोग बर्लिन एक गर्मनी का सहरे, इस्प्री नदी के तटपर है, पर्थ होस्टेलिया का सहरे, स्वान नदी के किनारे बसा हुए, वार्षा पुलेंड का सहरे, विश्चुला नदी के तटपर है, अस्वान मिस्स का सहरे, नील नदी के किनारे, सैंट लुईस, अमेरिका का सहरे, म टाइबर, लंदन इंग्लेंड का सहरे, टैम्स, फेरिस फ्रांस का सहरे, सीन नदी के, मास्को रूस का सहरे, मोस कावा, डबलिन आयलेंड का सहरे, लिप्फी नदी के, तटपर, चटगाउं बंगला देश का नगरे, म्यानी नदी के, कनारे, हेंबर्ग जर्मनी का सहरे, एल् नदीके, विश्टल इंग्लेंड का सहर है, इवर नदीके, बसरा इराग का सहर है, दजला और फराद नदीके, क्यूबेक कनाडा का सहर है, सेंट लॉरेंस नदीके, कोलोन जर्मनी का नगर है, राय नदीके तटपर है, मॉन्टियल कनाडा का सहर है, सेंट लॉरेंस नदीके, सिड्नी ऑस्टेलिया के सहरे डाइलिंग नदीगे ये फिर इतनी आपकी प्रमुक नदीए उनके तट पर जो नगर बसेव हैं एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए आप तभी सफलता पास सकते हैं तभी आप किसी कुछ परीच्छा को पास कर सकते हैं जो उसमें जो नहीं कर पाएंगे कोई भी हो तो इसलिए हमेशा बोलता हूं कि आप लोग मौक टेस्ट जितने हो सकें जितने से जांदा से जांदा लगाएं उस परीच्छा के जिसकी आप लोग तैयारी कर दाएं क्योंकि आप समाझ रहे होंगे कि किस तरह से कुष्टन्स बनते होंगे आपको पता तो होना चीए तब इतो आप पकड़ना सीखोंगे मैं हमेशा से बोलता हूं कि अगर आप लोग एक बार कुष्टन्स पकड़ना सीख गये तो आप जब भी जिए जोग्राफिप पढ़ते हैं हिस्टिरी पढ़ते हैं तो आपको पकड़ना आजाएगा और या आपके नए नाम हो गए, इनके पुराने नाम हो, यानि की पूरुट की नाम, जैसे आपका म्यानमार पडोसी देसे, इसका पूरुट का नाम है बर्मा, बिजिंग, इसका पुराना नाम है पीकिंग, बैलिज, इसका पुराना नाम है बेटिस हुंडूरास, बेनि, इसका पुराना नाम है अभी सीनिया, बोथ सुबाना, इसका पुराना नाम है बेच्चू, ओना लेंड, कमबोडिया, इसका पुराना नाम है कमपुचिया या खामेर, दोके, जिबूती, इसका पुराना नाम है फ्रेंच, सुमाली लेंड, गाना, इसका पुराना नाम है गोल्ड क गुवाना इसका पुराना नाम है बेटिस गुवाना, यांगून इसका पुराना नाम है रंगून, हरारे इसका पुराना नाम है सैलिस बरी, इरान इसका पुराना नाम पर्सिया, इराग इसका पुराना नाम मेसोपोटामिया, आप लोगों ने इतिहास में पढ़ा था मेसो पोटामिया बोलते थे किंसासा इसका पुराना नाम है नियो पोल पोलर बिल्ले लाउस इसका पुराना नाम है लंग की जाग लाखों हातियों की भूंगी भूमी नामी बिया इसका पुराना नाम है दच्छडबश्चमी अफीका सैंट पीटर्सवर्ग इसका पुराना नाम है लेनिंगराड सुरी नाम इसका पुराना नाम है डच गुआन ताइवान इसका पुराना नाम है फार्मोसा तस्मानिया इसका पुराना नाम है वान डिमेंस लेंड थाइलेंड इसका पुराना नाम स्याम है क्या है स्याम टोगो इसका पुराना नाम टोगो लेंड तुवा इसका पुरान नाम कांगो है जांबिया इसका पुरान नाम है उत्तर रोडेसिया जिंबाम बे इसका पुराना नाम दर्चिट रोडेसिया है अब आपने सुना वोगा कि पंजाब को पांच कि पंजाब हो गया उत्तर प्रिदेश मसूरी पंजाब को पंच पहाडियों का राज कहते हैं का चलिए आप लोग फिर भारत में देखेंगे उसे ठीक अच्छिसे दच्छिड का बेटेन किसे कहते हैं न्यूजी लेंड दच्छिड का बेटेन किसे कहते हैं न्यूजी लेंड को तो New Zealand का उपनाम कह लिजे जैसे आपके उपनाम हो जाते हैं उसी तरह है New Zealand का उपनाम है दच्छिड का बेटे Long का दूइप किसे कहते हैं जंजीबार को साथ पहाडियों का नगर किसे कहते हैं रॉम को 700 सहर किसे कहते हैं Eternal City रॉम को सोपनेल मीनारों का सहर किसे कहते हैं Oxford मीरारों बाला सहर Oxford England को Great Hight Bay किसे कहते हैं प्यापका Newark Broadway Year Granite City Everdeen Scotland को कहते है नील का बरदान या पर नील का उपभार Miss को कहते हैं नील का बरदान भी कहते से नील کا उपभार भी कहते हैं Adriatic सागर किरानी बेनिस इटली को कहते हैं आसुमों का द्वार बाव अल मंडव को कहते हैं इंगलेंड का बगीचा केंट को कहते हैं निसिद्य साहर लेहासा तिब्बत को कहते हैं इसकाई इसके पर्स का नगर निवार्ग को कहते हैं एंपाइर सिटी निवार्ग को कहते हैं एंपाइर सिटी विर्गरा फ्रांशिस को ओर से कहते हं लोग हो कियोकर सिटी फिलाडेलफिया को कहते है एवरोप का खेल का मैदनन को कहे एंट ओरीज का मौती क्यूबा हो बैते हैं सुप्य 2017 आपके वह नड एक्जाम में भी पूंच लेता है कई वार कोई जनल लॉलिच के लिए आप से पूंच ती रहते हैं इस तरह की क्यों से उकते सूर का देश जापान को मद्रात्री के सूर का देश नौर्वी को उकते के देश जापान मद्रात्री के सूर के देश नॉर्वे प्राता काली शांती की भूमी कोरिया को गहते हैं सोडम पेकोडा की देश मयानमार को कहते हैं कंगारूं का देश औस्ट्रिया को कहते बुममदेसागर की कुझी जिब्राल्टर जनसलंधी को कहते हैं, मौतियों का दुईब, बहरीन को कहते हैं आप लोग। पवित भूमी येरुसलम या फिलिस्थीन को कहते हैं, हैरेंग पॉंड अट्लांटिक महासागर को कहते हैं, संसार की सत छत पामीर की पठार को कहते हैं चीन का सोक होंगो नदी को कहते हैं किसे होंगो नदी को जिस तरह से आप लोग बिहार का सोक कोसी नदी को कहते थे बाड़ के कारण इसी तरह चीन का सोक आप लोग नदी को कहते हैं पीली नदी होंगो नदी को कहते हैं सुएथ सागर बेल ग्रेड युगो सलाविया को कहते हैं बेल ग्रेड को हवाक के सहर सिकागो को कहते हैं विस्ट की रोटी की टोक्री किसे कहते हैं पेरिज उत्त्री अमेरिका मेरी विस्ट की रोटी की टोक्री आप लोग पेरी को एक खथें इस बितेका निर्जनन तम इस्थान त्री स्टॉंड डी कोन दू इपने अटलांटिक महाश्यागर में इसे कहते हैं लैंड ओ थन्डर बोल्ड भूटान को कहते हैं जॉज्छरोस आइसलेंड आईिलेंड इसी माल्टा को कहते हैं पूरुप का मोती सिंगापूर को कहते हैं दा डॉन अंडर सिकागो को कहते हैं दा डॉन अंडर किसे कहते हैं सिकागो को एलो एलो पेरे आप लोग चीन को कहते हैं गाइडंग प्रोविंशंस साउध साउध अफी का आप लोग नेटाल प्रांथ को कहते हैं हर्मिट किंगडं किंगडं कोरिया को कहते हैं विस्व का चीनी का पात क्यूगा को कहते हैं उत्तर का विनिस इसकोट हॉम को कहते हैं पिसांद का मोती ग्या यक्कुल बंदरगाह को कहते हैं दूपते सूर का देश्ट, आप लोग बेटेन को कहते हैं, रघ्टवर्ड महिला, रॉम को कहते हैं, दच्छनपूर, सअउगतराज, कमबोडिया, कम्पीव, चिया, किसी कहते हैं, TN नदी घाटी और शडिक, दच्छनपूर सयुक्त राज किसी कहते हैं टेनिसी कमबोडिया का सोग आप लोग की मेकांग न दिये सेकेंड निव फाउंड लेंड जापान को कहते हैं आंतरिक स्रोतों का नगर विट्टा यानि की दच्छडी अमेरिका में है इसे कहते हैं संग मरमर की भूमी आप लोग इटली को कहते हैं फूरुप का मैंचेस्टर ओसाका को कहते हैं जो जापान में है आपका जापान का सहर है अगनी दूइप हर क्यूलिस काइस्थम किसे कहते हैं जिब्राल्टर जदसंदी को अगनी दूइप आप लोग आइसलेंड को कहते हैं पवित फरवत फ्योजी यामा जापान को कहते हैं बिज्यान के लिए समर्पित महधिब आपका अन्टार्कितिक को कहते हैं किसे अंटार्कितिक को सुएद महादिव यह वियाम का अंटार्कितिक महासागर को कहते हैं दीब को सब्सद्री तेल की नदी नाइजर नदी को कहते हैं, रूस में नोवो सिविर्सक पहेन, ओमस्क रूस को कहते हैं मतेशिया की सब्विता का पलणा, जरापशन नदी को कहते हैं युरॉल पिदेशकी रादधानी, स्वेड लो के रूस में इटसे कहते हैं यूरोप का बनालती, यूरोप का बनालती कहती है आप लोग Reading city लेम्नान को कहती है का क्यों सापों का देश केसी कहती है बरगल को मैं उन्हंने बोलाता ना कि ये आक्डे बददते रहते हैं इसलिए इस लिए आक्डे तो नहीं हो सकते हैं लेकिन अभी आपके लिए सही हैं बाद में आप लोग मिलाते रहें जब आपको अगर टाइम मिल जाता है तो आप लोग इसे अच्छे से याद कर लिए और आप लोग जुड़े करेंट से जुड़ा रहीएगा क्योंकि पता है जो भी चैन्ज होते रहते हैं उनके बारे में आपको याद होना चाहिए इसलिए हमेशा करेंट से थुड़ा बहुत तो जुड़ा रही रही क्या होता है कि जब भी पेपर में आता है तो आपको याद बना रहता है कि कहा आप क्या था तो यह आपकी आर्थिक Google है विस्सकिरसी देखते हैं क्या है विस्सकिरसी प्रमोग फसलें देखेंगे फल देखेंगे उनको उत्वादक प्राष्ट देखेंगे देखें फसल पिथम इस्थान दुदिये स्थान उतितिये स्थान चत्वर्थ स्थान और भारत की स्थिति तो मैं क्या कहूंगा मैं यही कहूंगा कि इसमें पिथम इस्थान रखिये याद और भारत की स्थिति याद रखिये मैं तो आपको सभी बता देता हूं लेकिन आपक क्योंकि हर किसी को याद कर पाना इतना आसान भी नहीं है समझ रहें तो आपको पिथम याद रखना है और उसमें अगर भारत की स्थिति है उसे याद रखना है जैसे चावल है इसका पिथम स्थान कौन है उत्पादक देशों की बात कर रहा है उत्पादन में चीन है दूसर तीसरे नमबर पर है, USA आपका चौतरे नमबर पर, तो भारत की स्थिति क्या है, दूसरे, मक्का, इसमें आपका USA, चीन, ब्राजील, मैक्सको, पहला, दूसरा, तीसरा, चौतरा, जौब, रोज पहले, फ्राज दूसरा, जर्मनी तीसरा, ऑस्टेलिया, चत्वर्त, और भारत की स्थिति, सत्रे बार, जौब, नाइजिरिया पहले, USA दूसरे, भारत दूसरे, अर्जेंटीना चौतरे, भारत की स्थिति, इसमें तीसरी है, गन्ना, ब्राजील पहले नमबर पर, भारत दूसरे, चीन तीसरे, थाइलेंड, चौतरे, और भारत की स्थिति, दूसरी है, क फरे आपका केला क्या है केला इसमें भारत की स्थिति फर्ष्ट नंबर पर दूसरे पर आपका चीन तीसरे पर फिलिपिन्स चौत्रे पर एक क्वाडोर पहले नंबर पर क्या है इसमें भारत भारत की स्थिति पहला है नारियल इंडोनेसिया पहले फिलिपिन्स दूसरे भार तीसरे नमबर पर विराजील चौत्रे नमबर पर भारत किस्तिती तीसरी गें तमाकू चेन पहले पर भारत दूसरे पर विराजील तीसरे पर उसे चौत्रे नमबर पर भारत किस्तिती दूसरी गें ठीक है प्राक्तिक रवर थाइलान पहले नमबर पर इंडोनेसिया दूसरे नमबर पर मलेशिया तीसरे नमबर पर भारत इसमें चौत्रे नमबर पर है कितने चौत्रे आलू चीन पहले नमबर पर भारत दूसरे नमबर पर रोज तीसरे नमबर पर यूक्रेन चौतरे नंबर पर दूसरे नंबर पर भारत है प्याज चीन पहले नंबर भारत दूसरे नंबर पर USA तीसरे नंबर पर इरान चौतरे नंबर पर भारत प्याज की मामले में दूसरे नंबर पर है जूट भारत पहले नंबर पर बंगलादेश दूसरे नंबर पर, चीन आपका तीसरे नंबर पर, उजवेकिस्तान चौतरे नंबर पर, यानि कि जूट में पहला इस्तान भारत का है दलहन ऑस्टेलिया पहले नंबर पर भारत दूसरे नंबर पर बेटेन तीसरे नंबर पर पोलेंड चोतरे नंबर पर तो दलहन में भारत की स्थेती दूसरे नंबर पर हैं स्वयाविन अमेरिका पहले नम्बर पर ब्राजिल दूसरे नम्बर पर अर्जेंटिन दीसरे नम्बर पर चेन चोतरे नम्बर पर और भारत माचवे नम्बर पर है स्वयाविन के उत्पादन में मुंपली चीन पहले नंबर पर भारत दूसरे नंबर पर नाइजिरिया तीसरे नंबर पर अमेरिका चौतरे नंबर पर और भारत की स्थिति में मुंपली में दूसरे नंबर पर रेट सीड कनाडा पहले नंबर पर चीन दूसरे नंबर पर भारत की स्थिति तीसरी है थ्रांस चोत्रे नमबर पर, ठीक है, रेट चीन में भारत तीसरे नमबर पर, सूरज मुखी, उक्रेन पहले नमबर पर, रोज दूसरे नमबर पर, अर्जिंटीना तीसरे नमबर पर, चीन चोत्रे नमबर पर, भारत किस्तिती 14 भी नमबर पर, सेव, चीन पहले नमबर पर, UA Careric 2 से नंबर पर तुर्गी 3 से नंबर पर पोले डापका चोल Devi नंबर पर भारत की स्थिती 5 पर मसाले भारत पहले नंबर पर आप समझते हैं कि जतने ही प्रासिन भारत में ब्यापारी आए मसाले को भी तोữ कर आ जो भी आपके अंग्रियेज हैं इसी के चक्र में आयती है फिर इसके बाद सासन करने लगे यहीं अंगूर, तो मसाले में पहले नमबर भारत दूसरे पर आपका बंगलादिस, तीसरे पर तुर्की, चौतरे नमबर पर चीन, यानि की मसाले में पहला इस्तान आपका है अंगूर चीन पहले नंबर, USA दूसरे नंबर, इटली तीसरे नंबर, फ्रांस चौतरे नंबर, 14 भी नंबर पर आपका भारत है संत्रा ब्राजीर पहले दूसरे पर सहित्रा जमिर्का, चीन तीसरे भारत चौतरे नंबर पर रहे भारत की स्तेथी क्या है? चोटरे नारीयल, अडिघन के बाद भारत का नंबर चाए, चीन के बाद भारत का नंबर आता है दूसरा, तीसरा चैन के नंबर में चाय की मामले में भारत है कॉफी की बात करें तो ब्राजील पहले नंबर पर बेथनाम दूसरे नंबर पर आईवरी कोष्ट तीसरे नंबर पर इंडोर्येस चोत्रे नंबर पर भारत किस्तिति में पांच भी है तंबाकू चीन भारत दूसरे नंबर ब्राजील तीसरे नंबर युएसे चोत्रे नंबर इंडोनिसिया ती दूसरे घानादी से नाइजीरिया चोत्रे और सब्सक्राइब इस्तान पर आपका भारत कीश देती है किसके भारत कीश देती है विसके प्रमों खने जोत्पादक देशों की अगर हम लोग बात करें तो इसमें आपके देख लीजिए एक खने जोगे पित्थम स्थान दूतिय स्थान तितिय स्थान और चत्वरतिस्थान मैग नीच इसमें पहले नमबर पर मैग चीन मैग नीच के मामले में पित्थम नमबर पर चीन दूसरे नमबर पर आपका दच्छे पीका तीसरे पर ऑस्टेलिया चौत्रे पर ब्राजिल पहले पर आपको ऑस्टेलिया दूसरे पर चीन, तीसरे पर ब्राजील, चोत्रे नमबर पर गवाना, दोहा, चीन पहले नमबर पर, ऑस्टेलिया दूसरे नमबर पर, ब्राजील आपका तीसरे नमबर पर, भारत किस्तिती चोत्रे नमबर पर, तामा, चीली पहले नमबर पर, चीन दूसरे नंबर पर, पेरियो तीसने नंबर पर, USA चोतरे नंबर पर है, USA आपका चोतरे नंबर पर है उरेनियम इसमें कजाकिस्तान पितम नंबर पर, कनाडा दूसरे नंबर पर, ऑस्टेलिया तीसरे नंबर पर, नाइजर चोतरे नंबर पर, खनिज तेल्ड रोस पहले नंबर पर, साउदी अरब दूसरे नंबर पर, USA तीसरे नंबर पर, चीन आपका चोतरे नंबर पर, जस्त चीन पहले नंबर पर आश्टिलीया दूसरे नंबर पर, रोज तीसरे नंबर पर, रोज क्या है रोज आपका तीसरे नंबर पर थेग चान्दी मैक्सको पहली नमबर पर चीन दूसरे, पेरू तीसरे और रूस चौत्रे कोहलार चीन पहले पर यूसे दूसरे, भारत की स्थेथी तीसरी है, और श्टेलिया चौत्रे नमबर पर आप समझ सकते हैंग यहा हम लोग खनिच के मामले में तो पिछड़े हुए हैं चली हम लोग देख लेते हैं विश्क के पिरमूग खनिच उतपादक तेश त्थेके आपका रूस और्टेलिया चीन भारत तैयुक्तिरार जमाल अमेरेका कानारर ग्रेड बहुरा मलेशिया, स्वीडन, इस्पैन, जापान, चिली, ब्राजील, अर्जिंटीना, बेनेजोईला, अलजीरिया, क्यूनीशिया, मुरक्को, लाइविरिया और गिनी हैं। इनसे कुश्चन से आपका डारेक्ट नहीं पूछे जाएगा, लेकिन आपको पहला और उसमें लाश्ट, पहला दूसरा याद रख सकते हैं। बहुत सवाना गेबून आदी हैं। याद रखी आपकी मैप्स वाली किलासों में हम लोगों ने बताया भी है आपका मैप्स में कि यहाँ होता है तामा, यहाँ होता है आपका लुहा उट पारें। इसे ना देखिये, मैं तो कहता हूँ इसे जल्दी जल्दी देख लीजे, उसे देखिये जरूरी है आपके लिए। तामा, युगोसलाविया, चेली, सयुक्तराज, जमेरिका, कनाडा, कजाकिस्तान, अर्मेनिया, जांबिया, पेरू, मैक्सको, क्यूबा, कांगु गड़राज, दच्छडफी का गड़राज, जापान, इस्पेंड, चीन, खिलिपिन्स, और्ष्टिलिया, फिनलेंड, जर् पेरू, बेन, जोला, एक्वाडो, बोलिविया, ब्राजील, ऑस्टेलिया, चीन, जापान, कोरिया, और भारत में भी आपका सोना देखने को मिलता है, आपने देखा होगा आभू सड की रूम में सबसे जान देखियो, मुझे लगता है आपके भारत में ही होता है, क्योंकि हमारे यहां की लोग बड़े सोना फ्रिये देखती हैं, चान्दी, इसमें आपका मैक्सको, कनाडा, साइवत्राज, अमेरिका, ऑस्टेलिया, बोलिविया, पेरू, चीली, इस्पैन, जर्मनी, जापान, म्यानमार, भारत, स्वेडन, इटली, योगोसलाविया, फ्रांस, फ बात करें तो चीन, साइवत्राज, जमेरिका, कनाडा, सोविये संग, ऑस्टेलिया, भारत, जापान, भारत, जापान के बाद आपका इसमें आपका ग्रेट बेटिन, जर्मनी, पोलेंड, चेक, सलोवाकिया, ब्राजी, चीली, फ्रांस, नौर्बे, स्वेडन, इटली और उस्टेलिया सामिल है, खने के अगर तेल की बात करें तो रूस, साउधी अरब, साइवत्राज, जमेरिका, चीन, मेर्स, को, ड्रेट बेटेंट, इरान, इराक, कुवेट, कतर, बहरीन, मयानमार, इंडोनेसिया, जापान, भारत, बेनेड, जियोला, आजिंटिना, और रोम सेवत्राज, जमेरिका, युक्रेन, ग्रेट बेटेंट, जर्मनी, फ्रांस, जापान, चीन, भारत, कनाड़ा, इटली, नीदरलेंड, चेक, सलोवाकिया, पोलेंड, स्वेडन, ओस्टिया, औस्टेलिया, सामिले, अगर यूनेनियम की बात करें तो सेवत्राज, जमेरिका, ब्राजील, गहना, और सेवत्राज, जमेरिका में देखने को मिलता है, अगर सीसा की हम लोग बात करें तो पूर्व, पूर्व सोवियत संग, जिसे हम लोग आज रोस कहते हैं, इसे पूर्वी रोस कहते थे, पूर्व सोवियत संग, 1991 में इसका बिक्टन हो गया था, सेवत सोवियत संग, सेवत राज, जमेरिका, करनाड़ा, सावीदी एरव, मैं देखने को मिलता है, अब आपके विश्च के पिरमोग उद्धोग एक नगर है, इन्हें याद रखिए क्योंकि इसे डारेक्ट कोश्चन्स पूछेगा, नगर हो गया उद्ध्य हो गया, लॉस आपका जहार निर्माड के लिए पिसिद्ध है, बर्मिंगम आपका लोहा इसपात उद्धोग के लिए पिसिद्ध है, ऐसे हैं जर्मनी, यह आपका लोहा और इसपात उद्धोग के लिए पिसिद्ध है, हवाना, सिगार के लिए पिसिद्ध है, हवाना जो आपका सहर है, यह आपका सिगार के लिए फिसिद है ठीक है उसके बाद आँगे आपका Glass Go यह जहाज निर्मार के लिए फिसिद है Hollywood फिलेम उद्ध्यों के संबने थे पिले माउथ जहाज निर्माड के लिए पिसद है, सीफिल्ड बेटेंड कैंची चुरी के लिए पिसद है, बैनिस काच उद्ध्यों के लिए पिसद है, बेलेंगटन, डेरी उद्ध्यों के लिए पिसद है, धाका, कालीन उद्ध्यों के लिए पिसद है, नगोया, जहाज न बतले यह क्लव merc could do You say a You этому के लिए पिस्तचार लोहा इसफात के लिए कंसास मा उत्यक्र के लिए मेंद्धिफिर इंजिनर्टिम्ग उत्यक्र के लिए कोड़ें कर ऊंग तर्सप्फिक के लिए मंचेस्टर सूतिवस्ट के लिए पिसेद रुंदार हे लोको मोटिप के लिए पीटर्स वर्ट लोहा और पाथ के लिए झौत के लिए सि Especially a ये विलाड़ी भोष्ट er झाहद निर्माड के लिए मुल्दान यह आपके मिट्टी के वरतन के लिए पर्सथ है मुल्दान तो इस तरह कहां से पूंच लेता है कि मुल्दान किसके लिए विसिद्ध है ठीक मिट्टी की बरतन के लिए कौन से सहर विसिद्ध है तो आपको याद रखना है आप चलते हैं हम लोग विसके महत्पूर्ण उद्ध्योगों की तरफ यह आपकी उद्ध्योग गया है प्रुमोक देश हो गया घटते करम पहले रोज से घटता हुआ गर्ता हुआ सूती वस्त इसके वामले में चीन आपका पहले नंबर पर उसके बाद भारत का नंबर आता है जापान फिर उसके बाद पूर्व सोविये संग का नंबर आता है अ फिर उसके बाद जापान, चीन, फ्रांस और बाद में भारत किंतिम रेसे वो उनके बने बस्त की बाद करें तो सहिकतरा जमीर का पहले फिर जापान, जर्मनी, बेटेंड, रूस का नमबर आता है किरसी यंतों का निर्माड की बात करें तो सहिक्तराज जमीर का रूस बेटेंड जापान कानाड़ा उसके बाद भारत का नमबर आता है लोग इस बात की बात करें तो सहिक्तराज जमीर का युक्रेंड जापान रूस का नमबर आता है मॉर्टर गाड़ी इसमें सविद्राज अमेरिका, जापान, जर्मनी, फ्रांस, इटली, रूस, इस्पैन आते हैं व्यापारिक पोद्थ और निर्माड उद्द्यों की बात करें हम लोग जर्मनी, सविद्राज अमेरिका, फ्रांस, बेटेन का नमबर रहता है बाईव याद निर्माड की बात करें तो सविद्राज अमेरिका, बेटेन, रूस, जापान, चर्मनी का नमबर रहता है रचाने उद्धियों की बात करना तो सइफ्त्राजब रोज जापन चीन नाइट्रोजन और वरग सइफ्त्राज अमेरिका जापनした भारत तीसरे नमबर पोटा सुर्वड़क जर्मनी के बास सवक्तराज अमरिका रोज कनाड़ा फ्रांस तेल सोधन उद्धो सवक्तराज अमरिका रोज साओधी अरब चीन मैक्सकूर का नमब आता है अब बात करते हैं मानो प्रजाती के कुछ आवास मानो प्रजाती के कुछ आवास हैं इनसे भी आपका कुश्चन्स बन करेता है यूर्थ यह मद्देशिया के इस्टेपी चित के निवासियों खिरगीज कालमों कज्जाक द्वारा पसुओं की खालों से इनल में आयस्थाई मानो प्रजाती का तंबू नमा आवास होता है यह लकडी के उपर चमड़ा मढकर बित्ता का ढाच में बना होता है इंगलू यह आपका टूंड़ा पे देश की एस्कीमो प्रजाती द्वारा बर्व से बना गया अर्थ बोलाकार आवास होता है इंगलू ठीक है करॉल यह अफीका के बंतू और काफिर तथा नेटाल दच्छिड अफीका के जुलू प्रजाती हो द्वारा गहां से नमे मकान होता है मानवादा इजवा यह उत्री रूस के ग्रामीट चित्रों में तिकोनी रंगीन दीवानों से बना मानवादा होता है तिपी यह रौकी परवत अमेरिका के पूरु विभाग में निवास करने वाले रेड इंडिना उद्वारा नेड़ में तंपू क्या का आवास होता है जो मुक्धा विसन बैल के चमड़े से बनाए जाता है विसन बैल के विसकी प्रमुक जंजातियां है नहीं देख लिए आपको यह आपका कुश्चन्स बनता रहता है जिस तरह से आपके यह भील गॉंड गॉंडा गॉंडा सहारिया पता नहीं कितने जातियां होती है यह आपकी जाती जंजाती हुए और निवास से स्थान हो गया अपरीदी यह आपको देखने को मिलीगी उत्त्री पश्चमी सीमात पाकिस्तान में नेगरू दर्षिट अपधिस ग्रीनलैंड और कनाड़ा में देखने को मिलीगी माया इंडियन गौातिमाला में देखने को मिलीगी बैड़ प्विन आपका अफीका और पश्चम एसेया की रईजिस्थान्चित में देखने को मिलीगी जुलूव यह आपकी नेटाल परान्त यानि की रभीका में देखने को मिलेंगी लेविंग, बेल्जियम में देखने को मिलेंगी और क्रिगीज यहापकी मद्देशिया में देखने को मिलती है मग्यार यहापकी हंगरी, रोमानिया, यूगोसलाविया, चेकोसलाविया, यूक्रेन में देखने को मिलती है तारतर ये आपकी साइवरिया और तुर्किस्तान में देखने को मिलती है मसाई ये आपकी कीनिया टंगानिका पूर्वी योगांडा में देखने को मिलती है सेमांग ये आपकी अंडवान और मलेसिया में देखने को मिलती है कोसेक्स यहापकी पॉलेंड यूक्रेन लिथुवानिया में देखने को मिलती है हैमाइटिश यह उत्री पच्चिमी अफीका में देखने को मिलती है महमूद महसूद यहापकी पाकिस्तान में देखने को मिलती है पिगिमी या आपकी कांगो और गैबुन यूगांडा में देखने को मिलती है तो यह थी आपकी प्रमुक जंजातियां उनसे सम्द्धित उनकी चेत अब परवती चेत्रों में नवास करने वाली जंजातियों की अगर बात करें उनकी निवासियों की तो इने देख लिए यह चेत हो गए जंजाती या निवासी हो गया चोटा नांगपूर चेत भारत यह आपको देखने को मिलेगी कोल संथाल हो भील जंजाति नेलगरी देखने को मिलेगी फ्रांस यह आपको विट थैंड देखने को मिलेगी स्री लंका बेद्रा जंजाती देखने को मिलेगी फिलिपिंस एटोज जंजाती देखने को मिलेगी मलेसिया सेमांग ओजार्ट अपलेसियंचित सहुद्रा जमेरिका में हिल बीली देखने को मिलेग छोर्जिया सेग्डराज अमेर्का क्रेक का देखने को मिलेγी चेक also इस्लोग गद्राज यहां आपको इस लोग जंजाती देखने को मिलेगी इसमें देखिए यार कुछ नहीं कर सकता हूं आपको रटना पड़ेगा पहसकर ठीट तो आपकी अंतराष्टी रेखा हैं जैसे आप सुनते रहते हैं डूरंड मैक मुहन समझ रहे हैं यह कई देशों के बीच तो सबसे पहले बात करते हैं डूरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मद्द सर मौटिगर डूरंड पेटें द्वारा निधारित की गई थे जब पाकिस्तान का वटवारा नहीं हुआ था तब तक भारत और अफगानिस्तान के बीच की दूरी थी रेखा थी लेक इन्हीं की नाम पर इसका नाम रख दिए अफगानिस्तान सीमा निर्धारी सीमा को सुविकार नहीं करता है जो आपका अफगानिस्तान है इस सीमा को सुविकार नहीं करता है मैक मोहन रिखा 1914 में सर मैक मोहन ने बेटेंड भारत चीन सीमा को एक समझोती किता है निधारित किया था यह आपकी 700 मील लंबी रिखा है याद रखिए इस सीमा को भी आपका चीन नहीं मानता है क्योंकि वो कहता है कि अंग्रेजों की समय खिंची गई लाइन है थर आप सुनते हैं रेड क्लिफ रिखा यह भारत पाकिस्तान के मत सीमा निधारित करती है किसके भारत और पाकिस्तान के 15 अगर्स तइस तो 1947 को रेड कलफ द्वारा इसका निधारन किया गया था उन्हें के नाम पर रेड क्लिफ रिखा होए हिंडनबर्ग रेखा, पिथम बेसेउद की समय, कब से कब तक चला था पिथम बेसेउद, आपका 1914 से 1908 थे किसमा 1947 में तैह हुआ या जर्मन पॉलेंड की मत सीमा निर्धारीं था मैनर हीन रेखा, या कि सोवियस रोज ओपनलेंड की सीमा रेखा है मैनर हीन रेखा, मैगीनाट रेखा, ये फ्रांस द्वारा कीची के जर्मनी और फ्रांस के बीच की रेखा है किस-किस के बीच जर्मनी और फ्रांस की, सत्रहवी समानता रेखा, ये आपकी उत्त्री और दच्छिड बेतनाम की सीमा रेखा है 27 भी समानता रेखा ये आपकी उत्री और दच्छी वेतनाब की सीमा रेखा है फ्रेख की आगे 24 भी समाना अंतर रेखा कछ्य के एक पास जिसे पाकिस्तान भारत पाकी सीमा रेखा मनता है किंतु भारत ये से आशुई कार करता है 24 भी समानदार रेखा कच्छे के बाथ जिसे भारत पाकिस्तान पाकी सीमा पाकिस्तान जो है ये भारत पाकी सीमा मानता है लेकिन भारत ये से आस होई करता है 38 भी समान अंतर रेखा उत्तरी और दच्चिट Hoş. Korea के मत्रिकी सीमा रेखा 49 वि समानंतर रेका सेव्द राष्ट अमेरिका और करनाडा की सीमा रेका है यानी करनाडा और सेव्द राविक वीरिक की सीमा है आपके 49 वि समानंतर रेका और नी से रेखा, पिती भी जर्मनी और पॉलेंड की वीच की सीमा रेखा, सीख फ्राइड रेखा, दोती अभी से उद्धी की पूर प्रांस और जर्मनी की सीमाओं पर रेख देवारें, मीनारों, सैनिक चौक्यों, सिग्धिरी, पिती रक्चा रेखा, जो जर्मनी द्वार निर्मित की यह थी आपकी प्रमुक रेखाएं यहां एक बात फिर से दोहरा हूं कि इसको आप छोड़कर मुझे लगता है जो हम लोगों ने देश बात किये हुआ है डेटेल से उनके बारे में विश्ट की प्रमुक देश देख लें उनके राध्धानिया जो यूभी वहां प्वाइंट बसफिल प्वाइंट बताएंगे पूरा माप्स की सहारा लिया गया है आप इसे चोड़ कर उसे पढ़ें तो भेतर होगा आगर्स है मन है तो उसे भी पढ़ लें एक बार किलियर कर लें तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं ऐसी आहाम ऑतनाया में चलते हैं अजिस्तान एसिया का देश है इसकी राध्धानी काबुल है अगर इसके छेथफल की हम लोग बात करें तो इसका छेथफल है छह लाग पैतालीस अजार 807 बर्ट किलोमीटर यहां की संसत का नाम है सोरा और जो राष्टिय मुद्रा है उसका नाम है अफगाने क्या है अफगाने पास्तो दारी पारिसी भासा यहां की भासा है वहरीन इसकी राध्धानी पनामा है 707 बर्ट किलोमीटर का छेथफल है यहां की राष्टिय मुद्रा एक लाग 47,570 वर किलूमीतर में फैला उए यहां कि सांसत को देते हैं नाम जातिय संसत कहेती हैं टका यहां की मुद्रा है बंगला यहां की भासा है भूटान थिंफू इसकी रात्धानी है 46,500 बर्ग किलो मीटर में फैला हुए है तियोंग तिसोंग डू यहां की सांसत का नाम है नेंगल ट्रम इसकी राष्टी मुद्रा है दजुन खा यहां की बाफसा है भारत नई दिल्ली आपकी राददानी है 32,87,263 इसका छेटपल है बर्ग किलो मीटर में इसे अच्छे से याद रख लिजेए लोकसभा और राजसभा आपको देखने को मिलती है संसत में बारती रुपिया मुद्रा है और छिंदी अंगरेजी यहां की भासा है फिर आपकी बुरुन नई इसका इसकी राददानी है बंदर शीरी इसका छेटपल है 55,755.000 वर्ट किलोमिटर यहां की मुद्रा है आपकी बुरुन नई डॉलर है वासा है मलय चीनी चीन की राददानी बिजिंग और छेत पले 95,22,900 वर्ट किलूमिटर यहां की असेमली का नाम है पीपुल्स नेसलम असेमली संसत का नाम यहां की मुद्रा है और चीनी यहां की पास आए शाइपरिस, इसकी राददानी हे लिप कोसिया, इसकी च्छेत पले 92,59 वर्ट किलूमिटर और यहां की मुद्रा है साइपर्स पाॉंड गरीक और तुर्की यहां की भास आए इंडोनेसिा इसकी राददानी जगालता है इसका छेत पले ऐह 18,90,755 वर्ट किलूमिटर यहां स की संसत का नाम है पीपोस कंसल टेटिव असेम्बली और मुद्रा है इंडोनेसियाई दौर रूपी यहां की भासा है बहासा इंडोनेसिया फ्रयाक का इरान इसकी रादधानी है तहरान और छेथपाले 16,48,195 बर किलोमीट है मजलिस यहां की संसत का नाम है रियाल यहां की इराग बगदाद इसकी रादधानी है 4,34,128 बर किलोमीटर छेथ में फहला हुए नैसलम नैसनल असेमली यहां की संसत का नाम है इरागी दिनार यहां की मुद्रा है अर्भी यहां की पासा है एजराइल जैरुसलम यहां की रादधानी है 21,946 यहां का चेथ मले बर किलोमीटर में नैसेट संसत का नाम है निव सेकल आपकी मुद्रा हिब्बुरू और अर्भी भासा है जापान टोकी हो इसकी रादधानी है 3,77,839 बर किलोमीटर चेथ में पहला है डाइट यहां की संसत का नाम है एन यहां की मुद्रा है जापा यहां की भासा है जॉर्डन अमान इसकी रादधानी है 91,860 बर किलूमीटर चेत में फहला हुए जॉर्डन दीनार यहां की मुद्रा है अर्वी यहां की भासा है कंबोडिया नॉम पेन इसकी रादधानी है एक लाख 81,035 बर किलूमीटर चेत में फहला हुए नेशनल असेमली इसकी संसत का नाम है रियल यहां की मुद्रा है खंबेर यहां की भासा है उत्तर कुरिया फ्योंग इयांग इसकी रादधानी है एक लाख 42,762 किलूमीटर चेत में फहला है बोन इयहां कि मुद्रा है कुरिया ही हां की भासा है दक्षड कुरिया है सेोल इसकी रादधानी है नन्यार बैजार पाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश इसका छित पल है 2,36,800 वर्ग किलूमेटर यहां की संसत को कहते हैं People's Supreme Assembly यहां की जो मुद्रा है वो एक किप लाओ यहां की भासा है लेवनान इसकी राध्धानी बेरूत है 10,492 बरक किलूमेटर छित में फैला हुआ है यहां की मुद्रा का नाम है लेवनीच पाउंड अर्वी यहां की भासा है मकाउ मकाउ राध्धानी इसकी 23,6 बरक किलूमेटर चित में फैला हुआ है पटाका यहां की मुद्रा का नाम है चीनी और पुर्दगाल पुर्दगाली यहां की भासा है फिर आपका मलेसिया, मलेसिया की राथधानी है कौलालामपुर, इसका चित फाल हे तीन लागा बे, 387 बर क्योमेटर दीबान निगारा यहां की संसत का नाम है, मलेसिया डॉलर रिंग या फिर रिंग गिट यहां की मुद्रा है, मलय यहां की भहसा है। मालीड मालेश की रादधानिये 298,87- gegangen मजलश यां की संसत का नाम है मालदीवियन घुपिया यां की मुद्रा है दिबेगी यां की बासा है मंगोलिया उलनबतोर यां की रादधानिये 15, MUSIC माल्डीए संसत का नाम है तोगरिक यहां की मुद्रा है खालखा मंगोलियन यहां की बासा है म्यानमार म्यानमार की राध्यानी है यांगून इसका छेत फल की बात करने तो छेलाग शेतर अजार पांस्टो सततर बर किलोमीटर छेत में पहला हुए लिथू हुआ हुटताओ बुधिर्टीम में यहां की संसट का नाव है म्यानमार क्याद यहां की मुद्रा है बर्मी यांकी बर्मी गया है यहांकी भासा नेपाल काटमंडू इसकी राध्यानी 1,47,181 वर्ड किलोमीटर चेत में फ्हला है यहां की संसत को कहते हैं राष्टी पंचया है नैपाली रुपया यहां की मुद्रा है नैपाली यहां की भास है आप लोग याद रख सकते हैं इतने देशों को कहां याद रख पाएंगे आपके लिए नहीं किसी के लिए भी मौंकिन नहीं है तो आप सबसे पहले इसमें अपने पड़ोसियों को याद रखिए उसके बाद जो भी चर्चा में रहा करेंगे उन्हें आप याद रख लिया करेंगे ऐसा नहीं है कि आप से बिना चर्चा के कोई कुश्चेंस पूंच ले जब कोई कारण रहता है तभी कुश्चेंस बनते हैं आपके तो आपको क्या करना है कि जब चर्चा में रहता है तो उनके नाम याद रख लिया करिए और जो मैन मैन देश है उनके नाम याद रख लिया करिए उनके बारे में जो भी पॉइंट है उन्हें याद रखना है आपको देशिया में अंगलादेश है आपका ओमान इसकी रादधानी है मसकट इसका छेटपल है 3,95,000 सोरी 3,95,000 इसकी जो मुद्रा है उसका नाम है रियाल ओमानी और भासा है अर्वी उसके बाद आपका भाई पाकिस्तान है इसलामाबाद इसकी रादधानी क्या है इसलामाबाद इसका छेटपल है 7,96,000 95,000 बड़ किलुमीटर यहां की जो संसद है इसका नाम है National Assembly और सीनेट मुद्रा है पाकिस्तानी रुपया उर्दू आप लोग समझ सकते हैं कि हम हकीकत बन चुका है कि अब बड़े भाई को कोई इतनी इज्जित नहीं देता है देख लीड़े पाकिस्तान को चीनी हम चीनी चीनी भाई उसे देख लीजे चीन भी इस तरह आप लोग नेपाल को देख लीजे रोटी बेटी का रिस्ता यानि कि इनकी रिस्तों को विल्कुल एक तरह से नकार दिया है लोगाने समझ सकते हैं इनकी नजरों में रिस्तों की कोई कीमत नहीं है कि जितना अपना समझों वो ही अब जैसा भी आप लोग सूट लगे करते रही है एड़ेश्ट सब्द फर आपका फिलिपिन्स इसकी रादधानी है मनीला इसका चेटफल है 3,066,000 यहां की मुद्रा है फिलिपाइन पैसो और भासा है फिलिपिनो और अंग्रेजी फरे आपका थाइलेंड इसकी रादधानी है बेककॉप चेटफल है इसका 5,13,115,000 मुद्रा है थाई बहत और भासा है थाई अंगलादी से तुर्की इस इसकी रादधानी अंकारा है छेटफल है 7,80,580 बर्ट किलूमीटर संसत का नाम है Grand National Assembly और मुद्रा है तुर्की लीरा और भासा है तुर्की फिरे आपका सेवत्तरव अमिराद इसकी रादधानी है अबुधावी छेटफल है 13,675 बर्ट किलूमीटर मुद्रा है UAE दिरहम और भासा है अर्वी बेतनाम इसकी रादधी नहीं हनोई है छेटफल है 3,32,934 बर्ट किलूमीटर संसत का नाम है National Assembly और मुद्रा है डांग और भासायां की बेतनामी पूर्वी तिमोर इसकी रादधानी है डिली और छेटफल है 17,222 बर्ट किलूमीटर और मुद्रा है US dollar टेट ट्रूम यहां की बासा है यमन गडराच इसकी रादधानी साना है छेटफल है 5,55,000 किलूमीटर मुद्रा है यमनी रियाल भासा है अर्वी उजवेकिस्तान इसकी रादधानी तासकंद 4,47,400 किलूमीटर है इसका छेटफल सम यहां की मुद्रा है पुझबे किसका यांकी भास है। पता है आपको इन देशों में अलिक कई वार पूच लेता है इनकी राधधानियां। कजाकिस्तान इसकी राधधानी अस्ताना 27,24,906,6 फल है। टेंगे की मुद्रा है कजाक यांकी भासा है। किर्गिस्तान इसकी रादधानी वेस्टेट है एक लाग निन्यार बहजार नौसो वर्ग किलूमीटर च्छित फल इसका सो में आकी मुद्रा है कीगिच रूसी यहां भास्ता है कतर इसकी रादधानी दोहा है 11,437 बर्ग किलूमीटर च्छित फल इसका रियाल यहां की मुद्रा है अर्वी बास्ता है साउधी अरभ रियाद इसकी रादधानी 21,690 बर्ग किलूमीटर च्छित फल में फैला हुए है और साउधी रियाल, साउधी रियाल क्या है? मुद्रा है और अर्वी यहां की बहास है क्या है? अर्वी फिर आपका सिंगापूर, इसकी रादधानी सिंगापूर चेथफले 682.3 बढ़ किलुमीटर मुद्रा है सिंगापूरी डॉलर, बासा है चीनी, मले, तमिल, अंग्रेजी स्री लंका आपका पड़ोसी देश है, कुलंबो इसकी रादधानी है 65610 बढ़ किलुमीटर चेथफल में फेला हुए स्री लंकाई रुप्या, मुद्रा है, सिंगली और तमिलियां की बासा है सीरिया, इसकी रादधानी दमिस्क है इसका चेथफल 1,85,1160 बढ़ किलुमीटर फेला हुए है यहां की जो संसद है उसका नाम है पीपूज कॉंसिल और मुद्राया की स्टीरियन पाउंड बासा है अर्वी, ताइवान इसकी रादधानी ताइपे है इसका चेथफल है 36,188 किलुमीटर मुद्रा है निव ताइवानी डॉलर और बासा है मेंडरीन चीन फिर आपका ताजिश किस्तान इसकी रादधानी दुसामबे चेथफल 1,43,100 किलुमीटर समोनिया की मुद्रा का नाम है ताजशिक यहां की भासा है तुर्कमेनिस्तान इसकी रादधानी आस्खाबाद है और 4,48,100 किलुमीटर इसका चेथफल है मनत यहां की मुद्रा है तुर्कमेनिस्तान इसकी रादधानिया उनकी मुद्रा, उनका चेथफल, उनकी भासा, उनकी संसत का नाम अब चलते हैं आपकी अफिका महादीमे तो सबसे पहले अलजीरिया इसकी रादधानी अलजीरियस है चेथफल 23,183,741 है बरक क्लूमीटर में और यहां की जो संसद है उसका नाम है नेशनल पॉपूलर असेंबली भासा है अलजीरियन दीनार और अर्वी अलजीरियन दीनार इसकी मुद्रा है और भासा अर्वी है एक बात आप लोगे हमेशा याद रखिये मैं बार बार ओला हूँ कि इतने देशों को याद कर पाना मुस्किल है तो जो चर्चा में रहते हैं देश उनके नाम याद रखिये उनके बारे में जो भी पॉइंट है उ जिस उनकी उनके बारे में याद रख लिया करिएगा आपकी गुश्टन्स सौल हो जाये करेंगी फरे आपका अंगुला इसकी रादधानी लौणडा है और चेतफले बारह लाग छ्याली सजाल साथ सो वरक क्लूमिटर संसत का नाम है नेशनल पूपूलर असेंबली और क् पूपूर्दगाली याँले और बेनिन पूर्टुनोव याँले रादधानी इसकी चेतफले एक लाग बारह हजार चेसो वरक किलूमिटर नेशनल रिवूल्यू रिवूलिशनरी असेंबली यांकी शंसत के नाम है फ्रेंक याँले आपकी मुद्रा है फ्रेंच याँले बहासा है वोत्सवाना गबोरोन रोने यहां की राध्धानी है पांच लाग 18,730 बर्ग क्लिमीटर चेतपल में पहला हुए है नेसलम नेसनल असेम्बली यहां की संसत का नाम है पूला मुद्रा है तस्वाना और अंग्री जी यहां की भासा है बुर्कीना पासो कुवागा दोगो इसकी राध्धानी है दो लाग 67,950 बर्ग क्लिमीटर चेतपल इसका और फ्रेंक यहां की मुद्रा है फ्रेंच यहां की भासा है ठीक है वरुंडी बुजम बुजम बुरा यहां की राध्धानी है छेतपल है 27,834 बर्ग क्लिमीटर वरुंडी फ्रेंक इसकी मुद्रा का नाम है रुंडी और फ्रेंच इसकी भासा है ठीक है सर्यापका कैफ वर्डी इसकी राध्धानी है प्या छेतपल है 4,033 बर्ग क्लिमीटर अगर हम लोग इसके संसत की बात करें तो इसकी संसत का नाम है जनरल पीपल असेंबली इसकी मुद्रा का नाम है पुर्दगाली यहां की भासा है लेविया ते पुली इसकी राध्धानी है 17,69,540 बर्ग क्लिमीटर शेतपल में फैला हुए यहां की संसत का नाम नेशनल पीपल पीपल्स असेंबली नाम है लेवियन दीनार यहां की मुद्रा है अर्वी यहां की भासा है फ्रेयापका मेड़ा गासकर इसकी राध्धानी अंतान नरीवो है इसका छेतपल 5,87,041 बर्ग क्लिमीटर है मुद्रा का नाम है मेलागेसी फ्रेंग और भासा का नाम है मालागासी और फ्रेंच तन मलावी इसकी राध्धानी लिलोंग बे है और छेतपल 1,48,484 बर्ग क्लिमीटर मुद्रा मलावी क्वाचा और भासा है चेवा अंग्रेजी माली यहां की राध्धानी है बमाकू बारे लाग 4,47,574 चेतपल है इसका बर किलुमीटर में फ्रेंग यहां की दान की बासा यह इंढ़ी यहां की राध्धानी है सौरी मुद्रा है अरबी फ्रेंच यहां की वासा है मौरिस पोर्ट लुईस इसकी राध्धानी है 2040 बर किलूमीटर चेटफल में पहले हुए मौरिस इन रुपया यहां की मुद्रा है और अंग्रेजी यहां की भासा है ठीक है? तरहे आपकी मुरक्को मुरक्को की राध्धानी रवात है चेटफल है 4,58,730 बर किलूमीटर मुरक्कन दिरह में आकी मुद्रा है अर भी यहां की भासा है मोजांबिक इसकी राध्धानी मपूतो है और 7,99,380 बर किलूमीटर चेटफल में फैला हुए मिटीकल यहां की मुद्रा का नाम है पुर्टगाली भासा है थ्रयापका नाइजिर नामी विया विंड हॉक इसकी राध्धानी है 8,25,000 एक सो बारे बर किलूमीटर चेटफल में फैला हुए है नामी बियन डॉलर यहां की मुद्रा है अंग्रेजी यहां की भासा है नाइजिर इसकी राध्धानी नियामी है 11,86,408 वर किलूमीटर चेटफल में फैला हुए है फ्रेंक यहां की मुद्रा का नाम है फ्रेंच यहां की भासा हुए सेंट्रल अफिकन गर्राच इसकी राध्धानी बंगुई है चेटफले 6,22,436 वर किलूमीटर फ्रेंक यहां की मुद्रा का नाम हुए है फ्रेंच और सेंगो यहां की भासा का नाम हो गया चाड इसकी राद्धानी एन दज्जा मैन है और छेतफल है 12,84,000 वर्ग कुलमीटर फ्रेंग यहां की मुद्रा का नाम हो गया अर्वी और फ्रेंच यहां की भासा है कोमो रास मुरोनी इसकी राद्धानी और इसका छेतफल 62 डिस्का बर्ग किलोमीटर में छित्फले कॉमोरियन फैंक यहां की मुद्रा हुगे कॉमोरियन, अरवी और फ्रेंच यहां की भासा होगे कांगोगड राच इसके रादधानी विराज यह विले है और छित्फले 3,41800 21 बरक किलोमीटर फ्रेंक यहां की मुद्रा होगी, फ्रेंच यहां की भासा होगी कोटे दा आईवरी, इसकी रातधानी अभीद जान है और छेत फले 3,22,446 बर किलूमीटर फ्रेंच यहां की मुद्रा होगी, फ्रेंच यहां की भासा होगी दजीवो उती, जिबूती भी बोलते हैं से, इसकी राधधानी दजीवो उती है, 23,200 बर किलूमीटर, छेथ फल में फैला हुए, दिजीबूरती फ्रेंक, यहां की मुद्रा होगी, अर्वी और फ्रेंच, यहां की भासा होगी, फरे आपका मिस्र, क्या है, मिस्र, इसकी असेंबली, और छेथ फल इसका 73,400 बर किलूमीटर, इजिब्सीयन पाउंड ने यहां की मुद्रा होगी, और अर्वी यहां की भासा होगी, एकोटोरियल गवाना, इसकी राधधानी मालावो है, और छेथ फल इसका 5,700,000 बर किलूमीटर है, फ्रेंक यहां की मुद्रा अर्वी आदिस अबाबा, यहां की राधधानी होगी, 11,27,127,000 बर किलूमीटर छेथ फल में फ्ला होगी, सेर्गो यहां की संसत का नाम है, बिर यहां की मुद्रा का नाम है, अम हारिक यहां की भासा का नाम है, उसके बाद आपका है गबोन, गबोन की राधधानी है यहां अर्वी आदिस अबाद इस आदंहों होगी, और चेथ फल है 10,6869 बर किलूमीटर, दलाशी यहां की मुद्रा होगी, अंग्रेजी यहां की भासा है गाना, इसके राधधानी होगी अकराय, चेथ फल है 2,385ates किलूमीटर केड़ी यहां की मुद्रा का नाम है, अंग इसकी रादधानी बिशावु है, 36,125 बर किलोमीटर, चेतपल में फैला हुए है, मुद्रा यूरो है, और भासा फुर्दगाली है, केन्या, नेरोबी इसकी रादधानी है, चेतपल है 5,22,646 बर किलोमीटर, मुद्रा है केन्याई सिलिंग, और भासा है स्वाहिली और अंग् आग्रेजी याँ की बासा है, फिर आपका लाइवीरिया, इसकी रादधानी मौन रूबिया है, शेतपले 99,65 बर किलोमीटर, नेशनल असेम्मली याँ की बासा, सलसत का नाम है, और लाइवीरियन डौरर याँ की मुद्रा का नाम है, अंग्रेजी बासा का नाम है, लिव लांडला इसकी यहां की जो संसादेश का नाम है लेलांगनी यहां की मुद्रा का नाम है स्वाजी और अंग्रेजी यहां की भासा है तंजानिया डोडोमा इसकी राध्धानी हो गई 9,42,999 बर किलोमेटर चेतफल में फ्यला हो है तंजानियन स्वाजी यहां की मुद्रा का नाम है स्वाहिली और अंग्रेजी यहां की भासा होई तोगो तोगो की राध्धानी है लोमे चेतफल है 56,685 बर किलोमेटर मुद्रा है यूरो भासा है फ्रेंच ट्यूनीस है इसकी मुद्रा का नाम है दीनार और भासा है अर्वी एवगांडा इसकी राध्धानी कंपाला है छेटफले दो लाग इकताली जार एकताली जार पांसो अड़तारी सुबर किलुमेटर एवगांडा सिलिंग यहां की राध्धानी होगी स्वरी मुद्रा होगी और अंग्रेजी फ़ासा होगी कांगु innocence किंसाना इसकी राध्धानी है 23,44,778 में फ़ारा होगी कांगो फ्रेंक यहां की मुद्रा काका में फ्रेंच यहां की भासा है जांबिया लौसाका यहां की राध्धानी इसकी 7,55,652 ब्रट किलुमेटर फ्रेंड़ में पहला हुए संसत का नाम नेशनल असेमिली है भासा अंग्रेजी और मुद्रा यहां की जांबियन क्वाचा है जिंबामी हरारीस की राध्धानी है छेतफल 3,90,757 वर्ग किलुमीटर है जिंबामी डॉलर है यहां की मुद्रा अंग्रेजी यहां की भासा है एरेटिया अस स्क्रेण यहां इसकी भासा है नाइजिर नाइजीरिया कांजा नाइजीरिया इसकी राध्धानी अबूजा है इसका छेतफल है 9,23,768 वर्ग किलुमीटर मुद्रा का नाम है नाइजीरियन नेरा भासा है अंग्रेजी सूडान खारतूम राध्धानी हो गई 25,5810 वर्ग क चेतफल है इसका नेशनल असेम्बली इसकी संसत का नाम है सूडानी पीनार यहां की मुद्रा है अर्वी भासा है रवांडा की गाली इसकी राध्धानी है 26,330 वर्ग किलुमीटर चेतफल है रवांडा परिंक क इसकी राध्धानी है शोड़ी मुद्रा है रवन्डा और फ्रेंच अंग्रीजी इसके भासा है होगी साओ तॉम और प्रेंच सिम साओ तॉम यहाँ की भासा होगा राध्धानी होगी 2001 बर क्लूमीटर है मुद्रा है डुपरा पुर्टगाली बासा है सेनेकल डकार इसकी रातधानी 1,96,722 वर्ट किलूमीटर में फैला हुआ है नैशनल असेमली या की संसत का नाम है एरो मुद्रा हुई और परेंच वासा हुई सेसल्स भिक्टोरिया इसकी रातधानी है 455 वर्ट किलूमीटर में फैला हुए पीपोल्स असेंबली यहां की संसत का नाम है 66 रुपया यहां की मुद्रा है अंग्रेजी फ्रेंच और कुरले यहां की भासा है सेरा लियोन फ्रे टाउन यहां की रादधानी है इसकी 73,326 वर्ड क्लूमीटर चेत फल में फैला हुए लियोने मुद्रा है अंग्रेजी भासा है सुमालिया मौगा दीशू इसकी रादधानी हो गई 6,37,657 वर्ड क्लूमीटर चेत फल में फैला हुए है पीपुल्स असेंबली इसकी संसत का नाम हो गया सुमाली सिलिंग इसकी आपकी मुद्रा का नाम हो गया सुमाली और अरवी यहां की आपकी भासा हो गई दच्छड अफीका पिट्टोरिया इसकी रादधानी होगी बारे लाग निन्यानवे बारे लाग उननीस जाननवे बर्ड क्लूमीटर में फैला हुए हाउस ऑप असेंबली की संसत का नाम है रैंड नहा की मुद्रा है अफीकी और अंग्रेजी बासा है तो यह आपके अफीका महादीब के कुछ जो महत्कूर्ण देश हैं उनके बारे में देखा है मैं बार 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 बोलना हूँ कि सब को रटपाना मुस्किल है इसलिए उन्हीं देशों को याद रखिए जो आप चर्चा में रहते हैं और उसके बाद आप लोग करेंट अप आपकी छोड़िये किसी के वसकी बात नहीं है ठीक है अब हम लोग चलते हैं यूरोग की तरफ सबसे पहला देश इसमें अलवानिया इसकी राददानी है तीरा नाम चेथफाले इसका 28,748 वर किलोमीटर यहां की सांसत का नाम है पीपुल्स पीपुल असेम्बली मुद्रा है लेक और इसकी वासा है अलवानी ठीक है फरे आपका अंडोरा इसकी राददानी है अंडोर यहां प्यारे से विले भी कहते है अंडोर्डा ला विले इसका छेथफल है 460 वर किलोमीटर मुद्रा यूरो है और भासा है ठीक है फ्रे ओस्टिया यह आपका ओस्टिलिया नहीं ए ठीक है याद रखिये ओस्टिया इसकी राददानी वीना है छेथफल 13,881 वर किलोमीट अर्मेनिया, इसकी रादधानी इरेवान है, छेतफल 29,743 वर्ड किलो मीटर है, मुद्रा ड्राम है, और भासा अर्मेनिया है अर्मेनिया, इसकी रादधानी वाकू है, छेतफल आपका 86,600 वर्ड किलो मीटर है, मुद्रा मनाथ है, और भासा अर्मेनिया, इसकी रादधानी तल्ले में, तल्ले, छेतफल 45,000, 227 वर्ड किलो मीटर, मुद्रा क्रोन है, और भासा अर्मेनिया है, अंगला ड्रामेनिया, इसकी रादधानी वाकू है, छेतफल 35,000 वर्ड किलो मीटर, मुद्रा यूरो, और भासा अर्मेनिया, इसकी रादधानी सूपिया है, छेतफल 110,000, सबरानी, मुद्रा लेवा है, और बुल्गारियन यहां की भासा है, बेलारूस, इसकी रादधानी मिंस्क है, छेतफल 27,600 वर्ड किलो मीटर है, मुद्रा का नाम रूबल, और भासा बेलूरूसी और रूसी दो भासा है, ठीक है, त्रयाब का चेक गडराच, इसकी रादधानी त्रयाग है, छेतफल इसका 78,866 वर्ड किलो मीटर है, मुद्रा कुरूरूना है, और इसकी भावा भासा चेक है, काउसी है, चेक, त्रयाब का सिर्फ इसलोवाग गडराच, इसकी रादधानी त्राप्ती सलावा है, छेतफल इसलोवाग क्राउन और भासा सिलोवाग, डैनमार्क, कोपेन हैकन इसकी रादधानी है, छेतफल 43,98 वर्ड किलो मीटर, यहां की संसत का नाम है थौस केटिंग, मुद्रा का नाम डैनिस कॉरौन और भासा डैनिग, फिनल लेंड, इसकी रादधानी है, छेतफल 34,473 वर्ड किलो मीटर है, भासा यूरो है, सरी, मुद्रा यूरो और फिनिस और स्वेडिस भासा है, फ्रांस, इसकी रादधानी पेरिस है, छेतफल 5,43,965 वर्ड किलो मीटर है, संसत का नाम है यहां की नैशनल असेमली, मुद्रा यूरो है, भासा फ्रेंच है, जर्मनी, इसकी रादधानी वर्लिन है, छेतफल 3,57,000, चौंदीस वर्ड किलो मीटर है, वुर्ड टेक और वुर्ड सराट, एवं वुर्ड सराट यहां की संसत का नाम है, यूरो है यहां की मुद्रा है, जर्मन भासा है, जोर्जिया, तिवेल सी, यहां की जो छेतफल है, जोर्जिया, जोर्जिया, यहां की भासा है, एक बाद तो आप लोग हमेशा जानते हैं, कि आपको अपने सभी जिलों का नाम नहीं रहता है, तो आप कहां तक याद रख पाएंगे, अपने देश के आपको जिलों का भी याद नहीं होगा, 740 के करीब आपके जिले पहुच चुके हैं, आप समझ रहे हैं, तो मुझे लगता है कि बढ़ते रहते हैं दिन पर दिन, इसमें कोई जाना इस तरह के कुश्चन्स भी नहीं पूचेगा आपका, क्योंकि मालू नहीं चलता है कब आपका जिला बदल जाए, कौन सा नया ज जिला बन जाए, कौन सा पुराना जिला हो जाए, कौन सा हट जाए, तो इसलिए जाना टेंशन मत लिया करिएगा, मुझे कभी वार, कई कई वार सोसल मीडिया पर इस तरह के कुश्चन्स मिलते हैं, बखवास, कि वो नीम में कितने पत्ते होते हैं, एवी आईएस का कुश सामने जो बैठा हुआ है, वो नहीं चाहता है कभी भी कि आपको अपनी तरफ से पहल करें, ठीक है, ग्रीस, युनान, इसकी रादधानी एंथेंस है, चेटपल एक लाग एकत्ती सजार 957 बर्ड क्लमीटर है, मुद्रा यूरो है, ग्रीग भासा है, हंग्री, बुड़ा प इसकी रादधानी है, तेरान बेहजार तीस वर्ड क्लमीटर, इसका च्छित फले, यहां की संसत का नाम है, नेशनल असेम्बली, फोरेंट, मुद्रा का नाम है, हंगेरियन भासा है, आइसलेंड, रिक जाविक, यहां की भासा है, एक लाग दो हजार आठ सो उननीस वर्ड क्लमीटर, इसका च्छित फले, अल्थेंग, यहां की राद, संसत का नाम है, क्रोना यहां की मुद्रा होगे, आइसलेंडिक, यहां की भासा होगे, फ्रयापका आयरलेंड, कौन सा, आयरलेंड, इसकी रादधानी डबलिन है, च्छित फल 70,233 वर्ड क्लमीटर है, संसत का में आकी डेल आयरिन, एवं सीनेड आयरिन, मुद्रा यूरो है, आयरिस और अंग्रेजी यहां की भासा है, इटली, रोम, इसकी रादधानी होगे, तीन लाक एक हजार, दोसो, सतत्तर कितना, दोसो सतत्तर वर्ड क्लमीटर चेत फले, यूरो यहां की मुद्रा होगे, इट विरीगा यहां की रादधानी है, चोंसट हजार, पाससो नबासी वर्ड क्लमीटर चेत फले में फैला होगे, लाट यहां की मुद्रा का नामें, लाट वियन यहां की भासा है, लिथुआनिया, वेलनियस, इसकी रादधानी होगी, पैंसट हजार, दोसो बर्ड क्लमीटर यहां की मुद्रा का नामें, लिथुआनियन, यहां की भासा है, लिंच टेंस्टीन, इसकी रादधानी वादुच है, शेतफल एक सो साट वर्ड क्लमीटर है, स्वीग फ्रेंक, यहां की मुद्रा का नामें, जर्मन यहां की भासा है, लगजेंबर्ड, लगजेंबर्ड, इसकी रादधानी होगी । 1586 किलूमीटर चित फ़ल में ख्यला होग है यूरो यहां की मुद्रा और फ्रेंच और जर्मन यहां की भासा मल्टा वलेट्ट यहां की राधधानी होगई 242 km छेथफल में फ्याला हूए मल्टीज लीरा यहां की मुद्रा का नाम होगई मल्टीज और अंगरेजी यहां की भासा हुई माल्डोवा इसकी राधधानी किस नाव है छेथफल 33,888 km है रोबल यहां की मुद्रा का नाम है और मोल्डोवन यहां की मासा है फिर आप सुनते हैं नीदर्लेंड इसकी रादधानी है एम श्टर्डम छेथफ़ाले का तारलीस अजार आर्स पांसो अटाइस इस्टे टिन जनरल यहां की असेमली का नाम है यानि किसंसत का यूरो मुद् जल्टवी डश यहां की भास अउब ये नौerd ये इसकी रादधानी ऊसलो है 6337rum टोटिंग यहांकी मुद्च का नाम हो गया और नौर्विन है नौर्विनियन करों यहां की मुद्द्रार नौर्विनियन यहांकी भास आ है पॉलेंड इसकी रादधानी वार्सा है च्चि जिलोती यहां की मुद्रा का नाम है, पोलिस यहां की भासा है। पोलेंड यह पोलेंड था ठीक वालसा पुर्थगाल इसकी राध्धानी लिस्बन है छेटपल 91.900 माच है मुद्रा का नाम यूरो है पुर्थगाली यहां की भासा है रोमानिया बुखापेश्ट यहां की राध्धानी है 2,38,391 किलोमेटर में छिख्षाला हुए यहां की संसत का नाम नेशनल ग्रेंड नेशनल असेंबली है रोमानियन लिव यहांकी मुद्रा है रोमानियन यहां की भासा है रूस मास्कोई या इसकी राधनानी है एक लाग एकतर हजार सौरी एक करोड एकतर लाग पचीस हजार बड़क किलूमीटर यानि कि छेत्वल में सबसे बड़ा आपका यही तो देश है रूस इसकी संसत का नान डीमा है रूबल यहां की मुद्रा होगी रूस ही भासा होगी सान मारीनो इसकी राधनी होगी संसत का नाम है यूरो मुद्रा होगी इस्पैनिस भासा होगी स्वीडन इसकी राधनी है इसकी राधनी वर्ण है छेत्फल एक ताली सजार दोसो चोरासी वर्ण किलूमीटर है संसत का नाम है संगीय सभा फेडरल असेंगली मुद्रा का नाम है स्वीज फेक बासा है फ्रेंच जर्मन इटालियन इसकी राधनी लंदन होगे छेत्फल दो लाग तैंताली सजार तीहत्तर वर्ण किलूमीटर में यहां की आप लोग संसत को कहते हैं पाउंड इस्टेलिंग यहां की मुद्रा नाम है और अंगरीगी बासा है यूक्रेंट कीव इसकी राधनी होगी छेलाग तीन सो तीन हजार साथ सो वर्ण किलूमीटर छेत्फल में फेला हुए हर्विने हर्विनिया यहां की मुद्रा का नाम हो गया यूक्रे एक रिनन इसकी राधना बहासा हो गई सोभी यह प्रिया आपका क्वेशा क्वेशिया क्वेशिया इसकी राधनी जांग्रेव है छेत्फल 56,542 किलूमेटर बर किलूमीटर नेशनल असेम्ब्ली पीपल्ड पाबर यहां की संसत का नाम है कुना यहां की मुद्रा है क्रोसियन यहां की भासा है इसलोवीनिया इसकी राज़ान राध्धानी है लिजुबिली जिना और छेथफले 20,230 वर किलोमीटर मुद्रा का नाम है सिलोवीनी टॉलर सिलोवीनी यहां की भासा है प्रोसिनिया हर्जी गुमिया गुवीना इसके राध्धानी सराजेवा है जेव है सराजेवो छेथफल इंग्यावन हजार एक सोंतीस बर क्लूमीटर है कनबर दिवला मारका दीनारिया की भासा का मुद्रा का नाम है सर्वो प्रोसियन यहां की भासा है मैसिडोनिया इसकोप जे और सितफल इसका 25,713 बर क्लूमीटर देनार यहां की मुद्रा होगी मैसिडोनिया न यहां की भासा होगी सर्विया वैल्गिरेट इसके राधदानी है छेतफल एक लाग 2133 वर किलोमीटर है यूरो दीनार यहां की मुद्रा है और सर्विया यहां की भासा है मॉन्टे नीक्रो फोदगोर्ड की यहां की इसके राधदानी है यह थे आपके यूडोप के महादीर के महत्मूर देश और उनके बारे में कर्मों कुततु अब है आपके उत्री अमेरिका और केरिवी यहीं सागतुई सबसे पहला है एंटीगवा इसकी रादधानी है सेंट जोस छेथफल है 442 किलोमीटर यहां की मुद्रा है केरिवीयन डॉलर भासा है अंग्रेजी बाहामास नस्माव यहां की रादधानी है छेथफल है 13949 किलोमीटर जेनरल असेंबली यहां की संसत को बूला जाता है वहमी बढ़ोस इसकी रादधानी ब्रिश टाउन है छेथफल 430 किलोमीटर बार बढ़ोच डॉलर यहां की मुद्रा है वह अंग्रेजी बाहासा है बैली जी बैली जी बैली जे इसकी रादधानी बैल मौपान है छेथफल 2964 है नेशनल असेंव़ली यहां की बाहास संसत का नाम में वैली जे डॉलर यहां की मुद्रा का नाम है अंग्रेजी बासावी करनाड़ा इसकी राध्धानी ओटावा है छेत्पल लिन्यानवे लाग चौरासी हेजार छेस्सो सत्तर वर क्यूमेटर है यहां की संसत को का जाता है मुद्रा है केनेडियन डॉलर अंग्रेजी और फ्रेंच भाचा बोली जाते हैं इस तरह आप याद रख सकते हैं इस तरह की कुष्चन से बनते हैं जो देश फेहमस है किसी छेत में कुष्टारी का इसकी राध्धानी सान जोस है छेत पल इंक्यावनाजार सौ वरक्लूमीट है मुद्रा का नाम कुष्टारीकन कोलन है इस पैनेश याँ की भासा है क्यूबा इसकी राध्धानी हवाना है छेत पल एक लाग चारह जाल साथ सो अड़ताली सौबर क्लूमीटर है संसत का नाम है नेशनल असेमली ओफ पीपल्स पावर और आपकी अगर हम लोग मुद्र क्यार की वाद करें तो इसकी मुद्रा है क्यूबन पेसो बासा है स्पेनिस पिरापका डॉमेनी का इसकी राधानी हम किरो सेवू। छेथफल है 750 वर किलूमीटर केरिवियन डॉलर यहां की मुद्रा है अंगरी जी बास है। डॉमिनिकन गड़राज इसकी रादधानी है सेंट्रो डॉमेंगो छेथफल है 48,600 बाद डॉमिनिकन पेसो यहां की मुद्रा है इस्पैनिस भासा है अल सल्वाडोर सान सल्वाडोर यहां की रादधानी हो गई 21,041 बाद किलोमेटर छेथफल में फेला हुए कोलन यहां की मुद्रा का नाम है और इस्पैनिस भासा हो गई फिरे आपका ग्रेनेडा इसकी रादधानी सेंट जॉर्ज हो गई छेथफल 344 बाद किलोमेटर मुद्रा का नाम है केरिवियन डॉलर और भासा अंग्रेजी हो ग ग्वाडीलोप इसकी रादधानी बस्ते तेरे है छेथफल 3780 किलोमेटर मुद्रा का नाम यूरो और भासा फ्रेंच ग्वाटिमाणा इसकी रादधानी ग्वाटिमाला सिटी है छेथफल 8889 किलोमेटर है मुद्रा का नाम क्वार्ट जल और भासा इस्पेने अगला दिस है आपका हेती हेती इसकी राध्धानी पोर्ट और प्रेंच है छेदफल 27,700 किलोमीटर और इसकी मुद्रा है गोडे और भासा है टियन कोली क्रोली और प्रेंच होंडूरास इसका राध्धानी तिगू सिगल पा छेदफल एक लाग 12,492 किलोमीटर हंडूरान लेंपीरा यहां की मुद्रा का नाम इस्पेनिस भासा हो जमेका करंग इस्टन यहां की राध्धानी हो गई 10,991 किलोमीटर इसका छेदफल है जमेका डॉलर यहां की मुद्रा हो गई अंग्रेजी यहां की भासा है मैक्स मैक्सको सिटी इसकी राध्धानी हो गई 19,64,683 वर किलोमीटर इसका नाम हो गई 19,63,183 वर किलोमीटर इसका नाम हो है बाल बुवा यहां की मुद्रा का नाम है इस्पेनेस भासा है फ्यू टोरी को सैंजवान इसकी राध्दानी हो गई 9104 बर्ड किलोमीटर में फैला हुए USA डॉलर यहां की मुद्रा का नाम है इस्पेनेस और अंगरी जी यहां की भासा है समझ रहे हैं आप लोग कितने देश से इतना देश से याद रख रख कि आप लोग परिशान हो जाएंगे इतना पढ़ना पढ़ता है देखे उसके बाद जिन्दगी भर नेताओं के दल्ले बनकर रहना पढ़ता है बिचारा स्टूडेंट करे तो करे क्या इतनी महनत करने के बाद वो तबी तो क्या करता है पुलिस में हो जाता है तो देखते हो आप लोग ठेले रेडी वालों को दम करता है आखिर वो अपना अंदर का जो गुस्सा भरा हुआ है अब किसी नेता से तो भिड़ नहीं सकता है अगर नेता से भिड़ेगा तो नेता उसकी निकाल देगा समाह रहे हैं आप लोग तो यह क्या करते हैं कि अब उन्हीं जंता गरीब जंता पर ही गुस्सा निकाल देते हैं आप लोगों को ऐसा नहीं करना है क्योंकि कहते हैं कि जिसकी कोई नहीं सुनता है उसकी भगवान सुनता है सेंट क्रिट्स एन्डेवी इसकी राध्दानी ँह बस से तेरे चेतफल 299 अबश्रीन केरिवेन डॉलरिंगा सेंट लीवश्या इसकी राद्धानी केस्टरेज है we 63ग केरिबियन डॉलर मुद्रा है अंग्रेजी भासा है सैंड विसंट और ग्रेनय डंस इसकी राद्धानी क्रंग्स टावन है 139 वर क्लोमेटर केक न चीरि एक लिघला जर्टार का नम है अंग्रेजी भासा है सेवतराज अमेरिका इसकी राधधानी वह संकटन डीसी है चेटफल अन्ठानवे लाग चब्वी सजाज शेसोंती सबर क्रमेटर है संसत का नाम कॉंग्रेस मुद्रा डॉलर और भासा अंगरेजी आप लोगों से इसलिए बोलता रहता हूं में साम किसी के साथ बुरा मत करना है मेरा मतलब एक ही बुरा से मतलब कि किसी कोई भरोसा करता है तो इसे भरोसे को मत रोगना कभी किसी पर जुलों मत करना क्योंकि मैंने देखा है अभी भी आप लोगों को साथ मजार लगता हूँगा लेकिन मैंने ऐसे ऐसे लोगों को रोते हुए देखा है घुट घुट कर मरते हुए देखा है जो सोचते थे कि हमारे लिए तरक्की सब कुछ है कई तो इस तरह के लोग मर चुके हैं मैं करीबी अपने कई दोस्तों को जानता हूँ अच्छे से जो जिन्दगी बार दौलत दौलत और तरक्की के पीछे भागते रहे लेकिन सक्सिज होने के बाद भी कुछ नहीं उखाड़ पाए समझ रहे हैं अपनों को साथ लेकर चलिए कुछ मिले या ना मिले कम से कम इतना तो हर कोई सक्सिज हो जाता है कि अपना पेट भर लेता है ठीक है? उस मजदूर को भी देखते हैं वो अपने परिवार के साथ साथ रह रहा होता है वो भी पेट भरता है बस वो इमानदारी से भरता है कुछ लोग बेईमानी से तो इमानदारी की कमाई में साथ मुझे लगता है नहीं अच्छे से आती है तो आप लोगों की इमानदारी ही निवाली है अब बात करते हैं दच्छडी अमेरिका के देश देखते हैं अर्जेंटीना अर्जेंटीना की रादधानी ब्यूनस आयर से छेतफल 27,8,400 बड़ क्लूमेटर कितना 27,8,400 बड़ क्लूमेटर नेशनल कॉंग्रेस यहां की संसत का नाम होगया पेसो यहां की मुद्रा इस्पेनिस यहां की भासा अरूबा ओरेंज इस्टेड इस्टेड यहां की रादधानी एकसो तेरानवे बड़ क्लूमेटर इसका च्छित फले अरूबन फिलोरीन यहां की मुद्ध्रा का नाम हो गया डच यहां की भासा हो गया बॉलिविया लापाज यहां की राध्दानी हो गयी छित्फल दस लाग अन्ठानवे हजार 581 वर किलोमीटर है नेशनल कॉंग्रेस यहां की संसत का नाम हो गया बॉली बियानी यहां की मुद्रा होगी इस्पेनिस और आये मासा विचुगा यहां की भासा होगी द्राजील इसके राध्धानी व्रासिलिया है छेतफल 85,14,215 किलुमीटर है यहां की संसत का नाव में नेशनल कॉंग्रेस रियाल यहां की मुद्रा होगी पुर्दगाली यहां की भासा होगी चीली इसके राध्धानी सैंट्यागो है छेतफल 7,56,976 किलुमीटर है पेशो यहां की मुद्रा होगी और इस्पेनिस भासा होगी कोलंबिया बोगोटा यहां की राध्धानी है छेतफल 11,44,748 किलुमीटर कॉंग्रिस यहां की संसत का नाम है पेशो मुद्रा का नाम है इस्पेनिस भासा है एक्वाडोर कुएटा इसकी राददानी है छेतफल 2,75,830 वर्ड किलोमीटर है मुद्रा का नाम डॉलर इस्पेनिस कुछुआ और सुआर यहां की भासा हुई गुआना जॉर्ज टाउन यहां की राददानी है 2,15,083 वर्ड किलोमीटर छेतफल में फैसला हुई है नैशनल असेमली यहां की संसत का नाम है गुआना डॉलर यहां की मुद्रा है अंग्रेजी भासा है परागवे इसकी राददानी असन स्यान है छेतफल 4,6,652 है मुद्रा का नाम है परागवेन गुरानी इसकी राददानी यहां की भासा हुई पेरू इसकी राददानी है लीमा छेतफल है 12,850,216 वर्ड किलोमीटर 9,6 की मुद्रा का नाम है इसपेनिस और कोई चुगा यहां की भासा हुई सुरी नाम परा मारी वो इसकी रादधानी होगी 1,63,820 बर किलुमीटर फैला हुगा है इस्टे टैन यहां की संसत का नाम है सुरी नाम गिल्डर यहां की मुद्रा होगी दर्च यहां की भासा होगी त्रिनात त्रिनी दाद और टुबेगु इसकी रादधानी है पोर्ट आप इस्पेंड छेथफ़ले 59,28 बर किलुमीटर तिनी दाद और टुबेगु डॉलर यहां की मुद्रा का नाम है इस्पेंडिस भासा होगी उरुगवे मॉन्टी वीडियो इसका रादधानी होगी एक लाग छेथफ़ले यहां की मुद्रा का नाम है इस्पेंडिस भासा है बैने जोईला कराकस यहां की रादधानी होगी 9,16,445 बर किलुमीटर इसका छेथफ़ले होगी नैशनल कॉंग्रेस यहां की संसत का नाम होगी वॉलीवर यहां की मुद्रा का नाम इस्पेंडिस यहां की भासा होगी एक बात आप लोगों को बताऊंगा मैं क्या एक बात मैं परस्नल ऐसे लोगों को देखा है जो मेरे साथ पढ़ते थे मुझसे कई गुणा उनकी वाखात पैसे में भी थी कई गुणा मुझसे जाना मतलब उस्यार भी थी पढ़ने ने ठीक है लेकिन मैंने देखा है उन्हें कि जिनके घर में आज से आप लोग मैं कई मतलब मेरे जो भी बुजरुद है कि हमेरी कि स्वेध कुछ रेता है जब कहते हैं कि व्यक्ति की साइकल खरीजने की वखाद नहीं थी उस समयhow उनके यहां बसंचला करती थी समझ रहें ह। blij reim कि कर्मों की सजा नहीं मिलती है मुझे लगता है कि हमें कर्मों की सजा मिलती है लेकिन हम भूल जाते हैं अब आप कहेंगे कि मैं ऐसे कई लोगों को जाता हूं परसनल बता रहा हूं कि जिनके बाप दादा हराम का खाते खाते इतने अर्मों कर्मों कमा गए हमारे साथ जितन कुछ करता है किसी तरह से एक बास समय लीजी हमेशा कि जब भगवान उपर वाला बदला लेने की सुचता है तो वो हजार बरबादी के रास्ते हजार खुल देता है रास्ते हमारे सामने हम ना चाहते हुए वह भी उन लास्तों पर चल पड़ते हैं तो सबसे पहले आप अधिक्तों ठीक है आप किसी को अगर नहीं खुशी दे पा रहे दिए इसमें कोई प्रॉबलम नहीं है भगवान आपसे खुश रहेगा बस किसी को रूलाना भी मत अगर हसानी क tą की यह शृखत नहीं है तो इन्हें रूलाना भी शांतों इनियह मैं भासर नहीं दे रहा मैं वो बता रहा हूँ कि इंसान है आप लोग इंसानियत रख कर जिये अब चलते हैं हम लोग ओस्निया इसमें आपके और इसकी राददानी कैनवरा है इसका शेतर लाख बावन बे हजार तीस बरक किलूमीडर में यहां की राददान इसकी जो संसद है उसी कहते हैं फेडरल पालियमेट मुद्रा को कहते हैं ऑस्टिलियन डॉलर बासा अंग्रेजी है फीजी सुवा यहां की राददानी है 18,212 बरक किलूमीटर फेला हुए है फीजी डॉलर यहां की मुद्रा का नाम है अंग्रेजी और फीजी यहां की भासा है क्रीवाती इसकी राददानी है बेरीकी आन तरावा एट ओल छेथफाल 811 बरक किलूमीटर ऑस्टिलियन डॉल यहां की मुद्रा है अंग्रेजी भासा है माइक्रो नेसिया इसकी राददानी है आपकी पाली पाली कीर छेथफल 202.4 बरक किलूमीटर है छेथफल इसका देख लिए हैं लोगा ने मुद्रा यूएसे है और भासा अंग्रेजी है मालसल दूइब राददानी मजूरे मजूरे अटोल है छेथफल 181.3 बरक किलूमीटर मुद्रा का नाम यूएस डॉलर है भासा अंग्रेजी है नोरू राददानी यारेन है छेथफल 21.3 बरक किलूमीटर है औस्टेलियन डॉलर यहां की मुद्रा है नेरून यहां की भासा है गुवाम अगानाज की राददा है चमुरी और अंग्रेजी या की भासा है न्यूजिलैंड विलेंगटन इसके मुद्रा का नाम सरी राददानी हो गई 20,000.WPatt 534.000 में फ्यल्डा होगा है न्यूजिल्ड डॉलर यहां की मुद्रा का नाम होगा है अंग्रेजी और मा ओरी यहां की भासा होगी फिर आपकी पपुआ नियुगिनी इसके राध्धानी पोर्ट मुरेश भी हो गई छेदपल 4,62,840 वाग किलोमीटर और मुद्रा का नाम हो गई पपुआ नियुगिनी किना और भासा अंग्रेजी सोलोमन दूइप समो होनियारा यहां की राध्धानी हो गई 28,371 किलोमीटर छेदपल में पहला हुए सोलोमन दूइप डॉलर यहां की मुद्रा का नाम है अंग्रेजी भासा है टॉंगा देश इसके राध्धानी नुको लोफा है छेदपल 748 किलोमीटर पंगा यहां की है फोंगावा फाले चितफल 26 वर्ड किलोमीटर है मुद्रा का नाम तुबालू डॉलर है अंग्रेजी भासा है वनू आतू इसकी रातधानी विला है चितफल 12190 वर्ड किलोमीटर है रीप्रेजेंटिटिटिव असेमली यहां की संसत का नाम है वातू यहां की भासा होगी विसलमा और फ्रेंच अंग्रेजी यहां की भासा होगी बादू मुद्रा है समुवा आप यहां की रात धानी है 2830 वर्ड किलोमीटर है शेतफल है ताला है यहां की मुद्रा है, समुवान और अंगरी जी बासा है, पलाउ बिलाउ, इसकी रादधानी है आपकी कुरोर, छेथफल है, 490 बर किलूमीटर, US डॉलर यहां की मुद्रा है, पलाउन और अंगरी जी बासा है, फ्रेंच पोली नीसिया पपीटे यहां की राददानी हो गई छेथफल 4167 किलुमीटर C.F.P. फ्रेंग यहां की मुद्रा का नाम हो गई है फ्रेंच भासा हो गई नियो केली डॉनिया फ्रांस इसकी राददानी 9 मिया है चेथफल 18,576 किलुमीटर है C.F.C. फ्रेंग यहां की मुद्रा का नाम हो गई है तनक यहां की भासा है अमेरिक्यन समुगा यूएस पेगो यहां की राददानी हो गई यहां की मुद्रा का नाम है पॉली नीशियन भासा हो गई नॉर्दन मेरियाना आइसलेंड साइप्रें इसकी भासा का नाम हो गई है 189.01 बर किलोमीटर इसका छेदपल हो गया यूएस डॉलर यहां की मुद्रा का नाम अंग्रेजी और चमोरों यहां की भासा हो गई कूक आइसल आइलेंड नुजिलेंड अभेमबा यहां की मुद्रा का नाम है 240 बर किलोमीटर छेदपल है नुजी डॉलर यहां का मुद्रा का नाम है अंग्रेजी मौरी इसकी भासा है वेलीच और फ्यूट वाना फ्रांस माता वद्दू इसकी राद्दानी हो गई 264 बर किलोमीटर छेदपल हो गया CFC यहां की मुद्रा होई फ्रेंच यहां की भासा होई निवे नुजिलेंड अलोपी यहां की मुद्रा का नाम 260 बर क्लूमीटर छेथफल 99 डॉलर यहांकी डॉलर यानि की मुद्रा नेविव और अंग्रेजी भासा हुए तोके लाव निउजी लेंड अतापु यहांकी जो राध्धानी होई 10 बर क्लूमीटर छेथफल में इसका फ्यला हुए निउजी डॉलर यहांकी मुद्रा का नाव टोके लावन और अंग्रेजी समोवन यहांकी भासा का नाव है तो ये हाल था आपके किसका देशों का उनके बारे में जो राध्धानी होगही चेथफल होगया उनका और क्या होग sut चेथफल के बाद उनका संसत का नाम हो गया मुद्रा का नाम हो गया अंग्रेजी का नाम हो गया यानि की भासा का नाम हो गया इनी से आपके questions बनते रहते हैं अच्छे से याद रख लीजिए उन्हीं को याद रखिए जो चर्चा में है जैसे अमेरिका के देश हो गया कुछ मातूर, कनाडा, ब्राजील, दच्छडी अमेरिका के भारत के पडोसियों को नाम याद रख लीजिए रोज चाइना इस तरह के जो भी देश हैं आप उन्हें याद रख सकते हैं दच्छी रफी का ठीक है और जब भी आप पेपर देते हैं समय करेंट में जो भी देश चर्चा में रहता है उनके बारे में भी आप लोग याद रख लिया गरिएगा क्योंकि कई बार पूंच लेता है अब बात करते हैं हम लोग विस्त की परिःवान के बारे में सबसे पहले बात करते हैं सडकमार्ग सरक मार्ग की कुलनमबाई 60 लाग किलोमीटर है कहां सरक में विस्ट में सरवादी के विस्ट में एक तहाई महमार्ट इसी देश में अधिकां सरकें और दोविक और सहरी विकास पूर्वी छेत में हुआ है एक बात आप लोग हमेशा याद रखें क्या कि अगर आप लोग कुश्चन्स पकड़ना सीखे तो आप बहेतर हर सब्जेक्ट को समझ पाएंगे अब आप समझ सकते हैं देखिए यह आंकड़ी हमेशा बदलते रहते होंगे क्योंकि यह जो सडकें हैं इनकी मरमत और बनते रहते हैं तो आपको याद रखना है कि इन्हें करेंट रपीयस से जोड़कर दीखना है यानि कि करेंट रपीयस से इसके लिए बना रहना है आपको थ्रेक कनाड़ा आकारी के अनपात में सडकों की लंबाई कम है याँ अधिकान सडकें पूर्वी पश्चमी दिसा में हैं ट्रांस कनेडियन सडक मार्ट न्यू फाउंड लेंड में सेंट जॉन्स को बेटिस कोलंबिया की बैंकूवर से जोड़ती है अब आप से ये कुश्चन्स बन सकता है कि ट्रांस कनेडियन सडक किन-किन के बीच है और किसी किसे जोड़ती है तो न्यू फाउंड लेंड में सेंट जॉन को बेटिस कोलंबिया के वैंकूवर से मिलाती है यह किसी देश की बनी सबसे बड़ी सडक है उत्तर पश्चमी यूरोप यहां उद्धोगी को एवं आर्तिक विकास अधिक हुआ है जनसंग्या भी अधिक है विस्ट की 20-30 महामार्ग इसी चेत में है बेटिन में सडकों कवेनत विस्ट में सबसे अधिक देखने को मिलता है आपको और्ष्टेलिया मुख महामार्ग तटिये भाग में इस्टूर्ट महामार्ग डार्विन टेनेंट क्री मेलबॉन विक्टोरिया तरे आपको चीन आपके पड़ोसी इसके मुख नगर सडकों से जुड़ाए बिजिंग प्रमुकेंद है संगाई संगु संगसु मार्ग संगाई गुवांग छाव मार्ग चैंगदू लेहासा महामार्ग भारत सडकों की कुल नमबाई आपकी 40 लाग किलोमीटर है भारत में पिरमुक महामारग है आपका ग्रेंट टेंक रोड ग्रेंट ट्रेंक रोड भारत का सबसे लंबा राष्टी है राजमार्ग NH7 है जो आपका वरानसी से सुरू होता है कन्याकमारी तक जाता है दिल्ली मुंबाई कोलकाता चन्नी को जोडने के लिए 40 पर यूजना लाईगी है यह पूंच लेता है कि 40 पर यूजना के तहतर किन-किन सहरों को जोड़ा गया है दिल्ली मुंबाई कोलकाता चन्नी को दिल्ली मुंबाई कोलकाता चन्नी को याद रखिए फिर आपका अफी का अफी का अधिकान सड़के तकीय मार्गों तक ही सीमेत है फिर मुक महा मार्ग इसका अलजीरियस सहारा मरूस्तल होता हुग गिनी के कुनाकरी तक जाता है फिर आपका रेल तो इसमें सयुक्तरा जमीरिका रेल मार्क की लंबाई की दिरिश्टी से 20 समय अगिनी है आपका सयुक्तरा जमीरिका 27 पितिसत रेलवे यहीं है अटलांटिक तर्म से ग्रेट वेटन के पूर्वी चोड तक इस देश के लगबग 80 पितिसत रेल मार्क इस्तित है इस चेत में उद्धोगी करण का एबम नगरी करण अधिक हुआ है फिर आपका रूस मार्क की लंबाई की द्रिष्टी से दूसरा स्थान है रूस का 10-60 रेल मार्क का अधिकास विस्तार यूब्रोपीए भाग में है ट्रांस साइविरियन रेल यहीं है इस देश का सबसे मत्द हूँपूइ का सबसे लंबा रेल मार्क है फ्रै आपका कनाड़ा अधिकांस रेल मार्ग कनाड़ा की दच्छडी भाग में देखने को मिलते हैं Canadian Pacific Pacific Canadian National Railways देश के दो प्रमुक महादिव प्रेल मारग है Trans-Siberia, Siberia Railway यह आपका questions कई बार बन चुका है इसमाई यह विसक का सबसे बड़ा रेल मारग है Trans-Siberia Railway सेंट पीटर्सबर्ग से बिलाडी पोस्टक तक यानि की 932 बड़ 9332 किलोमीटर लंबी है इस सड़क रेल मारग आपका इसका निर्माण 1891 में शुरू हुआ था और 1905 में यह बनकर तेयार हुई थिया कि मारग का विस्तार आपका सैंट पीटर्सबर्ग उसके बाद मास्को कुई विशेव चिलियान बिंस्क चीता खाबरो वास्क और बिलाडी गोस्टक इसका विस्तार इसका कनाडा पिसांत मारग या कनाडा का मत्वू रिरेट मारग है इसका निर्माण 1886 में पूरा हुआ था इसकी कुलाएं लंबा ही आपकी 7050 किलोमीटर कितनी 7050 किलोमीटर मारग का विस्तार है आपका सेंट जॉन, मॉन्टियल, ओटावा, सड़वरी, बिनिफेग, रैगिन, मैडिसन, हैट, केलगरी, केकिंग, बिंकुगर औस्टिलिया अंतर महादीप ये रेल बार्ट यह रेल मारग सेड़नी, उर्को, पत, पस्चिम से मिलाता है मारग के विस्तार की बात करनें तो सड़िनी, ब्रोकेंड, हिल, फीटर वेरो, फोर्ट अगस्टा, फोरेस्ट कलगुली, कुल गाईडी, पर्थिस में सामिल है इस रेल मारग में अलग-अलग गेज है इस कारण समयाधिक लगता है इसमें एसिया फारिये रेल मारग पिस्तावे थे तर्की के कास्टें टिन पोल से लेकर थाइलेंड के बैंकोप तक है यह रेल मार इरान, पाकिस्तान, भारत, बंगलादिस मियान मार से होकर गुज रहेगा विसके प्रमोक रेल मार्ग देख लीजे यह प्रमोक रेल मार्ग हो गए, जुडने वाले स्टेशन हो गए ट्रांस आईविरियन रेल मार्ग, यह आपका सैंट फीटसबर्ग और बिलाडी बोस्टप को जोड़ता है कनाडियन पैसिफिक रेल मार्ग, यह हलिफेक्स और वेंकूवर को जोड़ता है ट्रांस आउस्टेलियन रेल मार्ग, यह सेडनी और बर्द परत को जोड़ता है केप काहरा रेल मार्ग, यह काहरा और कैप टाउन को जोड़ता है और इंटल एक्स पेस रेल मार्ग, यह फेरेस और कुस्तून तुनिया को जोड़ता है Canadian National Railmart, Halifax एबं Prent Rupert को जोड़ता है Transadian Railmart, Evalparejo और एबं Venus Arts को जोड़ता है उत्रे Trans Mahadupia Railmart या कसी इटल New York को जोड़ता है Mother Trans Mahadupia Railmart, San Francisco और New York को जोड़ता है दक्षडी, Trans Mahadupia Railmart, Lost Angels और New York को जोड़ता है यहां आपका कबर होता है Google का विस्व का पार्ट आँगे हम लोग बात करेंगे बारत के बारे में बारत का बुगोल देखेंगे एक बात आप लोग हमेसे याद रखिए अगर आप लोग maps वाला पार्ट पूरा कर लेते हैं और इसे पढ़ लेते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि आपका questions कोई भी गलत होगा तो पहले आप लोग maps वाले पार्ट को कबर कर लेजिए उसके बाद इसे कबर कर लेजिए काफी है इतना ठीक है मैं इतना कह सकता हूँ इससे PCS प्रेलिम्स तक आप लोग अच्छे से क्वालिफाई कर सकते हैं क्योंकि बहुत डेटेल में बताए गया है लेकिन आपको मैं तो कहता हूँ कि इसे छोड़ कर आप लोग बहतर है आपके लिए कि आप maps का पार्ट पूरा करें और maps पूरा मांचित या फिर मैप्स के नाम से जो आपके पिले लिष्ट से सुचिए है उसमें सभी लेक्टर आपकी डले हुए है उन्हें जाकर कबर करने हैं ठीक है